Hello everyone, this is Anurag Baghel and welcome to Magnet Brains, जहां बच्चों आपको क्लास केजी से क्लास ट्वेल्थ तक फ्री एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है। और बच्चों आज हम क्या बात करने वाले हैं, आज अपन बात करने वाले हैं अपने नए चैप्टर thermodynamics के बारे में। बच्चों फिजिकल Chemistry का ये एक ऐसा चैप्टर है जिसमें बच्चों को बहुत सारा हुआ रहता है कि सर thermodynamics बनती नहीं है। एकदम सिंपल तरीके से इस चैप्टर को एकदम कॉन्सेप्ट बेस पे चलते चलेंगे और तहलका मचा देंगे। फुल एनर्जी और फुल जोश के साथ इस चैप्टर को अपन शुरू करेंगे और खत्म भी करेंगे। इसके बहुत सारे न्यूमेरिकल्स कराऊंगा मैं चैप्टर के साथ साथ में, क्योंकि मेरे बच्चों ये चैप्टर बच्चों को बनता इसलिए नहीं है क्योंकि बच्चे प्रैक्टिस नहीं करते हैं। सबसे पहली बात जो मैं आपको बता दूं, प्रैक्टिस करेंगे ये चैप्टर अपने आप बनेगा, ठीक है। तो आज जो अपन देखने वाले हैं इस चैप्टर में, आज अपन देखने वाले हैं इस चैप्टर का ओवरव्यू। इस लेक्चर में जो मेनली कहानी बेस्ड होगी इस चैप्टर में हमें पढ़ना क्या क्या है, पहले रास्ता जान लें फिर उस रास्ते पे चलेंगे और बहुत जल्दी इस चैप्टर को खत्म करने की कोशिश करेंगे। तो निकालिए अपनी कॉपी, निकालिए अपना पेन और फुल एनर्जी फुल जोश के साथ मेरे संग शुरू हो जाइए। What is thermodynamics, समझिएगा। अगर मैं बात करूं thermodynamics की तो देखना बेटा, थर्मो मतलब होता है हीट, थर्मो मतलब होता है मेरे बच्चों हीट, और डायनामिक्स मतलब होता है फ्लो, डायनामिक्स मतलब होता है फ्लो। इस चैप्टर में, इस चैप्टर में बोलो, इस चैप्टर में जो हम बात करेंगे फ्लो ऑफ हीट के बारे में बात करेंगे, फ्लो ऑफ हीट के बारे में बात करेंगे मेरे बच्चों कि हीट का फ्लो कैसा होता है। हो सकता है आपने आज तक कभी सुना हो ना सुना हो, सुना हो ना सुना हो, सुनना तो फ्लो ऑफ हीट, अगर किसी रिएक्शन के दौरान, अगर किसी रिएक्शन के दौरान, किसी रिएक्शन के दौरान हीट एब्जॉर्ब हो रही है, यही है ना फ्लो ऑफ हीट, किसी रिएक्शन के दौरान हीट एब्जॉर्ब हो रही है तो आपको पता होगा उसे हम कहते थे एंडोथर्मिक रिएक्शन, एंडोथर्मिक रिएक्शन। और किसी रिएक्शन के दौरान अगर हीट बाहर निकल रही है, हीट बाहर निकल रही है तो उसे हम कहते थे एक्सोथर्मिक रिएक्शन, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। अगर ये आपको पता है तो बेटा आपको थोड़ा बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट पता होगा किसके बारे में, thermodynamics के बारे में। और नहीं पता है तो मेरे साथ प्रतिज्ञा लो, प्रतिज्ञा लो कि सर इस चैप्टर को आपके संग फुल एनर्जी फुल जोश के साथ हम करेंगे। क्लियर है? तो सर thermodynamics में हमें किसके बारे में पढ़ना है, हीट के फ्लो के बारे में पढ़ना है या फ्लो ऑफ हीट के बारे में पढ़ना है। चलिए इसके ओवरव्यू के बारे में अपन बात करें कि भैया इसमें बेसिक बेसिक चीजें हमें क्या पढ़ना है, इस चैप्टर को कैसे प्रोसीड करेंगे मेरे बच्चों। तो हम ओवरव्यू की बात करें तो इसमें हमें सबसे पहले कुछ थर्मोडायनामिक टर्म्स देखने हैं। क्या क्या देखना है, थर्मोडायनामिक कुछ टर्म्स देखने हैं। सबसे पहला टर्म जो अपने को देखना है मेरे बच्चों वो है सिस्टम। सिस्टम सुनना, सिस्टम वो चीज होती है जैसे मान लीजिए कि मैं गाड़ी, मैं गाड़ी से आया, गाड़ी में सीधी सी बात है फ्यूल के जलने की वजह से गाड़ी में क्या होता है भैया, अपन फ्यूल जब जलता है तो गाड़ी अपन चलाते हैं, सीधी सी बात है, इसीलिए तो पेट्रोल डलवाते हैं, पेट्रोल खत्म, पेट्रोल खत्म तो बर्निंग ऑफ पेट्रोल खत्म, बर्निंग ऑफ पेट्रोल खत्म तो गाड़ी का चलना खत्म, ठीक है। मतलब सर हम मान लें कि हमारी गाड़ी सिस्टम है। सिस्टम वो चीज होती है मेरे बच्चों, सिस्टम वो चीज होती है जिसमें थर्मोडायनामिक स्टडी की जाती है, थर्मोडायनामिक स्टडी की जाती है। सिस्टम वो चीज होती है जिसमें थर्मोडायनामिक स्टडी की जाती है।
सिस्टम वो चीज होती है जिसमें थर्मोडायनामिक स्टडी की जाती है। आप कुछ नहीं, एक गंजी लो, गंजी लो, अरे अपन बोलते हैं ना गंजी, आप लोग कंटेनर बोलते होंगे, बाल बाल बोलते हो, अंग्रेजी माध्यम वाले होंगे तो आप लोग कंटेनर बोलते होंगे। गंजी में पानी रखो, पानी के गर्म होने की, पानी के गर्म होने की स्टडी करो कि हाँ भैया पानी में कितनी हीट निकल रही है, ये वो ये वो, कि भैया लिक्विड कब जब वेपर में कन्वर्ट हो रहा है तो हीट ऑफ वेपराइजेशन, अगर अपन उसकी स्टडी करें तो जिस सिस्टम पे अगर जिस चीज पे हम थर्मोडायनामिक स्टडी करते हैं उसे कहते हैं सिस्टम। जिस चीज पे थर्मोडायनामिक स्टडी करते हैं उसे कहते हैं सिस्टम। मान लीजिए हम ये गंजी है, इसमें पानी गर्म हो रहा है, इसकी स्टडी कर रहे हैं, ठीक है, देखेंगे, ठीक है, सब देखेंगे। ये है मान लीजिए अपना सिस्टम, ये है अपना मान लीजिए सिस्टम, जिस पे थर्मोडायनामिक स्टडी की जाए उसे हम कहते हैं सिस्टम। बेसिक बेसिक टर्म है लेकिन यही यूज होते हैं। और सिस्टम के बाहर, सिस्टम के बाहर जो भी स्पेस बचा, जो भी स्पेस बचा उसे हम कहते हैं सराउंडिंग। उसे हम क्या कहते हैं? सराउंडिंग। सिस्टम के बाहर का जो रीजन होता है वो क्या कहलाता है मेरे बच्चों? सराउंडिंग, सराउंडिंग। और सिस्टम प्लस सराउंडिंग, जो सिस्टम है और सराउंडिंग है, सिस्टम प्लस सराउंडिंग मिलके हमारा बनता है यूनिवर्स। सिस्टम प्लस सराउंडिंग मिलके हमारा क्या बनता है मेरे बच्चों? यूनिवर्स। सिस्टम प्लस सराउंडिंग मिलके हमारा क्या बनता है मेरे बच्चों? यूनिवर्स, यूनिवर्स। तो what is system, what is system? सुनना, वो थर्मोडायनामिक क्वांटिटी जिसपे हम थर्मोडायनामिक स्टडी करें, या वो बेसिक क्वांटिटी या वो बेसिक इंस्ट्रूमेंट जिसपे हम थर्मोडायनामिक स्टडी करने जा रहे हैं उसे हम नाम देते हैं सिस्टम। और सिस्टम प्लस सराउंडिंग मिलकर क्या बनाते हैं मेरे बच्चों? यूनिवर्स बनाते हैं। तो हमें क्या क्या पढ़ना है? सिस्टम के बारे में पढ़ना है, हमें किसके बारे में पढ़ना है? सराउंडिंग के बारे में पढ़ना है, सराउंडिंग के बारे में पढ़ना है, ठीक है। और हमें किसके बारे में पढ़ना है? यूनिवर्स के बारे में पढ़ना है, यूनिवर्स के बारे में पढ़ना है, यूनिवर्स के बारे में पढ़ना है, ठीक है सर। पहला थर्मोडायनामिक टर्म देख लीजिए। दूसरी चीज जो अपन देखेंगे, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज क्या होती हैं और इंटेंसिव प्रॉपर्टीज क्या होती हैं। दूसरा जो हम देखेंगे एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी क्या होती है, इंटेंसिव प्रॉपर्टी क्या होती है। ऐसी कोई भी थर्मोडायनामिक क्वांटिटी, ऐसी कोई भी थर्मोडायनामिक क्वांटिटी जो कि मास पे डिपेंड करे या क्वांटिटी पे डिपेंड करे, किस पे डिपेंड करे मेरे बेटा? ऐसी कोई भी थर्मोडायनामिक क्वांटिटी जो कि मास पे डिपेंड करे या क्वांटिटी पे डिपेंड करे, क्वांटिटी पे डिपेंड करे सब्सटेंस की, उसे हम कहते हैं क्या? एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी। सब चीजें पहले समझते चलो, डिटेल में जाऊंगा, अभी तो मैं जस्ट बात कर रहा हूं। और इंटेंसिव बोलो, इंटेंसिव मतलब सर आईएन पकड़ लो, ऐसी मैं बहुत सारे टोटके बताते हुए चलूंगा। आईएन पकड़ लो, जो इंडिपेंडेंट हो मास से, जो इंडिपेंडेंट हो मास से, जो कि क्या हो बच्चे, इंडिपेंडेंट हो मास से या क्वांटिटी ऑफ सब्सटेंस से या क्वांटिटी से, या क्वांटिटी से, तो उसे अपन नाम देते हैं क्या? इंटेंसिव प्रॉपर्टी। क्लियर है सर? एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी क्या है? जो मास या क्वांटिटी पे डिपेंड करे। इंटेंसिव प्रॉपर्टी क्या है? जो इंडिपेंडेंट हो। चलिए सर इसके बाद अपन बात करेंगे, ये बेसिक बेसिक टर्म देख लिया अपन ने।
सिस्टम क्या होता है, सराउंडिंग क्या होती है, यूनिवर्स क्या होता है, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी क्या है, ठीक है। दूसरा अपन ने बात कर ली इंटेंसिव प्रॉपर्टी क्या है, ठीक है। तीसरी एक और चीज के बारे में बात करूंगा मैं यहाँ पे बेटा, स्टेट फंक्शन क्या है, पाथ फंक्शन क्या है, स्टेट फंक्शन क्या है, पाथ फंक्शन क्या है। चौथी चीज जो मुझे यहीं पे डिस्कस करनी है मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ। चौथी चीज जो मुझे यहाँ पे डिस्कस करनी है, चौथी चीज जो मुझे यहाँ पे डिस्कस करनी है, स्टेट फंक्शन क्या होता है, पाथ फंक्शन क्या होता है, स्टेट फंक्शन क्या होता है, पाथ फंक्शन क्या होता है, पाथ फंक्शन क्या होता है। समझिएगा, अगर कोई भी थर्मोडायनामिक क्वांटिटी किस पे डिपेंड करती है, इनिशियल स्टेट पे डिपेंड करेगी और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करेगी। समझना, कोई भी थर्मोडायनामिक क्वांटिटी जो कि इनिशियल स्टेट में क्या है और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करेगी, आप कोई भी पाथ चूज करो उससे हमें फर्क नहीं पड़ता, उसे हम कहते हैं स्टेट फंक्शन। उसे हम क्या कहते हैं, स्टेट फंक्शन। और ऐसी थर्मोडायनामिक क्वांटिटी जो भैया स्टेट पे तो डिपेंड कर रही है बिल्कुल, क्योंकि जहां से शुरू हो रही है, इसके अलावा जिस पाथ से रिएक्शन प्रोसीड हो रही है उस पर डिपेंड करे, उसे हम कहेंगे पाथ फंक्शन। ठीक है सर, इनके बारे में डिस्कस अपने को डिटेल में करना है। स्टेट फंक्शन, पाथ फंक्शन, कौन सी क्वांटिटी स्टेट फंक्शन है, कौन सी क्वांटिटी पाथ फंक्शन है, ठीक है सर। इसके अलावा फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics के बारे में इस चैप्टर में अपने को डिटेल में देखना है। फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics के बारे में इस चैप्टर में अपने को डिटेल में देखना है। What is first law of thermodynamics, what is first law of thermodynamics? First law of thermodynamics कहता है energy can neither be created nor be destroyed, it only transfer from one form to another form. जो law of conservation of energy के बारे में बताता है वो ये कहता है कि बेटा चलो आपने मान लीजिए, सब अभी ओवरव्यू चल रहा है, कोई डिटेल में नहीं गया, ओवरव्यू में मैं पूरे चैप्टर की कहानी रच दूंगा, कहानी रच दूंगा, and this will be the best chapter on YouTube. मैं यूट्यूब में सबसे बेस्ट चैप्टर इसे अपलोड करूंगा, ये बात हमेशा दिमाग में बैठा लीजिए। सारे कॉन्सेप्ट, अरे कोई भी क्वेश्चन उठा लेना मेरे बच्चों, कोई भी क्वेश्चन उठा लेना, इसके बाद कोई भी उठा लेना, गारंटी दे रहा हूं बनेगा। चलो हम बात करते हैं फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics के बारे में। What is first law of thermodynamics? समझना, एनर्जी ना तो क्रिएट की जा सकती ना ही डिस्ट्रॉय की जा सकती। मान लीजिए मैंने अपनी एनर्जी खर्च करके इस बोर्ड को खिसकाने की कोशिश करी, तो जो मेरी एनर्जी खर्च हुई वो वर्क डन में कन्वर्ट हो गई, ये बोर्ड खिसक गया। तो भैया एनर्जी कभी भी खर्च नहीं होती, वो एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होती है। ठीक है sir, first law of thermodynamics के बारे में पढ़ेंगे। दूसरी चीज हमें जो पढ़ना है, फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics क्या है, मैं बताऊंगा। फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics में अगर आपको देखना है तो इसको समझाने के लिए हमें इंटरनल एनर्जी की जरूरत होगी, वर्क डन की जरूरत होगी, तीन बेसिक क्वांटिटी की जरूरत होगी और हमें हीट की जरूरत होगी। देखेंगे फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics को समझने के लिए हमें डेल यू मतलब क्या है, बस याद करते चलो, पहले दिमाग में फ्रेम तैयार करते चलो। What is del U, del U internal energy, W क्या है, वर्क डन है, और क्यू क्या है, हीट है। ठीक है सर, उसके अलावा जो हम बात करेंगे, हम बात करेंगे किसके बारे में, एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन के बारे में।
एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन के बारे में कि भैया किसी रिएक्शन, कोई जब रिएक्शन होती है तो उसमें कितने कितने टाइप की एंथैल्पीज हम पढ़ सकते हैं। मान लीजिए मैंने किसी चीज़ को जलाया, जलाया तो भैया जलाने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत है, तो उसे कहेंगे एंथैल्पी ऑफ कंबशन, उसे कहेंगे एंथैल्पी ऑफ कंबशन। मान लीजिए मैंने किसी रिएक्शन के दौरान जो रिएक्टेंट है उनके बॉन्ड को तोड़ा, तो वो जो एंथैल्पी होगी वो कहलाएगी बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी। ये सब टाइप्स ऑफ एंथैल्पी हैं, ठीक है। फिर मैंने कहा कि मैंने भैया लिक्विड को वेपर में कन्वर्ट करा, लिक्विड को वेपर में कन्वर्ट करा, ये मेरी कहलाएगी एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन। क्या कहलाएगी? Enthalpy of vaporisation. मैं कहूंगा मेरे बच्चों मैंने सॉलिड को किसमें, गैस में कन्वर्ट कर दिया, सॉलिड को लिक्विड नहीं लाया, सॉलिड को सीधे गैस में कन्वर्ट कर दिया, वो कहलाएगी एंथैल्पी ऑफ सब्लिमेशन। ये सारी एंथैल्पी के बारे में अपन डिस्कस करेंगे, सारी एंथैल्पी के बारे में अपन डिस्कस करेंगे, ठीक है। फिर हम बात करेंगे स्पॉन्टेनिटी के बारे में कि भैया कौन सी रिएक्शन स्पॉन्टेनियस हो रही है और कौन सी रिएक्शन स्पॉन्टेनियस नहीं है। अगर हम स्पॉन्टेनिटी अपने को समझना है मेरे बच्चों, तो स्पॉन्टेनिटी को समझने के लिए हमें क्या समझना पड़ेगा, हमें क्या समझना पड़ेगा? स्पॉन्टेनिटी को देखने के लिए हमें एंट्रोपी, याद करते चलो, एंट्रोपी के बारे में जानकारी होना जरूरी है और हमें गिब्स फ्री एनर्जी के बारे में जानकारी होना जरूरी है। अगर हमें स्पॉन्टेनिटी को समझना है तो हमें एंट्रोपी के बारे में जानकारी होना जरूरी है, हमें गिब्स फ्री एनर्जी के बारे में जानकारी होना जरूरी है। एक चीज दिमाग में अब सेट करना, एक चीज दिमाग में हमेशा सेट करना, बहुत इंपॉर्टेंट बात कर रहा हूं, क्वेश्चन सॉल्व, क्योंकि ये जो चैप्टर मैं ओवरव्यू दे रहा हूं, लेकिन बेटा इसमें बहुत सारी चीजें मैं बताते चलूंगा कि नहीं चीजें कैसा फ्रेमवर्क अपने को इस चैप्टर के लिए रखना है। बोला है वादा, ये वादा किया तो वादा निभाना कि ये चैप्टर तहलके के साथ और जोश और जुनून के साथ खत्म करेंगे, क्योंकि चैप्टर में कॉन्सेप्ट है, मजेदार चैप्टर है, मजा तो इन्हीं चैप्टर को पढ़ने में आता है। चलो समझना एक चीज जो मैं बोल रहा हूं बेटा, एक चीज दिमाग में सेट कर लो कि सर इस जैसे हम कहते हैं ना हमें कोई बिल्डिंग बनानी है तो बिल्डिंग के लिए चार पिलर की जरूरत होती है, चार पिलर की जरूरत होती है। अब ये चार पिलर, इस चैप्टर के जो चार पिलर हैं वो यही है। कौन कौन से सर? सबसे पहला इंटरनल एनर्जी, इस चैप्टर का पहला पिलर, ठीक है। दूसरा सर एंथैल्पी, इस चैप्टर का दूसरा पिलर। तीसरा सर क्या? गिब्स फ्री एनर्जी, और तीसरा अपन देख लेते हैं एंट्रोपी, तीसरा सर एंट्रोपी, और चौथा sir Gibbs free energy, Gibbs free energy. ये इस चैप्टर के चार पिलर हैं, ये इस चैप्टर के चार पिलर जिस पे पूरा thermodynamics टिका हुआ है, जिस पे पूरा thermodynamics टिका हुआ है। गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? यही चार पिलर हमें डिफरेंट डिफरेंट जो हमने बात कर रहे हैं ना, thermodynamics क्या है, जो हीट ऑफ फ्लो के बारे में बताता है, heat of flow, energy, work done, इन सारे कॉन्सेप्ट को हमें ये चार पिलर बताएंगे, चार पिलर बताएंगे। क्लियर है? I am clear in your mind? Yes sir, बिल्कुल। अब बात करते हैं अपन, पहले इतना नोट डाउन कर लो बच्चों, फिर कहानी को आगे बढ़ाते हैं। पहले इतना नोट डाउन कर लो, मैं साइड हो जाता हूं अगर आपको लिखना है तो, क्योंकि ओवरव्यू से पता चल जाएगा हमें चीजें क्या-क्या पढ़ना है। और अभी डिटेल में जाते हैं अपन।
चलो इसके आगे की कहानी देखते हैं मेरे बच्चों, क्या क्या है अपने को ओवरव्यू में और अपन क्या देख सकते हैं। अब ध्यान दीजिएगा, ये थर्मोडायनेमिक फिजिकल Chemistry का वो चैप्टर है जिसमें अपने को किस किस के बारे में पढ़ना मैंने अभी बताया, सिस्टम के बारे में, सराउंडिंग के बारे में, यूनिवर्स के बारे में। इसे कोई लिखने की जरूरत नहीं है, मैं डिटेल में पहले ही बता चुका हूं कि फिजिकल Chemistry में हमें, अ, thermodynamics अपनी फिजिकल Chemistry का वो चैप्टर जिसमें हमें सिस्टम, सराउंडिंग, यूनिवर्स और उनके बीच होने वाले एनर्जी चेंज के बारे में पढ़ना है। ठीक है सर, बिल्कुल क्लियर है। अब ध्यान देना, मजा आएगा आपको सिस्टम में। सिस्टम तीन टाइप के होते हैं जो हम देखेंगे आने वाले टाइम में। Open system, what is open system, देखना आने वाले लेक्चर में सब डिटेल में देखेंगे। ओपन सिस्टम क्या होता है, कुछ नहीं, किसी बीकर में आप, किसी बीकर में आप क्या रख दो, पानी को रख दो। चलो पानी को रख दो, ठीक है मेरे बच्चों, किसी बीकर में आपने पानी को रखा, ठीक है, तो आप ये देखेंगे, और अगर उसे गर्म करा, उसे आपने गर्म करा, चलो मान लो गर्म भी करा, बिना गर्म करे भी क्या होगा, और गर्म नहीं भी करा मान लो, तो क्या होगा मेरे बच्चों, एनर्जी का भी ट्रांसफर होगा, गर्म होने से एनर्जी का भी ट्रांसफर होगा और मैटर का भी ट्रांसफर होगा, मैटर का भी ट्रांसफर होगा। ऐसा सिस्टम जिसमें से एनर्जी का भी ट्रांसफर हो, मैटर का भी ट्रांसफर हो, उसे कहते हैं खुला सिस्टम, ओपन सिस्टम। दूसरा close system, close system, close system क्या होता है, आपने इस बीकर को या कंटेनर का ढक्कन लगा दिया, ढक्कन, ढक्कन लगा दिया और गर्म करना शुरू करा। अब जब ढक्कन लगा दिया मेरे बच्चों, तो भैया सीधी सी बात है, इसको हीट तो मिल रही है, मतलब सर एनर्जी का तो ट्रांसफर होगा, एनर्जी का तो ट्रांसफर होगा सर, लेकिन ढक्कन लगा दिया है तो मास का ट्रांसफर नहीं हो पाएगा। एनर्जी का तो ट्रांसफर होगा लेकिन मैटर का ट्रांसफर नहीं हो पाएगा। उसे कहते हैं बंद सिस्टम या close system. Close system, energy तो निकलेगी लेकिन मैटर का ट्रांसफर ना हो पाए, उसे कहेंगे क्लोज सिस्टम। सब डिटेल में देखेंगे। आइसोलेटेड सिस्टम, आपने घर में कभी थर्मस फ्लास्क देखा होगा अपने घर में कि भैया गर्म चाय ले जाते हो गर्म ही रहती है, गर्म ही रहती है, गर्म चाय ले जाते हो गर्म ही रहती है। ना तो इसमें एनर्जी का ट्रांसफ़र होता है, ना तो इसमें एनर्जी का ट्रांसफ़र होता है, ना ही ऐसे सिस्टम में मैटर का ट्रांसफ़र होता है, मैटर का ट्रांसफ़र होता है, उसे हम कहते हैं आइसोलेटेड सिस्टम। आइसोलेटेड मतलब अकेला, अकेला मतलब भैया ना वो एनर्जी का ट्रांसफ़र कर रहा है ना ही मैटर का ट्रांसफ़र कर रहा है, उसे नाम दिया जाएगा आइसोलेटेड सिस्टम। ठीक है, ये बेसिक बेसिक टर्म जानते चलना मेरे बच्चों। कई बार बोल देगा कोई सिस्टम आइसोलेटेड है, सिस्टम क्या है, सराउंडिंग क्या है, ठीक है। आज की क्लास बस अपने को यही समझना है। चलिए आइए, आइए जल्दी, ठीक है। सिस्टम जिसपे थर्मोडायनामिक स्टडी हो रही है वो तीन टाइप का हो सकता है, open system, close system, isolated system. Open system, close system, isolated system. ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलो आगे बढ़ाता हूं कहानी को, आगे बढ़ाता हूं कहानी को। देखिएगा अब हम जो फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics के बारे में बात करेंगे। फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics हमें क्या कहता था? मैंने बताया था फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics के लिए हमें तीन चीजों की जरूरत थी, इंटरनल एनर्जी, हीट और work done. First law of thermodynamics क्या कहता था? Energy can neither be created nor be destroyed, it only transfer from one form to another form. इसके लिए ये मैथमेटिकल इक्वेशन क्या होगी आगे देखेंगे। Internal change in internal energy किसके बराबर होता है? हीट प्लस वर्क डन के बराबर, हीट प्लस वर्क डन के बराबर। दूसरी चीज, सबसे बड़ा मजा, मान लीजिए ये मेरा सिस्टम है, मान लीजिए ये मेरा सिस्टम है, ठीक है। सबसे ज्यादा बच्चा कंफ्यूज यहां पे निगेटिव और पॉजिटिव के साइन में होता है। आज की क्लास में ही मैं क्लियर कर दूंगा मेरे बच्चों की निगेटिव और पॉजिटिव साइन में कंफ्यूज नहीं होना है। एकदम कहानी को मक्खन की तरह चलाना है कि सर हीट को पॉजिटिव कब लेंगे। सम, समझना, अगर ये मेरा सिस्टम है, अगर सिस्टम को हीट दी जा रही है, heat given to the system, heat given to the system, अगर सिस्टम को हीट दी जा रही है, heat given to the system, इसे हम लेंगे पॉजिटिव, इसे हम क्या लेंगे? पॉजिटिव। और अगर सिस्टम से हीट बाहर निकल रही है, अगर सिस्टम से हीट बाहर निकल रही है, heat given out, heat given out of the system, given out of the system, of the system, अगर सिस्टम से हीट बाहर निकल रही है तो उसे हम लेंगे निगेटिव। दूसरी चीज, दूसरी चीज, वर्क डन को कब पॉजिटिव और कब निगेटिव लेंगे? अगर सिस्टम पे वर्क डन हो रहा है, work done on the system, work done on the system, अगर सिस्टम पे काम हो रहा है, अगर सिस्टम पे काम हो रहा है तो उसे लेंगे पॉजिटिव। और work done by the system, अगर सिस्टम काम कर रहा है, work done by the system, work done by the system, अगर सिस्टम काम कर रहा है, work done by the system, अगर सिस्टम के द्वारा काम हो रहा है तो उसे हम कहेंगे वर्क डन को निगेटिव। सबसे पहले आज की क्लास में ये चीज क्लियर कर दूं कि heat given to the system positive लेंगे, हीट गिवन आउट या heat getting out of the system उसे लेंगे negative, work done on the system positive, work done by the system negative. ठीक है सर, तो ये होगा अपना फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamic का mathematical equation. What is internal energy? Total energy of the system. ठीक है, किस पे डिपेंड करेगी? टेम्परेचर पे डिपेंड करेगी। किस पे डिपेंड करेगी मेरे बच्चों? टेम्परेचर पे डिपेंड करेगी। सब डिटेल में देखेंगे, सब आएगा वक्त आने पे, जब बस वक्त का इंतजार कर। ठीक है, समझ गए? चलो जल्दी आओ, चलो आगे बढ़ते हैं। ठीक है, ध्यान देना। नेक्स्ट बात करते हैं अपन एंथैल्पी ऑफ द रिएक्शन के बारे में। किसके बारे में बात करते हैं मेरे बच्चों? Enthalpy of the reaction. Different different type की अपन रिएक्शन जो होंगी उनकी एंथैल्पी के बारे में बात करेंगे। ये thermodynamics का अपना दूसरा पिलर है। पहला क्या था? Internal energy. What is enthalpy of the reaction? ठीक है, किसी रिएक्शन के दौरान यही हमें बताएगी अगर किसी रिएक्शन में हीट निकल रही है तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन, ठीक है, और किसी रिएक्शन में हीट एब्जॉर्ब हो रही है तो एंडोथर्मिक रिएक्शन। चलो इसके अलावा हमें क्या पता चलेगा, अलग अलग एंथैल्पी कौन सी होती है।
स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ कंबशन के बारे में पढ़ेंगे, एंथैल्पी ऑफ कंबशन के बारे में पढ़ेंगे। उसके अलावा हम एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन के बारे में पढ़ेंगे, सब डिटेल में देखेंगे। बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी के बारे में पढ़ेंगे, एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन के बारे में पढ़ेंगे, लेटाइस एंड एंथैल्पी के बारे में पढ़ेंगे, एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन के बारे में पढ़ेंगे, एंथैल्पी ऑफ, अ, फ्यूजन के बारे में पढ़ेंगे, एंथैल्पी ऑफ सब्लिमेशन के बारे में पढ़ेंगे। सारी एंथैल्पीज के बारे में अपने को डिस्कस करना है। कुछ नाम दे दिए हैं मैंने कि ओवरव्यू में दे दूं कि भैया फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics देखने के बाद हमें एंथैल्पी पे जाना है। एंथैल्पी क्या होती है, डेल एच जो हमारा दूसरा पिलर होगा, ठीक है, जो हमारा कैसा होगा मेरे बच्चों, दूसरा पिलर होगा, ठीक है। चलो क्लियर है सर, क्लियर है सर, इसमें कोई इशू नहीं होना चाहिए। जल्दी से स्क्रीनशॉट मारो फटाफट फटाफट फटाफट, ठीक है सर। इसके अलावा हमें और क्या पढ़ना है इस चैप्टर में, इस चैप्टर में हमें क्या पढ़ना है, स्पॉन्टेनिटी के बारे में। सुनना, स्पॉन्टेनिटी को समझने के लिए सबसे पहले हमें समझना होगा सेकेंड लॉ ऑफ thermodynamics को, सेकेंड लॉ ऑफ thermodynamics को, सेकेंड लॉ ऑफ thermodynamics को, second law of thermodynamics. Second law of thermodynamics क्या कहता है मेरे बच्चों, सेकेंड लॉ ऑफ thermodynamics क्या कहता है मेरे बच्चों, कि जो यूनिवर्स है, कि जो यूनिवर्स है, ठीक है, इसकी एंट्रोपी, यूनिवर्स की entropy, entropy of universe constantly बढ़ रही है। What is entropy? ये स्पॉन्टेनिटी के बारे में, ये एंथैल्पी नहीं, दिस इज एंट्रोपी होना चाहिए, this is entropy, this is entropy. What is entropy, समझना। Entropy is nothing but a degree of disorderness और डिग्री ऑफ रैंडमनेस। ये हमें किसके बारे में बताता है? डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस और डिग्री ऑफ रैंडमनेस। डिसऑर्डर, डिसऑर्डरनेस या हमें किसके बारे में जानकारी देता है? डिग्री ऑफ रैंडमनेस के बारे में जानकारी देता है, डिग्री ऑफ रैंडमनेस के बारे में जानकारी देता है। व्हाट इज एंट्रोपी, ये हमें जानकारी देता है, बोलना मेरे बच्चों, डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस या डिग्री ऑफ रैंडमनेस के बारे में। और मैं आपसे कहूं कि सर आपने देखा होगा अगर मैं बर्फ को ऐसी हाथ में रखी है, धीरे से वो पिघलने लगेगी। पहले क्या थी, बर्फ सॉलिड थी, अब लिक्विड हो गई, ठीक है। कुछ दिन बाद अगर टेम्परेचर बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा, वो भाप बन जाएगी, भाप बन जाएगी। मतलब सर सॉलिड से लिक्विड, सॉलिड की एंट्रोपी सबसे कम, लिक्विड की थोड़ी बड़ी और गैस की और ज्यादा। जितना ज्यादा डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस होगा और डिग्री ऑफ रैंडमनेस होगा, उतनी ज्यादा एंट्रोपी होगी, उतनी ज्यादा क्या होगी मेरे बच्चों, एंट्रोपी होगी, ठीक है सर। दूसरी चीज, सेकंड लॉ हमें इसी के बारे में बताता है। किसके बारे में बताता है मेरे बच्चों? एंट्रोपी के बारे में। और थर्ड लॉ भी हमें इसी के बारे में बताता है। जस्ट मैं यहाँ पे ओवरव्यू दे रहा हूँ। Third law of thermodynamics, third law of thermodynamics, third law of thermodynamics क्या कहता है? At absolute zero temperature, absolute zero temperature, at absolute zero temperature, absolute zero temperature पे, एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर पे जो एंट्रोपी होती है, एंट्रोपी कैसी हो जाती है? कांस्टेंट हो जाती है। एंट्रोपी कैसी हो जाती है मेरे बच्चों? कांस्टेंट हो जाती है। पूछो क्यों? एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर पे मेरे बच्चों सारे मॉलिक्यूलर मोशन सीज हो जाते हैं।
सारे मॉलिक्यूलर मोशन सीज हो जाते हैं, और जब सारे मॉलिक्यूलर मोशन सीज हो जाते हैं मेरे बच्चों, तो भैया डिसऑर्डरनेस और रैंडमनेस बचती नहीं। तो थर्ड लॉ क्या कहता है, एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर पे एंट्रोपी कितनी हो जाएगी, कांस्टेंट हो जाएगी। ठीक है सर। दूसरी चीज, दूसरी चीज Gibbs free energy, Gibbs free energy हमें किसके बारे में बताएगी, how much amount of energy is converted into the useful work. कितने अमाउंट में एनर्जी को आपने यूजफुल वर्क में कन्वर्ट करा, क्या रिएक्शन स्पॉन्टेनियस हो रही है, क्या रिएक्शन स्पॉन्टेनियस नहीं हो रही है। ये तीसरा पिलर है जिसे हम डेल एस से रिप्रेजेंट करेंगे। पूरे यूनिवर्स की एंट्रोपी कॉन्स्टेंटली बढ़ती जा रही है। आप देख रहे होंगे कि ग्लेशियर पिघलते जा रहे हैं, ग्लेशियर पिघलते जा रहे हैं, क्यों? क्योंकि डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस और रैंडमनेस बढ़ता जा रहा है। हमारी प्रकृति छिन्न भिन्न होती जा रही है। बायोलॉजी के जो बच्चे होंगे उनमें बच्चों इकोलॉजी में एक टॉपिक दिया हुआ है कि पूरे यूनिवर्स की एंट्रोपी बढ़ती जा रही है, इसीलिए एनवायरमेंटल पॉल्यूशन, ये सारी चीजें किसको बताती हैं, किसको फॉलो करती हैं, आप सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics के बेसिस पे समझ सकते हैं। ठीक है, क्यों? क्योंकि सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics किसके बारे में बताता है, एंट्रोपी के बारे में, और पूरा एंट्रोपी यूनिवर्स की कॉन्स्टेंटली बढ़ती जा रही है, मतलब डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस और रैंडमनेस बढ़ती जा रही है। ठीक है, what is Gibbs free energy? Spontaneity के लिए ये दो कॉन्सेप्ट जरूरी है। ये चौथा पिलर है, ये चौथा पिलर है। What is Gibbs free energy, what is Gibbs free energy? बेटा how much amount of energy, कितनी एनर्जी यूजफुल वर्क में जा रही है, उसे हम कहते हैं गिब्स फ्री एनर्जी। ये भी स्पॉन्टेनिटी के बारे में बताएगी, ये भी हमें किसके बारे में बताएगी मेरे बच्चों, स्पॉन्टेनिटी के बारे में बताएगी। चलिए, एंड लास्ट में जो इस चैप्टर में अपने को डिस्कस करना है वो जीरोथ लॉ ऑफ thermodynamics के बारे में बात करना है। जीरोथ लॉ ऑफ thermodynamics के बारे में बात करना है। क्या होता है जीरोथ लॉ ऑफ thermodynamics, और छोटी छोटी चीजें आती जाएंगी, जैसे आपको बॉर्न हैबर साइकिल आएगा, ठीक है, बॉम्ब कैलोरीमीटर आएगा, सब चीजें मैं डिस्कस करूंगा, टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। हीट कैपेसिटी आएगी, ठीक है। चलो, कांस्टेंट प्रेशर पे, कांस्टेंट वॉल्यूम पे जीरोथ लॉ ऑफ thermodynamics क्या होता है? जीरोथ लॉ ऑफ thermodynamics कहता है कि अगर कोई दो सिस्टम एक दूसरे के साथ इक्विलिब्रियम में है, दो सिस्टम एक दूसरे के साथ नहीं, दो सिस्टम किसी तीसरे सिस्टम के साथ इक्विलिब्रियम में है, दो सिस्टम किसी तीसरे सिस्टम के साथ इक्विलिब्रियम में, तो वो दोनों भी आपस में इक्विलिब्रियम में ही होंगे। ये कहता है हमारा जीरोथ लॉ ऑफ thermodynamics. ये इस चैप्टर का ओवरव्यू होगा, लेकिन ये तो सिर्फ ओवरव्यू है कि हमें पढ़ना क्या क्या है। हाँ सर, thermodynamics मतलब heat of flow, sir first law पढ़ेंगे, सेकंड लॉ पढ़ेंगे, थर्ड लॉ पढ़ेंगे, जीरोथ लॉ पढ़ेंगे सर। इसके अलावा सर हमारे चार पिलर हैं सर, कौन कौन से, internal energy, enthalpy, entropy, entropy और गिब्स फ्री एनर्जी सर। ये सारी चीजें, वर्क डन पढ़ेंगे सर हम, फिर एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी, इंटेंसिव प्रॉपर्टी पढ़ेंगे। नाम तो याद हो गए ना, नाम तो याद हो गए। इस वीडियो को लाने का मेरा मकसद क्या था कि हाँ बच्चों मैं आपको एक नाम याद करा दूं कि हमें पढ़ना क्या क्या है। हमें ये जो टर्म आए बेसिक टर्म कि सिस्टम क्या है, सराउंडिंग क्या है, पढ़ेंगे तो अच्छे से याद होना चाहिए। ओपन सिस्टम क्या है, क्लोज सिस्टम क्या है, आइसोलेटेड सिस्टम क्या है, बोला है मुझे फॉलो करना, सबसे बेस्ट लेक्चर आपके लिए लेके आऊंगा, ये मेरा वादा है आप लोगों से। चलिए ठीक है सर, इसे एक बार नोट डाउन कर लो मेरे बच्चों, इसे एक बार नोट डाउन कर लो, इसे एक बार नोट डाउन कर लो।
चलिए, what is thermodynamics? As you all know, thermodynamics जो होता है मेरे बच्चों, <coughs> थर्मो मतलब होता है मेरे बच्चों हीट और डायनामिक्स मतलब होता है मेरे बच्चों फ्लो। ऐसा चैप्टर जिसमें हम फ्लो ऑफ हीट के बारे में बात करें या what is the meaning of thermodynamics, flow of heat, तो उसे हम कहेंगे thermodynamics, उसे हम कहेंगे thermodynamics. अगर मैं कहूं कि भैया thermodynamics साइंस की कौन सी ब्रांच है, तो ब्रांच ऑफ साइंस, साइंस की वो ब्रांच जो डील करती है किसके बीच में, quantitative relationship between heat and other form of energy, उसके, उसे हम कहेंगे thermodynamics. साइंस की ऐसी ब्रांच, क्या बेटा मेरे, साइंस की ऐसी ब्रांच जो किसके बारे में डील करती है, हीट या दूसरे फॉर्म ऑफ एनर्जी के बारे में, उसे हम क्या कहेंगे, thermodynamics. या सिंपल लैंग्वेज में thermodynamics का अगर मैं मतलब बताऊं, थर्मो मतलब हीट और डायनामिक्स मतलब फ्लो। फ्लो ऑफ हीट के बारे में अगर हमें पता करना है तो this is thermodynamics, this is thermodynamics. चलिए अब कुछ थर्मोडायनामिक के बेसिक टर्म है, उनको अपन डिस्कस करते हुए चलते हैं। थर्मोडायनामिक टर्म्स, थर्मोडायनामिक टर्म्स, चलो sir what is thermodynamic terms. सुनना, कोई भी ऐसा कोई चीज जिसपे हम थर्मोडायनामिक स्टडी करने जा रहे हैं, कोई भी चीज, जैसे मैं गाड़ी चलाते हुए आ रहा हूं, मैं गाड़ी चलाते हुए आ रहा हूं, ठीक है, बूम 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 बूम। अब गाड़ी में अगर मुझे थर्मोडायनामिक, अगर मैंने उस पर मुझे थर्मोडायनामिक स्टडी करनी है कि हाँ भैया फ्यूल डला हुआ है, कितना फ्यूल बर्न हो रहा है, मुझे उसके बारे में स्टडी करनी है, वो मेरा क्या हो गया, सिस्टम। मैंने गंजी में पानी गर्म करने रखा, गंजी में पानी गर्म करने रखा, मैं देखूँगा कि भैया मुझे इसमें हीट के फ्लो के बारे में जानकारी पता करना है, तो वो मेरा क्या हो गया, सिस्टम हो गया। वो मेरा क्या हो गया मेरे बच्चों, सिस्टम हो गया। चलिए मैंने अपने आप को मान लिया, मानने में क्या जा रहा है, मान मैं मेरे अंदर हीट, मैं चल रहा हूं फिर रहा हूं, हीट का कितना एक्सचेंज हो रहा है, कौन सा फॉर्म ऑफ एनर्जी मैं अपने अंदर स्टडी करने जा रहा हूं, वो क्या हो गया, मैं हो गया, सिस्टम हो गया। सिस्टम वो होता है मेरे बच्चों जिसपे थर्मोडायनामिक स्टडी की जाती है, और सिस्टम के बाहर जितना भी बचा हुआ पोर्शन, जितना भी बचा हुआ पोर्शन है वो क्या कहलाता है, सराउंडिंग। और सिस्टम और सराउंडिंग मिलके पूरा यूनिवर्स बना रहा है, पूरा यूनिवर्स बना रहा है। तो व्हाट इज सिस्टम? सिस्टम वो है मेरे बच्चों, आज के बाद सिस्टम टर्म बोले तो जिसपे थर्मोडायनामिक स्टडी की जाती है, जिसको थर्मोडायनामिक स्टडी के लिए कंसिडरेशन में लिया जा रहा है। कुछ भी हो सकता है, ये कुछ भी हो सकता है, क्लियर है। सराउंडिंग सिस्टम के बाहर जो भी जगह खाली है वो कहलाती है सराउंडिंग। और मेरे बच्चों सिस्टम प्लस सराउंडिंग मिलकर क्या बनाते हैं मेरे बच्चों, यूनिवर्स बनाते हैं। क्या बनाते हैं, अपना यूनिवर्स बनाते हैं। चलिए ठीक है sir, do what, what is system? System the part of universe, universe का वो पार्ट, ठीक है, पार्ट ऑफ यूनिवर्स, यूनिवर्स का वो part which is taken into consideration, जिसे कंसिडरेशन में लिया जाता है फॉर थर्मोडायनामिक स्टडीज, जिसे थर्मोडायनामिक स्टडीज के लिए कंसिडरेशन में लिया जाता है, उसे हम क्या कहते हैं मेरे बच्चों, सिस्टम कहते हैं। यूनिवर्स का वो पार्ट जिसे थर्मोडायनामिक स्टडी के लिए कंसिडरेशन में लिया जाता है, किसके लिए लिया जाता है, थर्मोडायनामिक स्टडी के लिए कंसिडरेशन में लिया जाता है, उसे हम क्या कहते हैं मेरे बच्चों, सिस्टम कहते हैं। चलो ठीक है सर, व्हाट इज सराउंडिंग, ध्यान देना, the rest part of universe, आप यूनिवर्स का वो पार्ट, सिस्टम को हटा दो, बचा हुआ पूरा यूनिवर्स का पार्ट क्या कहलाता है मेरे बच्चों, सराउंडिंग कहलाता है। The rest part of universe, एक्सक्लूडिंग सिस्टम, सिस्टम को एक्सक्लूड कर दो तो बचा हुआ पार्ट क्या कहलाएगा मेरे बच्चों? सराउंडिंग कहलाएगा। एंड सिस्टम प्लस सराउंडिंग मिलके क्या बनाते हैं? यूनिवर्स बनाते हैं। सिस्टम प्लस सराउंडिंग मिलके क्या बनाते हैं मेरे बच्चों? यूनिवर्स बनाते हैं। चलिए आइए, जल्दी आइए। सिस्टम प्लस सराउंडिंग मिलके क्या बनाते हैं? यूनिवर्स बनाते हैं। नोट डाउन कर लिया, स्क्रीनशॉट ले लिया मेरे बच्चों ने, नन्हे मुन्ने प्यारे बच्चों। तेरी मुट्ठी में क्या है? अभी तो सर मुट्ठी में thermodynamics बिल्कुल भी नहीं है। आएगा, आएगा, सब आएगा, सब आएगा और अनुराग बघेल लेके आएगा हर चीज। नाउ बात करते हैं बाउंड्री क्या होती है। बाउंड्री क्या होती है? मान लीजिए ये मेरा सिस्टम है, ठीक है, सिस्टम है, मैंने पानी भर दिया, ठीक है, किसी बीकर में पानी भरा और नीचे से मैं गर्म कर रहा हूं, नीचे से गर्म कर रहा हूं, ठीक है, ध्यान देना, ये सिस्टम हुआ, ये सिस्टम हुआ जिस पर मैं थर्मोडायनामिक स्टडी कर रहा हूं, ठीक है सर। और सिस्टम के बचा हुआ पार्ट क्या कहलाया? सराउंडिंग कहलाया। और सिस्टम प्लस सराउंडिंग मिलके क्या बनाते हैं मेरे बच्चों? यूनिवर्स बनाते हैं। क्या बनाते हैं? यूनिवर्स बनाते हैं। चलो ठीक है सर, अब हम बात करें सिस्टम, आप देख पा रहे हैं ये सिस्टम और सराउंडिंग को सेपरेट करने वाला पार्ट, सिस्टम और सराउंडिंग को सेपरेट करने वाला पार्ट क्या कहलाता है? बाउंड्री कहलाता है। क्या कहलाता है? बाउंड्री कहलाता है। बाउंड्री या तो रियल हो सकती है, बाउंड्री या तो रियल हो सकती है, या बाउंड्री कैसी हो सकती है मेरे बच्चों? इमेजिनरी हो सकती है। बाउंड्री में भी रियल और मे बी इमेजिनरी। हम मान लें कि हाँ भैया सिस्टम और सराउंडिंग ये इस बाउंड्री से बटे हुए हैं, तो क्या बोला मैंने? बाउंड्री एनीथिंग, कोई भी चीज जो सेपरेट करे सिस्टम एंड सराउंडिंग को, सिस्टम एंड सराउंडिंग को, उसे कहते हैं बाउंड्री। तीसरा टर्म, चौथा टर्म आया सिस्टम जिसपे थर्मोडायनामिक स्टडी हो रही है, सिस्टम और सराउंडिंग को सेपरेट करने वाला part boundary, boundary system plus surrounding मिलकर यूनिवर्स। कॉन्सेप्ट क्लियर करते चल रहा हूं, ठीक है। तो बाउंड्री जो हो सकती है बेटा, ये या तो रियल हो सकती है या ये कैसी हो सकती है? इमेजिनरी हो सकती है। बाउंड्री मे बी रियल और मे बी इमेजिनरी। ये या तो रियल हो सकती है कि एक्चुअल बाउंड्री से सेपरेट है या मे बी इमेजिनरी। आप इसमें थर्मोडायनामिक स्टडी कर रहे हैं, आप इसमें थर्मोडायनामिक स्टडी कर रहे हैं मेरे बच्चों, इसमें थर्मोडायनामिक स्टडी कर रहे हैं और बाहर वाला सराउंडिंग है, तो ये जो बाउंड्री है, ये जो बाउंड्री, चलो ढक्कन लगा दें, ढक्कन लगा दें, पूरा पैक कर दें, पूरा पैक कर दिया, मान लीजिए मैंने पूरा पैक कर दिया, तो ये मेरा क्या हो गया? ये सिस्टम और ये सराउंडिंग को सेपरेट करने वाली, this is boundary, this is boundary, this is boundary. तो anything which separate system and surrounding is known as a boundary. Boundary may be real, may be imaginary. Now अब बात करते हैं व्हाट इज एडियाबैटिक बाउंड्री या adiabatic walls. What is adiabatic boundary या एडियाबैटिक वॉल्स, ठीक है, ध्यान देना। जो थर्म, थर्मस होता है, थर्मस फ्लास्क, क्या होता है मेरे बच्चों? थर्मस फ्लास्क, जो होता है अपना थर्मस फ्लास्क। चलिए आया सुबह सुबह मैं चाय लेके, चाय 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 पे चर्चा करने, चाय लेके दोस्तों के साथ चाय पीऊंगा। चाय अंदर चाय भरी हुई है, अंदर चाय भरी हुई है, घर से अपनी बीवी से चाय भरवा के लेके आया। क्या लगता है बीवी होगी? बीवी नहीं है भैया अपन की, है ना। चाय भरवा के लाया अपन, क्या भरवा के लाया? चाय भरवा के, ठीक है। अब ध्यान देना, थर्मस फ्लास्क में चाय भरवा के इसलिए लाया ताकि जब दोस्तों से चर्चा हो मेरी तो ये चाय ठंडी ना पड़ी हो, चाय की चुस्कियां ले पाऊं, ये चाय गर्म रहेगी। पूछो क्यों सर? क्योंकि सर ये जिस बाउंड्री से सेपरेट हो रही है, ये जिस बाउंड्री से सेपरेट हो रही है उसकी जो वॉल्स बनी है, वो जो वॉल्स बनी है वो वॉल्स कैसी हैं सर? एडियाबैटिक वॉल्स हैं। कैसी वॉल्स हैं सर? एडियाबैटिक वॉल्स हैं। कैसी वॉल्स हैं सर? एडियाबैटिक वॉल्स हैं। एडियाबैटिक वॉल्स वो होती हैं मेरे बच्चों जिसमें से हीट फ्लो नहीं हो पाती। हीट का फ्लो, हीट को रिप्रेजेंट करेंगे हम क्यू से, हीट का फ्लो नहीं हो पा रहा है। हीट का फ्लो अगर नहीं हो पा रहा है मेरे बच्चों, मतलब चाय गर्म की गर्म रहेगी, अंदर के अंदर ही रहेगी हीट, वो फ्लो नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो क्या बोला मैंने, these are non conductor of heat, that means heat can not pass through it. उन्हें हम कहते हैं एडियाबैटिक वॉल, जिससे हीट पास नहीं हो पाती, ठीक है। दूसरी चीज डायाथर्मिक, डायाथर्मिक वॉल्स, ठीक है। ऐसी वॉल्स, ऐसी वॉल जिसमें से हीट पास हो जाए, जिसमें से हीट पास हो जाए, ठीक है सर, ऐसी वॉल जिनमें से हीट पास हो जाए, जिसमें से हीट का फ्लो होने दे, उसे हम कहते हैं डायाथर्मिक वॉल्स। और ये कंडक्टर ऑफ हीट होती हैं और इनसे हीट पास हो जाती है। किसी गंजी में पानी को गर्म कर रहे हो, ठीक है, किसी गंजी में मान लीजिए ये किसी गंजी या कंटेनर में या बीकर में, भैया हम देसी आदमी हैं, हम केमिस्ट्री देसी तरीके से ही पढ़ाते हैं, इसमें आप पानी गर्म कर रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं, पानी गर्म कर रहे हैं, पानी गर्म, अरे यार ये पानी गर्म कर रहे हैं, पानी गर्म हुआ, उसके बाद मैंने ये गंजी उठाई, गंजी उठाई और इस गंजी को मैंने या कंटेनर को मैंने यहाँ रख दिया, कंटेनर को मैंने यहाँ रख दिया, बीकर को मैंने यहाँ रख दिया। कुछ देर बाद ये पानी कैसा हो जाएगा, कुछ देर बाद ये जो वाटर होगा अंदर, जो वाटर होगा वो कैसा हो जाएगा, कूल हो जाएगा, कूल हो जाएगा। जो हमें क्या बताता है, जो हमें क्या बताता है कि इस वॉल के थ्रू हीट पास हो गई। तो ये है हमारी कौन सी, डायाथर्मिक वॉल। कैसी वॉल है, डायाथर्मिक वॉल। तो एडियाबैटिक वॉल्स क्या होती हैं, याद रखना, एडियाबैटिक, इसे हिंदी में जैसा कोई हिंदी वाला तो है नहीं, इन्हें कहते हैं शायद रुद्धोष्म, रुद्धोष्म वॉल या बाउंड्री, जिसमें से हीट का फ्लो ना हो पाए, ठीक है, तुम्हें नहीं याद करना। और डायाथर्मिक वॉल जिसमें से हीट फ्लो हो पाए, और ये गुड कंडक्टर होती हैं और ये नॉन कंडक्टर होती हैं। चलिए बाउंड्री की कहानी खत्म करी सर, बाउंड्री की कहानी खत्म करी सर अपन ने।
चलो क्लियर है, आगे बढ़ाते हैं। स्क्रीनशॉट लेते चलना मेरे बच्चों, स्क्रीनशॉट लेते चलना मेरे बच्चों। हर कॉन्सेप्ट एकदम प्रिसाइज वे में करूंगा मैं, ठीक है। Types of system on the basis of boundary. देखो अब सिस्टम, उसके बाद बाउंड्री पढ़ी, तो अब हम बात करने जा रहे हैं types of system on the basis of boundary, on the basis of boundary. चलो सबसे पहला सिस्टम है ओपन सिस्टम। सबसे पहला सिस्टम है मेरे बच्चों क्या? Open system. दूसरा सिस्टम कैसा होगा मेरे बच्चों जो हमको पढ़ना है वो क्लोज सिस्टम होगा। और तीसरा क्या होगा मेरे बच्चों? Isolated system. पहला सिस्टम ओपन सिस्टम, दूसरा सिस्टम क्लोज सिस्टम, तीसरा सिस्टम आइसोलेटेड सिस्टम। हम किसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं कि सिस्टम कितने टाइप के होते हैं। सिस्टम वो चीज जिसको थर्मोडायनामिक स्टडी के लिए कंसिडरेशन में लिया जाता है, और उनकी बात कर रहे हैं on the basis of boundary. चलो बात करते हैं। क्लियर है? क्लियर है मेरे बच्चों? चलो देखते हैं ओपन सिस्टम क्या है, क्लोज सिस्टम क्या है और आइसोलेटेड सिस्टम क्या है। इस पूरे माजरे को अच्छे से समझते हैं मेरे बच्चों, ध्यान दीजिएगा। बात करते हैं ओपन सिस्टम की, बात करते हैं अपन ओपन सिस्टम की। मैंने कोई भी ऐसा सिस्टम लिया, मैंने कोई भी ऐसा सिस्टम लिया जिस पे मैं थर्मोडायनामिक स्टडी कर रहा हूं, और मैंने ये देखा कि भैया उसमें से हीट का भी फ्लो हो पा रहा है या एनर्जी भी फ्लो हो रही है, और मेरे बच्चों उसमें से मैटर का भी एक्सचेंज हो रहा है। हीट का तो एक्सचेंज हो ही रहा है, लेकिन मैटर का भी एक्सचेंज हो रहा है। ये हमारा वो कहलाता है ओपन सिस्टम। क्या क्या बोला बेटा मैंने? हीट का या हीट का तो फ्लो होगा ही होगा, मैटर या मास का भी अगर उसमें फ्लो हो पा रहा है या मैटर या मास भी एक्सचेंज हो पा रहा है, तो उसे हम क्या कहेंगे मेरे बच्चों? Open system. मतलब ऐसा सिस्टम जो एक्सचेंज कर सकता है एनर्जी, एनर्जी या heat as well as matter, as well as matter या मास, उसे हम क्या कहते हैं मेरे बच्चों? ओपन सिस्टम कहते हैं। आप देखिए, आप देखिए, जैसे मान लीजिए मेरा ये कंटेनर, इसमें गर्म पानी भर के रखा हुआ, मान लो ना गर्म पानी भर के रखा, मानने में कोई दिक्कत है आपको? नहीं सर, ठीक है। अब ध्यान देना, अब ध्यान देना, पानी धीरे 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 भाप बने, भाप बने, भाप बन के उड़ गया, भाप बन के उड़ा तो मैटर का तो एक्सचेंज हुआ ही हुआ, हुआ ही हुआ। दूसरी चीज सर, जब ये बीकर गर्म था, धीरे धीरे बीकर ठंडा होने लगेगा, मतलब सर हीट का भी एक्सचेंज हुआ, हीट का भी एक्सचेंज हुआ। तो ऐसा सिस्टम जिसमें से सर हीट या एनर्जी, मास या मैटर दोनों के दोनों ही एक्सचेंज हों, अलग अलग बुक्स में बेटा अलग अलग टर्म में ये बात लिखी रहती है। मास मतलब क्या है? मैटर का मास है, ठीक है। हीट मतलब क्या है? It is a form of energy. ये दोनों के दोनों एक्सचेंज हो, उसे हम कहते हैं ओपन सिस्टम। उसे हम क्या कहते हैं? ओपन सिस्टम। ठीक है सर, कोई इशू नहीं सर, उसे हम कहते हैं ओपन सिस्टम। चलो, लेकिन मैंने बेटा क्या करा, अब इस बीकर में ऊपर नॉब लगा दी, नॉब लगा दी। अब क्या होगा, ये जो भाप बनी, भाप बनी तो वापस टकरा के तो किधर आई, नीचे ही आई। मतलब सर ऐसा सिस्टम जिसको बंद कर दें तो सर अब आप देखेंगे कि सर मास का एक्सचेंज या मैटर का एक्सचेंज तो नहीं होगा, क्योंकि कहीं से बाहर मैटर नहीं जाएगी, सिस्टम पूरा बंद है, क्लोज है। लेकिन सर ये सिस्टम धीरे धीरे क्या होने लगेगा, ठंडा होने लगेगा। मतलब धीरे इसमें हीट का एक्सचेंज या एनर्जी का एक्सचेंज तो हुआ ना। कुछ नहीं, आप घर में एक गंजी या कंटेनर लेना, उसमें खुला ढक्कन रखना, गर्म करते रहना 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 रहना, पानी भर गया, खाली गंजी नहीं गर्म करना है, खाली कंटेनर गर्म नहीं करना है, ठीक है। पानी भरना, आप देखना धीरे धीरे बाद पानी का लेवल नाप लेना, धीरे धीरे बाद आप देखोगे कि पानी का लेवल कम हो गया, मतलब मैटर तो उड़ गई, एनर्जी तो एक्सचेंज हो ही रही है, लेकिन उसी को ढक्कन बंद कर देना, ढक्कन बंद कर देना, तो जो भाप बनेगी वापस टकरा के वापस नीचे आ जाएगी। मतलब सर उसमें मास का एक्सचेंज तो नहीं होगा लेकिन हीट का एक्सचेंज होगा, उसे अपन कहते हैं क्लोज सिस्टम। ऐसा सिस्टम जो एक्सचेंज कर सकता है एनर्जी बट नॉट मैटर या मास, मास नॉट मैटर, और एनर्जी ट्रांसफॉर्म होती है in form of heat. Energy किस फॉर्म में ट्रांसफॉर्म होती है? इन फॉर्म ऑफ हीट या वर्क, उसे अपन कहते हैं क्लोज सिस्टम। उसे अपन क्या कहते हैं मेरे बच्चों? क्लोज सिस्टम कहते हैं। क्लियर है सर? बात करते हैं आइसोलेटेड सिस्टम की, बात करते हैं आइसोलेटेड सिस्टम की। हाँ, एक चीज और, यहां एनर्जी, एनर्जी के दो फॉर्म होते हैं, एनर्जी के दो फॉर्म होते हैं, एनर्जी के दो फॉर्म होते हैं, एक होता है वर्क और एक होता है हीट। तो वही लिखा ना उसने, एनर्जी एक्सचेंज होगी या तो वर्क के फॉर्म में या हीट के फॉर्म में। ये चीज क्लियर होनी चाहिए दिमाग में कि सर एनर्जी के दो फॉर्म है, वर्क और हीट। thermodynamics में हमें यही तो पढ़ना है, different forms of energy. Clear है मेरे बच्चों? यस सर क्लियर है। आइसोलेटेड सिस्टम, आइसोलेटेड सिस्टम ना तो सर एनर्जी का एक्सचेंज होने देगा ऐसा सिस्टम, ना ही सर मैटर का एक्सचेंज होने देगा ऐसा सिस्टम। आइसोलेटेड, तन्हा, मैं तन्हा यहां, तू तन्हा वहां, तन्हाई वन्हाई मत खेलना जीवन में, तन्हाई वाली जिंदगी मत जीना। अभी इलेवेंथ में हो फिर ट्वेल्थ में जाओगे, दो साल मेहनत करो, अच्छा आईआईटी जेईई हो नीट पकड़ो, जिंदगी सुकून है। फिर तन्हा, मैं तन्हा तू तन्हा, तन्हाई तन्हाई खेलते रहना, लेकिन अभी नहीं खेलना, अभी आइसोलेटेड सिस्टम जैसे रहो, बस घर पे पढ़ते रहो, ठीक है। तो system neither exchange energy nor matter, उसे हम कहते हैं आइसोलेटेड सिस्टम। और अगर आइसोलेटेड सिस्टम है तो खुद ही बताइए इसकी वॉल कैसी बनी होंगी, इसकी वॉल कैसी बनी होंगी मेरे बच्चों, इसकी वॉल बनी होंगी किससे? डायाथर्मिक वॉल से। चलो अपन देख लेते हैं इसकी वॉल किससे बनी होंगी। डायाथर्मिक नहीं, एडियाबैटिक वॉल से बनी होंगी इसकी वॉल। इसकी वॉल किससे बनी होंगी? एडियाबैटिक वॉल होंगी इसकी। इसकी वॉल कैसी होंगी? एडियाबैटिक वॉल होंगी। और अगर एडियाबैटिक वॉल है मेरे बच्चों, एडियाबैटिक वॉल है मेरे बच्चों, तो ना तो ये हीट का एक्सचेंज करेगा ना ही मास या मैटर का एक्सचेंज करेगा, तो उसे अपन कहते हैं आइसोलेटेड सिस्टम। और इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल क्या है? Thermos flask. Thermos flask, thermos flask आप लोगों ने देखा होगा, जैसे हम आते हैं कोचिंग तो भैया हम थर्मस फ्लास्क में चाय लेके आते हैं कि भैया हम घर में यहाँ बैठ के बैठे तो भैया हम गरम गरम चाय पी सकें, समझ रहे हो। तो this is the perfect example of isolated system. Please note down करो, प्लीज नोट डाउन करो मेरे बच्चों इसे।
चलो सर आगे बढ़ाते हैं कहानी को, चलो सर आगे बढ़ाते हैं कहानी को, ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा। नाउ बात करते हैं थर्मोडायनामिक प्रॉपर्टीज के बारे में। किसके बारे में बात करते हैं मेरे बच्चों? थर्मोडायनामिक प्रॉपर्टीज के बारे में। और सबसे पहले हम देखने जा रहे हैं एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी क्या होती है। पहला क्वेश्चन जो नीट और जेई में उठेगा, स्कूल लेवल पे पूछा ही जाएगा डायरेक्ट कि भैया नीट और जेई में उठने वाला पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन यहां से उठेगा, ध्यान देते चलना। फर्स्ट क्वेश्चन अब यहां से उठेगा, व्हाट इज एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी। समझना, ऐसी प्रॉपर्टी सिस्टम की, किसी सिस्टम की ऐसी प्रॉपर्टी जो depend upon the quantity of matter, जो कि क्वांटिटी ऑफ मैटर या depend upon mass, depend upon mass. अलग अलग बुक से मैं जो पॉइंट दिए हुए हैं सबको यहां पे लेके आ गया हूं ताकि कंफ्यूजन ही ना हो आप लोगों को। एकदम सिंपलेस्ट तरीके से मैं आपके संग संग जहां भी मैं जाऊंगा तुम चले आना, वैसी वाली कहानी चलते चलना और एंजॉय करके पढ़ना मेरे बच्चों। बोरिंग लेक्चर देना मुझे नहीं पसंद है। ऑनलाइन स्टडी में स्टडी शुड बी फैसिनेटिंग, तो मजा आएगा आपको पढ़ने को। What is extensive property sir? System की ऐसी प्रॉपर्टी जो कि ना मास पे डिपेंड करे, ना मैटर पे डिपेंड करे, ना साइज ऑफ द सिस्टम पे डिपेंड करे। साइज ऑफ द सिस्टम पे, छोटा साइज है तो कम मैटर आएगा, बड़ा साइज है तो बड़ा ज्यादा मैटर आएगा, ठीक है। छोटा साइज है तो कम मास आएगा, बड़ा साइज है तो बड़ा मैटर आएगा, उस पर डिपेंड ही ना करे, उस पर डिपेंड ही ना करे, उसे हम कहते हैं एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी। अब बच्चा कंफ्यूज होता है, उसके लिए भी मैं तहलका मचाने वाला कॉन्सेप्ट बता दूंगा। Extensive property independent, oh sorry, extensive property depend upon the mass, quantity और साइज। मास, क्वांटिटी या matter, sorry quantity of matter, mass या साइज पे डिपेंड करती है, उसे हम कहते हैं एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी। क्लियर है? सबसे पहला एग्जांपल वेट, वेट, वेट बिल्कुल सही है सर, ये मास पे डिपेंड करता है। काइनेटिक एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी आप जानते हो half M V square, mass पे डिपेंड करती है। Potential energy, potential energy M G H, mass पे डिपेंड करती है। वॉल्यूम, वॉल्यूम किस पे डिपेंड करता है मेरे बच्चों? मास पे डिपेंड करता है। Number of mole, number of mole क्या होते हैं? गिवन वेट, गिवन वेट या given mass upon molecular mass, mass पे डिपेंड करता है, upon molecular mass, molecular mass. ऐसी सारी प्रॉपर्टी जो कि मास पे डिपेंड करें वो अपन ने क्या बोला मेरे बच्चों? एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी। क्या क्या बताया मैंने अभी? वॉल्यूम बताया, याद करते चलो, वॉल्यूम बताया, यस सर, सोचना, यस सर। काइनेटिक एनर्जी बताई, ओके सर। पोटेंशियल एनर्जी बताई, ओके सर। वॉल्यूम बताया, ओके सर। मोल बताया, ओके सर। इसके अलावा इस चैप्टर में जिसने मेरा ओवरव्यू वाला चैप्टर देखा, मैंने बताया था इस चैप्टर के चार बड़े-बड़े पिलर्स हैं।
वो पिलर स्ट्रांग होने चाहिए। सबसे पहला पिलर इंटरनल एनर्जी, मास पे डिपेंड करती है। दूसरा पिलर एंट्रोपी, मास पे डिपेंड करती है। तीसरा पिलर एंथैल्पी, मास पे डिपेंड करती है। चौथा pillar Gibbs free energy, mass पे डिपेंड करती है। और ये चारों प्रॉपर्टी कैसी है मेरे बच्चों? चारों प्रॉपर्टी कैसी है? एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है। ये चीज तो कभी दिमाग से गलती से भूल के भी, ओ मैया मेरे से ये भूल हो गई, ऐसे गलती से भी मत बोल देना। समझ रहे हो? समझ रहे हो? Yes sir. एंड लास्ट में हीट कैपेसिटी, हीट कैपेसिटी, ये सारी आपकी कैसी हैं? एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी हैं, जो किस पे डिपेंड कर रही है मेरे बच्चों? मास पे डिपेंड कर रही है। ओके सर, नो दिक्कत, no issue, no problem, clear है। बढ़ाऊं कहानी को आगे? यस सर, कहानी को आगे बढ़ा लीजिए, कहानी को आगे बढ़ा लीजिए, ध्यान दीजिएगा। नोट डाउन करा, नोट डाउन करा, नोट डाउन करा। ऐसी सारी प्रॉपर्टी जो कि मास, मैटर या साइज पे डिपेंड करें, उन्हें हम कहते हैं एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी। ठीक है सर। नाउ हम बात करते हैं किसके बारे में? इंटेंसिव प्रॉपर्टी के बारे में। किसके बारे में बात करते हैं मेरे बच्चों? इंटेंसिव प्रॉपर्टी के बारे में। बोलो आई एन, आई एन याद करने का तरीका, कभी कोई कंफ्यूजन ना होगा जिंदगी में। इंटेंसिव प्रॉपर्टी, I N पकड़ा अपन ने, यस सर, तो I N का I N यहां भी हुआ, I N यहां भी हुआ। इंडिपेंडेंट ऑफ, इंडिपेंडेंट ऑफ मास, ना मास पे डिपेंड करती है, ना क्वांटिटी ऑफ मैटर, ना तो क्वांटिटी ऑफ मैटर पे डिपेंड करती है, ना तो साइज ऑफ कंटेनर या साइज ऑफ, अपन ने क्या देखा था, size of system, size of system पे डिपेंड करती हैं, साइज ऑफ सिस्टम पे डिपेंड करती हैं। उन्हें हम क्या कहते हैं मेरे बच्चों? उन्हें हम नाम देते हैं इंटेंसिव प्रॉपर्टी। क्या नाम देते हैं? Intensive property. तो मैंने क्या बोला, ऐसी कोई भी प्रॉपर्टी जो कि बोलो intensive, independent, intensive, independent, independent होती है मास के, क्वांटिटी ऑफ मैटर के, तो उस प्रॉपर्टी को हम कहते हैं which do not depend upon quantity of matter, independent of mass या क्वांटिटी ऑफ मैटर। चलो या इसको स्लैश करके लिख दें, स्लैश करके लिख दें, ठीक है। या इसे हम बोल सकते हैं the property of the system which do not depend upon the quantity of matter और मास, उसे हम कहते हैं इंटेंसिव प्रॉपर्टी। उसे हम क्या नाम देते हैं मेरे बच्चों? इंटेंसिव प्रॉपर्टी। दोनों चीजें सेम हो गई हैं, ठीक है सर। अब ध्यान देते हैं, ध्यान देते हैं, मेल्टिंग पॉइंट की बात करें। किसके बारे में बात करें? मेल्टिंग पॉइंट की बात करें। ध्यान देना, हर चीज वहां लॉजिक के साथ समझना। मेरे पास है ये NaCl का इतना बड़ा टुकड़ा, NaCl का इतना बड़ा टुकड़ा, ठीक है, और इसी NaCl का इतना छोटा टुकड़ा मैं निकाल दूं, इतना छोटा टुकड़ा निकाल दूं, तो जितना इसका मेल्टिंग पॉइंट होगा उतना ही इसका मेल्टिंग पॉइंट होगा। क्या ये मास, मैटर या साइज पे डिपेंड कर रहा है? नहीं कर रहा है। तो पहला हुआ मेल्टिंग पॉइंट। <coughs> दूसरा, पानी भरा है, पानी भरा है, पानी का बॉइलिंग पॉइंट है 100 डिग्री सेल्सियस, ये पूरी मान लीजिए 100 लीटर में पानी भरा है, 100 लीटर में पानी भरा है। अब मैंने एक लीटर पानी लिया, एक लीटर पानी लिया, ठीक है। इसका अगर मैं बॉइलिंग पॉइंट नापने की कोशिश करूं तो ये भी कितना होगा, 100 डिग्री सेल्सियस। मतलब क्या ये मास पे डिपेंड कर रहा है, क्या ये मास पे डिपेंड कर रहा है, साइज पे डिपेंड कर रहा है, मैटर पे डिपेंड कर रहा है? नहीं कर रहा। अगला हुआ बॉइलिंग पॉइंट, अगला हुआ बॉइलिंग पॉइंट। बात करूं मैं टेम्परेचर की, बात करूं मेरे बच्चों किसकी, टेम्परेचर की, समझना। ये पूरा रूम है, रूम है, यहाँ का मुझे टेम्परेचर नापना है, यहाँ का मुझे टेम्परेचर नापना है। एसी चल रहा है 21 डिग्री सेल्सियस पे, ठीक है। तो भैया इस रूम में हर जगह टेम्परेचर कितना होगा, 21 डिग्री सेल्सियस। ना मास पे डिपेंड करता है ना मैटर पे डिपेंड करता है। मान लीजिए मेरा सिस्टम है, ये मेरा सिस्टम है, इस पर मैं थर्मोडायनामिक स्टडी कर रहा हूँ, तो मेरा टेम्परेचर कभी किस पे डिपेंड नहीं कर रहा, मास और मैटर पे डिपेंड नहीं कर रहा। विस्कोसिटी, विस्कोसिटी ध्यान देना, मैंने ग्लिसरीन लिया, मैंने ग्लिसरीन लिया, ग्लिसरीन का मैंने एक लीटर लिया, ग्लिसरीन का मैंने एक लीटर लिया मेरे बच्चों, और ग्लिसरीन का मैंने 500 ml लिया, 500 ml लिया। दोनों की विस्कोसिटी सेम होगी, दोनों उतने ही विस्कस होंगे, दोनों उतने ही विस्कस होंगे। चलो ठीक है सर। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, मैंने ग्लास लिया, ग्लास लिया, ग्लास लिया, पहले इतना बड़े साइज का ग्लास लिया और मैंने उसको तोड़ा और मैंने उसका साइज छोटा करा और मैंने रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नापा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नापा, क्या नापा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स नापा। दोनों का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सेम होगा, ये मास पे या क्वांटिटी पे डिपेंड नहीं करेगा। डेंसिटी, अब आएगा ना मजा बिड़ू, मजा, वो एग्जामिनर है तुम्हारे इमोशन के साथ खेलेगा, तुम्हें इमोशनल फूल बनाएगा। जैसे आलिया भट्ट बहुत सारी मूवीज में लोगों को इमोशनल फूल बनाती है ना, वो देखा होगा ना स्टूडेंट ऑफ द ईयर, दो लड़के उसके पीछे इमोशनल फूल बने फिरते हैं, समझ ही नहीं आता कौन सही है कौन गलत है, समझ रहे हो ना, वैसे इमोशनल फूल डेंसिटी बनाएगी। ध्यान देना, देखने पे लगेगा कि ये मेरी है और बाद में पता चलेगा वो किसी और की हो गई, समझ रहे हो, ऐसे ही होता है। डेंसिटी पता तो चल रहा था, हमने बोला डेंसिटी तो मास बाय वॉल्यूम होती है, हाँ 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 हाँ, डेंसिटी तो मास बाय वॉल्यूम होती है। ओ रामा, मास और वॉल्यूम दोनों तो मेरी एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है। मास और वॉल्यूम मतलब डेंसिटी तो मास पे डिपेंड कर रही है, लेकिन सर यहां तो इंटेंसिव प्रॉपर्टी में लिखा है, सर गलत तो नहीं लिख दिया ना आपने? नहीं, अभी इस पे संशय बाकी है और ये इमोजी बनी रहनी चाहिए, ये इमोजी बनी रहनी चाहिए। अभी लिख लो, अभी देखते चलो ना मेरे बच्चों, देखते चलो डेंसिटी। चलिए now surface tension, surface tension, surface tension भैया आप कम अमाउंट में देखोगे, अगर मान लीजिए पानी का सरफेस टेंशन अपने निकालना है, कम अमाउंट में देखोगे उतना ही सरफेस टेंशन, ज्यादा अमाउंट में देखोगे उतना ही सरफेस टेंशन, ठीक है सर। कंसंट्रेशन, मान लीजिए मैं आपके घर आया, घर बुलाओगे? कमेंट सेक्शन में बताना सर घर बुलाना चाहते हो क्या नहीं, ठीक है मैं आपके घर आऊंगा, शरबत पिलाना यार, शरबत पिलाना अच्छी मीठी सी। अब एक बात बताओ, अभी सुनना, अभी तुम तहलका मचने वाला है, मैं तुम्हारे घर आया, तुमने बोला सर कंसंट्रेशन, कोई भी कंसंट्रेशन टर्म ले सकते हो, नॉर्मेलिटी, मोलैरिटी, ठीक है, आपने बोला कंसंट्रेशन, मैं आपके घर आया, मैंने कहा बेटा शरबत लेके आना, बोले यस सर। आप लोगों ने एक बड़े से जार में शरबत बनाई, आप लोगों ने एक बड़े से जार में, जार में शरबत बनाई, ठीक है, आपने मुझे एक गिलास दिया, किसी और को एक गिलास दिया, आपने मुझे एक गिलास दिया, किसी और को एक गिलास दिया, ठीक है बेटा, बड़े से जार में आपने बनाई थी, जिसका जितना उसका कंसंट्रेशन होगा उतना ही बगल वाले जिसको आप दे रहे हो उतना उसका कंसंट्रेशन होगा। मतलब कंसंट्रेशन तो मास पे डिपेंड नहीं कर रहा है, कंसंट्रेशन मास पे डिपेंड नहीं कर रहा है, लेकिन कंसंट्रेशन टर्म में चलो मैंने मान, मान लिया, मैं ले लूं एग्जांपल मोलैरिटी का, मोलैरिटी का, मोलैरिटी का, तो मोलैरिटी तो होती है मेरी number of moles upon volume. Sir number of mole तो मास पे डिपेंड करता है, फिर तो सर इसे एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होनी चाहिए थी, लेकिन ये तो इंटेंसिव प्रॉपर्टी हुई। हा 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 हा, मतलब कुछ ना कुछ मांजरा है जो हम नहीं समझ पा रहे। चिंता काहे करते हो, अभी तो अपन सिर्फ कहानी लिख रहे हैं, अभी तो अपन सिर्फ कहानी लिख रहे हैं, अभी इसे समझना बाकी है। Now specific heat, sir molar heat capacity, आपकी हीट कैपेसिटी तो कैसी थी मेरे बच्चों, हीट कैपेसिटी तो कैसी थी सर, वो तो सर एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी थी, लेकिन specific heat capacity intensive property देखेंगे। स्पेसिफिक हीट, ये कैपेसिटी बीच में नहीं आएगा, स्पेसिफिक ये हटा दो, specific heat capacity. Now pH, मान लीजिए मेरा गैस्ट्रिक जूस है ये अंदर जिससे खाना पचता है, गैस्ट्रिक जूस का मैंने एक लीटर लिया और तुमने पांच एम एल लिया, दोनों का पीएच 1.8 1.8 होगा, 1.8 1.8 होगा, मतलब सर पीएच भी इंडिपेंडेंट होता है मास के। एंड लास्ट में molar heat capacity, sir heat capacity तो कैसी थी, एक्सटेंसिव थी, लेकिन मोलार हीट कैपेसिटी इंटेंसिव हो रही है सर, ऐसा क्यों? ये भी अभी समझेंगे। ये चार quantity, density, concentration, heat cap, molar heat capacity और स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, जो आपको कंफ्यूजन देगी उसे हम समझने वाले हैं। पहले इसे नोट डाउन करो एक एक कॉन्सेप्ट तहलके के साथ, फिर इस कॉन्सेप्ट को फर्निश करता हूं, फर्निश करता हूं, ऐसा आ रहा है तो क्यों आ रहा है, मैंने ओवरव्यू में ही आपको कहा था इस चैप्टर को तहलके के साथ करेंगे। आइए चलिए, अगर आपने ये देख लिया बच्चों तो फिर अब इस कहानी को आगे बढ़ाएं अपन। अब बात करते हैं density, concentration, specific heat capacity, molar heat capacity आपकी कैसी प्रॉपर्टी अगर इंटेंसिव है तो क्यों है। अब ध्यान देना, इसके लिए आपको समझना पड़ेगा कैरेक्टरिस्टिक क्या होते हैं आपके इंटेंसिव प्रॉपर्टीज के, किसके, इंटेंसिव एंड एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी के। समझिएगा, मान लीजिए मेरे पास दो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है, मान लो दो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी, मान लीजिए एक है मेरे पास मास एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी और दूसरी है एक वॉल्यूम, वॉल्यूम, ठीक है, ठीक है, इसे मैंने माना ए, इसे मैंने माना बी, समझना, दो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी मेरे पास, एक एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है ए, दूसरी एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है बी, ठीक है, समझना। अब अगर मैं दोनों का रेशियो निकालूं, दोनों का अगर रेशियो में निकालूं तो मुझे मिलती है हमेशा इंटेंसिव प्रॉपर्टी। ये एक थंब रूल है या कैरेक्टरिस्टिक है, इस चीज को अच्छे से दिमाग में सेट कर डालो। अगर मेरे पास दो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है और अगर मैं उनका रेशियो निकालूं तो मुझे मिलती है इंटेंसिव प्रॉपर्टी। जैसे मैंने कहा था मेरे बच्चों, डेंसिटी, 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 डेंसिटी क्या थी अपनी? डेंसिटी कैसी थी मेरे बच्चों? इंटेंसिव प्रॉपर्टी थी, इंटेंसिव प्रॉपर्टी थी, लेकिन जबकि डेंसिटी किस पे डिपेंड कर रही थी? मास पे, लेकिन मास बाय वॉल्यूम, ये दो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी का रेशियो, दो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी का रेशियो हमेशा क्या देता है मेरे बच्चों? इंटेंसिव प्रॉपर्टी देता है। पहले ही चीज दिमाग में सेट कर डालो, दो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी का रेशियो हमें देता है intensive property. That's why density कैसी थी? इंटेंसिव प्रॉपर्टी थी, और मास और वॉल्यूम, उम, एक्सटेंसिव थे, लेकिन ये जो आया ये आया था intensive. Similarly ratio of extensive properties is always an intensive property. Similarly concentration की बात करूं और एक कंसंट्रेशन टर्म है मेरा मोलैरिटी, कंसंट्रेशन की बात करूं और एक कंसंट्रेशन है टर्म मेरा मोलैरिटी, मोलैरिटी ध्यान दीजिएगा, मोलैरिटी क्या होता था? Number of moles upon volume, number of mole अभी मैंने आपको बताया एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी, और मैंने वॉल्यूम बताया आपको एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी, लेकिन दो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी का रेशियो मुझे हमेशा कैसा मिलता है? Intensive property. दैट्स वाई जो मोलैरिटी थी या कंसंट्रेशन था वो हमारी थी इंटेंसिव प्रॉपर्टी। क्या था? Intensive property. ये डेंसिटी भी सेम, हाँ, डेंसिटी का एग्जाम्पल इधर लिखा हुआ है, आप ये वाला लिख लीजिए, आप ये वाला लिख लीजिए, ये, ये एक्सटेंसिव, ये एक्सटेंसिव, ये एक्सटेंसिव, लेकिन दो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी का रेशियो हमेशा क्या मिलता है? इंटेंसिव। क्या मिलता है मेरे बच्चों? Intensive property. This is the concept, this is the concept. Please note down करो, प्लीज नोट डाउन करो। दो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी का रेशियो हमेशा क्या देगा हमें? इंटेंसिव प्रॉपर्टी देगा। इसमें कोई दिक्कत आपको? इसमें कोई भी दिक्कत सर नहीं होना चाहिए, इसमें कोई भी दिक्कत सर नहीं होना चाहिए। क्लियर है? क्लियर है मेरे बच्चों? दो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी का रेशियो हमेशा होता है इंटेंसिव प्रॉपर्टी। सर इसके बारे में तो कहानी क्लियर हुई, लेकिन सर हीट कैपेसिटी आपकी एक्सटेंसिव थी, लेकिन मोलार हीट कैपेसिटी और मोलार हीट कैपेसिटी और स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी आपकी इंटेंसिव प्रॉपर्टी थी, उसे अपन समझते हैं। पहले यहां तक आओ, जल्दी आओ, जल्दी आओ मेरे बच्चों, जल्दी आओ। चलो मैं शुरू करता हूं कहानी को, देखते हैं, देखते हैं, देखते हैं, उस कहानी को भी डिस्कस करते हैं, ध्यान देना।
अगर मैं कहूं, अगर एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी को, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी को अगर हम रिप्रेजेंट करें पर यूनिट मास में, पर यूनिट मोल में या पर यूनिट वॉल्यूम में, पर यूनिट वॉल्यूम में, अगर मैंने किसी भी एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी को per unit mass, per unit mole या पर यूनिट वॉल्यूम में रिप्रेजेंट करा तो वो कन्वर्ट हो जाती है हमारी इंटेंसिव प्रॉपर्टी में, वो कन्वर्ट हो जाती है मेरे बच्चों इंटेंसिव प्रॉपर्टी में। सेट कर लो, क्या बोला सबसे पहला थंब रूल याद करते चलो, दो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी का रेशियो इंटेंसिव प्रॉपर्टी, और अगर एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी को per unit mass, per unit mole या पर यूनिट वॉल्यूम में रिप्रेजेंट करा जाए तो वो कन्वर्ट हो जाएगी इंटेंसिव प्रॉपर्टी में। सर ये माजरा क्या है, समझना माजरा क्या है, बात करते हैं हमारी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी जो कि मास पे डिपेंड नहीं करती, ये तो थी हमारी इंटेंसिव प्रॉपर्टी। लेकिन अगर मैं हीट कैपेसिटी, ये होती क्या है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, अगर heat capacity per unit mass के टर्म में बोला जाए, पर यूनिट मास के टर्म में बोला जाए तो वो हो जाती है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। मतलब अगर heat capacity per unit mass आ गया तो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी मेरी कन्वर्ट हो गई किसमें, इंटेंसिव प्रॉपर्टी में। दूसरी चीज molar heat capacity, molar heat capacity क्या होता है, हीट कैपेसिटी जो कि एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी थी, जो कि एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी थी उसे मैंने लिख दिया heat capacity per unit mole, per unit mole, per unit mole के टर्म में लिख दिया। मतलब सर एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, इंटेंसिव प्रॉपर्टी में कन्वर्ट हो जाएगी, इंटेंसिव प्रॉपर्टी में कन्वर्ट हो जाएगी। This is the logic, और आप इसे भूलिएगा मत कि सर स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कुछ और नहीं, heat capacity per unit mass है, सर मोलार हीट कैपेसिटी कुछ और नहीं, heat capacity per unit mole है, पर यूनिट मोल है। और अगर हमने किसी भी एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी को पर यूनिट मास या पर यूनिट मोल के टर्म में लिख दिया तो वो हमेशा इंटेंसिव प्रॉपर्टी देगा। That's why they are intensive and this is extensive. Clear है? यस सर, जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी स्क्रीनशॉट लो और जल्दी जल्दी लिखो, जल्दी जल्दी कॉपी पेन एकदम तहलके के साथ लिखना चाहिए। चलो देखते हैं, देखते हैं अगली कहानी को, अगली कहानी को देखते हैं, ध्यान देना अभी और मजा आएगा बिड़ू। Enthalpy, entropy, Gibbs free energy, बोलने की जरूरत नहीं, ये तो माइलस्टोन है अपने thermodynamics के या पिलर्स हैं अपने thermodynamics के। ये भी एक्सटेंसिव थी, ये भी एक्सटेंसिव थी, ये भी एक्सटेंसिव थी, ठीक है। Gibbs free energy, Gibbs free energy इधर कैसे आ गया एक्सटेंस, ये एनर्जी नहीं आएगा, गिब्स फ्री एनर्जी यहाँ नहीं आएगा एनर्जी, ठीक है। ये एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी थी, लेकिन अगर मैं कह दूं कि भैया मोलार एंथैल्पी मतलब एंथैल्पी पर यूनिट मोल, तो ये हो गई मोलार एंथैल्पी, तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगी, इंटेंसिव में। Entropy per unit mole, molar entropy, molar entropy किसमें कन्वर्ट हो गई मेरे बच्चों, इंटेंसिव प्रॉपर्टी में, पर यूनिट मोल ना, पर यूनिट मोल, समझ रहे हो ना, पर यूनिट मोल की बात कर रहे हैं अपन। Gibbs free energy, Gibbs free energy, molar Gibbs free energy किसमें कन्वर्ट हो गई, इंटेंसिव प्रॉपर्टी में। किसमें कन्वर्ट हो गई, इंटेंसिव प्रॉपर्टी में। तो लॉजिक क्लियर है, ठीक है।
आइए आइए, एंड इनकी जो लास्ट प्रॉपर्टी है, ध्यान देना, इंटेंसिव प्रॉपर्टी जो होती है वो नॉन एडिटिव होती है, उनका एडिशन नहीं किया जा सकता। इंटेंसिव प्रॉपर्टी नॉन एडिटिव होती है, लेकिन जो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होती है मेरे बच्चों, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होती है वो are additive, they are additive. आइए जल्दी, extensive properties are additive but intensive properties are non additive. Intensive property are non additive, ये एडिटिव नहीं होती। क्लियर है? क्लियर है? चलो सर, चलो सर, चलो सर, ध्यान देना, ध्यान देना। चलो इसे ऐसे समझाते हैं। आपका ये जो पीएच था, ये जो पीएच था कैसी थी? इंटेंसिव प्रॉपर्टी थी। ध्यान देना, पीएच कैसी थी? इंटेंसिव प्रॉपर्टी। मान लीजिए एक सॉल्यूशन का पीएच है 6, दूसरा सॉल्यूशन का पीएच है मान लीजिए 10, क्या मिलके 16 पीएच हो जाएगा? 16 पीएच हो जाएगा? नहीं, मतलब ये एडिटिव नहीं होती। इसे ऐसे समझिएगा, ये एडिटिव नहीं होती। दूसरी चीज, एक और एग्जांपल पकड़ लेता हूं, टेम्परेचर। टेम्परेचर ध्यान देना, एक इस रूम का टेम्परेचर है 25 डिग्री सेल्सियस, दूसरे रूम को टेम्परेचर है 25 डिग्री सेल्सियस, जोड़ के 50 डिग्री सेल्सियस हो जाए, क्या हो सकता है? नहीं हो सकता sir, they are non additive. तो intensive properties are non additive, दिमाग में सेट कर डालो, सेट कर डालो, सेट कर डालो, कहीं ना कहीं इसकी जरूरत कभी ना कभी पड़ेगी और उसका इस्तेमाल अपन करेंगे। चलिए पढ़ाएं कहानी को आगे। यस सर, बढ़ाइए, बढ़ाइए सर। कुछ और देखते हैं अपन टर्म। नाउ thermodynamics वेरिएबल्स के बारे में बात करने जा रहे हैं। किसके बारे में बात करने जा रहे हैं? thermodynamics के वेरिएबल के बारे में। अब अपन बात करने जा रहे हैं स्टेट फंक्शन के बारे में, ठीक है। चलो, what is state function, समझना। Function properties which depend, which determine state of the system and only depend upon, only depend upon state function. ऐसा फंक्शन, ठीक है, ऐसी फंक्शनल प्रॉपर्टी जो किस पे डिपेंड करती है मेरे बच्चों, इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करती है। किस पे डिपेंड करती है? इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करती है, उसे हम कहते हैं स्टेट फंक्शन। और ये does not depend upon the path, does not depend upon the path, जो किस पे डिपेंड करे? ओनली इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करे, पाथ पे डिपेंड ना करे, उसे हम कहते हैं मेरे बच्चों क्या, स्टेट फंक्शन। चलिए, thermodynamics के चार pillars, internal energy, enthalpy, entropy और गिब्स फ्री एंथैल्पी या Gibbs free energy, Gibbs free energy होगा, Gibbs free energy, energy, Gibbs free energy, समझना। thermodynamics के चार pillar, internal energy, enthalpy, entropy और गिब्स फ्री एनर्जी, ये चारों पिलर्स जो हैं मेरे बच्चों, चारों पिलर्स जो हैं किस पे डिपेंड करते हैं? ओनली डिपेंड करते हैं इनिशियल स्टेट, ये किस पे डिपेंड करते हैं? ओनली डिपेंड करते हैं मेरे बच्चों initial state and final state पे, एंड फाइनल स्टेट पे। किस पे डिपेंड नहीं करते मेरे बच्चों? किस पे डिपेंड नहीं करते? ये डिपेंड नहीं करते कि आप किस पाथ पे रिएक्शन हो रही है, इसीलिए इन्हें कहा जाता है स्टेट फंक्शन। इसके अलावा प्रेशर, volume, temperature, number of moles. किसी गैस के चार वेरिएबल होते हैं, किसी गैस के चार वेरिएबल होते हैं, pressure, volume, temperature, number of mole. State of matter अपन पढ़ चुके हैं, स्टेट ऑफ मैटर पढ़ चुके हैं। ये सिर्फ इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करते हैं, पाथ पे डिपेंड नहीं करते हैं। तो भैया इधर सुनना, मेरी बात सुनना, याद करने का तरीका स्टेट फंक्शन को। thermodynamics के चार pillar, internal energy, enthalpy, entropy, Gibbs free energy. और गैस के चार वेरिएबल, प्रेशर, टेम्परेचर, वॉल्यूम और नंबर ऑफ मोल, सारे के सारे कैसे हैं? स्टेट फंक्शन है, जो कि इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करते हैं। ठीक है, दूसरी चीज, दूसरी चीज मेरे बच्चों ध्यान देना, ध्यान देना, अगर इनिशियल स्टेट पे डिपेंड कर रहे हैं, फाइनल स्टेट पे डिपेंड कर रहे हैं, तो ध्यान देना जो एंथैल्पी होती है, एंथैल्पी होती है, हम हमेशा enthalpy of product minus enthalpy of reactant लिखेंगे, final minus initial. Entropy, entropy of product minus reactant लिखेंगे, इनका डिफरेंस निकाला जाता है, इनका क्या निकाला जाता है? Difference. Del G, del G product minus reactant और डेल ई, अगर इंटरनल एनर्जी को डेल ई के फॉर्म में रिप्रेजेंट करें तो del E product minus del E reactant. चलिए आइए जल्दी, चलो ध्यान दीजिएगा, इसको मैं दूसरे टर्म में समझाने की कोशिश करूं, दूसरे टर्म में समझाने की कोशिश करूं, ध्यान देना। आपका ये इनिशियल स्टेट है, ये रिएक्टेंट है, ये रिएक्टेंट है, रिएक्टेंट था इनिशियल स्टेट में, किसमें था? इनिशियल स्टेट में, इनिशियल स्टेट में, ठीक है। आप पहले ये पाथ पकड़े, आपने पहले ये पाथ पकड़ा है, ध्यान देना, आपने पहले ये पाथ पकड़े। सबसे पहले आप ए से एक्स गए, ए से एक्स गए, यहां पे एंथैल्पी चेंज कितना आया? डेल एच वन, ठीक है। एक्स से वाई गए, यहां पे एंथैल्पी चेंज कितना आया मेरे बच्चों? डेल एच टू। और वाई से आए आप बी पे, बी पे, यहां एंथैल्पी चेंज कितना आया? Del H three. हो सकता है डायरेक्ट ए से बी पे भी चले जाओ, यहां पे भी एंथैल्पी चेंज कितना आ रहा है? डेल एच आ रहा है। या आप देखना, आपने इस पाथ पे गए, आपने इस पाथ से गए ए एक्स वाई बी, और आप ए डी फिर ई फिर एफ और वापस आए आप बी पे, वापस आए आप बी पे। आपने तीन अलग अलग पाथ चुने, लेकिन जो डेल एच होगा, चाहे आप इस पाथ से क्यों ना चले जाओ, डेल एच किसके बराबर होगा? डेल एच किसके बराबर होगा? Del H one plus del H two plus del H three के बराबर होगा। पाथ पे उसे मतलब नहीं है कि आपने दो स्टॉप लिए, उसे कोई मतलब नहीं है पाथ से। चाहे आप यहां से एक स्टॉप, दो स्टॉप, तीन स्टॉप लेके डेल एच किसके बराबर, तीन स्टॉप लेके जाएं, तब भी del H, del H four, del H five, del H six, del H seven के बराबर होगा। उसे मतलब नहीं है कि आप कौन सा पाथ फॉलो कर रहे हैं, उसे सिर्फ इस बात से मतलब है कि भैया मैं सिर्फ इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पे डिपेंड कर रहा हूं। जितना आप एक पाथ से जाओगे उतनी ही एनर्जी लगेगी, और ज्यादा पाथ से जाओगे उतनी ही एनर्जी लगेगी। इसे जनरली मेरे बच्चों आने वाली क्लास में बताऊंगा, इसे हम कहते हैं हैस लॉ। हैस लॉ, इसे कौन सा लॉ कहा जाता है? हैस लॉ कहा जाता है। कौन सा लॉ कहा जाता है? हैस लॉ कहा जाता है। प्लीज नोट डाउन करो, प्लीज नोट डाउन करो। आप ए से बी जा रहे हो सिंगल पाथ से या ए से बी जा रहे हो मल्टीपल पाथ से डिपेंड नहीं करता, क्योंकि ये इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पर डिपेंड करती है, इसीलिए इसे कहते हैं स्टेट फंक्शन। स्टेट फंक्शन याद हो गया? आज के बाद दिक्कत तो नहीं होगी? आज के बाद दिक्कत तो नहीं होगी? नहीं सर। लेकिन इसके जस्ट अपोजिट में बात करूं वर्क डन की, वर्क डन की, समझना समझना मेरे बच्चों, और मैं बात करूं हीट की, वर्क डन की बात करूं या हीट की बात करूं, तो मेरे बच्चों मान लीजिए यहां से मैं गया आ, पहले भोपाल से चेन्नई, चेन्नई से चेन्नई से मुंबई, मुंबई से दिल्ली गया, दिल्ली गया, ठीक है। तो भैया मान लीजिए मैं साइकिल चलाते हुए जा रहा हूं भोपाल से चेन्नई, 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 समझ रहे हो, चेन्नई एक्सप्रेस, ठीक है। मैं साइकिल चलाते हुए जा रहा हूं क्योंकि अभी मैंने इंस्टाग्राम पे एक बंदे को देखा, वो बंदा आ, केरला से निकला है और कहां तक जा रहा है, सिंगापुर तक जा रहा है, वाया साइकिल, वाया साइकिल, मतलब समझ रहे हो लोग जा सकते हैं, ऐसा नहीं है हवा हवाई की बातें नहीं कर रहा हूं, ठीक है, ट्रैवलर है कोई, ठीक है। तो भैया आप गए यहां से मुंबई, सॉरी चेन्नई, चेन्नई से मुंबई, मुंबई से दिल्ली, आपने एक पाथ ना फॉलो करा, उसमें कोई वर्क डन करा, और आप डायरेक्ट भोपाल से दिल्ली की फ्लाइट, फ्लाइट नहीं, डायरेक्ट भोपाल से दिल्ली साइकिल चले गए। तो मेरे बच्चों यहां से दिल्ली जाने में, डायरेक्ट जाने में आपको कम वर्क डन करना पड़ेगा, लेकिन उधर जाने में ज्यादा वर्क डन करना पड़ेगा, क्योंकि पाथ जितना बड़ा उतना ज्यादा वर्क डन ज्यादा, पाथ जितना बड़ा उतनी ज्यादा एनर्जी। लॉजिक क्लियर है, उतनी ज्यादा एनर्जी खर्च करनी पड़ेगी। इसके जस्ट अपोजिट होंगे पाथ फंक्शन, जिसमें कौन आएंगे, वर्क डन आएगा, एनर्जी आएगा, एनर्जी या हीट आएगा, ठीक है। चलो एनर्जी के दो फॉर्म होते हैं, वर्क डन और हीट, अभी मैंने बताया। चलिए सर आगे बढ़ाता हूं कहानी को, आगे बढ़ाता हूं सर कहानी को, ध्यान दीजिएगा, लिख लिया आप लोगों ने, ध्यान दीजिएगा। पाथ फंक्शन, पाथ फंक्शन की बात करें तो properties which depend upon path as well as, सीधी सी बात है ना, पाथ, हम भोपाल से कहां जा रहे हैं, दिल्ली जा रहे हैं ना अल्टीमेटली, जो पाथ पे तो डिपेंड करती ही करती है, as well as initial state और फाइनल स्टेट पे भी डिपेंड करती है। कोई डेस्टिनेशन फिक्स होना चाहिए ना, उसे हम कहते हैं पाथ फंक्शन, उसे हम कहते हैं पाथ फंक्शन। और उस फ्रैक्शन नहीं यार, फंक्शन, फंक्शन, उसे हम कहते हैं पाथ फंक्शन। और परफेक्ट एग्जांपल कौन है, वर्क डन और हीट। कौन है इसका एग्जांपल, वर्क डन और हीट। चलिए नोट डाउन करिए, नोट डाउन करिए। बहुत सिंपल लैंग्वेज में मैं इस चैप्टर को खत्म करूंगा और तहलके के साथ इतने क्वेश्चन कराऊंगा। अभी तो जस्ट इंट्रोडक्टरी पार्ट चल रहा है कि भैया thermodynamics का क्या क्या पढ़ना है अपने को, ठीक है, पढ़ना तो नहीं मतलब पढ़ ही रहे हैं, ठीक है, लेकिन ये थ्योरेटिकल पार्ट है, अभी इसका कैलकुलेटिव पार्ट आएगा, कैलकुलेटिव पार्ट आएगा। तो इस इज पाथ फंक्शन, ठीक है सर। आगे बढ़ाओ कहानी को, आगे बढ़ाओ कहानी को। बात करते हैं अपन कुछ थर्मोडायनामिक प्रोसेसेस के बारे में। किसके बारे में बात करते हैं? thermodynamics प्रोसेसेस के बारे में। चलिए सबसे पहली प्रोसेस अपन देखने जा रहे हैं आइसोथर्मल प्रोसेस, ठीक है। ऐसी प्रोसेस, ऐसी प्रोसेस मेरे बच्चों जिसमें टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं आता, इनिशियल, जिसमें टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है, जिसमें टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है, उसे हम कहते हैं आइसोथर्मल प्रोसेस। उसे हम क्या कहते हैं? Isothermal process. अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो उसे हम कहते हैं आइसोथर्मल प्रोसेस। और आइसोथर्मल प्रोसेस में अगर मैं पीवी ग्राफ बनाने की कोशिश करूं, चलो इधर दिखाता हूं, ध्यान देना, आपको पता हो बॉयल्स लॉ क्या कहता था, बॉयल्स लॉ क्या कहता था पता है ना, स्टेट्स ऑफ मैटर पढ़ा चुका हूं, अब सब कनेक्ट कर सकते हैं। तो बॉयल्स लॉ में क्या था, अगर आपको पता हो कि भैया बॉयल्स लॉ क्या था, बॉयल्स लॉ कहता था कि भैया टेम्परेचर कांस्टेंट हो, टेम्परेचर कांस्टेंट हो या आइसोथर्मल प्रोसेस हो तो उसमें pressure is inversely proportional to volume. और अगर मैं प्रेशर और वॉल्यूम के बीच का ग्राफ बनाने की कोशिश करूंगा, प्रेशर और वॉल्यूम के बीच का ग्राफ बनाने की कोशिश करूंगा तो मुझे ग्राफ कुछ ऐसा मिलेगा, ऐसा मिलेगा। कैसा मिलेगा? रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, जिसमें ये जो है ये प्रोसेस किसको रिप्रेजेंट कर रही है, this is isothermal process, this is isothermal process, this is isothermal process. P और वी के बीच का ग्राफ कैसा आया? रेक्टेंगुलर हाइपरबोला आया, दिस इज आइसोथर्मल प्रोसेस। अब ध्यान देना बेटा, आइसोथर्मल प्रोसेस में टेम्परेचर कांस्टेंट होता है। अब ध्यान देना, अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है मेरे बच्चों, टेम्परेचर कांस्टेंट है तो मेरे बच्चों जो इंटरनल एनर्जी होती है किसी सिस्टम की वो डिपेंड करती है mainly upon the temperature. Internal energy जो होती है बेटा वो किस पे डिपेंड करती है? Mainly upon the temperature. अगर टेम्परेचर जीरो है तो मेरे बच्चों इंटरनल एनर्जी भी जीरो होगी। अगर टेम्परेचर जीरो है तो internal energy mainly depends upon the temperature, तो इंटरनल एनर्जी भी जीरो होगी। ठीक है सर। दूसरी बात करते हैं हम एडियाबैटिक प्रोसेस के बारे में। एडियाबैटिक प्रोसेस के बारे में, एडियाबैटिक, जैसे अभी मैंने आपको एडियाबैटिक वॉल्स बताई थी ना मेरे बच्चों, एडियाबैटिक वॉल्स क्या थी मेरे बच्चों? ऐसी वॉल जिनके थ्रू हीट फ्लो ना हो पाए, जिनके थ्रू हीट फ्लो ना हो पाए उन्हें कहते हैं एडियाबैटिक वॉल। तो जो एडियाबैटिक प्रोसेस होगी उसमें हीट रिमेन कांस्टेंट। हीट कैसी होती है मेरे बच्चों? जीरो होती है। हीट कैसी होती है मेरे बच्चों? जीरो होती है। और अब सबसे इंटरेस्टिंग बात, अब जो नीट और जेई के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, पूछा गया है क्वेश्चन, यही तो पूछे जाते हैं क्वेश्चन कि सर जो पीवी ग्राफ होता है, पीवी ग्राफ होता है सर आइसोथर्मल के लिए, देखना आइसोथर्मल के लिए ऐसा होता है, लेकिन एडियाबैटिक के लिए ग्राफ ऐसा आता है। This is for adiabatic, this is for adiabatic. ये देखो इसका स्लोप कुछ ज्यादा दिख रहा है, ये देखो ये जुम जुम जुम, ये थोड़ा कम है, ये देखो एकदम स्टीपर है। This is our, this is our adiabatic. पूछा गया क्वेश्चन है, मैंने पहले ही बोला है, हर तरीके से हर जोश और जुनून के साथ एक एक कॉन्सेप्ट फर्निश करूंगा। This is adiabatic process. Okay sir, PV graph अगर पूछा जाए आइसोथर्मल के लिए ब्ला ब्ला ब्ला, एडियाबैटिक के लिए ब्ला ब्ला ब्ला, लेकिन हम नन्हे मुन्ने बच्चे मेरी मुट्ठी में क्या है, कुछ नहीं, भूलेंगे भूलेंगे, ए को आई, आई को ए करेंगे, इसको उधर उसको उधर, उल्टा पुल्टा करेंगे। तो याद रखने का तरीका, ए आई होता है ना, A I, A I artificial intelligence. तो सुनना, याद रखने का तरीका मैं आपको बता रहा हूं, एक अलग कलर लेते हैं, ये ए है नीचे और ऊपर क्या है, आई है, ए आई करके याद रख लेना है। अरे भैया याद करने के तरीके हैं, दिमाग में सेट करते चलो। ए आई, हाँ सर बिल्कुल याद रहेगा, ए आई, यस सर बिल्कुल याद रहेगा, ए आई, हाँ सर याद तो रहेगा, याद तो रहेगा सर, भूलेंगे बिल्कुल नहीं सर। चलो ठीक है सर बिल्कुल, अब ध्यान देना, अब ध्यान देना, ठीक है सर, ये बिल्कुल अपन ने कर लिया। तीसरा होता है आइसोबारिक प्रोसेस। आइसोबार, बार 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 मतलब प्रेशर, बार मतलब प्रेशर, आइसोबारिक, आइसो मतलब सेम, प्रेशर अगर सेम है तो उसे हम कहेंगे आइसोबारिक प्रोसेस। उसे हम क्या कहेंगे मेरे बच्चों, आइसोबारिक प्रोसेस कहेंगे। चलो इसी ग्राफ में अगर मैं प्रेशर को सेम बना दूं, देखो ये देखो प्रेशर अगर मैं कांस्टेंट कर दूं, ये देखो यहाँ पे पूरी लाइन में प्रेशर कांस्टेंट है, पूरी लाइन में प्रेशर कांस्टेंट है, तो this is my isobaric process. पूछा गया है ग्राफ, नीट और जेईई मेंस में पूछा गया है graph. This is isobaric process, pressure same, isobaric process, pressure same, isobaric process, pressure same. Isochoric process, choric, choric, चोरिक मत बोल देना, चोरिक, आइसोचोरिक प्रोसेस है ना। Chemistry को क्या बोलते हो, Chemistry बोलते हो क्या, सी एच को Chemistry बोलते हो क्या, नहीं ना, को, को, Chemistry के। तो आइसोकोरिक प्रोसेस, इसमें क्या होता है, वॉल्यूम रिमेन कांस्टेंट। वॉल्यूम कैसा होता है मेरे बच्चों, कांस्टेंट होता है। अगर वॉल्यूम कांस्टेंट होता है और अगर मुझे इसे पीवी ग्राफ में बताना है तो मैं क्या करूंगा, वॉल्यूम रिमेन कांस्टेंट मतलब ये जो ग्राफ आएगा स्ट्रेट लाइन वाला, ये, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा, ये रिप्रेजेंट कर रहा होगा मेरे बच्चों आइसोकोरिक प्रोसेस को, ये रिप्रेजेंट कर रहा होगा आइसोकोरिक प्रोसेस को, आइसोकोरिक प्रोसेस को। चलो आओ सर, आओ सर, आओ सर। एंड लास्ट में हम बात करें साइक्लिक प्रोसेस के बारे में, साइक्लिक प्रोसेस के बारे में। इसको ऐसा समझना, ऐसा समझना, अगर मैंने ये पीवी ग्राफ है, पीवी ग्राफ है, चलो ध्यान देना, ये पीवी ग्राफ है, कोई प्रोसेस यहाँ से शुरू हुई, यहाँ तक आई और वापस यहाँ आ गई, इस पॉइंट से शुरू हुई थी, यहाँ तक गई, यहाँ तक गई, फिर यहाँ तक आई और फिर यहाँ तक आ गई। मान लो जस्ट एग्जांपल के तौर पे जिस पॉइंट से शुरू हुई थी उसी पॉइंट पे आ गई, तो इसे हम कहते हैं साइक्लिक प्रोसेस। ठीक है मेरे बच्चे, साइक्लिक प्रोसेस में जो इंटरनल एनर्जी होती है, ध्यान देना, इंटरनल एनर्जी कितनी होती है, जीरो होती है। एंट्रोपी कितनी होती है, जीरो होती है। एंट्रोपी कितनी होती है, जीरो होती है। ठीक है सर, अगर चेंज इन टेम्परेचर कितना होता है, जीरो होता है। लेकिन मेरे बच्चों सबसे इंपॉर्टेंट बात जो क्वेश्चन पूछा गया है कि कभी भी साइक्लिक प्रोसेस में जो वर्क डन होता है, वर्क डन होता है वो नॉन जीरो, सीधी सी बात है ना, जुम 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 और वापस जुम, अगर मैं आया तो वर्क डन तो करा ना, वर्क डन नॉन जीरो होता है। और हीट यहां से यहां तक गए, फिर यहां तक गए और फिर लौट के वापस आए, तो हीट भी कैसी होती है, नॉन जीरो होती है, नॉन जीरो होती है। तो देखिए, when system undergo number of different processes and finally return to initial state, this is called cyclic process, this is called cyclic process. और साइक्लिक प्रोसेस में क्या क्या जीरो है, del U zero, del S zero, del T zero, लेकिन Q non zero, work done non zero. Please आइए, आइए आइए, आपका इंतजार है, आप ही का इंतजार है, जल्दी आइए, आइए आपका इंतजार है। चलो सर, चलो सर आगे बढ़ाते हैं कहानी को, ध्यान दीजिएगा ना। जो इंटरनल एनर्जी के बारे में अपन बात कर रहे थे, चलो सर उस इंटरनल एनर्जी के बारे में थोड़ा डिटेल में देखते हैं। ये अपनी कहानी क्या-क्या खत्म हुई मेरे बच्चों, ये आपका, आ, डिफरेंट डिफरेंट थर्मोडायनामिक प्रोसेसेस खत्म हुई, उनके बारे में अपन ने डिटेल जानकारी दे दी। अब देखते हैं इंटरनल एनर्जी। इंटरनल एनर्जी किसी सिस्टम की टोटल एनर्जी होती है। मेरे अंदर जो समाहित टोटल एनर्जी है, मेरे अंदर, अंदर जो समाहित टोटल एनर्जी है वो क्या कहलाती है, इंटरनल एनर्जी। तो internal energy is the total energy of the system, जिसमें क्या-क्या इंक्लूड होता है, जिसमें इंक्लूड होता है मेरे बच्चों केमिकल एनर्जी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, जिस जिस टाइप की एनर्जी है, मैकेनिकल एनर्जी एंड जितने भी टाइप की एनर्जी है वो इंक्लूड होती हैं, जितने भी टाइप की एनर्जी है वो इंक्लूड होती हैं, ठीक है। अब ध्यान देना, मैंने अभी क्या कहा कि सर इंटरनल एनर्जी में इंटरनल एनर्जी कैसे चेंज होती है। अगर आपने किसी सिस्टम को हीट दे दी, हीट दे दी, कुछ बुक में तो ये भी लिखा रहता है internal energy is nothing but a kinetic energy, internal energy is nothing but a kinetic energy of a body, समझ रहे हो, internal energy is due to the kinetic energy of the body, ठीक है। अब अगर आपने किसी, अ, सिस्टम को मान लीजिए हीट दे दी, हीट दे दी, तो उसके जो मॉलिक्यूल्स हैं मेरे बच्चों उनका मोशन बढ़ जाएगा, मोशन ऑफ द पार्टिकल बदल गया, मॉलिक्यूल का मोशन बदला, काइनेटिक एनर्जी बदल जाएगी। मतलब heat given to the system और given out of the system, heat comes into और आउट ऑफ द सिस्टम, तो भैया इंटरनल एनर्जी बदल जाएगी। दूसरा, आपने सिस्टम पे काम कर दिया या सिस्टम ने काम कर दिया तो इंटरनल एनर्जी बदल जाएगी। किसी सिस्टम में मैटर इंटर कर गई या, अ, मैटर छोड़ गई तो इंटरनल एनर्जी बदल जाएगी। तो इंटरनल एनर्जी इन इन फैक्टर की वजह से बदल जाती है। This is NCERT, this is given in NCERT। पहले इसे नोट डाउन करो, जल्दी आओ, इसे नोट डाउन करो, जल्दी आओ मेरे बच्चों, इसे नोट डाउन करो, जल्दी आओ। चलो ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट बात करते हैं अपन रिवर्सिबल प्रोसेस और इरिवर्सिबल प्रोसेस के बारे में। रिवर्सिबल प्रोसेस और इरिवर्सिबल प्रोसेस के बारे में। अगर कोई रिएक्टेंट और प्रोडक्ट, कोई रिएक्टेंट और प्रोडक्ट है, मान लीजिए कोई रिएक्टेंट और प्रोडक्ट है, तो रिएक्टेंट से अपना जब प्रोडक्ट बन रहा है, रिएक्टेंट से जब अपना प्रोडक्ट बन रहा है तो कौन सा फोर्स काम कर रहा होगा इस पे? इस पे काम कर रहा होगा डायनामिक फोर्स, जो रिएक्शन को आगे ले जा रहा है, डायनामिक फोर्स जो रिएक्शन को आगे ले जा रहा है। और प्रोडक्ट से वापस रिएक्टेंट की तरफ अप्रोच करने के लिए एक होगा अपोजेबल फोर्स, जो रिएक्टेंट को सुनना, जो, अ, रोकेगा कि भैया रिएक्टेंट से प्रोडक्ट ना बने, अपोजेबल फोर्स, अपोजेबल फोर्स। अगर डायनामिक फोर्स और अपोजेबल फोर्स बराबर हों, बराबर हो तो सिस्टम किसमें होता है मेरे बच्चों? इक्विलिब्रियम में होता है। What is reversible process? ऐसी प्रोसेस जिसमें सिस्टम डायनामिक इक्विलिब्रियम में हो, ऐसी प्रोसेस जिसमें सिस्टम डायनामिक इक्विलिब्रियम में हो, मतलब सर ड्राइविंग फोर्स और अपोजेबल फोर्स इक्वल हो, ड्राइविंग फोर्स और अपोजेबल फोर्स इक्वल हो, उसे हम कहते हैं रिवर्सिबल प्रोसेस, उसे हम कहते हैं रिवर्सिबल प्रोसेस, ठीक है। मतलब जितना ड्राइविंग फोर्स था, जितना ड्राइविंग फोर्स था उतना ही अपोजेबल फोर्स है, तो उसे हम कहेंगे सर रिवर्सिबल प्रोसेस। और इसमें सिस्टम किसमें होता है? डायनामिक इक्विलिब्रियम में। चलो सर, इस केस में वर्क डन होता है मैक्सिमम। पूछा हुआ क्वेश्चन है कंपटीशन में। वर्क डन कैसा होता है? मैक्सिमम, क्योंकि सिस्टम कंटिन्यूअसली काम कर रहा है, कंटिन्यूअसली काम कर रहा है, तो वर्क डन आएगा मैक्सिमम, ठीक है। और ऐसी प्रोसेस भैया जितना ड्राइविंग हो रहा था, ड्राइविंग फोर्स काम कर रहा था, उतना ही अपोजेबल फोर्स काम कर रहा था, जितना ड्राइविंग फोर्स काम कर रहा था उतना ही अपोजेबल फोर्स काम कर रहा था। तो सर ऐसी प्रोसेस इनफाइनाइट टाइम लेती है कंप्लीट होने में। क्या ऐसी प्रोसेस प्रैक्टिकली पॉसिबल है? खुद ही बताइएगा, क्या ऐसी प्रोसेस प्रैक्टिकली पॉसिबल है? नहीं सर, ये they all are imaginary, they all are imaginary, they all are imaginary. तो this is the concept of the reversible process. इसे नोट डाउन करो, फिर अपन बेटा इरिवर्सिबल प्रोसेस के बारे में भी बात कर लेते हैं। चलो बच्चों, अगर मैं अब बात करूं इरिवर्सिबल प्रोसेस की, इरिवर्सिबल प्रोसेस की, तो ध्यान दीजिएगा, व्हाट इज इरिवर्सिबल प्रोसेस, जो कि यूनिडायरेक्शनल चल रही है, जो कि यूनिडायरेक्शनल चल रही है बेटा। और इन्हें पढ़ना क्यों जरूरी है? ये जो वर्ड्स हैं thermodynamics में हर ये चीज इंपॉर्टेंट है, हर चीज इंपॉर्टेंट है। मैंने आपसे कहा ना, इस चैप्टर को अगर अच्छे से पढ़ना है फ्रॉम बॉटम टू टॉप अच्छे से जाना पड़ेगा। तो व्हाट इज इरिवर्सिबल प्रोसेस? अगर सर ड्राइविंग फोर्स, अगर सर ड्राइविंग फोर्स किससे ज्यादा हो? अपोजेबल फोर्स से, मतलब फोर्स अपोज नहीं कर पा रहा है, सीधे रिएक्शन यूनिडायरेक्शनल जा रही है, तो हम कहेंगे दिस इज इरिवर्सिबल, ठीक है। वर्क डन सर रिवर्सिबल में, में क्या था, जा रहा है आ रहा है जा रहा है आ रहा है, भैया उसमें वर्क डन मैक्सिमम था। इसमें वर्क डन कैसा होता है मेरे बच्चों? मिनिमम होता है। इसमें सिस्टम डायनामिक इक्विलिब्रियम में नहीं है, इसमें सिस्टम स्टैटिक इक्विलिब्रियम में होता है। और मेरे बच्चों ये रिएक्शन एक्चुअल में होती है, इजीली कंप्लीट होती है और ये एक्चुअली पाई जाती है। तो this is concept of reversible process and irreversible process. अगर कभी पूछा जाए तो आप इसे कर सकते हैं। सबसे पहले फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics हमें किसके बारे में जानकारी देता है? फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics हमें जानकारी देता है कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के बारे में। किसके बारे में? कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के बारे में। ये लॉ कहता है, अगर मैं इसके स्टेटमेंट की बात करूं तो भैया जो यूनिवर्स है इसकी एनर्जी कांस्टेंट है, मतलब energy can neither be created nor be destroyed. सुना ही होगा आपने फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics की एनर्जी को ना तो क्रिएट किया जा सकता है ना ही डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। ये एक फॉर्म से ट्रांसफर होकर दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होती है। चलिए सर, अगर ये है तो इसे पढ़ते हैं डिटेल में। देखिएगा फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics क्या कहता है ये लॉ? ये लॉ कहता है energy can neither be created nor be destroyed.
Only it can be transferred from one form to another form. इसे एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में ट्रांसफर किया जा सकता है, लेकिन ना तो इसे क्रिएट किया जा सकता है ना ही डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। क्या मैं दूसरे टर्म में यह कह सकता हूं, जो अभी मेरे शब्द निकले थे, मेरे शब्द अभी निकले थे ना, कि पूरे ब्रह्मांड की टोटल एनर्जी, यूनिवर्स की टोटल एनर्जी कैसी है? कांस्टेंट है। कैसी है? कांस्टेंट है। चलिए देखेंगे दूसरी चीज, तीसरी चीज, when a particular form of energy disappear, मान लीजिए कोई एनर्जी डिसअपियर हुई तो कहां गई, तो क्या लिखा है, when a particular form of energy disappear during a process, during a process, तो उतने अमाउंट की ही एनर्जी, उतने अमाउंट की ही एनर्जी दूसरे फॉर्म में अपीयर होगी। अगर एक फॉर्म एनर्जी का डिसअपियर हो रहा है तो उतने ही अमाउंट की एनर्जी दूसरे फॉर्म में अपीयर होगी। ये फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics के स्टेटमेंट है। ये किसके स्टेटमेंट है? फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics के स्टेटमेंट है। पहले इसे नोट डाउन करो बच्चों, फिर आगे बढ़ते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं, फिर मैथमेटिकली बात करते हैं कि फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics हमें क्या कहता है, फिर मैथमेटिकली बात करते हैं फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics हमें क्या कहता है। अभी तो सिंपल शब्दों में कहना है कि भैया ये law of conservation of energy के बारे में बताता है, मतलब एनर्जी टोटल यूनिवर्स की कैसी है, कांस्टेंट है। चलिए ले लिया स्क्रीनशॉट, चलो आगे बढ़ाता हूं कहानी को, आगे बढ़ाता हूं कहानी को, ध्यान दीजिएगा। अगर मैं mathematically first law of thermodynamics की बात करूं तो यह होता है del U is equal to Q plus W. Del U क्या है? What is del U? Del U क्या है? यहां चेंज इन इंटरनल एनर्जी क्या है? Change in internal energy, this is change in internal energy. What is Q? Q, Q है हीट, Q है heat, and what is W? W है वर्क डन, W है वर्क डन, वर्क डन। कुछ बुक्स में मैं आपको पहले ही बोला कि मैं जो बताऊंगा बेटा एकदम परफेक्टली पूरा फर्निश तरीके से, आपको कोई दूसरा कॉन्सेप्ट नहीं देखना पड़ेगा, मैं एकदम तहलके के साथ हर कॉन्सेप्ट को कवर करूंगा। कुछ बुक्स में इसे इस तरीके से भी लिखा जा सकता है, del U is equal to del Q plus del W, del W. और अगर छोटे से अमाउंट के लिए देख रहे हैं तो हम इसे ये भी लिख सकते हैं D U is equal to D Q plus D W, D W. थोड़े से अमाउंट में चेंज इन इंटरनल एनर्जी देखना है तो इसे अपन क्या लिख सकते हैं, del U is equal to del Q plus del W, ठीक है, D, D Q, D U is equal to D Q plus D W, ऐसा अपन लिख सकते हैं। मतलब सर हमारे पास फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics आ गया कि चेंज इन इंटरनल एनर्जी किसका सम है, Q positive है मतलब चेंज इन इंटरनल एनर्जी सम है heat given to the system, heat given to the system, given to the system and W मतलब work done on the system, work done on the system, work done on the system. इस चैप्टर में सबसे ज्यादा आपको, सबसे ज्यादा आपको साइन कन्वेंशन की प्रॉब्लम आती है। हमेशा याद रखना, जब हम Chemistry में फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics देखेंगे तो बेटा साइन कन्वेंशन ये होता है कि कोई सिस्टम है, कोई सिस्टम है, अगर सिस्टम को हीट दी जा रही है, सिस्टम को हीट दी जा रही है तो हीट को पॉजिटिव लेंगे। अगर heat given to the system, heat system को दी जा रही है, heat given to the system, अगर सिस्टम हीट दी जा रही है सिस्टम को तो हीट को अपन कैसा लेंगे, पॉजिटिव लेंगे। और अगर वर्क डन हो रहा है ऑन द सिस्टम, सिस्टम पे वर्क डन हो रहा है तो वर्क डन को कैसा लेंगे, पॉजिटिव लेंगे। वर्क डन को कैसा लेंगे, पॉजिटिव लेंगे। लेकिन वही मैं बात करूं, वही मैं बात करूं कि अगर सिस्टम से हीट निकल रही है, अगर सिस्टम से हीट निकल रही है, अगर सिस्टम से हीट आउट हो रही है तो हम हीट कैसी लेंगे, निगेटिव लेंगे। और वहीं अगर सिस्टम खुद ही काम कर रहा है, खुद ही काम कर रहा है तो work done by the system, अगर work done by the system हो रहा है तो वर्क डन को हम कैसा लेंगे, निगेटिव लेंगे। ये हमारा है फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics का मैथमेटिकल इक्वेशन, जो हमें किसके बारे में जानकारी दे रहा है, internal energy. Internal energy is the sum of heat given to the system and work done on the system. Del U is equal to Q plus W. This is the mathematical equation of first law of thermodynamics. पहले इसे नोट डाउन करो, फिर इसके बारे में डिटेल में अपन पढ़ते हैं, इसके बारे में डिटेल में पढ़ते हैं। This is first law of thermodynamics, जिस जो क्या है, del U is equal to Q plus W. चलिए सर आगे बढ़ाता हूं इस कहानी को, इस कहानी को आगे बढ़ाता हूं, ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा। अब हम बात करें अगर इंटरनल एनर्जी के बारे में, क्योंकि फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics हमें इंटरनल एनर्जी के बारे में ही जानकारी दे रहा है। कुछ बुक में change in internal energy del U या कुछ बुक में डेल ई लिखा मिल जाएगा, घबराना नहीं है, घबराना नहीं है, दोनों चीजें सही हैं, दोनों चीजें सही हैं। सबसे पहली बात, अगर मैंने पिछली क्लास में आपको बताया था कि इंटरनल एनर्जी किस पे डिपेंड करती है, ये है स्टेट फंक्शन है, जो किस पे डिपेंड करती है, इनिशियल स्टेट पे डिपेंड करती है और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करती है। आप किस पाथ से जा रहे हो इस पे डिपेंड नहीं करती है। इसे ऐसे समझिए, मान लीजिए ये मेरा पीवी ग्राफ है, मान लीजिए ये मेरा पीवी ग्राफ है, ठीक है, मान लीजिए ये मेरा पीवी ग्राफ है। आप इस रास्ते से गए, आप इस रास्ते से गए, ए से गए बी तक, आप गए ए से बी तक, ठीक है, आप कहां से गए, ए से बी तक गए, ठीक है, वापस बी से ए आ गए, वापस बी से ए आ गए। आपने ये पाथ अपनाया तो इसमें लगने वाली इंटरनल एनर्जी, आपने दूसरा पाथ अपनाया तो इसमें लगने वाली इंटरनल एनर्जी कैसी होगी, सेम होगी। ये सिर्फ इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करती है, पाथ पे डिपेंड नहीं करती है। दूसरी चीज, दूसरी चीज मैंने आपको बताया था कि बेटा thermodynamics में हमें इस चैप्टर में मेन चार पिलर पढ़ने हैं। एक डेल यू, इस चैप्टर के चार पिलर हैं, del U, Del H internal energy, enthalpy, entropy and Gibbs free energy, Gibbs free energy. ये इस चैप्टर के चार पिलर हैं जिसपे पूरी इस चैप्टर की कहानी एकदम डिपेंडेंट है। तो आज पहला पिलर अपन देखने जा रहे हैं डेल यू के बारे में, डेल यू के बारे में। दूसरी चीज हमें क्या पता चली थी कि ये जो चारों पिलर थे ये एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी थी, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी थी, मतलब ये मास पे डिपेंड करती थी। अगर मास कम है तो इंटरनल एनर्जी क्या होगी, कम होगी, और अगर मास ज्यादा है तो इंटरनल एनर्जी कैसी होगी, ज्यादा होगी। एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है और स्टेट फंक्शन है, ठीक है सर। अब ये पूछा जाएगा व्हाट इज इंटरनल एनर्जी। अब आपसे ये पूछा जाएगा व्हाट इज इंटरनल एनर्जी। तो मेरी बात सुनना, किसी बॉडी के अंदर काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का सम, किसी बॉडी के अंदर समाहित टोटल एनर्जी, टोटल एनर्जी, किसी बॉडी के अंदर समाहित टोटल एनर्जी, मतलब सर किस किस का सम, काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का सम हमें क्या देता है, इंटरनल एनर्जी देता है। कहानी क्लास के क्लास में याद करना है मेरे बच्चों, मैं आपसे वादा कर रहा हूं मैं क्लास के क्लास में याद कराऊंगा। बोलो, शुरुआत करी हमने फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics के से, energy neither be created nor be destroy. Energy को आप ना तो क्रिएट कर सकते हो ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हो। ये एक फॉर्म से अगर डिसअपियर होगी तो दूसरे फॉर्म में अपीयर होगी। मैथमेटिकल इक्वेशन क्या बोली, जल्दी बोलो मेरे संग संग। Del U is equal to Q plus W sir, del U is equal to Q plus W sir. ये मेरी ताकत है क्लास के क्लास में याद कराने की। Del U is equal to Q plus W, Q positive आ रहा है मतलब heat given to the system, work done positive आ रहा है मतलब work done on the system. Heat negative आ रही है, अगर कभी बोले अगर हीट निगेटिव आ रही है मतलब सिस्टम से हीट बाहर निकल रही है, या work done by the system है तो वर्क डन कैसा आएगा, निगेटिव आएगा। ठीक है sir. What is internal energy sir? This is a state function and this is a extensive property, depends upon the mass, depends upon the mass. And जो internal energy है ये कुछ और नहीं है, total energy है, जो किस किस का सम होती है, जो kinetic energy और potential energy का सम होती है, काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का सम होती है। अब हम बात करें अगर काइनेटिक एनर्जी किस किस वजह से होती है, बेटा ध्यान दीजिए। सबसे पहली बात की kinetic energy is due to the motion of particle. Kinetic energy is due to the motion of particle. अब पार्टिकल के मोशन या तो ट्रांस अपने क्या हो सकते हैं, रोटे ट्रांसलेशनल मोशन हो सकते हैं। क्या हो सकते हैं, या तो पार्टिकल के मोशन या तो ट्रांसलेशनल मोशन हो सकते हैं, या पार्टिकल के मोशन रोटेशनल मोशन हो सकता है। क्या हो सकता है, रोटेशनल मोशन हो सकता है, या पार्टिकल का सर्कुलर मोशन हो सकता है, या इसका वाइब्रेशनल मोशन हो सकता है। इन सारे मोशन की वजह से बच्चों क्या होती है, काइनेटिक एनर्जी होती है। इन सारे मोशन की वजह से क्या होती है, काइनेटिक एनर्जी होती है। या मैं एक वर्ड में लिखूं इसे तो क्या लिख सकता हूं मैं, Kinetic energy is due to the motion of particle, is due to the motion of particle, due to the motion of particle. ये किस वजह से होती है, पार्टिकल के मोशन की वजह से होती है। It is due to the motion of particle. ठीक है सर, इसमें कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, बोलो कौन कौन से मोशन हो सकते हैं, ट्रांसलेशनल मोशन हो सकते हैं, क्या हो सकते हैं आपके रोटेशनल मोशन हो सकते हैं, क्या हो सकते हैं आपके सर्कुलर मोशन हो सकते हैं, क्या हो सकते हैं आपके वाइब्रेशनल मोशन हो सकते हैं। चलिए ठीक है, दूसरी चीज, दूसरी चीज जो पोटेंशियल एनर्जी होती है, जो पोटेंशियल एनर्जी होती है वो किस वजह से होती है? Due to the force of attraction, due to the force of attraction. और इसमें या मैं ये बोल सकता हूं it is due to the sub atomic particle, it is due to the sub atomic particle, it is due to the sub atomic particle. समझिएगा, potential energy is due to the sub atomic particle या न्यूक्लियस की वजह से, या न्यूक्लियस की वजह से। सब एटॉमिक पार्टिकल कौन कौन है बच्चों? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, इनकी वजह से होती है पोटेंशियल एनर्जी, इसकी वजह से होती है पोटेंशियल एनर्जी। कभी आपने देखा होगा कि भैया कोई न्यूक्लियस है, कोई न्यूक्लियस है, जब वो इलेक्ट्रॉन था, इलेक्ट्रॉन इनफाइनाइट पे था, उसकी पोटेंशियल एनर्जी जीरो थी, लेकिन जब वो न्यूक्लियस की तरफ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की तरफ से इलेक्ट्रॉन आता है, उसकी पोटेंशियल एनर्जी घटती जाती है। ठीक है, तो ये तो मैं कह सकता हूं कि सर जो potential energy it is nothing but a force of attraction, ठीक है, बिटवीन टू चार्ज पार्टिकल। और मैं ये कह सकता हूं किस वजह से, न्यूक्लियस की वजह से या प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन या सब एटॉमिक पार्टिकल की वजह से। लेकिन मजेदार बात क्या आती है, जब वो एग्जामिनर आपके इमोशन के साथ खेलेगा। अगर मैं गैसेस की बात करूं, गैसेस की बात करूं या स्पेश-, अ, स्पे-, अ, थोड़ा डिटेल में जा रहा हूं, थोड़ा डिटेल में जा रहा हूं, क्योंकि thermodynamics चैप्टर मैंने आपसे पहले ही कहा है कि बेटा डिटेल में एकदम डिटेल जितना डेप्थ हो सकता है उतना डेप्थ में मैं जाऊंगा। अगर आपने मेरा पिछला चैप्टर देखा होगा स्टेट्स ऑफ मैटर, और आपने अगर काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस देखी होगी आइडियल गैसेस के लिए, आइडियल गैसेस, आइडियल गैसेस क्या कहती थी जल्दी बताइए, मैं थोड़ा सा आइटम बता रहा हूं। आइडियल गैसेस क्या कहती थी भैया? आइडियल गैसेस का कॉन्सेप्ट था या काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस का कॉन्सेप्ट था, ठीक है, कि आइडियल गैसेस में, आइडियल गैसेस में दो पार्टिकल के बीच, दो पार्टिकल के बीच ना तो फोर्स ऑफ, कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं करता है। केटीजी हमें कहती थी काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस कि दो पार्टिकल के बीच कोई भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं करता है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं करता है। मतलब अगर हम आइडियल गैसेस की बात करें तो उसमें जो टोटल एनर्जी होगी, समझ रहे हो, वो सिर्फ किसकी वजह से होगी? सिर्फ होगी सर वो किसकी वजह से? काइनेटिक एनर्जी की वजह से। वो किसकी वजह से होगी गैसेस में? टोटल एनर्जी सिर्फ काइनेटिक एनर्जी की वजह से होगी। ये चीज दिमाग में याद रखना। क्यों? क्योंकि जब उनके बीच में कोई दो पार्टिकल के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं कर रहा है आइडियल गैसेस के बीच में, तो उनमें पोटेंशियल एनर्जी कैसे जनरेट होगी? This is clear to you? This is clear ना मेरे बच्चों? ठीक है, तो अपने पास लॉजिक क्या है? अपने पास लॉजिक क्या है? Potential energy is due to the sub atomic particle या न्यूक्लियस लाइक प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन, जो कि अपने सब एटॉमिक पार्टिकल हैं। ठीक है, अब लेकिन लॉजिक वाली बात एक और सुनना, जरूरी थोड़ी ना है कि हम सिर्फ इन्हीं सब एटॉमिक पार्टिकल की बात करते हैं, और भी सब एटॉमिक पार्टिकल होते हैं, जैसे भैया अपने मीजोन हो गए, बीटा पार्टिकल हो गए, ये सारे भी तो अपने कहाँ होते हैं? न्यूक्लियस में ही होते हैं।
तो अगर ये सब एटॉमिक पार्टिकल पाए जा रहे हैं तो हम तो ब्रॉडली बोल रहे हैं कि भैया ये इसकी वजह से होती है, लेकिन भैया यूनिवर्स में पोटेंशियल एनर्जी बहुत सारे पार्टिकल में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लग रहा है उनकी वजह से है। ओवरव्यू हम दे रहे हैं कि हाँ ठीक है, मान लिया बड़े बड़े तौर पे जो हमें इस लेवल पे पढ़ना है, हमें पढ़ना है कि यही सब एटॉमिक पार्टिकल है इनकी वजह से हो रही है, लेकिन एटम के अंदर जितने सब एटॉमिक पार्टिकल है उनकी वजह से पोटेंशियल एनर्जी जनरेट होती है। ये कॉन्सेप्ट है, ये दिमाग में सेट कर लीजिए, ठीक है। अब अगर आपने मेरा पिछला लेक्चर देखा होगा तो मैंने आपको बताया था पिछले लेक्चर में कि बेटा जो साइक्लिक प्रोसेस होती है, जो साइक्लिक प्रोसेस होती है उसमें इंटरनल एनर्जी, उसमें इंटरनल एनर्जी कैसी होती है, जीरो होती है। What is cyclic process? अगर कोई प्रोसेस जहां से शुरू हुई, ठीक है, गई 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 और वापस उसी जगह पे आके रुक गई, जिस पॉइंट से शुरू हुई थी प्रोसेस उसी पॉइंट पे वापस आ जाए, उसे कहते हैं साइक्लिक प्रोसेस। और उस दौरान इंटरनल एनर्जी कैसी होती है, जीरो होती है। उस दौरान इंटरनल एनर्जी कैसी होती है, जीरो होती है। दूसरी चीज हमने कहा था अगर टेम्परेचर आप कांस्टेंट रख दो, टेम्परेचर कांस्टेंट किन प्रोसेसेस में होता है, टेम्परेचर कांस्टेंट होता है आइसोथर्मल प्रोसेसेस में। अगर टेम्परेचर आपने कांस्टेंट रख दिया या आइसोथर्मल प्रोसेस की बात कर ली तो उस केस में भी इंटरनल एनर्जी चेंज कैसा होता था, जीरो होता था। मतलब अगर टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं आ रहा है वक्त के साथ, ऐसी कोई प्रोसेस जिसमें टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं आ रहा है वक्त के साथ, टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो उस केस में भी इंटरनल एनर्जी चेंज कैसा आएगा, जीरो आएगा। इन सारी मोह माया को हमें बहुत अच्छे से समझना है, डिटेल में जाना है। ये वीडियो लेक्चर में बहुत डेप्थ में हर कॉन्सेप्ट को पकड़ते हुए, पकड़ते हुए आपको बताऊंगा, ठीक है। ये भी कॉन्सेप्ट क्लियर है सर। अब ध्यान दीजिएगा, अब आपको मैंने बताया था कि sir this is as a state function, state function जो इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करता है, तो आप इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू पता नहीं कर सकते हैं कभी भी। आप क्या बोल रहा हूं मैं, जितनी भी अपन बात करेंगे कि गिब्स फ्री एनर्जी हो गई, एंट्रोपी हो गई, एंथैल्पी हो गई, ठीक है, इंटरनल एनर्जी हो गई, आप इनकी एब्सोल्यूट वैल्यू पता नहीं कर सकते। ये मेरे पिछली क्लासेस के शब्द हैं, बोल गया था मैं पिछली क्लासेस में कि आप इनके absolute value of internal energy can not be determine, आप इंटरनल एनर्जी की एब्सोल्यूट वैल्यू डिटरमाइन नहीं कर सकते, इसका आप सिर्फ change in internal energy determine कर सकते हैं। इसीलिए हम इसे लिखते हैं डेल यू, डेल यू. हम इसकी सिर्फ चेंज डिटरमाइन कर सकते हैं और उसे हम किससे लिखते हैं, डेल यू से लिखते हैं। किससे लिखते हैं, डेल यू से लिखते हैं, ठीक है। और क्या लिखा है, in case of ideal gas. अब भी मैंने कहा अगर हम आइडियल गैस की बात करेंगे, हम आइडियल गैस की बात करेंगे तो इंटरनल एनर्जी किसके बराबर होगी, इंटरनल एनर्जी बराबर होगी काइनेटिक एनर्जी के। इंटरनल एनर्जी किसके बराबर होगी, काइनेटिक एनर्जी के बराबर होगी। चलिए चलिए पहले इतना नोट डाउन करिए इसे, पहले इतना नोट डाउन करिए, स्क्रीनशॉट मारिए जल्दी से, फिर मैं इसको थोड़ा और डिटेल में गैस के लिए अगर बात करूं, क्योंकि मोस्टली जो चीजें हम पढ़ते हैं गैस के बारे में ही आती हैं, अगर गैस के बारे में बात करूं तो इसे और थोड़ा बताता हूं। एक और फॉर्मूला जो कि मैं बियॉन्ड एनसीईआरटी जा रहा हूं, एनसीईआरटी प्लस प्लस की बात करूंगा मैं, नोट डाउन मारा इसे, नोट डाउन मारा। चलिए अगर नोट डाउन कर लिया तो सुनिएगा बेटा, अगर मैं आइडियल गैस की बात करूं, आइडियल गैस की बात करूं, ठीक है, तो उसके लिए मैं, उसके लिए मैं अगर आपकी इंटरनल एनर्जी लिखने की कोशिश करूं तो मेरे पास इंटरनल एनर्जी का एक और फॉर्मूला आता है N C V del T. Internal energy का एक और फॉर्मूला आता है N C V del T, जहां पे एन क्या होते हैं, number of moles of gases, number of moles of gases, number of moles of gases. C क्या है, standard heat capacity, standard molar, molar standard heat capacity, molar standard heat capacity, standard heat capacity, heat capacity. और वी का मतलब क्या है, at constant volume, at constant volume, at constant volume, ठीक है, एट कांस्टेंट वॉल्यूम। और डेल टी क्या है, change in temperature, del T क्या है, चेंज इन टेम्परेचर। लेकिन अगर हम छोटी सी क्वांटिटी की अगर बात करें, छोटा सा चेंज है, तो उसके लिए डी यू लगाते हैं is equal to N C V D T, N C V D T. चलिए सर ये तो क्लियर है, ये तो क्लियर है, लेकिन सी वी क्या है यहाँ पे, this is molar standard heat capacity at constant volume. C V क्या है, सी वी क्या है, समझिएगा। सी वी कुछ और नहीं, थोड़ा फिजिक्स में जा रहा हूं मैं। हमेशा एक बात करता हूं कि मैथ्स वाले बच्चे जो होते हैं उनका केमिस्ट्री चलो अच्छा रहता है, लेकिन बायो वालों का ज़्यादा स्ट्रांग रहता है। लेकिन बायो वाले बच्चे सिर्फ वहीं पे अटक जाते हैं जहां पे कैलकुलेटिव पार्ट आता है, कुछ चीज़ें जो हम इधर उधर कनेक्ट नहीं कर पाते, सबसे बड़ा ड्रॉबैक होता है। तो उन चीज़ों के लिए मैं ध्यान देना। सीवी क्या होता है, सीवी होता है F by two R. CV क्या होता है, F by two R. What is F? F is nothing but a degree of freedom, जो कि मोनो एटॉमिक गैस के लिए, जो कि मोनो एटॉमिक गैस के लिए, मोनो एटॉमिक गैस के लिए, मोनो एटॉमिक गैस के लिए, गैस के लिए एफ किसके बराबर होता है, थ्री के बराबर होता है। डाई एटॉमिक गैस के लिए एफ किसके बराबर होता है, डाई एटॉमिक गैस के लिए एफ किसके बराबर होता है, एफ फाइव के बराबर होता है। और ट्राई एटॉमिक गैस के लिए, ट्राई एटॉमिक गैस के लिए एफ किसके बराबर होता है, एफ सिक्स के बराबर होता है। This is the concept, this is the concept. मैंने पहले ही कहा मैं एकदम डिटेल में सारे कॉन्सेप्ट बता दूंगा। अगर मैं थोड़ा बियॉन्ड NCERT जाऊं तो this is the concept of NCERT plus plus, this is the NCERT plus plus concept. इसे एक बॉक्स में बंद करिए और लिख लीजिए कि सर डेल यू का एक और फॉर्मूला है, अगर हम गैसेस की बात करें NCV del T, NCV del T. चलिए जल्दी आइए यहां तक। आर, अब आर के बारे में अगर कोई पूछे तो आर क्या है, what is R? R is nothing but a universal gas constant, universal gas constant, constant जिसकी वैल्यू हम यहाँ पे अगर हम जूल में बात करें तो आर की वैल्यू कितनी होती है, eight point three one four joule per kelvin per mole, आइए जल्दी आइए, क्लियर है? चलो, और एक और इसकी वैल्यू होती है कैलोरीज में। कैलोरीज में बात करें तो 2 कैलोरी पर केल्विन पर मोल। आइए, क्लियर है? This is our internal energy, this is our internal energy. इसे नोट डाउन कर लिया, कर लिया। चलिए मैं इस कहानी को और आगे बढ़ाता हूं, इस कहानी को और आगे बढ़ाता हूं, ध्यान दीजिएगा। अब अगर मैं बात करूं application of first law of thermodynamics, first law of thermodynamics के मैं अलग-अलग टाइप की क्या ले रहा हूं, प्रोसेसेस ले रहा हूं, और फर्स्ट लॉ का क्या एप्लीकेशन है मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूं। पहले एक चीज दिमाग में सेट करके रखना मेरे बच्चों, क्या बोला मैंने, सिस्टम है, कोई भी सिस्टम हो सकता है जिसको हम थर्मोडायनामिक स्टडी के लिए ले रहे हैं। अगर उसको हीट दी जा रही है, heat given to the system, तो भैया हीट पॉजिटिव आएगी। अगर सिस्टम पे काम हो रहा है, work done on the system, तो भैया वर्क डन कैसा आएगा, पॉजिटिव आ रहा है। लेकिन अगर आप सिस्टम से हीट निकाल रहे हैं, heat given out of the system, तो हीट कैसी आएगी, निगेटिव आएगी। सिस्टम खुद काम कर रहा है, work done by the system, तो, अ, वर्क डन कैसा आएगा, निगेटिव आएगा। ये चीज पहले दिमाग में सेट कर लो, ये चीज दिमाग में सेट कर लो। अब अगर मैं एप्लीकेशन देखूं फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics के, तो मैं देखने जा रहा हूं सबसे पहले फॉर साइक्लिक प्रोसेस। मैं सबसे पहले क्या देखने जा रहा हूं, साइक्लिक प्रोसेस। मुझे बोलने की जरूरत नहीं है, अब भी मैंने बताया था साइक्लिक प्रोसेस हो, क्लास की क्लास में याद करना है बच्चों अपने को। अगर साइक्लिक प्रोसेस है या आइसोथर्मल प्रोसेस है तो उस केस में इंटरनल एनर्जी चेंज जीरो होता है। और फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics क्या कहता है, del U is equal to Q plus W, del U is equal to Q plus W. और अगर तुम जीरो हो रहे हो, अगर तुम जीरो हो रहे हो तो क्यू प्लस डब्ल्यू किसके बराबर आ जाएगा, जीरो के बराबर आ जाएगा। किसके बराबर आ जाएगा, जीरो के बराबर आ जाएगा। तो मैं क्या ये लिख सकता हूं, Q is equal to minus W, yes sir, या W is equal to minus Q। मतलब बात क्या है, अगर heat given to the system, अगर सिस्टम को हीट दी जा रही है तो ये किसके बराबर होगा, ये बराबर होगा work done by the system के बराबर। या, या अगर work done on the system है, अगर सिस्टम पे काम हो रहा है तो ये किसके बराबर होगा, heat given out of the system के बराबर, heat given out of the system के बराबर। ठीक है सर, सेम यही कहानी आइसोथर्मल प्रोसेसेस में चलती है। आइसोथर्मल प्रोसेसेस क्या होती हैं, जिसमें change in internal energy zero आता है, जिसमें अभी मैंने कहा आइसोथर्मल प्रोसेस और साइक्लिक प्रोसेस में इंटरनल एनर्जी चेंज जीरो होगा। और अगर इंटरनल एनर्जी चेंज जीरो है, इंटरनल एनर्जी चेंज जीरो है, तो मैंने आपसे क्या कहा, कभी भी साइक्लिक प्रोसेस में, एक और चीज यहां पे सुन लो, साइक्लिक प्रोसेस में change in internal energy zero होता है, लेकिन वर्क डन कभी जीरो नहीं होता था और हीट कभी जीरो नहीं होती थी, हमने पिछली क्लासेस में ही देखा है। इंटरनल एनर्जी जीरो है, इंटरनल एनर्जी जीरो है, लेकिन जो लगने वाली हीट है, हीट है और जो वर्क डन है वो कभी जीरो नहीं होता, ये हम पिछली क्लासेस में देख चुके हैं। आइए जल्दी यहाँ तक, यहाँ तक आइए, फिर इस कहानी को आगे बढ़ाते हैं।
इसको भी नोट डाउन करिए। अलग अलग प्रोसेसेस की बात करेंगे तो उसमें आपकी इंटरनल एनर्जी का क्या कॉन्सेप्ट है, क्या माजरा है, हम देखते हुए चलेंगे। चलो इस कहानी को नया आयाम देता हूं, इस कहानी को नया आयाम देता हूं, ध्यान दीजिएगा। मान लीजिए मेरे पास है आइसोकोरिक प्रोसेस। क्या है isochoric process? What is isochoric process? ऐसी प्रोसेसेस जिसमें वर्क डन कितना होता है, जीरो होता है। समझ रहे हो, सबसे पहली बात है वर्क डन नहीं, सबसे पहले देख लो चेंज इन वॉल्यूम जीरो होता है। आइसोकोरिक प्रोसेस की बात करें तो इसमें चेंज इन वॉल्यूम कैसा होता है, जीरो होता है। चलिए अगर मैं पीवी ग्राफ आपके सामने रखूं, this is my P, this is my V graph, this is my V graph, ठीक है, this is my V graph. Isochoric process क्या है, जिसमें वॉल्यूम जीरो होता है, चेंज इन वॉल्यूम जीरो आता है। ध्यान दीजिए इसमें चेंज इन वॉल्यूम जीरो आता है, तो ये जो लाइन होती है ये यहाँ पे अगर मैंने खींची तो ये आइसोकोरिक वॉल्यूम, अगर चेंज इन वॉल्यूम, अरे यार सीधी लाइन क्यों नहीं है, चेंज इन वॉल्यूम जीरो है तो ये आइसोकोरिक प्रोसेस को रिप्रेजेंट करेगा। अगर चेंज इन प्रेशर जीरो है तो ये आइसोबारिक प्रोसेस को रिप्रेजेंट करेगा। मैं लिख दे रहा हूं यहां पे, this is isochoric process, this is isochoric process. अगर प्रेशर जीरो है तो this is isobaric process, isobaric process, ठीक है। और मैंने आपसे कहा था कि ये है एडियाबैटिक और ये है isothermal. This is adiabatic process, this is nothing but a adiabatic process, adiabatic process. और ये कुछ और नहीं, ये आइसोथर्मल प्रोसेस होती है, आइसोथर्मल प्रोसेस होती है। अगर आपको पता हो कि भैया जो पीवी ग्राफ होता है उसमें टेम्परेचर कांस्टेंट आता है और बॉयल्स लॉ के अकॉर्डिंग इसका ग्राफ रेक्टेंगुलर हाइपरबोला आता था, ठीक है सर, ये हमने देख चुका था। तो आइसोकोरिक प्रोसेसेस में क्या होता है, चेंज इन वॉल्यूम जीरो है, चेंज इन वॉल्यूम जीरो है। तो अगर मैं बात करूं कि देखिएगा वर्क डन होता है, वर्क डन होता है minus P external dot del V के बराबर। और आइसोकोरिक प्रोसेस वो होती है जिसमें चेंज इन वॉल्यूम कितना आता है बच्चों, चेंज इन वॉल्यूम, वॉल्यूम कैसा रहता है, कांस्टेंट होता है। मतलब वर्क डन कैसा आया, जीरो आया, वर्क डन कैसा आया, जीरो आ गया। तो अगर मैं इस फॉर्मूले पे अप्लाई करूं फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics के del U is equal to Q plus W से, और आपको देख पा रहे होंगे कि अगर चेंज इन वॉल्यूम जीरो आया तो वर्क डन कितना आ गया, जीरो आ गया। तो फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics क्या कहता है, del U is equal to Q plus W, और वर्क डन तो जीरो है तो डेल यू किसके बराबर होगा, क्यू के बराबर होगा। अगर आइसोकोरिक प्रोसेसेस में कि change in internal energy, change in internal energy किसके बराबर होती है, heat given to the system के बराबर होती है, heat given to the system के बराबर होती है, heat given to the system के बराबर होती है। ये चीज दिमाग में सेट कर लीजिए, heat given to the system के बराबर होती है। चलिए ठीक है सर, अब एडियाबैटिक प्रोसेस, जैसे कि पिछली क्लास में हमने बात करा था एडियाबैटिक प्रोसेसेस वो होती थी जिसमें, जैसे एडियाबैटिक वॉल के बारे में बात करा था ना पिछली क्लास में कि ऐसी वॉल जिसके थ्रू कोई हीट पास ना हो पाए उसे एडियाबैटिक वॉल कहते हैं। तो एडियाबैटिक प्रोसेसेस में हीट चेंज कैसा होता है, जीरो होता है। हीट चेंज किस कैसा होता है, जीरो होता है। मतलब सर कोई भी हीट का चेंज नहीं हो रहा है। तो फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics कहता है कि del U change in internal energy Q plus W के बराबर होती है और ये जीरो हो गया तो change in internal energy work done on the system के बराबर होगी। दिस इज द कॉन्सेप्ट और ये है अपना फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक का मैथमेटिकल स्वरूप जो मैंने आपके सामने प्रस्तुत किया है बच्चों। पहले इसे नोट डाउन करो फिर मैं कहानी को आगे बढ़ाता हूं। प्लीज जल्दी आइए यहां तक। क्लियर है? ले लिया स्क्रीनशॉट? चलिए आगे बढ़ाऊं कहानी को, ध्यान दीजिएगा। फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics क्या था? फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics की अगर मैं बात करूं, फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics की अगर मैं बात करूं तो इसका कहना था energy can neither be created nor be destroy. Energy को ना तो आप क्रिएट कर सकते हो ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हो, इसे बस आप एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में ट्रांसफर कर सकते हो, जो कि कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पे बेस्ड था। कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पे बेस्ड था। इस लॉ का कहना था फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics का कि पूरा जो यूनिवर्स है उसकी जो टोटल एनर्जी है वो कैसी है, कांस्टेंट है। कि मान लीजिए अगर एक फॉर्म की एनर्जी डिसअपीयर होती है तो वो दूसरे फॉर्म में अपीयर हो सकती है। ये फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics का कहना था। और अगर इसे मैथमेटिकली हमने रिप्रेजेंट करा था तो कैसे रिप्रेजेंट करा था? हमने रिप्रेजेंट करा था del U is equal to Q plus W, del U is equal to Q plus W, जहां पे डेल यू क्या थी? इंटरनल एनर्जी थी। डेल यू क्या थी? इंटरनल एनर्जी थी। इंटरनल एनर्जी क्या होती है, एक बार पूरा डिटेल में समझते चलो। इंटरनल एनर्जी थी, इंटरनल एनर्जी थी। डेल यू क्या थी? इंटरनल एनर्जी थी, इंटरनल एनर्जी थी, ठीक है। इंटरनल एनर्जी क्या होती है? किसी बॉडी के अंदर समाहित टोटल एनर्जी या टोटल ऊर्जा कहलाती है इंटरनल एनर्जी, जो किस किस का सम होती है? जो सम होती है काइनेटिक एनर्जी का और पोटेंशियल एनर्जी का। काइनेटिक एनर्जी किस किस वजह से होती है? मैंने बताया था kinetic energy due to the motion of the particle, due to motion of the particle. जैसे sir kinetic energy translational motion की वजह से हो सकती है, पार्टिकल के वाइब्रेशनल मोशन की वजह से हो सकती है, सर्कुलर मोशन की वजह से हो सकती है, रोटेशनल मोशन की वजह से हो सकती है। पोटेंशियल एनर्जी किस वजह से थी? पोटेंशियल एनर्जी थी सब एटॉमिक पार्टिकल की वजह से। किस वजह से थी? सब एटॉमिक पार्टिकल की वजह से, जैसे न्यूक्लियस हो गया, इलेक्ट्रॉन हो गया, प्रोटॉन हो गया, न्यूट्रॉन हो गया, ये मैंने बताया था। अब मैंने आप लोगों से कहा था कि जो इंटरनल एनर्जी है, जो इंटरनल एनर्जी है ये कैसी प्रॉपर्टी है? एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है। कैसी है? एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है, जो कि मास पे डिपेंड या मैटर की क्वांटिटी पे डिपेंड नहीं करती है। दूसरी चीज, ये कैसी है? स्टेट फंक्शन है, स्टेट फंक्शन है जो किस पे डिपेंड करता है? इनिशियल स्टेट या फाइनल स्टेट पे डिपेंड करता है। जो किस पे डिपेंड करता है? इनिशियल स्टेट या फाइनल स्टेट पे डिपेंड करता है। इसे एक ऐसा समझिए, मान लीजिए ये मेरा एक बीकर है, बीकर है, ये मेरा एक बीकर है, ठीक है। मैं इसकी वॉल एडियाबैटिक बना दूं, पिछली क्लास का सब रिवीजन हो जाएगा। इसकी वॉल एडियाबैटिक बना दूं, यस सर बना दीजिए। एडियाबैटिक वॉल्स, सबसे पहला लेक्चर उठा के देखिएगा, मैंने पूरा डिटेल में बताया हुआ है। These are adiabatic walls, these are adiabatic walls, ऐसी wall, these are adiabatic walls, ऐसी वॉल जिसमें से हीट का ट्रांसफर नहीं होता, हीट का एक्सचेंज नहीं होता, उसे हम कहते हैं एडियाबैटिक वॉल्स। अब मतलब सर इसमें से कोई हीट का एक्सचेंज नहीं होना है। मान लीजिए इनिशियली टेम्परेचर था T1, इनिशियली टेम्परेचर था T1, ठीक है, तो इंटरनल एनर्जी थी U1, इंटरनल एनर्जी थी U1। समझना, आपने इस बीकर का टेम्परेचर रखा हुआ है T1 और, अ, इंटरनल एनर्जी है U1। अब मान लीजिए आपने किसी भी तरीके से यहां का टेम्परेचर बढ़ा दिया, कितना, T2 कर दिया, T2 कर दिया, टेम्परेचर बढ़ा के कितना कर दिया, T2 कर दिया, टेम्परेचर बढ़ा के कितना कर दिया, T2 कर दिया। आपने टेम्परेचर बढ़ा के, वही एडियाबैटिक वॉल है, टेम्परेचर बढ़ा के आपने कैसा कर दिया, T2 कर दिया। टेम्परेचर बढ़ा के T2 कर दिया तो इंटरनल एनर्जी भी कितनी हो जाएगी, U2, कितनी हो जाएगी, U2 हो जाएगी। याद रखिएगा internal energy mainly depends upon the temperature. Internal energy किस पे डिपेंड करती है, टेम्परेचर पे डिपेंड करती है। दैट्स व्हाई ये सिर्फ इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पे डिपेंड कर रही है। बीच में आपने कोई भी तरीके से कुछ भी काम करा हो, कोई भी पाथ अपनाया हो, अपनाया हो कि T1 से T2 लाने के लिए टेम्परेचर और इंटरनल एनर्जी से इंटरनल एनर्जी U2 लाने के लिए, उस पर डिपेंड नहीं कर रही है। मतलब sir change in internal energy क्या है, U2 माइनस U1 है, और चेंज इन टेम्परेचर क्या है, चेंज इन टेम्परेचर क्या है, T2 माइनस T1 है। मतलब internal energy mainly depends upon the temperature and it is a state function, it is a state function. ये हमने पिछली क्लास में डिस्कस करा था। एकदम NCERT के शब्द मेरे मुंह से निकल रहे हैं, एकदम NCERT के शब्द मेरे मुंह से निकल रहे हैं, ठीक है सर। आज जो हमने बात करनी है, आज जो हमें बात करनी है, आज जो हमें बात करनी है, वो हमें बात करनी है कि सर जो कि अपना del U internal energy Q plus W के बराबर था। Q क्या है, हीट है, और W क्या है, वर्क डन है। आज हमारी जो कहानी मेनली बेस्ड है वो बेस्ड है किस पे, वर्क डन पे बेस्ड है। आज जो हमारी मेनली बेस्ड कहानी बेस्ड है वो किस पे बेस्ड है, वर्क डन पे बेस्ड है। किस पे बेस्ड है, वर्क डन पे बेस्ड है, ठीक है। चलिए, वर्क डन काफी बड़ा कॉन्सेप्ट है, NCERT में तो काफी छोटा हुआ है, दिया हुआ है, इसीलिए इसे मैं दो लेक्चर्स में ले इसीलिए इसे मैं दो लेक्चर्स में लेके आऊंगा, दो लेक्चर्स में लेके आऊंगा ताकि चीजें काफी और क्लियर हो सकें। तो शुरुआत करते हैं वर्क डन की। उससे पहले एक चीज मैं आपको बता दूं, क्लियर कर दूं कि जो हीट है एंड वर्क डन है, ये दोनों कैसे होते हैं, ये दोनों होते हैं पाथ फंक्शन। पाथ फंक्शन ये इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पे तो डिपेंड करते ही है, इसके अलावा रिएक्शन किस पाथ के थ्रू प्रोसीड हो रही है, किस पाथ के थ्रू प्रोसीड हो रही है, उस पर भी डिपेंड करता है। चलिए अब एक और चीज मान लीजिए, ये सिस्टम है मेरा, कोई भी सिस्टम हो सकता है। जनरली तो बेटा हम बात करने वाले हैं गैसियस सिस्टम के बारे में। कैसे सिस्टम के बारे में बात करने वाले हैं, गैसियस सिस्टम के बारे में। कोई सिस्टम है, अगर सिस्टम को हीट दी जा रही है, अगर सिस्टम को हीट दी जा रही है, heat given to the system, याद रखिएगा इस चैप्टर में साइन कन्वेंशन समझना सबसे ज्यादा जरूरी है। जो बच्चा साइन कन्वेंशन समझ गया वो कॉन्सेप्ट समझ गया, वो कॉन्सेप्ट समझ गया। अगर किसी सिस्टम को हीट दी जा रही है, हीट दी जा रही है, हीट दी जा रही है, तो हीट कैसी लेते हैं अपन? Positive. Heat given to the system, heat given to the system. और अगर सिस्टम से हीट बाहर निकल रही है, अगर सिस्टम से हीट बाहर निकल रही है तो हम क्यू को कैसा लेते हैं? निगेटिव लेते हैं। क्यू को कैसा लेते हैं? निगेटिव लेते हैं। दूसरी चीज, अगर सिस्टम पे काम किया जा रहा है, work done on the system, for example अगर मैंने गैसियस सिस्टम लिया, फॉर एग्जांपल मैंने आज की पूरी कहानी पहले एक कहते हैं ना, देखो बेटा अपना एक ही मोटिव है, चीजें क्लास शुरू होने से पहले ही क्लियर कर देना कि अपने को पढ़ना क्या है, ताकि चीजें एकदम क्रिस्टल क्लियर रहें। और अभी दो तीन दिन से वीडियोस मैं डेली नहीं आ पाए थे क्योंकि थोड़ा स्वास्थ्य ठीक नहीं था और बच्चों के कमेंट भी आए, इसलिए मैं आपको बता दे रहा हूं, ठीक है। तो अब कहानी को समझिएगा, लेकिन अब रेगुलर मेरे वीडियोस आते रहेंगे, ध्यान दीजिएगा, कहानी को समझिएगा कि सर ये जो सिस्टम है, work done on the system क्या होता है और work done by the system क्या होता है। Work done on the system क्या है और work done by the system क्या है। हम जनरली यहां पे गैसियस सिस्टम की बात कर रहे हैं। मान लीजिए ये मेरा कोई कंटेनर है, इसमें मैंने पिस्टन सेट करके रखा है। ये पिस्टन मान लीजिए ये पिस्टन है मेरा, फ्रिक्शनलेस पिस्टन है, ठीक है, ध्यान दीजिए। अब अंदर गैस भरी हुई है, अंदर गैस भरी हुई है, ये इधर से फोर्स लगा रही है और ये इधर से पी एक्सटर्नल लग रहा है इसके थ्रू, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। अब अगर ये अंदर की तरफ दबे, कंप्रेशन हो, work done on the system हो रहा है, work done on the system हो रहा है। अगर work done on the system है, work done on the system है, ऑन द सिस्टम है, तो इसे अपन कैसा मानते हैं? पॉजिटिव। ये तो किसकी बात होती है? Work done on the system मतलब कंप्रेशन की बात होती है। किसकी बात होती है? कंप्रेशन की बात होती है। आज अपने को इसी को डिटेल में देखना है वर्क डन को, उसके लिए पहले सारे बेसिक समझ रहे हैं। अगर work done on the system है तो इसे कैसा मानते हैं? पॉजिटिव। और अगर work done by the system है, मतलब अंदर से लगने वाला फोर्स या प्रेशर, अंदर से लगने वाला फोर्स या प्रेशर ज्यादा है किसकी तुलना में? पी एक्सटर्नल, मतलब क्या हो रहा है? एक्सपांशन की बात हो रही है, मतलब work done by the system है, बाय द सिस्टम है। हम अभी कौन से सिस्टम की बात कर रहे हैं? गैसियस सिस्टम की बात कर रहे हैं। Work done by the system है मतलब एक्सपांशन हो रहा है, एक्सपांशन हो रहा है, एक्सपांशन हो रहा है, मतलब सर इसमें हम वर्क डन कैसा लेंगे? वर्क डन कैसा लेंगे? निगेटिव लेंगे। मतलब work done on the system positive होता है और work done by the system negative होता है। आज की कहानी को शुरू करने से पहले लिखिए पहले as first law of thermodynamics क्या होता है? Del U is equal to Q plus W, Q plus W, ठीक है। आज की कहानी हमारी वर्क डन पे बेस्ड है, वर्क डन पे बेस्ड है। वर्क डन कैसा है? हीट और वर्क डन कैसा है? पाथ फंक्शन है, ठीक है। इनके साइन कन्वेंशन मैंने बताया। इस कहानी को फिर अपन आगे बढ़ाते हैं। चलिए, तो ये तो अपना था बेसिक इंट्रोडक्शन आज की क्लास का। तो भैया अब निकालिए अपनी कॉपी और निकालिए अपना पेन और हेडिंग डालिए work done in different processes. Different processes में अपने को क्या निकालना है? वर्क डन निकालना है।
कैसे निकालना है, क्या होगा कहानी, क्या नहीं होगी कहानी, कहां चीजों को फोकस करना है, क्योंकि एनसीईआरटी के बियॉन्ड भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट बनते हैं। मैं क्रिस्टल क्लियर करते हुए चलूंगा, फुल एनर्जी और फुल जोश के साथ आज की कहानी को शुरू करते हैं। चलिए, अपनी कहानी है सबसे पहले वर्क की, ठीक है। अलग अलग थर्मोडायनामिक क्वांटिटीज देख रहे हैं, उसमें वर्क देख रहे हैं, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिएगा, वर्क बेटा आप लोगों ने देखा होगा, वैसे तो वर्क अलग अलग टाइप का होता है, वर्क अलग अलग टाइप का होता है। जैसे मैं बात करूं, अगर मैं बात करूं वर्क, ठीक है, अगर मैं मैकेनिकल वर्क की बात करूं तो आपको पता होगा मैकेनिकल वर्क क्या होता है। मैकेनिकल वर्क क्या होता है? मैकेनिकल वर्क होता है sir force into displacement, force into displacement. जितना फोर्स लगा रहे हो इनटू डिस्प्लेसमेंट, दोनों का मल्टीप्लिकेशन क्या देता है हमें? वर्क डन देता है। चलिए अगर मैं ग्रेविटेशनल वर्क की बात करूं, मैं अलग अलग बताते चल रहा हूं कि भैया नहीं, हाँ ये हमें पढ़ना क्या है एक्चुअली, लेकिन वर्क तो अलग अलग टाइप के होते हैं ना। ग्रेविटेशनल वर्क की बात करूं, ग्रेविटेशनल वर्क की बात करूं तो ग्रेविटेशनल वर्क कौन सा होता है? जो चार्ज होता है into potential, charge into, oh sorry ये तो इलेक्ट्रिकल वर्क हो गया। ग्रेविटेशनल वर्क क्या होता है? एम जी एच। क्या होता है? M G H. चलिए मैं अगर इलेक्ट्रिकल वर्क की बात करूं, इलेक्ट्रिकल वर्क की बात करूं, इलेक्ट्रिकल वर्क की बात करूं तो ये किसके बराबर होता है? चार्ज इनटू पोटेंशियल, ठीक है। ऐसे ही स्प्रिंग के थ्रू होने वाला वर्क आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा, ये अलग अलग वर्क होते हैं, ठीक है। लेकिन हमें क्या पढ़ना है समझिएगा, हम यहां पे मेनली डिस्कस करने जा रहे हैं गैसियस सिस्टम के बारे में, समझना। गैस के पास दो चीजें बहुत खतरनाक होती है। अगर आपने कांस्टेंट टेम्परेचर लिया हुआ है, ठीक है, तो प्रेशर और वॉल्यूम के थ्रू लगने वाला वर्क, ठीक है, ध्यान दीजिएगा कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट ध्यान दीजिएगा। वर्क की बात करें, we will discuss only mechanical work, किसी गैस पे होने वाला ओनली मैकेनिकल वर्क, जिसे हम कहेंगे प्रेशर वॉल्यूम वर्क, जिसे हम कहेंगे प्रेशर वॉल्यूम वर्क। हम किसके बारे में यहाँ डिस्कस करने जा रहे हैं? हम गैसियस सिस्टम के बारे में बात करने जा रहे हैं कि भैया प्रेशर वॉल्यूम वर्क क्या है, ठीक है। चलिएगा, जैसे कि आपको पता है वर्क डन, वर्क डन क्या होता है? अभी मैंने आपको बताया कोई भी मैकेनिकल वर्क हो रहा है तो work done is nothing but कितना फोर्स लगा रहे हो आप, कितना फोर्स लगा रहे हो। मान लीजिए मैं कुछ बात नहीं कर रहा, ये बोर्ड है, बोर्ड है, चलिए मैं फोर्स लगा रहा हूं, फोर्स लगा रहा हूं, लगा रहा हूं बेटा, फोर्स लगा रहा हूं, ये बोर्ड कितना डिस्प्लेस हुआ, तो मेरा द्वारा लगाया हुआ फोर्स आप नाप लो, ठीक है, और डिस्प्लेसमेंट देख लो कितना हो रहा है डिस्प्लेसमेंट। तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट क्या कहलाता है? वर्क डन कहलाता है, वर्क डन कहलाता है। तो product of force into displacement is called work done. Work done क्या है? Work done force into displacement का मल्टीप्लिकेशन होता है। चलिए अब अगर मैं कह दूं, इस चीज को अगर डिटेल में समझाऊं मैं, समझिएगा, मेरे पास है एक <coughs> गैस भरी हुई है और उसमें पिस्टन लगा हुआ है। अब बाहर से हम जो लगा रहे हैं हमारे पास, समझिएगा सिंपल तरीके से, बाहर से लग रहा है एक्सटर्नल फोर्स, एक्सटर्नल फोर्स, और अंदर से लग रहा है फोर्स, बा, बाहर से लग रहा है एक्सटर्नल प्रेशर और इधर से लग रहा है फोर्स।
ठीक है, ठीक है, समझ रहा हूं। तो हुआ क्या, suppose a gas, suppose a gas, ठीक है, cylinder fitted with a piston, कोई गैस सिलेंडर है उसको आपने पिस्टन में फिट कर दिया, जिसका क्रॉस सेक्शन एरिया है ए, जिसका क्रॉस सेक्शन एरिया यहाँ कैपिटल ए लिख गया है, अपन स्मॉल ए लिख देते हैं, जिसका क्रॉस सेक्शन एरिया है ए, और प्रेशर ऑन पिस्टन, पिस्टन के द्वारा लगाया हुआ प्रेशर कितना है अपना P external, P external, P या पी एक्सटर्नल मान लीजिए, ठीक है। इनिशियल वॉल्यूम मान लीजिए, इनिशियल वॉल्यूम मान लीजिए कितना है, इनिशियल वॉल्यूम है मान लीजिए we one, मान लेते हैं अपन, ठीक है, इनिशियल वॉल्यूम है we one. चलो अब अपन एक्सपांशन की बात कर लेते हैं, मान लीजिए एक्सपांशन की बात कर लेते हैं, इधर से लगने वाला फोर्स या प्रेशर ज्यादा है, ठीक है, और, अ, पी एक्सटर्नल कम है, इनिशियल वॉल्यूम है we one, ठीक है, फाइनल वॉल्यूम कितना हो गया, फाइनल वॉल्यूम कितना हो गया, फाइनल वॉल्यूम हो गया we to. किसकी बात कर रहे हैं हम, एक्सपांशन की बात कर रहे हैं कि गैस एक्सपांड कर रही है, work done by the gas है, समझिएगा। तो इस केस में work done by the gas, देखिए work done by the gas during expansion, अपन किसकी बात कर रहे हैं, एक्सपांशन की, तो work done by the gas किसके बराबर होगा, कुछ कुछ नहीं, वर्क डन क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट के बराबर होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। अब समझिएगा, फोर्स तो आप लगा रहे हैं एफ, फोर्स तो आप लगा रहे हैं एफ, डिस्प्लेसमेंट कितने का हुआ, डी का मान लीजिए, या मैं कन्वेंशन के तौर पे एल मान ले रहा हूं, डिस्प्लेसमेंट एल मान ले रहा हूं, ठीक है, अलग अलग कन्वेंशन है, मान लेते हैं, ठीक है। तो वर्क डन आ गया फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट के बराबर। बिल्कुल सर, ये तो मैकेनिकल वर्क होता है, कोई गैस करे तो करे, बिल्कुल आपने पिस्टन लगाया हुआ है, work done by the gas हो रहा है, तो वर्क डन क्या है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। यहां तक की कहानी क्लियर हुई, यहां तक की कहानी क्लियर हुई, पहले से नोट डाउन करो फिर कहानी को आगे बढ़ाता हूं। Work done by the gas किसके बराबर हुआ, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट के बराबर हुआ। चलिए सर, चलिए ध्यान दीजिएगा, अब लॉजिक समझना क्या हो रही है कहानी, क्या हो रही है कहानी। As we know pressure is equal to force per unit area, force per unit area. यहां पे मैं कहूं कि फोर्स पर यूनिट एरिया में जो लग रहा है वो क्या कहलाता है, प्रेशर कहलाता है। तो प्रेशर, तो फोर्स किसके बराबर हो गया, प्रेशर इनटू एरिया के बराबर हो गया। और अब भी हमने बात करी थी वर्क डन का एक और फॉर्मूला आया था, फॉर्मूला आया था फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, जिसे हमने इक्वेशन वन माना था। दूसरा हो गया फोर्स किसके बराबर हो गया, pressure into area, pressure into area, इसे हमने मान लिया इक्वेशन टू। अगर इक्वेशन, अ, वन में टू को अपन ऐड कर दे, प्रेशर, अ, फोर्स की वैल्यू यहाँ पे रख दे, फोर्स की वैल्यू यहाँ पे अपन रख दे, तो वर्क डन क्या हुआ, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, फोर्स की वैल्यू कितनी आ गई, pressure into area into length. अब ध्यान दीजिएगा, एरिया इनटू लेंथ ये देता है हमारा वॉल्यूम, एरिया इनटू लेंथ ये हमारा देता है वॉल्यूम। और यहां हमारा चेंज इन वॉल्यूम क्या हो रहा है, अगर आप देख पा रहे होंगे फाइनल वॉल्यूम जो है, फाइनल वॉल्यूम क्या था अपना, फाइनल वॉल्यूम we to था और इनिशियल वॉल्यूम कितना था, वी वन था। और आपको पता था कि we to ज्यादा है किसकी तुलना में, वी वन की तुलना में, we to ज्यादा है वी वन की तुलना में। तो मैं इसे लिख सकता हूं चेंज इन वॉल्यूम, मैं इसे लिख सकता हूं change in volume, yes sir आप लिख सकते हैं चेंज इन वॉल्यूम। तो वर्क डन आया अपना force into, force into change, work done आया pressure into change in volume. Work done कितना आ गया अपना, pressure into change in volume. अब समझिएगा, अब समझिएगा, बट अकॉर्डिंग टू chemistry, अगर अपन chemistry की बात करें तो आप देखिएगा बाहर से लगने वाला एक्सटर्नल प्रेशर, बाहर से लगने वाला एक्सटर्नल प्रेशर और अंदर से लगने वाला प्रेशर या फोर्स, दोनों की डिस्टेंस, दोनों का डायरेक्शन अलग-अलग है, दोनों की डायरेक्शन अलग-अलग है। बाहर से लगने वाला प्रेशर पी एक्सटर्नल प्रेशर और अंदर से लगने वाला फोर्स, दोनों की डायरेक्शन अलग-अलग है। तो साइन अपन ने कैसा ले लिया, निगेटिव साइन ले लिया। तो वर्क डन का जो फॉर्मूला हमें आज के बाद अप्लाई करना है वो फॉर्मूला है work done is equal to minus P external dot del V. Work done is equal to minus P external dot del V. Only valid, और ये फॉर्मूला कब वैलिड होगा, जब प्रेशर आपका कैसा होगा, कांस्टेंट होगा। प्लीज नोट डाउन करो। चलिए, तो ये चीज तो आपके दिमाग में सेट हो गई कि सर हमें वर्क डन जो यहां पे देखना है और उसका जो फॉर्मूला आप बोल रहे हैं work done is equal to minus P external dot del V, ये फॉर्मूला तभी एप्लीकेबल है जब अपना प्रेशर कैसा है, प्रेशर कैसा है, प्रेशर वॉल्यूम तो चेंज हो ही रहा है, प्रेशर कैसा है, कांस्टेंट है, कांस्टेंट है। यहाँ एक और चीज ध्यान देने वाली बात यह है, del V, del V, del V है अपना, what is del V, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसे ध्यान दीजिएगा। डेल वी है अपना change in volume, del V क्या है अपना यहाँ पे, change in volume, change in volume, change in volume. Del V कुछ और नहीं, चेंज इन वॉल्यूम है। इस कहानी को ऐसे समझिए, अगर आपका कंप्रेशन हो रहा है, ये आपका पिस्टन है, ये पिस्टन नहीं है, मान लीजिए कंटेनर है, इससे एक पिस्टन अटैच्ड है, पिस्टन अटैच्ड है, ये पिस्टन अटैच्ड है, ठीक है, ये पिस्टन अटैच्ड है। इनिशियल वॉल्यूम मैं कह दूं, इनिशियल वॉल्यूम मैं कह दूं कितना है, इनिशियल वॉल्यूम है we one. अब हुआ कंप्रेशन, अब हुआ कंप्रेशन, ये इनिशियल वॉल्यूम है, ठीक है, वी वन मान लिया इनिशियल वॉल्यूम को। कंप्रेशन के बाद ये पिस्टन यहां आ गया, कंप्रेशन के बाद ये पिस्टन कहां आ गया, यहां आ गया। फाइनल वॉल्यूम हो गया we to, final volume कैसा हो गया, we to. क्या हो रहा है, जब आपका कंप्रेशन हो रहा है तो आप देख पा रहे हैं we to कम है, we to कम है और we one ज्यादा है, we to कम है और we one ज्यादा है। तो जब कंप्रेशन हो रहा है, कंप्रेशन होता है, कंप्रेशन होता है ड्यूरिंग कंप्रेशन, ठीक है, मतलब work done on the system हो रहा है। इस केस में वर्क डन को हम कैसा मानते हैं, वर्क डन को हम कैसा मानते हैं, पॉजिटिव मानते हैं। कैसा मानते हैं, पॉजिटिव मानते हैं। देखिए कैसे, work done is equal to minus P external dot del V था। वर्क डन किसके बराबर था, minus P external dot del V था। या इतना छोड़िए, आप वर्क डन को कैसा मानते हैं इस केस में, कंप्रेशन के केस में वर्क डन को पॉजिटिव मानते हैं। दूसरी चीज, दूसरी चीज मान लीजिए आपका ये कंटेनर है, मान लीजिए ये आपका कंटेनर है, ठीक है, ठीक है सर, ये कंटेनर है अपना, ये पिस्टन लगा हुआ है, पिस्टन लगा है, इनिशियल वॉल्यूम था we one, initial volume था we one, और आपका फाइनल वॉल्यूम अब क्या हो गया, आपका फाइनल वॉल्यूम क्या हो गया, आपका फाइनल वॉल्यूम हो गया we to. Final volume कितना हो गया, we to हो गया। अब आप देख पा रहे हैं कि we one कम है और we to ज़्यादा है, we one कम है और we to ज़्यादा है, we one कम है और we to ज़्यादा है, मतलब अब क्या हो रहा है सर, एक्सपांशन हो रहा है, एक्सपांशन हो रहा है, एक्सपांशन हो रहा है, ठीक है, एक्सपांशन हो रहा है, मतलब work done by the gas, compression मतलब work done on the system, on the system या work done on the gas, और एक्सपांशन का मतलब क्या है, work done by the system, by the system. इस केस में वर्क डन कैसा आता है, इस केस में वर्क डन कैसा आता है, निगेटिव आता है सर। तो ये जो कहानी थी आपकी ड्यूरिंग एक्सपांशन, ड्यूरिंग एक्सपांशन, ठीक है, V V two is greater than V one, और वर्क डन कैसा आएगा, निगेटिव, और कंप्रेशन में वर्क डन कैसा आएगा, पॉजिटिव आएगा। दूसरी चीज सर, ये फॉर्मूला तभी वैलिड है जब प्रेशर कैसा हो, कांस्टेंट हो। मैंने पहले ही बोला ना, हर चीज एकदम तहलके के साथ अपन करते हुए चलेंगे। ये फॉर्मूला तभी एप्लीकेबल होगा सर जब प्रेशर कांस्टेंट हो। लेकिन मान लीजिए अगर प्रेशर वेरिएबल है, बार बार कह रहा हूं हम कैसे सिस्टम की बात कर रहे हैं, याद करना है क्लास के क्लास में। अनुराग बघेल का एक ही मोटिव रहता है, क्लास का क्लास में याद हो, हर कॉन्सेप्ट मैं याद कराऊंगा और सिंपलेस्ट वे में जाऊंगा, सिंपलेस्ट वे में जाऊंगा, ठीक है, समझना। मान लीजिए अगर प्रेशर कैसा हो, वेरिएबल हो, वेरिएबल हो, मान लिया, मानने में क्या जाता है, मानो तो खुदा है, ठीक है। प्रेशर कैसा हो, वेरिएबल हो, ये प्रेशर और ये वॉल्यूम का ग्राफ बनाया, प्रेशर और वॉल्यूम का ग्राफ बनाया, ठीक है। मान लीजिए ये प्रेशर पहले ये था, अब प्रेशर बढ़ के क्या हो गया, ये हो गया, ये हो गया। समझिएगा, समझिएगा, आप देख पा रहे होंगे, देख पा रहे होंगे कि प्रेशर वक्त के साथ बदलता जा रहा है, प्रेशर वक्त के साथ बदलता जा रहा है, प्रेशर वक्त के साथ बदलता जा रहा है। अब यहां पे आप work done is equal to minus P external dot del V का फॉर्मूला मत लगा देना, कहानी गड़बड़ हो जाएगी, कहानी गड़बड़ हो जाएगी। याद रखिएगा, बेसिक फंडामेंट, जो अपने बेसिक फंडामेंटल चीजें होती हैं वो ऐसी ही बनती है। यहाँ work done is equal to minus P external dot del V का फॉर्मूला नहीं लगा देना, कहानी गड़बड़ हो जाएगी। तो सर इस केस में क्या करें, इस केस में क्या करें, अब ध्यान दीजिएगा, जो नीट वाले बच्चे होते हैं थोड़ा डरते हैं, थोड़ा घबराते हैं ये मैथमेटिकल ग्राफिकल ग्राफिकल क्वेश्चन से। जेई वाला बच्चा तो समझ जाएगा या मैथ्स वाला बच्चा तो समझ जाएगा, लेकिन मैं हर चीज के लिए, हर बच्चे के लिए लेके आ रहा हूं, तो लॉजिक समझना। आप एक छोटा सा एरिया ले लो, छोटा सा एरिया ले लो, ये एक छोटा सा एरिया लिया है मैंने, अगर प्रेशर वेरिएबल हो तो हमने एक छोटा सा एरिया ले लिया, मान लिया ये एरिया है मेरा डीवी, मान लिए, मान लीजिए ये एरिया है मेरा डीवी, और यहाँ पे ये जो छोटा सा एरिया लिया, इसको मैं इधर अगर एक्सपांड करके दिखाने की कोशिश करूं, इसको अगर मैं एक्सपांड करके दिखाने की कोशिश करूं, ये स्टैंडर्ड तरीका है जो सारी बुक्स बताती है, बस हम समझ नहीं पाते हैं। इसको एक्सपांड करके दिखाने की कोशिश करूं तो ध्यान दीजिएगा क्या हुआ कहानी, बहुत स्लोली चल रहा हूं इस चीज में। इस केस में कहानी ये हुई सर, इस केस में कहानी ये हुई सर कि सर एरिया कितना है, डीवी है, और प्रेशर कितना है यहाँ पे, जल्दी बताइए, यहाँ पे प्रेशर है पी, मान लीजिए यहाँ पे प्रेशर कितना है, पी है, प्रेशर कितना है, पी है। तो इस केस में जो वर्क डन आएगा सर, इस केस में जो वर्क डन आएगा, इस केस में जो वर्क डन आएगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, वर्क डन किसके बराबर होगा, pressure into del V, pressure into del V के बराबर, प्रेशर इनटू डेल वी के बराबर होगा वर्क डन, समझ रहे हो ना। इसको और इसको मल्टीप्लाई कर दिए, एरिया निक-, निकाल दिया अपन ने, इसका एरिया निकाल दिए, देखिए ना इसका एरिया क्या है, area of PV graph, area of PV graph, area of PV graph, मतलब सर ये कुछ और नहीं, देखिए अगर इस फॉर्मूले को आप देखेंगे तो ये इसके जैसे दिख रहा है, तो ये कुछ और नहीं, वर्क डन, वर्क डन अगर सर प्रेशर वेरिएबल हो तो हम कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे प्रेशर, ओ सॉरी, हम कैसे निकालेंगे वर्क डन अगर प्रेशर वेरिएबल हो तो हम कैसे निकालेंगे, एरिया ऑफ पीवी ग्राफ से, एरिया ऑफ पीवी ग्राफ से। ये चीज दिमाग में सेट कर लीजिए, ये चीज दिमाग में सेट कर लीजिए, क्लियर है? जल्दी आइए, वर्क डन इस केस में कैसे निकालेंगे, एरिया ऑफ पीवी ग्राफ से, समझा इस कहानी को आगे कैसे निकालेंगे, एरिया ऑफ पीवी ग्राफ से। चलिए इस कहानी को आगे बढ़ाता हूं, इस कहानी को मैं आगे बढ़ाता हूं, ध्यान दीजिएगा, इस कहानी को मैं आगे बढ़ाता हूं, एक क्वेश्चन देता हूं, एक क्वेश्चन देता हूं, एक क्वेश्चन देते हैं। मान लीजिए मेरे पास इधर प्रेशर है, मान लीजिए मेरे पास इधर वॉल्यूम है, ठीक है, वॉल्यूम दिया हुआ है लीटर में one two three, one litre, two litre, three litre दिया हुआ है, one litre, two litre, three litre, yes sir. और मेरे पास इधर प्रेशर देखिएगा, प्रेशर दिया है टू ए टी एम, प्रेशर दिया है थ्री ए टी एम, इधर प्रेशर दिया है फोर ए टी एम, प्रेशर दिया हुआ है ए टी एम में और वॉल्यूम दिया हुआ है किसमें, लीटर में, वॉल्यूम दिया हुआ है लीटर में। अब अगर मुझे बोले कि भैया कोई गैसियस सिस्टम है, कोई गैसियस सिस्टम है, ठीक है, कोई गैसियस सिस्टम है ठीक है, इसके लिए आपको वर्क डन कैलकुलेट करो। यहां पे प्रेशर वेरिएबल हो रहा है, अब आपको वर्क डन कैलकुलेट करना है। तो वर्क डन किसके बराबर आएगा? Work done area of PV graph, area under PV graph, area under PV graph, area under PV graph अपने को पता करना है। कैसे निकालेंगे work done area under PV graph? चलो देखते हैं इसके अंडर एरिया कितना है। बहुत सिंपल तरीके से चल रहा है। इसके अंदर एरिया देखिए, this is my trapezium, this is my trapezium. Area under PV graph मतलब हमें निकालना है area of trapezium, area of trapezium. देखना ये ट्रेपेजियम आ गया। अब ट्रेपेजियम का एरिया कैसे निकालते हैं जल्दी बताइए। लेंथ ए लेंथ बी का sum divide by two, divide by two into height H के बराबर। एरिया ए का कितना है इसका देखिए, ये दो, बी कितना है, बी है चार, बी है चार, divide by two into height, height कितनी है, डिफरेंस कितना आ रहा है, हाइट कितना आ रहा है, डिफरेंस कितना आ रहा है, डिफरेंस भी दो का आ रहा है, इंटू टू, टू से टू कट गया, ये आ गया सिक्स। वर्क डन किसमें आएगा, लीटर, लीटर एटमॉस्फेयर में, लीटर एटमॉस्फेयर में, लीटर एटमॉस्फेयर में। और एक और चीज, आज के बाद एक कन्वेंशन आपको दे रहा हूं कि वर्क डन अगर लीटर एटमॉस्फेयर में है और अगर लीटर एटमॉस्फेयर को जूल में कन्वर्ट करना है, लीटर एटमॉस्फेयर को अगर जूल में कन्वर्ट करना है, लीटर एटमॉस्फेयर को जूल में कन्वर्ट करना है तो 101.3 से मल्टीप्लाई कर देना। किससे मल्टीप्लाई कर देना, 101.3 से मल्टीप्लाई कर देना, आपको वर्क डन मिल जाएगा। किसमें, जूल में मिल जाएगा। किसमें मिल जाएगा वर्क डन? वर्क डन आपको मिल जाएगा जूल में। ये कहानी है जो हम वर्क डन की कैलकुलेट करते हैं। प्लीज़ नोट डाउन करिए इतना, फिर एक दो क्वेश्चन और कराते हैं। चलिए, अगर आपने इसे देख लिया तो एक और वैरायटी आपके सामने रखता हूं बेटा, पूरा कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा। एक और वैरायटी आपके सामने क्वेश्चन की। क्वेश्चन मान लीजिए आपका वही गैसियस सिस्टम है, ये प्रेशर, ये वॉल्यूम, ठीक है। वॉल्यूम मैंने मान लिया कि लीटर में, इसको मान लिया मैंने एटीएम में। अब आपको लीटर एटमॉस्फेयर को जूल में कन्वर्ट करना आ चुका है, बोलो बार बार बोलो, 101.3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो अपना किसमें आंसर आ जाएगा, जूल में आ जाएगा। चलिए वॉल्यूम मैंने लिख दिया one, two litre, three litre. Pressure मैंने इधर लिख दिया कितना, वन, टू एटीएम और इधर थ्री एटीएम, ठीक है सर। कोई प्रोसेस है, पहले यहां ए पॉइंट है, ए पॉइंट है, ए पॉइंट से गई कहां तक, बी पॉइंट तक गई, कहां तक गई, बी पॉइंट तक गई। बी पॉइंट से वापस वो हुई कहां तक गई, सी पॉइंट तक गई, सी पॉइंट तक गई और वापस आ गई ए पॉइंट तक। <coughs> या तो ये कहानी हो सकती है जिसमें प्रोसेस, ये देखिए ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन, घड़ी ऐसी घूमती है ना, घड़ी ऐसी घूमती है, हर कॉन्सेप्ट दिमाग में रखना है, घड़ी ऐसी घूमती है। देखना बेटा, या तो ये प्रोसेस हम देख रहे हैं क्लॉकवाइज या सेम यही कहानी हो, लॉजिक समझ रहे, बहुत बढ़िया लॉजिक है, सेम यही कहानी हो, सेम यही कहानी हो। दूसरा, दूसरा इसी का दूसरा एस्पेक्ट ले रहा हूं, सेम वही कहानी हो, कोई गैसियस सिस्टम है, प्रेशर उसका ये है पी और वॉल्यूम इसका है वी, वॉल्यूम इसका है वी। ध्यान दीजिए, ये है volume 1 litre, 2 litre and 3 litre. इधर है अपना प्रेशर 1 ATM, 2 ATM and इधर 3 ATM। फिर वही कहानी, ए से कहाँ तक गई, ए से कहानी गई बी तक, बी से कहानी गई सी तक, और वापस ये कहानी आ गई ए बी एंड सी। अब ध्यान दीजिए, ये क्लॉकवाइज कहानी थी, अब अगली कहानी हो रही है एंटी क्लॉकवाइज, अगली कहानी हो रही है एंटी क्लॉकवाइज, अगली कहानी हो रही है एंटी क्लॉकवाइज। इसमें भी आपको वर्क डन कैलकुलेट करना है, कहां से कहां, ए बी सी में वर्क डन कैलकुलेट करना है, और इसमें भी आपको वर्क डन कैलकुलेट करना है, ए बी सी में कैलकुलेट करना है। इससे बहुत बढ़िया क्वेश्चन आपको मिलने वाला है। अगर ए बी सी में कैलकुलेट करना है तो इसका तरीका मैं बता रहा हूं, आप ए से बी तक, बी से सी तक और सी से ए तक का वर्क डन देख लीजिए। चलिए देखते हैं सर, वर्क डन ए से बी तक देख लेते हैं, वर्क डन बी से सी तक देख लेते हैं, वर्क डन बी से सी तक देख लेते हैं और वर्क डन सी से ए तक देख लेते हैं, सी से ए तक देख लेते हैं। अगर ऐसी कहानी है तो वर्क डन ए से बी तक देखिएगा, वर्क डन ए से बी गए, वॉल्यूम कैसा है, कांस्टेंट है, वॉल्यूम कैसा है, कांस्टेंट है। अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है तो वर्क डन कितना आ गया, जीरो आ गया। पी डॉट डीवी से अगर अपन ने निकाला, पी डॉट डीवी से अगर अपन ने निकाला तो चेंज इन वॉल्यूम जीरो है, चेंज इन वॉल्यूम जीरो है तो वर्क डन कितना आ गया, जीरो आ गया। आप बी से सी तक गए, अब ध्यान देना बी से सी तक जा रहे हैं तो मैंने क्या कहा, बी से सी तक जैसे ही आप जाएंगे आपको क्या देखना पड़ेगा, area under graph, area under graph, आपका इसका एरिया देखना पड़ेगा, area under graph, area under graph, area under graph. ये तो ट्रेपेजियम आ गया सर हमारा। चलिए सर बिल्कुल सही है। इस केस में कैसे निकालेंगे, ये कितना है 3 और ये कितना है 1, 3 plus one, A plus B by two, three plus one by two into ये कितना है 2, 2 से 2 कट गया, ये आ गया 4। अब ये पॉजिटिव <coughs> पॉजिटिव आया या निगेटिव आया, आप देखिए बी से सी तक हम जा रहे हैं तो वॉल्यूम बढ़ रहा है, वॉल्यूम बढ़ रहा है। अगर वॉल्यूम बढ़ रहा है, चेंज इन वॉल्यूम मतलब देखिए वॉल्यूम क्या हो रहा है आपका, देखिए बी से सी तक जा रहे हैं वॉल्यूम बढ़ रहा है, फाइनल वॉल्यूम ज्यादा है, इनिशियल वॉल्यूम कम है, इनिशियल वॉल्यूम कम है, तो वॉल्यूम बढ़ता कब है, एक्सपांशन में, expansion work done by the gas में वॉल्यूम बढ़ता है ना, work done by the gas में वॉल्यूम बढ़ता है, और बाय द गैस में जब वॉल्यूम बढ़ता है तो वर्क डन कैसा आता है, वर्क डन कैसा आता है, निगेटिव आता है। Work done by the gas volume बढ़ता है ना एक्सपांशन में, याद करिए कंप्रेशन में तो work done positive, work done by the gas में वॉल्यूम बढ़ता है तो वॉल्यूम कैसा आ गया, निगेटिव। दिमाग में सेट हो रहा है, Work done by the gas, थोड़ा गला जाम है, है ना बच्चों, थोड़ा समझ जाना, ठीक है। Work done by the gas, volume कैसा होता है, बढ़ता है, वॉल्यूम बढ़ता है, तो ये आ गया। अगर work done by the gas है तो वर्क डन कैसा आया, निगेटिव आया, ठीक है। सी से ए तक जाएं अपन, सी से ए तक जाएं, चलिए सी से ए तक जाएं अपन, कैलकुलेट करते हैं इसका एरिया कितना आ रहा है, सी से ए। तो सी से ए जब हम जा रहे हैं तो एरिया अंडर ये ले लेते हैं, ये वाला एरिया आएगा अब अपना, ये वाला एरिया आएगा, ठीक है। इसका एरिया कैसे निकालेंगे, देखिए इसका एरिया निकालेंगे length into breadth, length into breadth. देखिए लेंथ कितनी है, दो है, इनके बीच का डिफरेंस दो है, इंटू ब्रेड्थ कितनी है, वन है, टू इंटू वन टू। ये भी लीटर एटमॉस्फेयर में, लीटर एटमॉस्फेयर में, ठीक है, लीटर एटमॉस्फेयर में, और ये भी लीटर एटमॉस्फेयर में, लीटर एटमॉस्फेयर में। टोटल एरिया कितना आ गया एबीसी, और टोटल वर्क डन कितना आ गया, वर्क डन एबीसी में तीनों को सम कर दो, zero zero minus four plus two कितना आ गया, माइनस टू लीटर एटमॉस्फेयर। अगर आप देख पा रहे होंगे, अगर आप देख पा रहे होंगे वर्क डन किसी भी साइक्लिक प्रोसेस में, वर्क डन साइक्लिक प्रोसेसेस में, अगर साइक्लिक प्रोसेसेस क्लॉकवाइज है तो वर्क डन अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हो रहा है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हो रहा है तो ये कैसा होता है, निगेटिव होता है। वर्क डन कैसा होता है, निगेटिव होता है। देख लिया आपने। चलिए सर अब बात करते हैं इसमें, इसमें क्या होगा। अब देखिए सेम वही कहानी, अपन डब्ल्यू ए से बी तक जा रहे हैं, फिर बी से सॉरी बी से ए तक आ रहे हैं, बी से ए तक आ रहे हैं, फिर ए से सी तक जा रहे हैं, ए से सी तक जा रहे हैं, और फिर अपन कहाँ से कहाँ जा रहे हैं, सी से ए तक जा रहे हैं, सी से ए तक जा रहे हैं। इसमें अपने को वर्क डन निकालना है, सी से ए तक जा रहे हैं, वर्क डन अपने को निकालना है। देखिए सेम वही कहानी, बी से ए तक जा रहे हैं, वॉल्यूम कांस्टेंट है, वर्क डन जीरो। ए से सी तक अब भी अपन ने निकाली कहानी, ए से सी तक अपन ने अब भी कहानी निकाली, या सी से ए तक निकाली, तो देखिए वर्क डन कितना आया, इसका एरिया, इसका एरिया अपन ने निकाल लिया, इसका एरिया कितना आया अपना, two into one, two into one कितना आ गया, टू, टू, ठीक है। सी से ए तक अपन गए, इस ट्रेपेजियम का एरिया अपन ने निकाला, कितना आया था, देखिए सी से ए तक अपन जा रहे हैं, ये पूरी कहानी देख लेते हैं। सी से ए तक जा रहे हैं, ओ सॉरी सी से तीसरा है ए से सी, सी से बी तक, इसके अंडर का पूरा एरिया निकालिए, इसके अंडर का पूरा एरिया निकालिए, तो देखिए इसकी लेंथ कितनी है, इसकी लेंथ थ्री, इसकी कितनी है one, three plus one by two, और हाइट कितनी है, डिफरेंस कितना है हाइट का, टू, टू से टू कट गया, ये आ गया फोर। अब अगर आप देख पा रहे होंगे इस केस में जो वॉल्यूम हो रहा है, वॉल्यूम हो रहा है, इधर देखिए, इधर वॉल्यूम था, वॉल्यूम कम हो रहा है, वॉल्यूम कम हो रहा है, देखिए इस केस में वॉल्यूम कम हो रहा है, वॉल्यूम कम हो रहा है मतलब कंप्रेशन है, कंप्रेशन है मतलब work done on the system, मतलब ये कैसा आएगा, work done on the system positive आएगा, पॉजिटिव आएगा, कितना आएगा, पॉजिटिव आएगा, ठीक है। और जब आप कहां से कहां गए थे, कहां से कहां गए थे, ए से सी तक गए थे, ए से सी तक गए थे, इसमें वॉल्यूम क्या हो रहा था, ए से सी तक जा रहे थे, वॉल्यूम बढ़ रहा था, ये कैसा आएगा, निगेटिव आएगा, कैसा आएगा, निगेटिव आएगा। अब इस केस में जब आप वर्क डन निकालेंगे, इस केस में जब आप वर्क डन निकालेंगे तो सेम यहाँ पे ही पॉजिटिव होना था। इस केस में वर्क डन आप निकालेंगे तो तीनों को सम करो, zero minus two plus four कितना आ गया आपका, प्लस टू आ गया, प्लस टू आ गया। मतलब अगर आप देख पा रहे हो क्लॉकवाइज में निगेटिव आ रहा है, लेकिन work done anti clockwise direction में कितना आता है, पॉजिटिव आता है। ये कहानी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कहानी बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए आइए यहां तक, इसे उतारिए, इसे उतारिए। हमें इस तरीके से सॉल्व करना है क्वेश्चन। कभी भी अगर प्रेशर वेरिएबल हो तो area under PV graph, area under PV graph. मारा स्क्रीनशॉट, मारा स्क्रीनशॉट। चलिए सर, अगर स्क्रीनशॉट ले लिया है, स्क्रीनशॉट ले लिया है तो मेरा क्वेश्चन ये बताना, ये क्वेश्चन नीट में पूछा गया है, ये क्वेश्चन नीट में पूछा गया है, ध्यान दीजिएगा। ये पीवी ग्राफ है, पीवी ग्राफ है, ये एक ऐसा सर्कल बना था, ठीक है, और ये पीवी ग्राफ है, ये पीवी ग्राफ है, ये पीवी ग्राफ है, ये एक ऐसा सर्कल बना था। अब बताना है आपको किसमें वर्क डन पॉजिटिव होगा, किसमें निगेटिव होगा, सोचने की जरूरत ही नहीं है। अब थंब रूल है मेरा, वर्क डन अगर आपकी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, वर्क डन अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जा रहा है तो इसमें पॉजिटिव, और क्लॉकवाइज में अपन ने अभी देखा था निगेटिव होता है, और एंटी क्लॉकवाइज में कैसा होता है, एंटी क्लॉकवाइज में कैसा होता है, एंटी क्लॉकवाइज में वर्क डन कैसा आता है, वर्क डन आता है इसमें positive, positive. This is thumb rule. और इसी के साथ हमने आज की कहानी यहाँ पे खत्म करी। आज हमें इतना ही पढ़ना था जो मैंने वर्क डन के बारे में बताया। अब अगली क्लासेस में डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेसेस में मैं वर्क डन बताऊंगा। पहले इसे नोट डाउन करो, पहले इसे नोट डाउन करो, ठीक है। चलिए, तो इसी के साथ अपनी आज की कहानी कैसी होती है, समाप्त होती है, समाप्त होती है। जिसे मैंने डी सिस्टम की बात करी थी, एक गैसियस सिस्टम की बात करी थी, और मैंने कहा था कि किसी भी गैसियस सिस्टम में, किसी भी गैसियस सिस्टम में अगर आपको वर्क डन निकालना है, वर्क डन निकालना है तो अपन ने फॉर्मूला जो लगाया था वो लगाया था minus P external dot del V, dot del V. ये फॉर्मूला तब लगा था जब अपना एक्सटर्नल प्रेशर कैसा था, कांस्टेंट था। एक्सटर्नल प्रेशर कैसा था, कांस्टेंट था। लेकिन अगर प्रेशर वेरिएबल था, प्रेशर वेरिएबल था तो मैंने आपसे कहा कि मान लीजिए आपके पास पीवी ग्राफ दिया हुआ है, ये पीवी ग्राफ दिया है, ये पिछली क्लास का जस्ट रिवीजन मार रहा हूँ, ये पीवी ग्राफ दिया हुआ है, ठीक है। और मान लीजिए ये प्रेशर दिया हुआ है आपको, ये प्रेशर दिया है one bar, two bar, one ATM, two, two ATM, volume दिया हुआ है आपको वन लीटर, टू लीटर, थ्री लीटर ऐसा दिया हुआ है। और आप देखिए प्रेशर बदल रहा है, प्रेशर वन एटीएम से वन एटीएम से टू एटीएम तक जा रहा है, मान लीजिए टू एटीएम तक जा रहा है, ठीक है, और वॉल्यूम वन से लेके थ्री तक जा रहा है। <coughs> तो जैसे आपका प्रेशर बदल रहा है, जैसे जैसे आपका प्रेशर बदल रहा है तो फिर इस केस में क्या करा जाए, इस केस में क्या करा जाए। तो मैंने इस केस में आपसे कहा था कुछ नहीं, area under PV graph calculate कर लीजिए, area under PV graph calculate कर लीजिए, एरिया अंडर पीवी ग्राफ, ये आपका ये जो एरिया आ रहा है इसे आप कैलकुलेट कर लीजिए, ये आपका क्या दे देगा, ये आपका दे देगा वर्क डन। ये अपनी पिछली क्लास की कहानी थी। आज की क्लास में अपन शुरू करते हैं अपनी नई कहानी। तो निकालिए अपनी कॉपी, निकालिए अपना पेन और फुल एनर्जी फुल जोश के साथ, आज थोड़ा ज्यादा एनर्जी जोश नहीं दिखा रहा हूं, थोड़ा गला जाम चल रहा है, फुल एनर्जी फुल जोश के साथ आज की कहानी को शुरू करते हैं। तो देखिएगा बच्चों अपनी कहानी क्या है। अगर अपने को work done during different processes देखना है, चलो मैं एक, एक दो प्रोसेस बताता हूं, आप खुद बोलिएगा। मान लीजिए आपके पास है सबसे पहले, सबसे पहले आइसोकोरिक प्रोसेस, जस्ट देखते चलते हैं। आइसोकोरिक प्रोसेस, आइसोकोरिक प्रोसेस क्या होती है? ऐसी कोई प्रोसेस जिसमें वॉल्यूम कैसा हो, वॉल्यूम कांस्टेंट हो। अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है मतलब चेंज इन वॉल्यूम भी कांस्टेंट होगा। मतलब जो वर्क डन का फॉर्मूला था जो पिछली क्लास में देखा था minus P external dot del V, उससे क्या आया, अगर हमारा चेंज इन वॉल्यूम जीरो है तो आइसोकोरिक प्रोसेसेस में वर्क डन कितना आएगा, जीरो आएगा। क्वेश्चन का भंडार, नीट और जेई में पूछे जाने वाले क्वेश्चन का भंडार, क्वेश्चन तो यहीं से उठेंगे ना। आइसोकोरिक प्रोसेस, वॉल्यूम कांस्टेंट, दिमाग में सेट है अभी वर्क डन का एक ही formula, minus P external dot del V, तो वॉल्यूम कितना आ गया, इससे जीरो आ गया। क्यों? क्योंकि चेंज इन वॉल्यूम कैसा है आपका, जीरो है। दूसरा, चलिए दूसरा isobaric process, isobaric process, isobaric process, ठीक है, आइसोबारिक बारिक प्रोसेस जिसमें पी प्रेशर कैसा होता है, प्रेशर कैसा होता है, कांस्टेंट होता है, प्रेशर कैसा होता है, कांस्टेंट होता है। तो इसके लिए फॉर्मूला हम क्या लगाएंगे, वर्क डन का minus P external dot del V से आप फॉर्मूला लगा के निकाल सकते हैं, इससे आप निकाल सकते हैं। क्लियर है? क्लियर है? चलिए सर, ये हो गया आइसोबारिक प्रोसेस। तीसरी चीज जो अब मैं डिटेल में डिस्कशन करने जा रहा हूं, जिसपे बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वर्क डन ड्यूरिंग, या तीसरा आप पहले हेडिंग ये डाल लीजिए, work done during isothermal processes, isothermal processes, समझना। अब जब हम आइसोथर्मल प्रोसेसेस में वर्क डन देखेंगे तो बेटा अपन सबसे पहले जो डिस्कस करने जा रहे हैं work done during reversible isothermal expansion. Reversible isothermal expansion क्या है, ये कहानी कैसी है कहानी, इस मोह माया को अपन समझते हैं, इस मोह माया को अपन समझते हैं कि work done during reversible isothermal expansion कैसे निकालना है, समझिएगा। इसका जो डायरेक्ट फॉर्मूला आता है वो आता है अपने पास W is equal to minus two point three zero three N R T log ten V two by V one. लेकिन ये फॉर्मूला कैसे आया, ये डेरिवेशन मैं आपको बता रहा हूं। हो सकता है आपके स्कूल लेवल पे इंपॉर्टेंट ना हो, लेकिन ये बहुत सारी जानकारियां आपको दे देगा।
पढ़िए एक बार फिर से क्या लिखा, work done during reversible isothermal expansion. Expansion का मतलब क्या होता है कि work done by the gas हो रहा है। वर्क डन किसके द्वारा हो रहा है? बाय द गैस हो रहा है, तभी गैस एक्सपांड कर रही हो। इस कहानी को ऐसा समझिए। देखिए बेटा, ये गैस है किसी पिस्टन के अंदर भरी हुई है ना, और बाहर से लग रहा है एक्सटर्नल प्रेशर, बाहर से लग रहा है एक्सटर्नल प्रेशर, बाहर से क्या लग रहा है अपना एक्सटर्नल प्रेशर। अगर ऐसी कहानी है तो देखिएगा, अगर पी गैस का और बाहर से लगने वाला एक्सटर्नल प्रेशर एक दूसरे के बराबर हो, पिछली क्लासेस में अपन ने इसके बारे में थोड़ी-थोड़ी जानकारी इकट्ठा कर ली है, थोड़ी-थोड़ी नहीं पूरी जानकारी इकट्ठा कर ली है। अगर प्रेशर गैस का और प्रेशर एक्सटर्नल बराबर हो तो ये जो सिस्टम है, ये जो गैसियस सिस्टम है, पिछली क्लास में ही कहा था कि हम गैसियस सिस्टम के बारे में बात करते हैं। ये गैसियस सिस्टम किसमें है? थर्मल इक्विलिब्रियम में है। किसमें है बेटा? थर्मल इक्विलिब्रियम में, थर्मल इक्विलिब्रियम में, थर्मल इक्विलिब्रियम में, ठीक है। अगर प्रेशर गैसियस और प्रेशर एक्सटर्नल एक दूसरे के बराबर आ जाएं तो सिस्टम किसमें है? थर्मल इक्विलिब्रियम में। लेकिन अगर कभी ऐसा हो जाए, अगर कभी ऐसा हो जाए, कैसे कि सर मान लीजिए, मान लीजिए जो अपना एक्सटर्नल प्रेशर है, एक्सटर्नल बाहर से लगने वाला प्रेशर थोड़ा कम हो जाए, कैसे होगा कम, कैसे होगा कम? अब दिमाग में बात तो आ रही होगी ना, यही सवाल उठाना है हमको कि सर एक्सटर्नल प्रेशर कम हो जाए। मान लीजिए कितने से कम हुआ, मान लीजिए डीपी से कम हो गया, बहुत छोटा चेंज है, बहुत छोटा चेंज है। कितने का चेंज है? डीपी का चेंज है। अगर प्रेशर डीपी से कम हुआ, प्रेशर कम हुआ एक्सटर्नल, तो ये वाला प्रेशर इधर से देखिए, इधर से ये जो पिस्टन है ऊपर शिफ्ट हो जाएगा, तो जो वॉल्यूम में चेंज आया, वॉल्यूम में भी तो थोड़ा सा चेंज आएगा, थोड़ा सा, थोड़ा थोड़ा है ना, थोड़ा सा, तो वॉल्यूम में चेंज आया कितना? डीवी का। वॉल्यूम में कितना चेंज आया? डीवी का। लेकिन इसी के साथ थर्मल इक्विलिब्रियम तो डिस्टर्ब हो गई, थर्मल इक्विलिब्रियम तो क्या हो गई? डिस्टर्ब हो गई। अब इस थर्मल इक्विलिब्रियम को तो मेंटेन करना है, इस थर्मल इक्विलिब्रियम को तो अपने को मेंटेन करना है, तो क्या करेगा? अगर आपको पता हो, देखिए बिल्कुल सही है ना, ये जब ऊपर शिफ्ट हुआ है, ऊपर शिफ्ट हुआ है पिस्टन, मतलब एक्सपांशन हो रहा है। आपको एक चीज लॉजिक क्लियर होगा कि जब एक्सपांशन होता है, during expansion, during expansion gas की क्या होती है? कूलिंग होती है। ड्यूरिंग एक्सपांशन कूलिंग होने लगती है गैस की, कूलिंग ऑफ गैस होती है। एक्सपांशन के दौरान गैस कैसी होती है? ठंडी होती है, बिल्कुल। कंप्रेशन में गैस की कूलिंग नहीं होती, लेकिन एक्सपांशन जब होगा तो गैस कूल होने लगेगी। अब थर्मल इक्विलिब्रियम तो डिस्टर्ब हो गई। अब इस थर्मल इक्विलिब्रियम को मेंटेन करने के लिए ये जो गैसियस सिस्टम है कुछ अमाउंट ऑफ हीट एब्जॉर्ब करेगा, कुछ अमाउंट ऑफ हीट एब्जॉर्ब करेगा। तो देखिए क्या हुआ, कूलिंग ऑफ गैस हुई, तो भैया सिस्टम विल एब्जॉर्ब, सिस्टम क्या करेगा, ये कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है, तभी तो नीट और जेई निकाल पाओगे। स्कूल लेवल के लिए ठीक है, फॉर्मूला बेस्ड स्टडी करना ठीक है, लेकिन अगर जेई नीट निकालना है तो कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। System absorb heat, absorb heat, absorb heat from surrounding, from surrounding, और अगेन थर्मल इक्विलिब्रियम क्या हो जाएगी, स्टैब्लिश हो जाएगी। अगेन थर्मल इक्विलिब्रियम क्या हो जाएगी, स्टैब्लिश हो जाएगी। फिर से थर्मल इक्विलिब्रियम क्या हो जाएगी, स्टैब्लिश हो जाएगी। चलिए अब हमें ये पता करना है कि इस दौरान वर्क डन कितना आया, इस दौरान वर्क डन कितना आया। तो समझिएगा, समझिएगा वर्क डन कैसे निकालेंगे। हम निकालेंगे work done is equal to minus P external dot dV के, ठीक है। और समझिएगा इसका मैंने इंटीग्रेशन करा वॉल्यूम V1 से मान लीजिए वॉल्यूम V2 तक चेंज हो रहा है, वॉल्यूम V1 से कहां तक चेंज हो रहा है, V2 तक। अब यहां पे जो बायो वाला बच्चा थोड़ा घबराएगा, थोड़ा सहमेगा, थोड़ा सोचेगा कि बनेगा या नहीं मुझसे, लेकिन अनुराग सर आपके खड़े हैं, हर चीज बनेगी, हर चीज बनेगी। मैथ्स वाले बच्चे को तो भैया डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन रटा हुआ रहता है, बायो वाला बच्चा थोड़ा घबराएगा, थोड़ा सहमेगा, लेकिन डरना नहीं है, डरना नहीं है, अपन बहुत आसान तरीके से करेंगे। चलिए इसको मैंने इधर लिखा work done is equal to, अब मैंने यहां पे आपसे कहा जैसे आइडियल गैस इक्वेशन क्या होती है, आइडियल गैस इक्वेशन क्या होती है, PV is equal to nRT होती है, PV is equal to nRT होती है, ठीक है सर। और अभी आपको एक चीज पता है कि सर जो एक्सटर्नल प्रेशर है, और हम यहाँ तो एक्सटर्नल प्रेशर और P है, ये देखो यहाँ एक्सटर्नल प्रेशर की बात कर रहे हैं, एक्सटर्नल प्रेशर है और P दोनों बराबर हैं, कब, थर्मल इक्विलिब्रियम पे। कब बराबर हैं, थर्मल इक्विलिब्रियम पे, थर्मल इक्विलिब्रियम पे ये दोनों बराबर हैं। तो चाहे मैं P ले लूं, चाहे P ले लूं, चाहे एक्सटर्नल प्रेशर ले लूं, दोनों तो बराबर आ रहे हैं, जिससे मेरा P एक्सटर्नल किसके बराबर आ गया, ये आ गया NRT बाय V के, NRT बाय V के, ठीक है सर। अब ध्यान दीजिए मेरा वर्क डन का फॉर्मूला आया माइनस we वन से V two N R T, V one से V two N R T, N R T by V और ये डी वी, डी वी। अब ध्यान देते हैं तो वर्क डन हमारे पास क्या आया, घबराना नहीं है, एन आर टी को अपन ने ले गए बाहर और ये आ गया डी वी का वी के रिस्पेक्ट में करें अपन ने, लिमिट लगाई we one से we to, we one से we to, तो हमारे पास जो फॉर्मूला आया W is equal to minus N R T log to the base E, E V two by V one, ये हमारे पास फॉर्मूला आया। लेकिन हमें फॉर्मूला निकालना है in terms of log to the base 10, हमें फॉर्मूला निकालना है in terms of log to the base 10। देखिए ना, वो सॉल्व करना ज्यादा इजी रहेगा। तो work done is equal to minus two point three zero three N R N R T log to the base 10 V2 by V1. This is the formula जो कि आइसोथर्मल एंड रिवर्सिबल एक्सपांशन के दौरान आता है। भूल के भी कोई नींद से उठाए, जगाए, बेटा जाग जा, आइसोथर्मल और रिवर्सिबल एक्सपांशन के दौरान फॉर्मूला बता तो तुम क्या बोलोगे? Minus two point three zero three N R T log to the base ten V two by V one. अरे बेटा जाग जा, फॉर्मूला बता। आइसोथर्मल एंड रिवर्सिबल एक्सपांशन के दौरान minus two point three zero three N R T log to the base ten V two by V one. क्या बोला? एक एक वर्ड पकड़ना। आइसोथर्मल, रिवर्सिबल, एक्सपांशन बोल रहा हूं, एक्सपांशन बोल रहा हूं, मतलब work done by the gas हो रहा है, दैट्स वाई वर्क डन हमारा नेगेटिव आ रहा है। बेटा इसे, इससे पहले मेरे पुराने लेक्चर देखिए, ये जो क्रिस्टल क्लियर कॉन्सेप्ट होता है ना, माइनस कब आएगा प्लस कब आएगा, ना बताया हो तो कह देना। क्लियर है? चलिए सर पहले नोट डाउन करो इसे, जल्दी से नोट डाउन करो। क्लियर? चलिए आगे बढ़ाते हैं कहानी को, ध्यान दीजिए। तो अपने पास फॉर्मूला आ गया work done is equal to minus two point three zero three N R T log to the base ten V two by V one, ये आया फॉर्मूला। सर हमें एक कंफ्यूजन यहां पे क्रिएट हो रहा है कि यहां पे एक्चुअली होता क्या है कि ये जो चेंज इन वॉल्यूम आया वो कैसे आया। एक छोटी सी बात बता रहा हूं, छोटी सी बात, ये आपके काम की नहीं है वैसे, कि स्मॉल चेंज जो आया था, स्मॉल चेंज जो आया था वॉल्यूम प्रेशर में, वो कैसे आया था। एक्चुअली क्या है, इधर पी एक्सटर्नल लग रहा है, इधर से प्रेशर गैसियस लग रहा है। आप छोटे छोटे कुछ ब्लॉक्स रख दीजिए, ब्लॉक्स रख दीजिए। आप प्रेशर ऐसा सेट करें, मान लीजिए आपने प्रेशर इतना सेट करा है कि ये जब ब्लॉक इधर रखा तो पी एक्सटर्नल जो आप बाहर से लगा रहे हैं पी एक्सटर्नल पी गैसियस के बराबर हो गया। और एक स्मॉल अमाउंट ऑफ ब्लॉक जब आप हटाएंगे, स्मॉल अमाउंट ऑफ ब्लॉक जब हटाएंगे, मतलब प्रेशर कम हुआ, प्रेशर कम हुआ, तो small amount of block block जब आपने हटाया, एक्सटर्नल प्रेशर कम हुआ, तो वॉल्यूम में चेंज आया था डीवी। जस्ट ऐसे समझ लीजिए कि स्मॉल वॉल्यूम में चेंज अपन ने ऐसे करा। क्लियर है सर, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अब बॉयल्स लॉ क्या कहता था? हमारा बॉयल्स लॉ कहता था एट कांस्टेंट टेम्परेचर, याद करिए मैंने स्टेट्स ऑफ मैटर आपको बताया है, स्टेट्स ऑफ मैटर बताया है, उसमें बॉयल्स लॉ बताया है। बॉयल्स लॉ में क्या बताया था, ऐसे याद करना बताया था कि गैस के चार वेरिएबल होते थे, गैस के चार वेरिएबल होते थे, अभी लिखना कुछ मत, कौन कौन से, pressure, volume, temperature, number of moles, किसी गैस के चार वेरिएबल होते थे। ठीक है, मैंने एक फिक्स अमाउंट की गैस ली, मतलब एन को मैंने कांस्टेंट रखा, ठीक है, और बॉयल्स लॉ में मैंने बोला था बीटी करके याद रखना, मैंने टेम्परेचर को कांस्टेंट रखा और दो क्वांटिटी के बीच का रिलेशन देखा, रिश्ता क्या कहलाता है, ये रिश्ता क्या कहलाता है, स्टार प्लस का, ठीक है, प्रेशर और वॉल्यूम के बीच का रिलेशन अपन ने देखा, प्रेशर और वॉल्यूम के बीच का रिलेशन अपन ने देखा, तो जो हमें रिलेशन मिलता है, जो हमें रिलेशन मिलता है, जो हमें रिलेशन मिलता है <coughs> वो कहलाता बॉयल्स लॉ। और हमने ये देखा था, हमने क्या देखा था, जस्ट बता रहा हूं, मेरा काम है बताना। और हमने क्या देखा था, हमने देखा था पीवी कैसा होता है, कांस्टेंट होता है। पीवी कैसा होता है, कांस्टेंट होता है। या मैं ये लिख सकता हूं P1 V1 is equal to P2 V2। यही वजह है हम गैस को क्या मान रहे थे, अंदर गैस को मान रहे थे आइडियल गैस। यही वजह थी, अगर हमने आइडियल गैस माना था अंदर तभी हम ये फॉर्मूला लगा सके थे, क्योंकि रियल गैस होती तो प्रेशर में करेक्शन, वॉल्यूम में करेक्शन देखने मिल जाता। मैं क्या कर रहा हूं और कैसे कर रहा हूं, फॉर्मूला कैसे ला रहा हूं, कब कहां क्या अप्लाई कर रहा हूं, ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है सर, अगर ज़रूरी है तो P1 V1 किसके बराबर है, पी टू वी टू के बराबर है। देखिए बिल्कुल, तो बॉयल्स लॉ कहता है कि अगर पीवी कांस्टेंट है तो P1 V1 किसके बराबर हो गया, P2 V2 के। तो हमारे पास V2 बाय V1 किसके बराबर आ गया, V2 by V2 by V1 किसके बराबर आ गया, P1 बाय P2 के। तो नया फॉर्मूला हमारे पास आया वर्क डन का minus two point three zero three N R T log to the base ten P one by P two. जब प्रेशर के टर्म में बोले तो ये फॉर्मूला लगा देना, और अगर वॉल्यूम के टर्म में पूछे तो ये फॉर्मूला लगा देना। घबराना नहीं, घबराना नहीं। आइए नोट डाउन करिए, हो जाए तो बताइएगा, मैं आगे बढ़ता हूं। हो गया, एक दो तीन हो गया। चलिए चलिए आगे बढ़ाते हैं कहानी को। अब ध्यान दीजिए, अब क्या बोल रहा हूं मैं, work done during isothermal compression. Compression क्या होता है बता दें एक बार और, एक बार और पिछली क्लास के बाद। कंप्रेशन होता है वही सेम, अभी हमने पिस्टन लिया था, ये कंटेनर लिया था, उसमें पिस्टन फिट था, पिस्टन फिट था, ये पिस्टन फिट था। ये कंटेनर ऐसा होनी चाहिए कि इसकी वॉल जो होती है कंडक्टिंग होनी चाहिए। कैसी होनी चाहिए? कंडक्टिंग। क्योंकि बेटा ये जैसे मैं इधर देखूं, इसकी वॉल अगर कंडक्टिंग होगी ना, तो मैंने आपको कहा कि जब जैसे आ, क्या हो रहा था, एक्सपांशन हो रहा था, गैस की कूलिंग हो रही है और ये सिस्टम हीट एब्जॉर्ब कर रहा है। अगर कंडक्टिंग वॉल्स नहीं होंगी, अगर कंडक्टिंग वॉल्स नहीं होंगी तो ये कहाँ से हीट लेगा? इसलिए वॉल कंडक्टिंग होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। ये चीज़ दिमाग में सेट करना। अगर एडियाबैटिक वॉल होंगी, एडियाबैटिक वॉल होंगी तो हीट ले पाएगा क्या सिस्टम? नहीं ले पाएगा। और ये जो पिस्टन फिट करते हैं ना, पिस्टन फ्रिक्शनलेस होना चाहिए। कैसा पिस्टन होना चाहिए? फ्रिक्शनलेस होना। ये छोटी छोटी चीजें, छोटी छोटी क्या होता है ना, बच्चे इनको इग्नोर करते हैं, लेकिन कॉन्सेप्ट बनाने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। छोटी छोटी, समझ रहे हो, छोटी छोटी बातों में ही बहुत सारे गुण छुपे होते हैं। अब क्या हुआ, मान लीजिए स्टार्टिंग में कंप्रेशन अपन कर रहे हैं, स्टार्टिंग में वॉल्यूम कितना है, V1 है, स्टार्टिंग में वॉल्यूम कितना है, V1 है, कंप्रेस करा वॉल्यूम कितना हो गया, V2 हो गया, V2 हो गया। अब आ गया पिस्टन, फाइनली यहाँ पे पिस्टन आ चुका है अपना, पिस्टन यहाँ पे आ चुका है, पिस्टन यहाँ आ चुका है। अब आपको पता है V1 ज्यादा था, V2 कम है, और वर्क डन कंप्रेशन के दौरान work done on the system हो रहा है, work done on the gas हो रहा है, मतलब वर्क डन पॉजिटिव आना है, तय है, ये तय है, ये तय है। तो बेटा आइसोथर्मल कंप्रेशन Isothermal compression, work of an ideal gas may be derived similarly, बिल्कुल वैसे सिमिलरली डिराइव करेंगे। कैसे सिमिलरली? ऐसे सिमिलरली डिराइव करेंगे, ऐसे सिमिलरली बार बार डिराइव करना है क्या? नहीं, ऐसे सिमिलरली डिराइव करेंगे और वैल्यू कैसी होगी? पॉजिटिव साइन के साथ। मतलब वर्क डन कंप्रेशन के दौरान 2.303 nRT log to the base 10 V1 by V2 और आ, और इधर क्या था, P2 by P1, P2 by P1। जल्दी आइए, बस साइन कैसा हो जाएगा? अपोजिट हो जाएगा। साइन कैसा हो जाएगा? अपोजिट हो जाएगा। क्लियर है? क्लियर है? चलिए चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अपने पास है फ्री एक्सपांशन क्या होता है, समझिएगा लॉजिक क्या है फ्री एक्सपांशन का। देखिए अगर मानिए कि आपके घर वाले, इसको ऐसे समझना, अपन रटाने पे भरोसा नहीं करते, आपके घर वाले हैं, बाहरी तौर पे आप पे प्रेशर लगाते हैं, बिल्कुल सही है, प्रेशर घर वालों का होता है तभी बच्चा कुछ बनता है। अब क्या हुआ, घर वालों ने अपना प्रेशर लगाना, जो एक्सटर्नल प्रेशर तुम पे लग रहा था, तो मैं मान लो कि तुमको हम गैस मान रहे हैं, घर वालों ने एक्सटर्नल प्रेशर तुम पे लगाना बंद कर दिया, प्रेशर लगाना बंद तुम पे। अब तुम्हारा जो मन होगा तुम वो करोगे। तुम क्या करोगे? एक्सपांड करोगे, एक्सपांड करो, जिंदगी में जो बनना है बन सकते हो, ये तुम पे डिपेंड करेगा। सुनना, फ्री एक्सपांशन क्या है समझना। अगर लगने वाला external pressure, expansion of a gas against zero pressure और expansion in vacuum is called free expansion. अगर कोई एक्सपांशन, ओ, कोई एक्सटर्नल प्रेशर नहीं लग रहा है या एक्सपांशन वैक्यूम में हो रहा है, समझिए वैक्यूम है मतलब बाहर से कोई प्रेशर लग नहीं रहा है, या पी एक्सटर्नल जीरो है, तो इस केस में लगने वाला वर्क डन कितना होता है? जीरो आता है। तो work done during free expansion question आया हुआ है जेईई मेंस में, minus P external dot del V. अब पी एक्सटर्नल जीरो हो गया अपना, डेल वी जीरो कब था जल्दी बताइए? आइसोकोरिक प्रोसेस में। पी एक्सटर्नल जीरो कब है अपना? फ्री एक्सपांशन में। यही चीज दिमाग में याद रखनी है। एक्सपांशन अपन देख रहे हैं जब एक्सटर्नल प्रेशर जीरो हो जाए, एक्सटर्नल प्रेशर जीरो हो जाए। देखिए इसे ऐसा समझिए, अभी ये कहानी थी अपनी, ये कहानी थी अपनी, ये पिस्टन था अपना, बाहर से लग रहा था पी एक्सटर्नल, बाहर से लग रहा था पी एक्सटर्नल, अंदर से लग रहा था पी, अंदर से लग रहा था पी। अब पी एक्सटर्नल जीरो हो चुका है, जीरो हो चुका है। अब इस केस में सिर्फ फ्री एक्सपांशन होगा, गैस बस एक्सपांड करती जाएगी। तो expansion of gas against zero pressure और expansion in vacuum is called free expansion. इस केस में वर्क डन कितना आता है? जीरो आता है। ये चीज बहुत दिमाग में सेट कर लो। कोई पूछे work done in vacuum zero, क्योंकि एक्सटर्नल प्रेशर उसमें होता नहीं। Work done in vacuum zero, work done in vacuum zero, ठीक है। तो no work is done in free expansion. तो फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics क्या कहता था? क्या कहता था? First law of thermodynamics, फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics क्या कहता था mathematically, del U is equal to Q plus W. आते से एक बात करी मैंने, अगर वर्क डन जीरो है, वर्क डन जीरो है तो चेंज इन इंटरनल एनर्जी किसके बराबर होगी, heat given to the system के बराबर होगी। किसके बराबर होगी, heat given to the system के बराबर होगी। आइए जल्दी जल्दी आइए, क्लियर है? चलिए अब ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा। Thus, in free expansion, the heat exchange of the system, the heat exchange of the system, heat exchange of the system is equivalent to the internal energy change. Similarly, at constant volume, अगर constant volume है, constant volume है, अ, अगर constant volume है तो del U किसके बराबर हो गया, QV के heat exchange at constant volume के बराबर हो गया। क्लियर है? This is free expansion, जहां पे del H किसके बराबर, del U किसके बराबर हो जाता है, Q के बराबर हो जाता है। डेल यू किसके बराबर हो जाता है, Q के बराबर हो जाता है। कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ, कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। तो इस तरीके से हमने आइसोथर्मल प्रोसेस, आइसोथर्मल एक्सपांशन क्या है, आइसोथर्मल कंप्रेशन क्या है, दूसरी चीज हमने क्या देख ली, दूसरी चीज हमने क्या देख ली, फ्री एक्सपांशन क्या है, फ्री एक्सपांशन क्या है, एडी, आ, आ, इसके अलावा वर्क डन हमने आइसोकोरिक प्रोसेस में देख लिया, वर्क डन हमने आइसोबारिक प्रोसेस में देख लिया। इतना लिख लिया, आगे बढ़े, बढ़ जाएं आगे, देखिएगा रिवीजन दे दूं। जो मैंने फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics आपको बताया था, वो मैंने कहा था उसका मैथमेटिकल इक्वेशन होता है del U is equal to Q plus W. ठीक है, डेल यू क्या था, इंटरनल एनर्जी थी, क्यू क्या था अपना हीट था, और डब्ल्यू क्या था, वर्क डन था, वर्क डन था, डब्ल्यू क्या था, वर्क डन था। वर्क डन के मैं दो अलग अलग वीडियो लेके आया, डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेसेस में मैंने वर्क डन आप लोगों से डिस्कस करा। अब आज जो हम बात करने जा रहे हैं, आज हम बात करने जा रहे हैं हीट के बारे में। आज हम किसके बारे में बात करने जा रहे हैं, हीट के बारे में। काफी छोटा लेक्चर जाएगा, हो सकता है बड़ा भी चला जाए, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि मैं पूरा कॉन्सेप्ट हीट के आपको बताते चलूंगा। अब ध्यान दीजिएगा, हम chemistry पढ़ रहे हैं तो chemistry के कॉन्सेप्ट लगाना ज्यादा जरूरी है। मैं कोई भी ये सिस्टम लूं, जैसे तो हम बात करते हैं, हम गैसियस सिस्टम ही लेते हैं, अभी कहानी बस इंट्रोडक्टरी पार्ट चल रहा है। जैसे मैंने गैसियस सिस्टम लिया, अब मैं कहता हूं कि ये जो हीट होती है, हीट होती है क्यू, ठीक है, और W क्या है, वर्क डन है। इनके साइन कन्वेंशन बार बार मैं आप लोगों से कहता हूं कि जो हीट होती है, अगर सिस्टम को हीट दी जा रही है, heat given to the system, heat given to the system, to the to the system, सुनना, अगर सिस्टम को हीट दी जा रही है, इसी हीट के बारे में हमें डिटेल में डिस्कशन करना है, ये हीट क्या है। अगर सिस्टम को हीट दी जा रही है तो जो हीट होती है उसे हम लेते हैं पॉजिटिव, और अगर सिस्टम हीट दे रहा है, सिस्टम बाहर सराउंडिंग को हीट दे रहा है, heat given out from the system, heat गिवन आउट या नहीं, heat is coming out from the system, coming out from the system, out from the system, from the system. अगर सिस्टम से हीट बाहर आ रही है तो हीट को कैसा लिया जाता है, निगेटिव लिया जाता है। दूसरी चीज, अगर सिस्टम पे वर्क डन कर रहे हैं, वर्क डन की पूरी कहानी डिटेल में देख चुके हैं। अगर सिस्टम पे वर्क डन कर रहे हैं, work done on the system, on the system, on the system, जिसे अपन कहेंगे गैसियस सिस्टम के केस में कंप्रेशन, तो work done on the system कैसा होता है, पॉजिटिव होता है। और work done by the system, जब एक्सपांशन हो रहा हो, ये सब देख चुके हैं, work done by the system कैसा लेते हैं अपन, बाय द सिस्टम कैसा लेते हैं, निगेटिव लेते हैं। बाय द सिस्टम कैसे लेते हैं, निगेटिव लेते हैं। चलिए इसके बारे में कोई कंफ्यूजन होना नहीं चाहिए। आज जो अपनी कहानी बेस्ड है हीट पे बेस्ड है। व्हाट इज हीट, पहले इतना नोट डाउन कर लो अगर किसी को लिखना है। This is first law of thermodynamics, जो कि law of conservation of energy पे बेस्ड है। Energy can neither be created not be destroyed, it only transfer from one form to another form. पूरे यूनिवर्स की एनर्जी कांस्टेंट है, ये अपन डिस्कस कर चुके हैं। आज की जो कहानी है, मैं इस हीट को पकड़ के बताऊंगा। मैं एक एक कॉन्सेप्ट को सीढ़ी दर सीढ़ी बढ़ते जा रहा हूं, सीढ़ी दर सीढ़ी बढ़ते जा रहा हूं, और आपको उसे सीढ़ी दर सीढ़ी पकड़ते हुए चलना है। ये हीट क्या है समझिएगा। मान लीजिए कोई सिस्टम है जिस टेम्परेचर पे रखा हुआ है, किसी भी टेम्परेचर पे, एक्स वाई जेड कोई भी टेम्परेचर पे रखा हुआ है, और अगर बाहर टेम्परेचर कुछ अलग है तो जो टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से, टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से, और आपकी कोई वॉल बनी हुई है, डायाथर्मिक वॉल है, टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से जो भी एनर्जी का ट्रांसफर होता है, एनर्जी का ट्रांसफर करने के दो तरीके हैं। आप या तो हीट के फॉर्म में ट्रांसफर कर सकते हो एनर्जी, या वर्क के फॉर्म में ट्रांसफर कर सकते हो, या किसके फॉर्म में ट्रांसफर कर सकते हो, वर्क के फॉर्म में ट्रांसफर कर सकते हो। तो हीट को ट्रांसफर करने के अपने दो तरीके हैं। क्या है, ओ सॉरी, एनर्जी को ट्रांसफर करने के दो तरीके हैं। आपकी या तो हीट हो सकती है या दूसरा क्या हो सकता है, वर्क डन हो सकता है। ठीक है, हीट कब ट्रांसफर होती है, जब टेम्परेचर डिफरेंस हो। हीट कब ट्रांसफर होती है, जब टेम्परेचर डिफरेंस हो सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में। तो शुरू करते हैं कहानी। निकालिए अपनी कॉपी, निकालिए अपना पेन और फुल एनर्जी फुल जोश के साथ मेरे संग शुरू हो जाइए। Heat, this is nothing but energy को ट्रांसफर करने के दो तरीके थे, या तो आप हीट के फॉर्म में कर सकते हैं या आप वर्क डन के फॉर्म में कर सकते हैं। समझिएगा, quantity of, what is heat, this is the quantity of energy which flows between system and surrounding, जो कि सिस्टम और सराउंडिंग के बीच, मान लीजिए ये सिस्टम है, मान लीजिए ये सिस्टम है, इसका टेम्परेचर मान लीजिए x है, मान लीजिए इसका टेम्परेचर कितना है, x है, सिस्टम का टेम्परेचर x है, कोई गैसियस सिस्टम लिया, हम जनरली गैसियस सिस्टम की ही बात कर रहे हैं thermodynamics, और मैंने ये सराउंडिंग है, ये मेरा सराउंडिंग है, बाहर सराउंडिंग है, सराउंडिंग है, बाहर मेरा क्या है, सराउंडिंग है। मान लीजिए सराउंडिंग का टेम्परेचर है y, सराउंडिंग का टेम्परेचर कितना है, टेम्परेचर इसका कितना है, y है। अब दोनों के बीच में टेम्परेचर डिफरेंस है, टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से जो अमाउंट ऑफ एनर्जी, जो अमाउंट ऑफ एनर्जी सिस्टम से सराउंडिंग में जाए या सराउंडिंग से सिस्टम में आए, उसे कहा जाता है हीट। उसे क्या कहा जाता है, हीट। किस वजह से ये जनरेट होती है, टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से। चलिए, हीट की एनर्जी क्या होती है? कैलोरी। हीट की एनर्जी क्या, यूनिट क्या होती है? इसकी यूनिट अपन देखेंगे कैलोरी। अब आपको पता होना चाहिए एक कैलोरी किसके बराबर होता है? 4.18 जूल के, 4.18 जूल के। या अगर मैं कहूं, अगर मैं कहूं कि अगर मुझे सिंपलेस्ट तरीके से कैलकुलेशन को करना है तो मैं 1 कैलोरी को बोल देता हूं 4.2 जूल के बराबर। कैलकुलेशन सिंपल करने के लिए अपन ये करेंगे, हर चीज बेसिक बेसिक तरीके से पकड़ते हुए चलो। चलो सर हम हीट के बारे में बात कर रहे हैं, समझ आ गया है, समझ आ गया है हमें कि ये टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से सिस्टम से सराउंडिंग या सराउंडिंग से सिस्टम के बीच में एक्सचेंज होती है। ठीक है, ठीक है। चलो अब बात करते हैं what is calorie. What is calorie? अगर कोई आपसे पूछे कैलोरी क्या है तो सुनना, कैलोरी को कैसे डिफाइन करते हैं। Calorie is defined as the, calorie is defined as the quantity of heat, quantity of heat, heat की वो quantity raise, uh, required to raise the temperature of 1 gram of water. अगर आपका 1 ग्राम पानी है उसका टेम्परेचर 1 डिग्री सेल्सियस से बढ़ाना है। सुनना क्या बोला मैंने, आपने 1 ग्राम वाटर लिया, वाटर लिया हमने, उसका टेम्परेचर 1 डिग्री सेल्सियस से बढ़ाना है। उसका टेम्परेचर मान लीजिए मैंने 14.5 डिग्री सेल्सियस पानी का टेम्परेचर लिया और मुझे 1 ग्राम पानी है, उसका टेम्परेचर 15.5 डिग्री सेल्सियस करना है, तो जम, जो अमाउंट ऑफ हीट रिक्वायर्ड होगी उसे कहेंगे कैलोरी, उसे कहेंगे कैलोरी। एक कैलोरी किसके बराबर होती है? 4.18 जूल के बराबर होती है। कैलोरी समझ गए, it is the unit of heat. इसे हम कैसे मेजर करते हैं? 1 ग्राम वाटर लिया, अगर उसका टेम्परेचर हमें 1 डिग्री सेल्सियस से बढ़ाना है तो उसे नाम दिया जाएगा कैलोरी। अब मैं हीट के अलग अलग टर्म, हीट कैपेसिटी क्या होती है, ठीक है, हीट कैपेसिटी क्या होती है, दूसरा स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी क्या होती है और मोलर हीट कैपेसिटी क्या होती है, इसे डिटेल में देखते चल रहा हूं। एक चीज मैं यहां आपको क्लियर कर दूं कि जो मैं साइन कन्वेंशन यहां ले रहा हूं, हो सकता है किसी बुक में, हो सकता है कोई और टीचर आपको अलग-अलग कन्वेंशन के हिसाब से बताए, आपको अलग-अलग कन्वेंशन के हिसाब से बताए, लेकिन आपको डरना नहीं। जैसे हमने हीट का कन्वेंशन लिया था क्यू, स्मॉल क्यू, आपको कुछ बुक्स में इसे कैपिटल क्यू मिल सकता है, कुछ एजुकेटर आपको कैपिटल क्यू, अ, कैपिटल क्यू के फॉर्म में बता सकते हैं, लेकिन मैंने स्मॉल क्यू लिया है। डरना नहीं है, वो साइन कन्वेंशन है, उससे हमारे कॉन्सेप्ट पे कोई फर्क नहीं पड़ना है। हमें पकड़ना है कॉन्सेप्ट, हमें क्या पकड़ना है? कॉन्सेप्ट। इतना पढ़ाने के बाद आपका स्कूल एजुकेशन तो ठीक है, आप नीट और जेई की तैयारी भी कर रहे हो तो आपसे हीट बनेगा, हीट बनेगा, ये मेरा दावा है। चलिए अब मैं बात करता हूं हीट कैपेसिटी, जिसे मैं स्मॉल सी से दिखाऊंगा, सॉरी, जिसे मैं दिखाऊंगा स्मॉल सी से, ठीक है। What is heat capacity? सबसे पहली बात, अगर आपने मेरा एक्सटेंसिव और इंटेंसिव प्रॉपर्टी वाला वीडियो देखा होगा तो मैंने आपको बताया था हीट कैपेसिटी एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होती है, मतलब ये मास पे डिपेंड करती है। किस पे?
सॉरी मास पे डिपेंड करती है, ठीक है। अब हम बात करें हीट कैपेसिटी क्या है। This is the amount of heat, ये एक अमाउंट ऑफ हीट है required to raise the temperature of a substance. This is the amount of heat required to raise the temperature of a substance by 1 degree Celsius. किसी सब्सटेंस का टेम्परेचर, यहाँ वाटर लिया था मैंने, यहाँ हीट कैपेसिटी क्या बोल रहा हूँ, किसी भी सब्सटेंस का टेम्परेचर एक डिग्री सेल्सियस से अगर आपको बढ़ाना है, एक डिग्री सेल्सियस से आपको बढ़ाना है, तो वो क्या कहलाता है, अपना हीट कैपेसिटी कहलाता है। पहला इतना नोट डाउन करो। चलिए अब अगर मैं कहूं, अगर आपने इतना नोट करा हो तो ये भैया एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है, मैंने आपको बताया। अब मैं ये कहूं कि इसका फॉर्मूला क्या है, तो देखिए हीट कैपेसिटी को अपन सी से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। क्यू क्या है अपना, हीट है, upon del T temperature difference, del T temperature difference. तो आ जाइए, heat capacity is equal to Q by del T. Clear है? क्लियर है? चलिए सर कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़ाते हैं कहानी को, देखते हैं। ये छोटे छोटे टर्म्स हैं लेकिन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। नाउ अब मैं बात करने जा रहा हूं स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी क्या होती है, बहुत इंपॉर्टेंट। स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी क्या होती है, जिसे अपन रिप्रेजेंट करेंगे कैपिटल सी से। कुछ लोग इसे स्मॉल सी से भी रिप्रेजेंट करते हैं, कुछ बुक इसे स्मॉल सी से रिप्रेजेंट करती है, लेकिन टेंशन नहीं लेना। Specific heat capacity, this is the amount of heat, ये एक अमाउंट ऑफ हीट है which is required to raise the temperature of a one gram of substance. Specific कर दिया मैंने यूनिट मास, मैंने क्या कर दिया यूनिट मास, और मैंने यूनिट टेम्परेचर, किसी यूनिट मास का यूनिट मास का अगर आपको क्या करना है, टेम्परेचर एक डिग्री सेल्सियस से बढ़ाना है, एक डिग्री सेल्सियस से बढ़ाना है, तो जो हीट रिक्वायर होगी वो कहलाएगी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। तो this is the amount of heat required to raise the temperature of one gram of substance. मैं वाटर वाटर कुछ नहीं बोल रहा, कोई भी सब्सटेंस बोल सकता हूं, ठीक है। One gram of substance by one degree Celsius. अगर मैं यहीं पे लिख देता वन ग्राम ऑफ वाटर, अगर किसी वाटर का वन ग्राम लिया, उसका टेम्परेचर वन डिग्री सेल्सियस से बढ़ाना है, तो उसे कैलोरी कह देते थे, उसे कैलोरी कह देते थे, समझ रहे हो। तो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी क्या है, amount of heat required to raise the temperature of one gram of substance by one degree Celsius. और मैंने आपको बताया था कि हीट कैपेसिटी एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है, लेकिन स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कैसी होती है, इंटेंसिव प्रॉपर्टी होती है। क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कंफ्यूज नहीं होना। अब इसे अपने को रिप्रेजेंट करना है, C Q by M del T, Q by M del T. Q क्या है, हीट है, एम क्या है, मास है, और डेल टी क्या है, टेम्परेचर डिफरेंस है। चलो ठीक है, अब अगर अपन बात करें, मान लीजिए मेरे को निकालना है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी किसी आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए। क्या निकालना है, आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए, ठीक है। स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी क्या बोला मैंने, Q is equal to C is equal to Q upon M del T.
अब मुझे निकालना है आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए। तो आइसोथर्मल प्रोसेस कौन होती हैं? आइसोथर्मल प्रोसेस वो होती हैं जिसमें टेम्परेचर कैसा होता है, जिसमें टेम्परेचर कैसा होता है, कांस्टेंट होता है। और अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है, अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो ये जीरो आ गया, ये जीरो आ गया, डेल्टी कितना आ गया, जीरो आ गया, डेल्टी चेंज इन टेम्परेचर हो ही नहीं रहा है। फिर अपनी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कितनी आ जाएगी, इनफाइनाइट। तो आइसोथर्मल प्रोसेसेस के लिए स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कितनी आती है, इनफाइनाइट आती है। चलो एडियाबैटिक प्रोसेस क्या होती है जल्दी बताइए, ये तो आइसोथर्मल की बात थी। एडियाबैटिक प्रोसेस क्या होती है? एडियाबैटिक प्रोसेस वो होती है जिसमें हीट का एक्सचेंज ना हो। हम हीट के बारे में पढ़ रहे हैं ना, तो हर कॉन्सेप्ट पकड़ते हुए चलेंगे। एडियाबैटिक प्रोसेस वो होती है जिनमें हीट का एक्सचेंज जीरो हो, हीट का एक्सचेंज जीरो हो। और हमारे पास अब इस केस में स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी निकालना है तो हमारे पास फॉर्मूला क्या था, C is equal to Q by N del T, Q by M del T, sorry Q by M del T. अब हीट का एक्सचेंज ही जीरो है तो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो समझिएगा इस केस में अगर आइसोथर्मल की बात करें तो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी इनफाइनाइट होती है, लेकिन एडियाबैटिक प्रोसेस की बात करें तो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कितनी आती है अपनी, जीरो आती है। चलो थ्योरेटिकल पोर्शन है, थ्योरेटिकल पोर्शन है, अच्छे से अपने को करते हुए चलना है। क्लियर है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। अब मैं बात करूं मोलर हीट कैपेसिटी, किसकी बात करूं मैं, मोलर हीट कैपेसिटी की। ठीक है, इसे ऐसा समझिएगा, नाम में ही छुपा है मोलर, मोलर यहां था स्पेसिफिक मतलब एक ग्राम लिया, मोलर लिया मतलब एक मोल ले लेंगे, बहुत सिंपल है। अब आपके पास लिखा है दिस इज द मोलर मतलब एक ग्राम एक मोल ले लेंगे, तो this is the amount of heat. पूरी हीट का कहानी समझना है, पूरी इसकी मोह माया समझना है। मोलर हीट कैपेसिटी क्या है, amount of heat required to raise the temperature of one mole of substance by one degree Celsius. अगर एक मोल सब्सटेंस का टेम्परेचर स्पेसिफाई कर रहे हैं, एक मोल सब्सटेंस का टेम्परेचर आपने एक डिग्री सेल्सियस से बढ़ा दिया तो मोलर हीट कैपेसिटी कहलाता है वो। क्लियर है? मोलर हीट कैपेसिटी को अपन सी एम से रिप्रेजेंट कर रहे हैं और वो किसके बराबर होता है, Q upon N del T के। What is N? N है नंबर ऑफ मोल। एन क्या है? नंबर ऑफ मोल है, नंबर ऑफ मोल्स है। एन क्या है? नंबर ऑफ मोल्स है। ठीक है, कोई दिक्कत? अब मैं पहले इतना नोट डाउन करिए, एक ग्राम सब्सटेंस का टेम्परेचर एक डिग्री सेल्सियस से बढ़ा है, this is specific heat capacity. एक मोल सब्सटेंस का टेम्परेचर एक डिग्री सेल्सियस से बढ़ा है, this is molar heat capacity. ठीक है, इन दोनों में कोई रिलेशन है क्या? इन दोनों में कोई रिलेशन है क्या? समझिएगा, इन दोनों में कोई रिलेशन है क्या? मैं इसे समझाता हूं। <clears throat> मान लीजिए मेरे पास ऑक्सीजन गैस है, ठीक है, मान लीजिए मेरे पास कौन सी गैस है, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, मैं कुछ भी ले सकता हूँ, नाइट्रोजन गैस है मान लीजिए मेरे पास, नाइट्रोजन गैस ले ली मैंने, हम गैसियस सिस्टम की बात कर रहे हैं ना, नाइट्रोजन गैस। मान लिया मैंने कि नाइट्रोजन गैस के लिए specific heat capacity, specific heat capacity, specific heat capacity अपनी कितनी है, एक्स है।
मतलब व्हाट इज एक ग्राम नाइट्रोजन का टेम्परेचर, अगर if one gram nitrogen temperature is increase by one degree Celsius, increase by one degree Celsius, then, then मान लिया मैंने, देन स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी अपन ने कितनी बोल दी, देन स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी अपन ने कितनी बोल दी, अपन ने बोल दी एक्स। अब एग्जामिनर बोलेगा मैंने कितना लिया, एक ग्राम, तो भैया वो बोलेगा कि एक मोलर या मोलार हीट कैपेसिटी पता करो, मोलार हीट कैपेसिटी पता करो, मोलार हीट कैपेसिटी पता करो। तो सम-, समझिएगा, नाइट्रोजन का मोलार, अ, मोलर वेट कितना होता है, मोलर मास कितना होता है, जल्दी बताइए। नाइट्रोजन का मोलर मास कितना होता है, 28 ग्राम, 28 ग्राम, 28 ग्राम। अगर एक ग्राम के लिए बढ़ा रहे हैं तो एक्स है, तो 28 ग्राम मतलब मोलार हीट कैपेसिटी मतलब एक मोल का मास कितना होगा, 28 ग्राम। तो मोलार हीट कैपेसिटी अगर अपने को निकालना है नाइट्रोजन के लिए मोलार हीट कैपेसिटी, तो अपन क्या करेंगे, जो इसकी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी होगी, जो इसकी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी होगी उससे मल्टीप्लाई कर देंगे किसका, मोलर मास का। किसका मल्टीप्लाई कर देंगे, मोलर मास का। तो आपकी आ जाएगी क्या, मोलार हीट कैपेसिटी आ जाएगी। This relation is very important, आपको अगर डेप्थ में क्वेश्चन पूछा जाए, ठीक है, एक ग्राम के लिए अगर इतनी है तो 28 ग्राम के लिए कितनी होगी, एक ग्राम के लिए जितनी है तो 28 ग्राम के लिए कितनी होगी, एक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे या अपन अपनी, अ, अ, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे। This is molar heat capacity और स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी का रिलेशन। बोलो व्हाट इज स्पेसिफिक हीट, एक ग्राम का टेम्परेचर 1 डिग्री सेल्सियस से बढ़ाया, मोलार हीट कैपेसिटी एक मोल का टेम्परेचर 1 डिग्री सेल्सियस से बढ़ाया। क्लियर है? स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी दी है और मोलार पूछा है तो हम क्या करेंगे, मोलार हीट कैपेसिटी जो स्पेसिफिक रहेगी उससे मोलर मास से मल्टीप्लाई कर देंगे। चलो सर कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, हाँ नोट डाउन कर लो पहले से, नहीं तो बोलोगे सर स्क्रीनशॉट लेने का समय नहीं देते हैं, इतनी जल्दी आपको किस बात की रहती है, इतनी जल्दी आपको किस बात की रहती है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट, आगे बढ़ाते हैं कहानी को। इसे नोट डाउन करा, इसे नोट डाउन करा। अब हमें डिटेल में पढ़ना है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, ठीक है। अगर स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, ठीक है, हमें दो तरीके से देखना है, हीट में ही हमें स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी दो तरीके से देखना है, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी दो तरीके से देखना है, ठीक है। स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी हमें दो तरीके से देखना है, ठीक है, या आप बोल सकते हैं मोलार हीट कैपेसिटी भी हम दो तरीके से देख सकते हैं। अगर कांस्टेंट वॉल्यूम पे देखा जा रहा है, इसी की जगह आप ये भी लिख सकते हैं मोलार हीट कैपेसिटी भी हम दो तरीके से देख सकते हैं, मोलार हीट कैपेसिटी भी हम दो तरीके से देख सकते हैं। अगर कांस्टेंट वॉल्यूम पे देखा जा रहा है, कांस्टेंट वॉल्यूम पे देखा जा रहा है तो उसे लिखते हैं सीवी, Heat capacity at constant volume. और अगर हीट कैपेसिटी को, हीट कैपेसिटी को कांस्टेंट प्रेशर पे लिखा जा रहा है तो उसे हम रिप्रेजेंट करेंगे किससे? सीपी से रिप्रेजेंट करेंगे। किससे रिप्रेजेंट करेंगे? सीपी से रिप्रेजेंट करेंगे। और अगर आपको थोड़ी बहुत फिजिक्स आती हो, क्योंकि ये फिजिक्स का डेरिवेशन है मेयर्स इक्वेशन, ध्यान दीजिएगा ये फिजिक्स का डेरिवेशन है मेयर्स इक्वेशन, तो अपने पास रिलेशन आया CP minus CV is equal to R. What is CV? क्या आपको पता है? सीवी होता है <coughs> एफ बाय टू आर के बराबर। सीवी किसके बराबर होता है? Heat capacity at constant volume किसके बराबर होता है? एफ बाई टू आर के बराबर। सर आप फिजिक्स में क्यों जा रहे हैं, हमें वैसे ही फिजिक्स से डर लगता है। बेटा जहां ना पहुंचे एग्जामिनर वहां पहुंचे हम। बहुत सिंपल तरीके से करा है। सारी कैपेसिटी को अपन अभी देखने जा रहे हैं कांस्टेंट वॉल्यूम पे, वो किसके बराबर आता है? एफ बाई टू आर के। सर हमको एफ नहीं पता, सर हमको एफ नहीं पता, हम डर जाएंगे। तो डरने की बात नहीं, एफ क्या है? डिग्री ऑफ फ्रीडम है, डिग्री ऑफ फ्रीडम है, डिग्री ऑफ फ्रीडम है, जो किस पे डिपेंड करती है? एटॉमिसिटी ऑफ गैस पे डिपेंड करती है। किस पे डिपेंड करती है? एटॉमिसिटी ऑफ गैस पे डिपेंड करती है। सर एटॉमिसिटी क्या होती है गैस की? देखो बेटा, जैसे कि अपन गैसियस सिस्टम के बारे में ही बात कर रहे हैं, अब किसी गैस की एटॉमिसिटी क्या होती है समझिएगा, समझिएगा। अगर मेरे पास मोनो एटॉमिक गैस है, मोनो एटॉमिक गैस है, मोनो एटॉमिक गैस है, जैसे helium, neon, argon, krypton, xenon, ये मोनो एटॉमिक गैस है, तो इसकी एटॉमिसिटी मैंने कह दी, इसकी एटॉमिसिटी मैंने कह, ओ, इसके लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम मैंने कह दिया थ्री होता है भैया। चलो ठीक है सर, अगर डाई एटॉमिक हो जाए, ऑक्सीजन जैसे नाइट्रोजन जैसे डाई एटॉमिक हो जाए, डाई एटॉमिक हो जाए, तो मैंने कह दिया डाई एटॉमिक जैसे ऑक्सीजन है नाइट्रोजन है, तो इसके लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम मैं बोल देता हूँ पाँच। और सर अगर मान लिया हमने कि पॉली एटॉमिक हो जाए, पॉली एटॉमिक हो जाए या ट्राई एटॉमिक हो जाए, ट्राई एटॉमिक हो जाए, तो इसके लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी बोल देते हैं? डिग्री ऑफ फ्रीडम हम बोल देते हैं छः, छः बोल देते हैं। ये तो बा-, बात हुई सी, अ, किसकी, अपनी सीवी की। अब अगर हम बात करें सीपी की, सीपी की बात करें तो सीपी क्या होता है? F by two plus one into R, into R. Is it clear? तो this is the degree of freedom. What is F? F is nothing but a degree of freedom. ये एक इक्वेशन बनी, ये एक इक्वेशन बनी। कभी कभार पूछ लेता है फिजिक्स में घुस के एग्जामिनर, क्योंकि thermodynamics है, क्या फिजिक्स क्या chemistry, अपन chemistry में पढ़ रहे हैं, लेकिन जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपके सामने सब रख रहा हूं, ठीक है। चलो एनसीईआरटी तो अपन बहुत पीछे छोड़ा है, बहुत ऊंचे ऊंचे कॉन्सेप्ट कर लेंगे, सारे क्वेश्चन बनेंगे। अब मैं बात करूं सीपी अपॉन सीवी होता है गामा के बराबर। किसके बराबर होता है? गामा के बराबर। अगर सीपी और सीवी का मैंने रेशियो निकाला तो ये मुझे मिलता है गामा के बराबर। किसके बराबर मिलता है? गामा के बराबर। और गामा डिफरेंट डिफरेंट होता है मोनो एटॉमिक के लिए, डाई एटॉमिक के लिए, ट्राई एटॉमिक। ट्राई एटॉमिक मतलब मैंने ओजोन मान लिया। डिफरेंट डिफरेंट होता है मोनो एटॉमिक के लिए, डाई एटॉमिक के लिए और ट्राई एटॉमिक के लिए। अगर मोनो एटॉमिक क्या है gamma? CP upon CV. CP इससे निकाल सकते हो, सीवी इससे निकाल सकते हो, ये सब मैंने बता दिया है। अब डिटेल डेरिवेशन हो जाएंगे पूरे इसके सब, अगर निकालते बैठूंगा, ठीक है। तो गामा मोनो एटॉमिक के लिए आता है five by three. Gamma mono atomic के लिए कितना आता है? फाइव बाय थ्री या वन पॉइंट सिक्स सिक्स।
गामा जो होता है डाई एटॉमिक के लिए आता है सेवन बाय फाइव या वन पॉइंट फोर, और गामा ट्राई एटॉमिक के लिए आता है फोर बाय थ्री या वन पॉइंट थ्री थ्री। कोई आपसे पूछे गामा, तो गामा आप देखिए मोनो एटॉमिक का सबसे ज़्यादा होता है, फिर गामा डाई एटॉमिक का होता है, और फिर गामा किसका होता है, ट्राई एटॉमिक का होता है। किसका होता है, ट्राई एटॉमिक का होता है। प्लीज़ नोट डाउन करें इसे, प्लीज़ इसे नोट डाउन करें, प्लीज़ इसे नोट डाउन करें आप लोग। क्या है गामा सीपी अपॉन सीवी, क्या है gamma CP upon CV? What is Mayer's equation? CP minus CV is equal to R. What is Mayer's equation? CP minus CV is equal to R. R क्या है? गैस कांस्टेंट है। आर क्या है अपना? गैस कांस्टेंट है। ठीक है, चलो क्लियर है, क्लियर है। चलो अब इस चीज को मैं नए डायमेंशन में लेके जाता हूं, इस चीज को मैं नए डायमेंशन में लेके जाता हूं। इस बेसिस पे मैं हीट कैपेसिटी के बेसिस पे ही मैं आपको समझाने जा रहा हूं एंथैल्पी और इंटरनल एनर्जी। अगर हीट कैपेसिटी हम कांस्टेंट प्रेशर पे देखें, हीट कैपेसिटी हम कांस्टेंट प्रेशर पे देखें, किस पे देखें? कांस्टेंट प्रेशर पे देखें, तो उसे नाम देते हैं हम एंथैल्पी, उसे नाम देते हैं हम एंथैल्पी। ठीक है, या मैं इसको बोल दूं, मैं बोल दूं इसको कि मैं स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी देखने जा रहा हूं, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी देखने जा रहा हूं कांस्टेंट प्रेशर पे, तो उसे अपन ने नाम दे दिया एंथैल्पी। देखना एंथैल्पी, ठीक है। सीपी किसके बराबर था मैंने अभी बताया, ऊपर था अपना क्या, Q अपॉन स्पेसिफिक में M delta T, M delta T, Q upon M delta T. क्या मैं इससे, अभी मैंने कहा कि हीट कैपेसिटी अगर कांस्टेंट प्रेशर पे देखें, हीट कैपेसिटी कांस्टेंट प्रेशर पे देखें तो उसे अपन नाम देंगे क्या, एंथैल्पी। अगर मैं हीट स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी बोलूं कि वन डिग्री, वन ग्राम सब्सटेंस का टेम्परेचर एक डिग्री सेल्सियस से बढ़ाने के लिए जो हीट लगती है वो कहलाती है मेरी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। तो इससे मेरे पास जो सीपी आया वो किसके बराबर आ गया, क्यू के बराबर आ गया। यस सर आ गया। मतलब सीपी की जगह मैं क्यू रख सकता हूं, रख सकता हूं, रख सकता हूं। चलो ठीक है। या एन अगर मैं दूसरे टर्म में बोलूं, दूसरे टर्म में इसे बोल दूं, दूसरे टर्म में बोल दूं, मोल के लिए मोलार हीट कैपेसिटी के बारे में बात कर दें कि सर अगर एक मोल है, एक मोल है, एक मोल है, उसका टेम्परेचर एक डिग्री सेल्सियस से बढ़ाना है तो हम ये बोल सकते हैं कि जो हीट कैपेसिटी होगी वो किसके बराबर होगी, हीट के बराबर होगी। यस सर बिल्कुल बोल सकते हैं। मतलब एंथैल्पी को मैं क्यूपी के बराबर लिख सकता हूं। यस सर लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो मेरे पास एक और रिलेशन आया, ये तो एक मोल की बात थी, अगर एन मोल की बात करें तो क्यू किसके बराबर आ जाएगा, ये आ जाएगा एन सीपी डेल टी के, किसके बराबर आ जाएगा, एन सीपी डेल टी के बराबर आ जाएगा। ठीक है, क्यूपी या डेल एच किसके बराबर आ जाएंगे, एन सीपी डेल टी के बराबर आ जाएंगे। ठीक है, इससे सीपी किसके बराबर आया और क्यू क्या है, क्यू कुछ और नहीं डेल एच के बराबर ही है। इससे एक और रिलेशन आ गया अपना, क्यू किसके बराबर है, डेल एच के बराबर ही है कांस्टेंट प्रेशर पे, ठीक है। अगर एक मोल ले लिया तो मेरे पास एक और रिलेशन आया डेल टी किसका, सीपी का, एक और रिलेशन आया del H by del T, एक और रिलेशन आया del H by del T, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। इंटरनल एनर्जी, इंटरनल एनर्जी किसकी बात करने जा रहा हूं मैं, इंटरनल एनर्जी। इंटरनल एनर्जी कुछ और नहीं होती, ये होती है heat capacity at constant volume. क्या होती है ये, heat capacity at constant volume. मतलब मैं ये बोलूं, देखिएगा, या मैंने हीट कैपेसिटी ले ली, मान लीजिए मोलार हीट कैपेसिटी ले ली, मोलार हीट कैपेसिटी ले ली, क्या ले ली, मोलार हीट कैपेसिटी ले ली, ठीक है, कांस्टेंट वॉल्यूम पे, ठीक है। इसको मैंने कह दिया किसके बराबर है, ऊपर Q upon N del T के, एन डेल टी के, ठीक है। ये भी एक मोल ले लिया और एक मोल का टेम्परेचर एक डिग्री सेल्सियस से बढ़ा रहे हैं, तो Q किसके बराबर हो गया, CV के बराबर हो गया, ठीक है सर। या मैं बोल सकता हूं डेल यू किसके बराबर हो गया, QV के बराबर हो गया, बिल्कुल बोल सकते हैं। या दूसरा चीज एन मोल के लिए लिए तो Q किसके बराबर आएगा, N CV del T के बराबर आएगा। अगर एन मोल लिए तो किसके बराबर आएगा, N CV del T के बराबर आएगा, ठीक है, ठीक है सर, बिल्कुल आ गया। मतलब मैं ये भी बोल सकता हूं कि डेल यू किसके बराबर है, अपना N C V del T के बराबर है, N C V del T के बराबर है। और अगर वन मोल की बात करेंगे तो सी वी किसके बराबर आएगा, del U by del T के आएगा, del U by del T के आएगा। ये रिलेशन भी कई बार पूछे जाते हैं, ये रिलेशन भी कई बार पूछे जाते हैं। तो एंथैल्पी का कनेक्शन, इंटरनल एनर्जी का कनेक्शन हीट से कैसा है, हम फॉर्मूलाज कैसे डिराइव कर सकते हैं, इसे मैं काफ़ी ज़्यादा डिटेल में ले गया हूं, लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। I hope यहाँ तक की कहानी आपको क्लियर होगी, I hope यहाँ तक की कहानी आपको क्लियर होगी। क्लियर है? क्लियर है? तो ये मैंने सारी जो कहानी थी हीट से रिलेटेड वो आपके सामने रख दी, जो कहानी रिलेटेड थी हीट की मैंने आपके सामने रख दी। अब इसका यूज करके मैं अगली वाली क्लास में, अगले वाले लेक्चर में फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics बताऊंगा। चलिए पहले इतना नोट डाउन करो, नोट डाउन करा। एंथैल्पी क्या है? सबसे पहली बात कि अपने नेचर में एंथैल्पी को समझने के लिए, एंथैल्पी इज नथिंग बट, कुछ लोग बोल देते हैं हीट, लेकिन ऐसा नहीं है, ठीक है। Enthalpy is nothing but form of energy, ऐसा नहीं है। समझिएगा एंथैल्पी क्या चीज है। कोई भी फिजिकल और केमिकल प्रोसेस, जस्ट मैं बता रहा हूं, कोई भी फिजिकल एंड केमिकल प्रोसेस, पहले लॉजिक समझना मैं क्या बात करने जा रहा हूं। कोई भी फिजिकल और केमिकल प्रोसेस जो अपने एटमॉस्फेयर में हो रही हैं, जो अपने एटमॉस्फेयर में हो रही हैं, ठीक है। जैसे आप बोल दो कि भैया आपने ग्लूकोज का फॉर्मेशन या स्टार्च का फॉर्मेशन, स्टार्च का फॉर्मेशन, कोई भी बीकर में होने वाली different different chemical process, beaker में होने वाली different different chemical process, different different chemical process, ये वर्चुअली अगर आप बात करेंगे तो अपना जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वन एटीएम उस पर हो रही है। मतलब हम ये कहते हैं most of the process, मोस्ट ऑफ द प्रोसेस जो कि आपके एटमॉस्फेयर में हो रही है वो एक कांस्टेंट प्रेशर पे होती हैं। तो कांस्टेंट प्रेशर पे अगर हम हीट को इवैल्यूएट करेंगे, क्या हीट एट कांस्टेंट प्रेशर, मैंने क्या बोला, अगर मैं कांस्टेंट प्रेशर पे हीट के बारे में बात करूंगा तो वो होगी मेरी एंथैल्पी। तो समझिएगा, एंथैल्पी जिसे हम डेल एच से रिप्रेजेंट करते हैं, enthalpy of the system is equal to heat absorbed और evolved by the system, by the system जिसपे हम थर्मोडायनामिक प्रोसेस कर रहे हैं एट कांस्टेंट प्रेशर। क्या है याद रखिएगा, एंथैल्पी कुछ और नहीं, हीट एब्जॉर्ब्ड और evolved in a system at constant pressure. और वर्चुअली अगर मैं बात करूं अपने एटमॉस्फेयर में जितनी भी प्रोसेस हो रही है, फिजिकल और केमिकल प्रोसेस, वो किस पे होती हैं, कांस्टेंट प्रेशर पे ही होती हैं। चलो अब इस कहानी को डिटेल में समझते हैं। समझिएगा, मान लीजिए ये मेरा पिस्टन है, मान लीजिए मेरा क्या है, पिस्टन है, और पिस्टन कह रहा हूं, ये गैसियस सिस्टम है, ये मेरा गैसियस सिस्टम है, ठीक है, गैसियस सिस्टम। हम जितनी भी अभी thermodynamics में बात कर रहे हैं अपन गैसियस सिस्टम को ही लेके बात कर रहे हैं। किसके बारे में बात कर रहे हैं बेटा, गैसियस सिस्टम के बारे में ही बात कर रहे हैं। ये मेरा गैसियस सिस्टम है, मैंने इस पे लगा के रखा है पिस्टन, और मैंने प्रेशर कैसा रख दिया, प्रेशर कैसा रख दिया, कांस्टेंट। प्रेशर कैसा रख दिया है, कांस्टेंट। अब इस दौरान अगर सिस्टम में, अगर इस दौरान सिस्टम में हीट एब्जॉर्ब होगी, हीट एब्जॉर्ब होगी, इस दौरान सिस्टम में जो हीट एब्जॉर्ब होगी या हीट इवॉल्व होगी, हीट इवॉल्व होगी, हीट इवॉल्व होगी, वो क्या कहलाएगी, वही कहलाएगी आपकी एंथैल्पी, वही कहलाएगी एंथैल्पी। लेकिन एंथैल्पी है क्या, एंथैल्पी है क्या? अगर आपने प्रेशर कांस्टेंट कर दिया है तो अब जो हीट है, हीट है वो इंटरनल एनर्जी के बराबर नहीं होगी। अगर आपने, सुनिएगा, प्रेशर कांस्टेंट रख दिया है तो अब जो हीट का चेंज होगा वो इंटरनल एनर्जी के बराबर नहीं होगा, ठीक है। इस दौरान हीट का चेंज, जैसे मान लीजिए जो हीट है उसे हम एंथैल्पी कह रहे हैं, वो इंटरनल एनर्जी प्लस इसका मान लीजिए प्रेशर P है अंदर और वॉल्यूम V है, प्लस प्रेशर वॉल्यूम एनर्जी के बराबर होती है। तो एंथैल्पी जो अपनी होती है वो sum of internal energy plus pressure volume energy का बराबर होती है, जब आपने प्रेशर को कांस्टेंट रखा हुआ है। अब समझिएगा क्या है, in other words enthalpy is defined as the sum of internal energy and pressure volume energy of the system. और हम किसके बारे में बात कर रहे हैं यहां पे, हम बात कर रहे हैं अपने गैसियस सिस्टम के बारे में। तो एंथैल्पी किसके बराबर है, इंटरनल एनर्जी का सम और प्रेशर वॉल्यूम एनर्जी के सम के बराबर है।
चलिए ये मैंने फॉर्मूला लिख दिया, वो डायग्राम जरूर बना लेना। अब मैं कहूं कि आपकी जो एंथैल्पी है, आपकी जो एंथैल्पी है, ये जो एंथैल्पी, इस एंथैल्पी की आप कभी भी एब्सोल्यूट वैल्यू पता नहीं कर सकते हैं। Enthalpy is a state function, अगर आपको पता होगा कि एंथैल्पी स्टेट फंक्शन है, enthalpy is a state function, पता ही होगा आपको, इज अ स्टेट फंक्शन जो कि इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करता है, स्टेट फंक्शन है जो कि इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करता है। तो हम एंथैल्पी का हमेशा एब्सोल्यूट वैल्यू पता नहीं कर सकते हैं, हम हमेशा चेंज इन एंथैल्पी पता करते हैं, ठीक है। जैसे, अम, स्टेट फंक्शन है जो फाइनल स्टेट और इनिशियल स्टेट पे डिपेंड करता है। सिमिलरली हम इंटरनल एनर्जी की कभी भी एब्सोल्यूट वैल्यू पता नहीं कर सकते हैं, हम इंटरनल एनर्जी की हमेशा change, change in internal energy क्या हुआ वो देखते हैं। और इंटरनल एनर्जी किस पे डिपेंड करती थी अपनी, अपन पढ़ चुके हैं, टेम्परेचर पे डिपेंड करती थी। तो क्या लिखा हुआ है, the absolute value of enthalpy can not be determined. तो हमारे पास एक फॉर्मूला आएगा, del H is equal to del U plus P, uh, del PV. अब डेल पीवी ये फॉर्मूला कब लगाएंगे समझिएगा। हमारे पास एक फॉर्मूला आ गया del H is equal to del U plus del PV. अगर प्रेशर एंड वॉल्यूम दोनों चेंज हो रहे हैं, pressure and volume both are changing, both are changing, pressure और वॉल्यूम दोनों चेंज हो रहे हैं तो हम ये फॉर्मूला लगाएंगे। लेकिन अगर मैंने बोल दिया कि प्रेशर कांस्टेंट है, मैंने एक केस बनाया इफ प्रेशर कांस्टेंट, अगर आपने प्रेशर कांस्टेंट बोल दिया, प्रेशर कांस्टेंट बोल दिया तो ये फॉर्मूला क्या हो जाएगा, del H is equal to del U plus pressure तो कांस्टेंट हो गया, चेंज कौन हो रहा है, वॉल्यूम चेंज हो रहा है, वॉल्यूम चेंज हो रहा है, तो ये क्या हो गया formula, del H is equal to del U plus P dot del V. अब मैंने ये कह दिया, ये देखो प्रेशर कांस्टेंट, अपन इसी के बारे में बात कर रहे हैं, या मैं कह दूं कभी दूसरा केस कभी अगर पूछ लिया जाए कि इफ वॉल्यूम कांस्टेंट, अगर वॉल्यूम कांस्टेंट कर दिया मैंने तो मेरे पास फॉर्मूला क्या आया, del H is equal to del U plus V dot del P, V dot del P. इसकी जरूरत काफी कम पड़ेगी अपने को, इसकी सबसे ज्यादा जरूरत पड़ेगी, इसकी सबसे ज्यादा जरूरत पड़ेगी। पहले इतना नोट डाउन कर लो, एंथैल्पी क्या है, उसकी मोह माया क्या है, इस सारी पंचायत को हमने समझ लिया। एंथैल्पी कुछ और नहीं, ख-, खुले शब्दों में कहो एंथैल्पी किसके बराबर होती है, हीट के बराबर होती है, हीट एब्जॉर्ब्ड या हीट इवॉल्व। कब, कांस्टेंट प्रेशर अगर ले लें, हम क्या ले लें, प्रेशर कांस्टेंट ले लें, क्या ले लें, प्रेशर कांस्टेंट ले लें, ठीक है। दूसरे वर्ड में मैं कहूं कि एंथैल्पी कुछ और नहीं, internal energy plus pressure volume energy का क्या होती है, सम होती है। क्यों? क्योंकि हम गैसियस सिस्टम के बारे में बात कर रहे हैं। फिर मैं क्या बोलूंगा कि एंथैल्पी की आप एब्सोल्यूट वैल्यू पता नहीं कर सकते हैं, हमेशा चेंज इन एंथैल्पी ही पता करते हैं। बेटा रटवा दूंगा मैं क्लास में, मेरी गारंटी है। आइए यहां तक अगर आप आ गए तो ये फॉर्मूला और इसके बाद ये वाला del H is equal to del U plus P dot del V, और दूसरा फॉर्मूला ध्यान दीजिएगा, दूसरा फॉर्मूला एक और आपको याद रखना है, कहां से आया हम बता दे रहे हैं, समझिएगा। एक और फॉर्मूला, एक फॉर्मूला इसकी बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगी, स्टार मार्क कर दो। और दूसरा फॉर्मूला आपको अगर पता हो P dot del V, P dot del V, PV is equal to nRT पढ़ा ही होगा, तो डेल एन जी आर टी, क्या मैं इसकी जगह ये भी लिख सकता हूं? यस सर लिख सकते हैं, यस सर लिख सकते हैं। तो पी डॉट डेल वी की जगह डेल एन जी आर टी लिख सकता हूं, लिख सकते हो सर। तो एक और फॉर्मूला आ गया del H is equal to del U plus del N G R T, del N G R T. अब इस फॉर्मूले की बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है, इस फॉर्मूले की बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है अपनी Chemistry में। ये दोनों फॉर्मूले बहुत क्वेश्चन कराएंगे नीट और जेई में। अब याद रखने का तरीका, हम बोलते हैं ना हे यू, ये दिल तुम पे, ऐसा नहीं, हे यू, हे यू, याद करने का तरीका इस फॉर्मूले को देखो, ये अपना देसी तरीका, hey you, hey you, you, hey you, कौन कौन तुम कौन, del N G R T, del N G R T, hey you del N G R T, याद रहेगा। What is, what is del N G R T? Del N G क्या है यहां पे, डेल एन जी क्या है? गैसियस प्रोडक्ट के मोल अपॉन गैसियस रिएक्टेंट के मोल, गैसियस, गैसियस प्रोडक्ट के मोल अपॉन रिएक्टेंट, प्रोडक्ट के मोल माइनस गैसियस रिएक्टेंट के मोल को हम कहते हैं डेल एन जी। तो hey you del N G R T, ये फॉर्मूला अच्छे से ऐसे याद रख लेना। कमेंट सेक्शन बताना कैसी लगी ये कहानी, याद रहेगा या नहीं हमेशा। चलो कुछ दिनों से रेगुलर वीडियोस नहीं आ पा रहे थे, काम बहुत ज्यादा हो जाता है चीजों को इधर उधर मैनेज करने में, ठीक है। चलो जी, चलो जी, लेकिन लगे हुए हैं, कांस्टेंट आपके साथ बने रहे हैं, मेहनत करते चलें। चलो चलो चलो, नेक्स्ट कहानी। अब मेरे पास इसको मैं फॉर्मूले को डिराइव कैसे करते हैं समझिएगा। हमारा जस्ट बता रहा हूं, बाकी तो मैं फॉर्मूला डिटेल में बता चुका हूं। फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics कहता था del U is equal to Q plus W के बराबर होता है। ये फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics हमको कहता था। डेल यू किसके बराबर होता है? क्यू प्लस डब्ल्यू के बराबर होता है। क्यू, क्यू क्या थी? हीट थी अपनी। अब हम यहां पे क्या बोला? Enthalpy heat at constant pressure, heat at constant pressure अपन ने क्या बोल दिया? एंथैल्पी बोल दिया। तो मैंने यहां पे लगा दिया QP, QP heat at constant pressure, ठीक है। वर्क डन, वर्क डन क्या होता है? Minus P dot del V, अपन देख चुके हैं। वर्क डन किसके बराबर होता था? Minus P dot del V के बराबर होता था, minus P dot del V के बराबर होता था। हमने वर्क डन का यहाँ फॉर्मूला रखा, तो हमारे पास फॉर्मूला आ गया हीट एट कांस्टेंट प्रेशर क्या कहलाता है? एंथैल्पी कहलाता है। एंथैल्पी क्या है? What is enthalpy? Enthalpy heat at constant pressure, heat at constant pressure, heat at constant pressure. तो अपने पास फॉर्मूला आ गया del U is equal to del H minus P dot del V, minus P dot del V. या मैं डेल एच इससे क्या लिख सकता हूं? Del U plus P dot del V. और पी डॉट डेल वी किसके बराबर होता था? PV is equal to nRT से हमारे पास आया। पी डॉट डेल वी किसके बराबर है? डेल एन जी आर टी के बराबर। तो हमारे पास आ गया del H is equal to del U plus del N G R T. इस फॉर्मूले को अपने को याद रखना है, इस फॉर्मूले को अपने को याद रखना है। और दूसरी चीज, जो आपकी एंथैल्पी है वो कुछ और नहीं, हीट एट कांस्टेंट प्रेशर है, और इंटरनल एनर्जी कुछ और नहीं, हीट एट कांस्टेंट वॉल्यूम होती है। तो एक और फॉर्मूला आ गया QP is equal to QV plus del N G R T. What is del U, what is del U? Heat at constant volume, heat at constant volume, heat at constant volume. तो हमारे पास दो फॉर्मूले आ गए, del H is equal to del U plus P dot del V और del H is equal to del U plus del N G R T, या QP is equal to QV plus del N G R T. Del N का मतलब क्या है? Number of gaseous product. Del N या डेल एन जी लिखूं तो number of gaseous product minus number of gaseous reactant, number of gaseous product upon minus number of gaseous reactant. ये आपका फॉर्मूला है जो दिमाग में आपको सेट रखना है, ये आपका फॉर्मूला है जो दिमाग में आपको सेट रखना है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। क्लियर है? क्लियर है? चलिए बढ़ूं आगे, जिंदगी का नाम बढ़ना है। नेक्स्ट, अब ध्यान दीजिएगा, मैं इस कहानी को थोड़ा डिटेल में समझाऊं। अपने पास ये फॉर्मूला था del H is equal to del U hey U plus del N G R T, del N G R T, ठीक है। इस फॉर्मूले में डेल एच डेल यू के बराबर कब होगा? अगर del N G, del N G कितना आ जाए, डेल एन जी कितना आ जाए, जीरो के बराबर आ जाए, जीरो के बराबर आ जाए, तो जीरो मल्टीप्लाई बाय एनीथिंग हो जाता है जीरो। इस केस में डेल एच किसके बराबर आ जाएगा, डेल यू के बराबर आ जाएगा। इस फॉर्मूले का पहला एप्लीकेशन देख रहे हैं, डेल एच कब आ जाए, किसके बराबर आ जाए, डेल यू के बराबर आ जाए। या तो ये तब हो सकता है कि भैया आपका आ, एक ये फॉर्मूला और इसी, ये कहां से आया था formula, del H is equal to del U plus P dot del V, P dot del V. या तो आपका चेंज इन वॉल्यूम जीरो है, या तो अगर आपका चेंज इन वॉल्यूम जीरो है, अगर आपका चेंज इन वॉल्यूम जीरो है, पहला केस क्या बोला, when reaction is carried out in a closed vessel. अगर किसी क्लोज्ड वेसल में हो रही है रिएक्शन जहां चेंज इन वॉल्यूम जीरो है, अगर चेंज इन वॉल्यूम जीरो आ गया तो डेल एच किसके बराबर हो जाएगा, डेल यू के बराबर हो जाएगा। ठीक है, मतलब दो केसेस होंगे अपने, डेल एच डेल यू के बराबर होगा, पहला इस केस में, पहला इस केस में, और दूसरा कब, सॉरी पहला अपन ये केस देख लेते हैं, P dot del V, del V zero हो जाए, पहला केस ये, और दूसरा केस अपना ये बना देते हैं जब डेल एन जी जीरो हो। क्लियर है? तो अपने पास डेल एच डेल यू के बराबर कब आएगा, या तो डेल एन जी जीरो हो या P dot change in volume zero हो। चेंज इन वॉल्यूम जीरो कब होता है, जब रिएक्शन होती है किसमें, क्लोज वेसल में। या दूसरा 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 केस क्या है, डेल एन जी जीरो आ जाए। चलो अपने पास रिएक्शन है एग्जांपल के तौर पे, अगर आप इस रिएक्शन को देख पा रहे होंगे H two gas C L two gas convert हो रहा है टू एस सी एल गैस में, प्रोडक्ट कितने हैं दो, रिएक्टेंट कितने हैं, गैशियस, गैशियस ही है ना, रिएक्टेंट कितने हैं दो, तो भैया दो माइनस दो, डेल एन जी की बात करेंगे, प्रोडक्ट भी दो रिएक्टेंट भी तो डेल एन जी कितना आ जाएगा, डेल एन जी कितना आ जाएगा, दो माइनस दो कितना आ गया जीरो।
तो डेल एच किसके बराबर आ जाएगा, डेल यू के बराबर आ जाएगा। पूछे जाते हैं नीट और जेई में क्वेश्चन। चलो एग्जाम्पल अगला देख लेते हैं। C carbon solid plus oxygen gas convert हो रहा है CO2 gas में, तो देखिए ये भी गैशियस, ये भी गैशियस, ये तो सॉलिड हो गया, इससे अपने को मतलब नहीं है। प्रोडक्ट में भी वन है, रिएक्टेंट में भी वन, रिएक्टेंट में भी वन और प्रोडक्ट में भी वन गैशियस मोल्स। तो आपका इस केस में भी डेल एन जी कितना आ जाएगा, इस केस में भी डेल एन जी कितना आ जाएगा, वन माइनस वन जीरो, तब भी डेल एच किसके बराबर होगा, डेल यू के बराबर होगा। तीसरा तीसरा एग्जाम्पल अगर आप देख पा रहे हैं, N2 gas, O2 gas, 2NO gas में कन्वर्ट हो रहा है, इधर दो, इधर वन, इधर वन। प्रोडक्ट कितने हैं, प्रोडक्ट कितने हैं, गैशियस, गैशियस प्रोडक्ट कितने हैं, दो हैं, रिएक्टेंट कितने हैं, दो हैं। तो इस केस में डेल एन जी कितना आ जाएगा, इस केस में डेल एन जी कितना आ जाएगा, दो माइनस दो किसके बराबर आ जाएगा, जीरो के बराबर आ जाएगा। या तो डेल एन जी जीरो हो जाए या चेंज इन वॉल्यूम जीरो हो, तो भैया आपका enthalpy change internal energy change के बराबर आएगा। आइए यहां तक, आइए यहां तक क्लियर है, बढ़े आगे। चलो लिख लिया, स्क्रीनशॉट ले लिया, नहीं तो आप बोलेंगे कि सर स्क्रीनशॉट लेने का समय नहीं देते हैं, बहुत ही जल्दी चल देते हैं आप। चलो जी नेक्स्ट है अपना डेल एच डेल यू से ज्यादा कब होगा। आपके पास फॉर्मूला था del H is equal to del U plus del N G R T, ये फॉर्मूला था। अगर मैं ये कहूं, अगर मैं ये कहूं कि सर अगर डेल एन जी पॉजिटिव आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है मतलब डेल यू में कुछ जोड़ा जा रहा है तब ये डेल एच के बराबर हो पा रहा है, समझ रहे हो ना, डेल यू में कुछ जोड़ा जा रहा है तब ये डेल एच के बराबर हो पा रहा है। क्या बोल रहा हूं मैं, डेल यू में कुछ जोड़ा जा रहा है मतलब डेल यू छोटा है, डेल यू छोटा है, डेल एच बड़ा है, मतलब अगर डेल एन जी पॉजिटिव आया, पॉजिटिव आया तो डेल एच हमेशा डेल यू से ज्यादा होगा। डेल एन जी पॉजिटिव किस केस में आएगा, किस केस में आएगा, चलिए देखिए, अगर गैसियस मोल ज्यादा है, देखो जैसे PCl5 convert हो रहा है PCl3 और Cl2 में, तो आप यहां देख पा रहे होंगे गैसियस प्रोडक्ट कितने हैं, दो है, और रिएक्टेंट कितना है, वन है, रिएक्टेंट कितना है, वन, तो डेल एन जी कितना आया, दो माइनस वन कितना आ गया, वन आ गया अपना। डेल एन जी पॉजिटिव आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है मतलब डेल यू में जोड़ा जा रहा है, डेल यू छोटा है। दूसरा यहां पे देखो गैसियस मोल कितने देखने मिल रहे हैं, अमोनिया के दो देखने मिल रहे हैं, यहाँ एक और तीन और एक चार, टोटल चार देखने मिल रहे हैं। तो आप देखिए चार माइनस दो अपन ने करा, चार माइनस दो अपन ने करा, आपको कितना मिला, दो मिला। इस केस में भी डेल एन जी कितना आ रहा है, टू आ रहा है, इस केस में भी डेल एन जी कितना आ रहा है, टू आ रहा है। मतलब सर अगर डेल एन जी पॉजिटिव आएगा तो डेल एच ज्यादा होगा किससे, डेल यू की तुलना में। अगली कहानी, अगर डेल यू ज्यादा है डेल एच से, ये कहानी कब होगी, अगर डेल यू ज्यादा है मतलब सर डेल यू ज्यादा होगा, मतलब बराबर करने के लिए यहां कुछ ना कुछ माइनस करना पड़ेगा, माइनस करने के लिए डेल एन जी को निगेटिव आना पड़ेगा। अगर डेल एन जी निगेटिव आ रहा है मतलब गैसियस प्रोडक्ट कैसे हैं आपके, कम है। तो देखिए यहां पे दो गैसियस प्रोडक्ट और यहां पे टोटल तीन गैसियस प्रोडक्ट, दो माइनस तीन कितना है, माइनस वन।
इस केस में आपका फॉर्मूला क्या बना, देखो del H is equal to del U, del U minus del N G कितना आ रहा है, वन, माइनस वन, तो आर टी। अब देखिए आपने माइनस लगाया है इसको बराबर करने के लिए, मतलब कौन ज्यादा है, डेल यू ज्यादा है, तभी तो माइनस करेंगे तो ये डेल एच के बराबर आएगा, तो डेल यू ज्यादा होगा किस, ये दूसरा केस होगा और ये तीसरा केस होगा, ठीक है, ठीक है। ये कहानी है अपनी किसकी, एंथैल्पी की, ये कहानी है अपनी एंथैल्पी। अब बात करते हैं कि सर ये हमने देख लिया, इतना देखा आपने, क्वेश्चन कैसे आते हैं। पहले क्वेश्चन तो यही पूछे जाएंगे, पहला क्वेश्चन यही पूछा जाएगा। अगर न्यूमेरिकल क्वेश्चन आएगा तो सुनना, न्यूमेरिकल अप्रोच सुनना, न्यूमेरिकल अप्रोच सुनना। मैं साइड में लिख रहा हूं इस फॉर्मूले की न्यूमेरिकल अप्रोच क्या होगी, न्यूमेरिकल, क्योंकि thermodynamics is all about practice, numerical approach देखना। हमारे पास del H is equal to del U plus del N G R T होता है, ठीक है। अगर मैं डेल एच को, अगर मैं डेल एच को, अगर मैं डेल एच को मान लूं कि ये किलो जूल में दिया हुआ है, क्वेश्चन में दिया रहेगा, या आपका डेल यू किलो जूल में दिया हुआ है, डेल एच पूछ रहा है, डेल एच पूछ रहा है, ये किलो जूल में दिया हुआ है, ये भी किलो जूल, ये भी किलो जूल, लेकिन आर की वैल्यू हम कितनी लेते हैं, आर की वैल्यू हम कितनी लेते हैं, 8.314 जूल, जूल में लेते हैं पर केल्विन पर मोल। मतलब सर, मतलब सर कहानी ये हुई कि अगर इसे भी किलो जूल, इसे भी किलो जूल में लेंगे और ये हमारा जूल में है तो इक्वेशन तो गड़बड़ा रही है, तो इसे क-, फिर हम क्या करेंगे, इसको भी किलो जूल में कन्वर्ट करने के लिए हम 1000 से डिवाइड कर देंगे, तो ये वैल्यू भी किस में आ जाएगी, किलो जूल में। न्यूमेरिकल अप्रोच है, ये करना मत भूलना, ये करना मत भूलना। अगर डेल एच किलो जूल में है, डेल यू किलो जूल में है, ठीक है, तो आपको आर तो अपना क्या होता है, जूल पर केल्विन पर मोल, ठीक है, 8.314 जूल पर केल्विन पर मोल, तो आप डिवाइड कर दो किससे, 1000 से डिवाइड कर दो। अब एक छोटी सी गोली, छोटी सी गोली, छोटी सी गोली, क्या है गोली, छोटी सी गोली, छोटी सी गोली, किस बात की गोली, किस बात की गोली। हम जब भी न्यूमेरिकल करते हैं, हम जब भी न्यूमेरिकल करते हैं सर 8.314 की कैलकुलेशन थोड़ी टफ पड़ जाती है, तो क्या मैं 8.314 की जगह 25/3 लिख सकता हूं, 25/3 लिख सकता हूं? यस सर लिख सकते हैं, जब क्योंकि आप इसे डिवाइड करेंगे 25/3 को तो ये भी 8.333 ही आएगा, समथिंग समथिंग, लेकिन इससे कैलकुलेशन आसान हो जाएगी। ये गोली खा के चले जाओ, 8.314 की जगह हम 25/3 भी यूज कर सकते हैं, 25/3 भी यूज कर सकते हैं। इस पूरी मोहमाया को जल्दी उतारो, फिर मैं आगे बढ़ाता हूं कहानी को। इस पूरी मोहमाया को जल्दी उतारो, फिर मैं कहानी को आगे बढ़ाता हूं। उतार लिया, चलिए अब करते हैं अपन एंथैल्पी के क्वेश्चन सॉल्व। चलिए अब बात करते हैं इसके क्वेश्चंस की। आपके पास दिया हुआ है, देखिएगा जो मैंने पढ़ा है एंथैल्पी के क्वेश्चन जैसे नीट में और जेई में आ सकते हैं, आपके स्कूल लेवल पे आ सकते हैं, उन क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। आपके पास दिया हुआ है standard enthalpy of evaporation del H, del H vaporisation, ठीक है, enthalpy of vaporisation for water at 100 degree Celsius इतना दिया हुआ है। स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन मतलब आपके पास एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन कितना दिया हुआ है, standard enthalpy of vaporisation 40.66 kilo joule per mole, kilo joule per mole, ठीक है। टेम्परेचर कितना दिया हुआ है आपको 100 डिग्री सेल्सियस, मतलब 273 प्लस करूंगा तो मेरा हो गया 373 केल्विन। कितना हो गया 373 केल्विन। अब हम बात करते हैं कि आपको निकालना है change in internal energy of vaporisation. आपको निकालना है change in internal energy of vaporisation. Internal energy का चेंज जो आपको निकालना है वो देखते हैं अपन किसमें निकालना है, किसमें निकालना है, इन किलो जूल पर मोल। आपको याद आ गई मेरी कहानी कि सर किलो जूल पर मोल में ही पूछा जाता है। अब आपको पता होना चाहिए कि वाटर किसमें कन्वर्ट हो रहा है वेपराइजेशन के दौरान, लिक्विड से किसमें कन्वर्ट होता है, गैस में कन्वर्ट होता है। क्वेश्चन पूछा गया है assume water vapour, water vapour to behave like a ideal gas. क्या मैं ये इक्वेशन लगा सकता हूं, del H is equal to del U plus del N G R T लगा सकता हूं, लगा सकता हूं। तो देखिएगा del H is equal to del U plus del N G R T, अगर मैं इक्वेशन लगा सकता हूं। डेल एच मेरा कितना दिया हुआ है, enthalpy of vaporisation 40.66 kilo joule per mole. Del U कितना दिया हुआ है अपने को निकालना है, डेल यू अपने को निकालना है। Del N G number of gaseous product 1 minus reactant 0, 1 minus 0, del N G कितना आ गया, डेल एन जी कितना आ गया, 1 माइनस 0 कितना आया 1, यहां आ गया 1। आर कितना होता है eight point three one, eight point three one four divide by, divide by ये तो होता है जूल पर केल्विन पर मोल में, डिवाइड बाय 1000 तो ये आएगा किलो जूल में, इंटू टेम्परेचर 373 केल्विन, 373 केल्विन, ठीक है सर। अब इसको अपन सॉल्व करते हैं, अपने को कैलकुलेटर का यूज कर लेते हैं, या आप दूसरी चीज ये भी कर सकते हैं कि 8.31 की जगह 25/3 भी ले सकते हैं, उससे भी कैलकुलेशन आसान हो जाएगी आपकी, आपको जो करना है। चलिए मैंने इधर लिया 8.314, wait, 8.314 into 373 divide by thousand, divide by thousand, ये आ गया मेरा कितना, del U plus 3.10, 3.10, इधर आ गया है आपका 40.66, तो डेल यू कितना होगा 40.66 माइनस 3.10 आपका आ जाएगा कितना 37.56, 37.56 kilo joule. This should be your internal energy, this should be your internal energy. इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको सॉल्व करना है। मैंने पहले ही कहा मास्टरी अपन हासिल कर लेंगे क्वेश्चन करने में, ना डरना है ना घबराना है। चलिए और किस वैरायटी के क्वेश्चन आते हैं देखते हैं। एक ये फॉर्मूला मैंने पकड़ा, एक ये फॉर्मूला मैंने पकड़ा, दूसरा फॉर्मूले पे क्या क्वेश्चन आता है, दूसरे फॉर्मूले पे क्या क्वेश्चन आता है समझिएगा। मिटा दें, मिटा दें, चलो जी, चलो जी। नेक्स्ट है अपना, नेक्स्ट है अपना one mole of an non ideal gas undergo changes of state. One mole of an ideal gas, non ideal gas, ठीक है, चेंज हो रही है स्टेट, दो एटमॉस्फेयर प्रेशर है, वन लीटर, थ्री लीटर वॉल्यूम है और 95 केल्विन टेम्परेचर है, से कहां तक जा रही है, 4 एटीएम जा रही है, 5 लीटर और इतने केल्विन टेम्परेचर तक जा रही है। With a change in internal energy कितनी दी हुई है, चेंज इन इंटरनल एनर्जी दी हुई है आपको, डेल यू कितना दिया, 30 लीटर एटमॉस्फेयर। ओहो हो, जूल की बात नहीं है, लीटर एटमॉस्फेयर की बात है। आंसर किसमें पूछा है, आंसर भी लीटर एटमॉस्फेयर में ही पूछा है। तो द चेंज इन एंथैल्पी आपको पता करना है, चेंज इन एंथैल्पी आपको पता करना है। चलिए देखते हैं चेंज इन एंथैल्पी क्या होता है। ये होता है del U plus del N G R T, del N G R T, del H is equal to del U plus del N G R T. ये होता है अपना चेंज इन एंथैल्पी। अब लेकिन हमारे पास डेल एन जी और आर और टी की बात नहीं कर रहा है, वो किसकी, प्रेशर और वॉल्यूम में चेंज आ रहा है। मतलब अपन दूसरा फॉर्मूला लगा सकते हैं, प्रेशर वॉल्यूम दोनों बदल रहे हैं, डेल पीवी, ये फॉर्मूला तब लगाते थे जब प्रेशर और वॉल्यूम दोनों बदले। यस सर लगा सकते हैं। डेल एच अपने को निकालना है इस केस में, आपका डेल यू कितना दिया हुआ है, thirty litre atmosphere, change in pressure into volume, तो P two V two minus P one V one कर दूं, पी वन वी वन कर दूं, ये हो जाएगा चेंज इन प्रेशर वॉल्यूम। तो अपने पास डेल एच कितना आ गया, thirty plus P two V two, P two V two कितना है, फाइव फोर, ये चार एटमॉस्फेरिक प्रेशर और पांच लीटर वॉल्यूम, फाइव फोर जा twenty, minus P one V one, three two जा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स, तो ये हो गया आपका डेल एच कितना, thirty plus twenty minus six fourteen, ये हो गया डेल एच आपका कितना, डेल एच आ गया आपका forty four point zero litre atmosphere, litre atmosphere. Please check your answer, please check your answer, answer should be C, answer should be C. Answer पूछा गया था आपको लीटर एटमॉस्फेयर में ही किस वैरायटी के क्वेश्चन आएंगे, आपके सामने सब कुछ मैंने रख दिया, आपके सामने मैंने सब कुछ रख दिया, इस वैरायटी का क्वेश्चन आपको करना है। बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ, बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता हूं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता हूं, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, the enthalpy of substance, the enthalpy of substance denoted by H, denoted by H is defined as the, आज ही मैंने बताया, अगर पढ़ लिया है तो बनेगा। एंथैल्पी जो होती है अपनी, मान लीजिए स्मॉल एस से दिखा रहे हैं, एंथैल्पी कुछ और नहीं होती, ये इंटरनल एनर्जी, सब स्मॉल से दिखा है, internal energy plus pressure volume energy for gaseous system उसके बराबर होती है। तो H is equal to U plus P V, answer क्या होना चाहिए अपना, आंसर बी होना चाहिए। ये अपनी कहानी थी किसकी, एंथैल्पी की और उससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट की। आई होप इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं हुई होगी। तो अब देखते हैं कि हीट ऑफ रिएक्शन या एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन क्या है। समझिएगा, हीट ऑफ रिएक्शन कुछ और नहीं, कोई केमिकल रिएक्शन हो रही है। सुनना, हीट ऑफ रिएक्शन या एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन क्या है? थर्मोकेमिस्ट्री कहती है कि कोई भी केमिकल रिएक्शन हो रही है, हो सकता है केमिकल रिएक्शन के दौरान एनर्जी आपकी निकल रही हो। एनर्जी क्या होती है? इवॉल्व होती है। कोई भी केमिकल रिएक्शन के दौरान एनर्जी इवॉल्व होती है, या किसी केमिकल रिएक्शन के दौरान एनर्जी क्या होती है? एब्जॉर्ब होती है, या एनर्जी या हीट एब्जॉर्ब होती है, एब्जॉर्ब होती है। अगर हीट निकल रही है, निकल रही है, मैं एग्जिट मार रहा हूं, यहां से निकल रहा हूं, तो उस रिएक्शन को बोलेंगे एक्सोथर्मिक रिएक्शन। और मैं अगर एंट्री मार रहा हूं, मैं एंट्री मार रहा हूं मतलब हीट आ रही है केमिकल रिएक्शन के दौरान, तो उसे नाम देंगे एंडोथर्मिक रिएक्शन। तो कहानी को समझिएगा, heat of reaction is defined as the amount of heat evolved, निकल गई, या अमाउंट ऑफ हीट एब्जॉर्ब, या एब्जॉर्ब हो गए, when quantities of substance indicated by quantities of substance indicated by the chemical equation, या केमिकल इक्वेशन के दौरान जो हीट निकल रही है या एब्जॉर्ब हो रही है उसे नाम देंगे एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन या हीट ऑफ रिएक्शन। जब रिएक्टेंट कंप्लीटली रिएक्ट करें, जब रिएक्टेंट क्या करें, कंप्लीटली रिएक्ट करें, ठीक है। चलो अब हम कहते हैं कि ये कुछ और नहीं, ये होता है difference, it is the difference of enthalpy of product up minus reactant. Enthalpy of reaction कुछ और नहीं, जो एंथैल्पी प्रोडक्ट की है उसका माइनस जो रिएक्टेंट है उसकी एंथैल्पी, उन दोनों के डिफरेंस को नाम देते हैं एंथैल्पी। तो ध्यान दीजिए, जितने भी रिएक्टेंट हैं, जितने भी रिएक्टेंट हैं और जितने भी प्रोडक्ट हैं, ठीक है, जरूरी तो नहीं, मान लीजिए मेरी कोई केमिकल रिएक्शन है, एक्स कन्वर्ट हो रहा है वाई में, एक्स कन्वर्ट हो रहा है वाई में, या सिंगल प्रोडक्ट है, या सिंगल प्रोडक्ट है, लेकिन ये भी तो हो सकता है ए प्लस बी कन्वर्ट हो रहा है सी प्लस डी में, एक से ज्यादा प्रोडक्ट है, एक से ज्यादा प्रोडक्ट है, ठीक है, इसकी एंथैल्पी कुछ और दी हुई है, इसकी एंथैल्पी कुछ और दी है, तो हमें क्या करना है, हमें क्या करना है कि हमें किसी भी रिएक्शन की एंथैल्पी निकालना है, किसी भी रिएक्शन की एंथैल्पी निकालना है, किसी भी रिएक्शन की एंथैल्पी निकालना है। तो एंथैल्पी प्रोडक्ट की, एंथैल्पी प्रोडक्ट की, प्रोडक्ट में कौन कौन है, प्रोडक्ट में कौन कौन है, सी और डी, सी और डी, माइनस माइनस हम क्या कर देंगे, एंथैल्पी ऑफ रिएक्टेंट। रिएक्टेंट कौन कौन है, रिएक्टेंट कौन कौन है, रिएक्टेंट कौन कौन है, रिएक्टेंट है ए और रिएक्टेंट है बी, रिएक्टेंट है बी। तो भैया हमारी एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन क्या होती है, enthalpy of product minus enthalpy of reactant. Product एक से ज्यादा हो सकते हैं तो हम क्या लगाते हैं, समेशन, समेशन मतलब जितना है प्रोडक्ट उनका सम माइनस रिएक्टेंट की एंथैल्पी, तो minus summation of enthalpy of reactant, ये अपना फॉर्मूला है। चलिए ठीक है, अब ये ध्यान देने वाली बात है कि किसी भी रिएक्शन में, किसी भी रिएक्शन की एंथैल्पी अलग-अलग टाइप की हो सकती है। कोई भी केमिकल रिएक्शन, हम मैंने क्या कहा, यहां से थर्मोकेमिस्ट्री की शुरुआत हो रही है, ठीक है, ध्यान देना, अपन डिटेल में एक एक को धीरे धीरे पढ़ते चलेंगे। हो सकता है कोई केमिकल रिएक्शन फॉर्मेशन की हो, आप एक मोल का फॉर्मेशन कर रहे हैं, उस केस में आप इसे नाम दे, दे, दे देंगे एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन को क्या मैं एक मोल प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कर रहा हूं, ठीक है, उस केस में हम नाम दे देंगे एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन को एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन। हो सकता है मैं किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड का कंबशन कर रहा हूं, तो उस टाइम जो एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन है उसे नाम दे देंगे एंथैल्पी ऑफ कंबशन। हो सकता है मेरा वाटर लिक्विड है, उसको मैं वेपराइज कर रहा हूं, उस केस में नाम दे देंगे एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन। तो अलग अलग टाइप की रिएक्शन, हो सकता है बॉन्ड टूट रहे हो, बॉन्ड टूट रहे हो किसी केमिकल रिएक्शन के दौरान और प्रोडक्ट बन रहे हो, तो इस केस में हम एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन को बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी के टर्म में बात करेंगे। हम अलग अलग बात करेंगे। आपको एक सीक्वेंस मेरे वीडियोस का फॉलो करते रहना है, फॉलो करते रहना है। जिस टॉपिक से रिलेटेड वीडियो होंगे वो मैं बताते चलूंगा। चलिए अब ध्यान दीजिएगा, साइन कन्वेंशन, जैसे कि अपन ने फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics देखा था, फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics देखा था, और मैंने एक चीज आपको वहां पे भी बताई थी कि भैया फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics अपना कहता था del U is equal to Q plus W, कि यहाँ पे इसमें मैंने आपसे कहा था कि ये Q मतलब जो कि हीट होती है, अगर कोई सिस्टम है, अगर कोई सिस्टम है, अगर कोई सिस्टम है, अगर कोई सिस्टम है, उस सिस्टम को मैं हीट दे रहा हूं, उस सिस्टम को मैं हीट दे रहा हूं, तो उसे हम बोलेंगे, उस केस में हीट पॉजिटिव होती है, और सिस्टम से अगर हीट निकल रही है तो उस केस में हम हीट निगेटिव मानेंगे। अगर सिस्टम पे वर्क डन हो रहा है, work done on the system है तो उसे पॉजिटिव कहेंगे, work done by the system है तो उसे निगेटिव कहेंगे। ये अपनी कहानी होती है। वैसे ही यहाँ भी साइन कन्वेंशन को फॉलो करना काफी ज्यादा जरूरी है, क्योंकि thermodynamics या थर्मोकेमिस्ट्री में साइन कन्वेंशन बहुत ज्यादा लफड़ा करता है। चलिए साइन कन्वेंशन, रिएक्शन दो टाइप की हो सकती है। सबसे पहली बात हमारी हो सकती है एक्सोथर्मिक रिएक्शन, मतलब जब रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनेंगे तो हीट इवॉल्व होगी। क्या होगी? हीट इवॉल्व होगी, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। इस केस में डेल एच अपन कैसा मानते हैं? निगेटिव मानते हैं, ठीक है। अब डेल एच क्या है? Heat capacity at constant pressure या हीट एट कांस्टेंट प्रेशर। अगर मैं हीट एट कांस्टेंट वॉल्यूम बोल दूं, हीट एट कांस्टेंट वॉल्यूम बोल दूं तो उसे डेल यू से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। और जब भी या मैं हीट बोल दूं, डायरेक्ट हीट बोल दूं, तो उसे भी क्यू से रिप्रेजेंट करेंगे। एक्सोथर्मिक रिएक्शन में हीट निकलती है, चाहे आप कांस्टेंट प्रेशर की बात करें, कांस्टेंट वॉल्यूम की बात करें, इसीलिए यहां पे डेल एच को निगेटिव मानते हैं, डेल यू को निगेटिव मानते हैं, क्यू को निगेटिव मानते हैं। क्लियर है? एंडोथर्मिक रिएक्शन, ऐसी रिएक्शन जो कि हीट जिसमें अंदर आ रही है, इसमें बाहर जा रही थी, ऐसी रिएक्शन जिसमें हीट अंदर आ रही है, हीट अंदर आ रही है, उसे हम कहते हैं एंडोथर्मिक रिएक्शन। और इस केस में डेल एच कैसा होता है? पॉजिटिव होता है। डेल एच कैसा होता है? पॉजिटिव होता है। Del U, del U, del U कैसा होता है? पॉजिटिव होता है। क्यू, क्यू कैसा होता है? पॉजिटिव होता है। जस्ट एक कनेक्टिंग कॉन्सेप्ट बता रहा हूं, अगर आपको याद हो, अगर आपको याद हो कि जैसे हम इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी के बारे में बात करते थे, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी के बारे में बात करते थे, और मैंने कहा था कि जो फर्स्ट इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी होती थी, उसमें इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियर अट्रैक्शन की वजह से पास आता था और उस केस में न्यूक्लियस के अट्रैक्शन की वजह से, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की वजह से एनर्जी लूज होती थी। तो हम कहते थे first electron gain enthalpy negative होती है, लेकिन जब सेकंड इलेक्ट्रॉन आता था तो इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन को कंपनसेट करना पड़ता था, इसलिए हमें बाहर से एनर्जी देनी पड़ती थी। Second electron gain enthalpy positive होती थी। मतलब अगर एनर्जी निकल रही है तो एक्सोथर्मिक, आ रही है तो एंडोथर्मिक। चलो ये बेसिक कॉन्सेप्ट था, पहले इसे नोट डाउन करो, पहले इसे नोट डाउन कर लो। ये बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट थे, इसे नोट डाउन कर लो क्योंकि बेस से जाना बहुत ज्यादा जरूरी है। करा नोट डाउन। चलो सर आगे बढ़ाते हैं कहानी को, आगे बढ़ाते हैं कहानी को। अब समझिएगा, ठीक है, heat of reaction, heat of reaction या enthalpy of reaction either expressed in terms of constant volume, जिसे हम डेल यू से रिप्रेजेंट करेंगे, इसे हम डेल यू से रिप्रेजेंट करेंगे, या either at constant pressure, either at constant pressure, इसे हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे, डेल एच से रिप्रेजेंट करेंगे। याद रखने का तरीका, कांस्टेंट प्रेशर, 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 हम भूल जाते हैं ना, कांस्टेंट वॉल्यूम में डेल एच था या कांस्टेंट प्रेशर पे, तो एंथैल्पी के बारे में तो डिटेल डिस्कशन हो सकता है। कांस्टेंट प्रेशर पे है तो उसे एंथैल्पी कहेंगे, तो याद रखने का तरीका पीएच, पीएच, पीएच होता है ना, पीएच स्केल। तो हीट एट कांस्टेंट प्रेशर क्या कहलाता है, अपना एंथैल्पी कहलाता है। और कांस्टेंट वॉल्यूम, वॉल्यूम पे तो वी यू, वी यू क्या कहलाता है, डेल यू कहलाता है। छोटे छोटे तरीके हैं। चलो इस कहानी को देखते हैं, एग्जाम्पल से कहानी समझ आएगी, ठीक है। लिख लिया, लिख लिया इसको, ठीक है। चलो अब कहानी को देखते हैं, ठीक है। याद करने का तरीका क्या बताया, कांस्टेंट प्रेशर पे होगी तो उसे हम क्या कहेंगे, एंथैल्पी कहेंगे, पीएच करके याद रखेंगे। चलो अब अपने पास रिएक्शन है, H2 और Cl2 आपस में रिएक्ट करते हैं और 2HCl में कन्वर्ट हो रहे हैं। इस केस में, इस केस में एंथैल्पी क्या हुई, प्लस, देखो H2 प्लस Cl2, देखना एग्जामिनर इसे एक्सप्रेस कैसे कर रहा है, H2 प्लस Cl2 रिएक्ट करे, 2HCl बना, प्लस 44 किलो कैलोरी की एनर्जी भी बनी। सुनना सुनना, H2 प्लस Cl2 बना, H2 प्लस Cl2 रिएक्शन करा, आपका 2HCl बना, प्लस, प्लस इस प्रोडक्ट के साथ साथ प्लस 44 किलो कैलोरी की एनर्जी भी निकली। अब इसको मैं अगर डेल एच के टर्म में एक्सप्रेस करूंगा, निकली ना, तो देखो या तो इस टर्म में लिख सकता है, या इतनी एनर्जी निकल रही है तो डेल एच निकल रही है तो minus forty four kilo calorie, minus forty four kilo calorie इस टर्म में लिख सकता है एग्जामिनर। ये जो रिएक्शन अपन लिख रहे हैं, डेल एच के बारे में बात कर रहे हैं, ये एक्सप्रेस किया गया है कांस्टेंट प्रेशर पे। किस पे एक्सप्रेस किया गया है? कांस्टेंट प्रेशर पे। हम most of the reaction constant pressure की ही बात करते हैं, मोस्ट ऑफ द रिएक्शन में कांस्टेंट प्रेशर की ही बात करते हैं। चलो, लेकिन मैंने मेरा है मान लीजिए ईथेन है, C two H four ethene है, ठीक है। इस पे मैंने थ्री ओ टू की रिएक्शन करी। किसकी रिएक्शन करी? थ्री ओ टू की रिएक्शन करी। मुझे क्या मिला, मुझे क्या मिला जल्दी बताइए। मुझे मिला two C O two, two C O two और टू एच टू ओ मिला। इस केस में डेल यू आ रहा है, डेल यू आ रहा है minus three thirty five kilo calorie, minus three thirty five kilo calorie. मतलब यहाँ पे डेल यू के बारे में बात कर रहे हैं, मतलब हम इसे एक्सप्रेस कर रहे हैं कांस्टेंट वॉल्यूम पे। मतलब हम किसी भी रिएक्शन की जो हीट है या एंथैल्पी है उसे कांस्टेंट प्रेशर पे देख सकते हैं या कांस्टेंट वॉल्यूम पे देख सकते हैं। उनको एक्सप्रेस कैसे किया जाता है ये समझना काफी ज्यादा जरूरी है। क्लियर है? प्लस दिया हुआ है, रिएक्शन के साथ प्लस दिया है मतलब एक्सोथर्मिक है, इतनी हीट बाहर निकल रही है। या इसे हम ऐसा लिख सकते हैं del H minus forty four kilo calorie है। चलो बढ़े आगे, बढ़े आगे, बढ़े, चलो नेक्स्ट है हीट ऑफ रिएक्शन या एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन को कौन कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं। Factors affecting heat of the reaction, बहुत सारे फैक्टर होते हैं। इसको आप समझ लीजिए कि भैया जैसे physical state of reactant and product क्या है, physical state of reactant and product क्या है, समझ लीजिए इसको ऐसे कि फिजिकल स्टेट क्या होती है। जैसे मान लीजिए आपने वाटर गैस, ठीक है, plus half O two gas और आपने बनाया वाटर लिक्विड, वाटर लिक्विड या वाटर गैस बनाया। इस केस में एंथैल्पी अलग होगी, मान लीजिए एक्स, अब मेरे पास डेटा नहीं है, मान लीजिए एंथैल्पी अपनी एक्स, या हो सकता है फिजिकल स्टेट में आप ये बोल सकते हो H two gas plus half O two gas, half O two gas आपका बन गया H two O liquid, H two O liquid बन गया। इस केस में एंथैल्पी अलग होगी। अगर फिजिकल स्टेट अलग अलग है रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की, physical state of reactant and product आपकी एंथैल्पी को डिसाइड करते हैं कि कितने अमाउंट ऑफ हीट लग रही है या बाहर निकल रही है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है physical state of reactant and products. दूसरी चीज एलोट्रॉपिक फॉर्म ऑफ एलिमेंट। क्या एलोट्रॉपिक फॉर्म ऑफ एलिमेंट? किसी भी एलिमेंट के, जैसे मैं कार्बन की बात करूं, कार्बन की बात करूं, कार्बन के अलग अलग एलोट्रॉपिक फॉर्म है। मान लीजिए कार्बन ग्रेफाइट के फॉर्म में है, ये पार्टिसिपेट कर रहा है रिएक्शन में, या कार्बन डायमंड के फॉर्म में है, कार्बन डायमंड के फॉर्म में, हीरा तुला दे मैनू हीरा, कार्बन डायमंड के फॉर्म में ये अफेक्ट कर रहा है रिएक्शन को, ठीक है सर। टेम्परेचर, इसके बारे में मैं एक अलग से सेपरेट Video लेके आऊंगा, अलग से सेपरेट Video लेके आऊंगा। थोड़े हाई लेवल के क्वेश्चन जो है इससे पूछ लिए जाते हैं कि relation between heat of reaction, heat of reaction, किसी रिएक्शन की हीट और टेम्परेचर के बीच का रिलेशन क्या है, इसे किससे दिया जाता है? किरचॉफ लॉ से दिया जाता है। बेसिक क्वेश्चन आएगा तो यही पूछ लिया जाता है कि relation between heat of reaction and temperature is given by Kirchhoff law. चलो अब कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन, आपका जो सॉल्यूशन है उसका कंसंट्रेशन क्या है वो भी अफेक्ट करेगा। Condition of constant pressure and volume, आप कांस्टेंट प्रेशर की बात कर रहे हैं या कांस्टेंट वॉल्यूम की बात कर रहे हैं, इस केस, ये केस भी आपकी एंथैल्पी को अफेक्ट करेगा। और दूसरी चीज क्वांटिटी ऑफ रिएक्टेंट, जितना ज्यादा आप रिएक्टेंट यूज करेंगे उतनी ज्यादा एंथैल्पी या हीट चेंज आपको देखने मिलेगा। तो जो डेल एच होता है चेंज इन एंथैल्पी, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, क्वांटिटी के। किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, क्वांटिटी के। प्लीज ये नोट डाउन कर लो, क्वेश्चन पूछा जा सकता है which one of the following do not affect the heat of reaction, तो आपको ये फैक्टर पता होने चाहिए अगर ऐसा थ्योरेटिकल क्वेश्चन पूछा गया तो। हमें नहीं पता ना एग्जामिनर कैसे पूछेगा, हमारा काम है करना, तुम्हारा काम है उड़ना, बस उड़ते चलो। तुम्हारा काम है उड़ना, बस उड़ते चलो, सफर की चिंता मत करो, सफर की चिंता मत करो, जितना उड़ना है उड़ते चलो। क्लियर है? स्क्रीनशॉट मारो, स्क्रीनशॉट मारो। चलो जी, अब ध्यान देते हैं जो अपने को पढ़ना है डिफरेंट टाइप की एंथैल्पी में। आज की जो हमारी कहानी बेस्ड है वो किस पे बेस्ड है, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन पे बेस्ड है। समझना, मेरा एक वर्ड अगर आपने पकड़ लिया, डिफरेंट डिफरेंट टाइप की एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन होती है, उसमें एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन में आज हम देखने जा रहे हैं एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन। मेरा एक वर्ड बस आप पकड़ लेना, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन, नाम में छुपा है फॉर्मेशन, मतलब हम कुछ बना रहे हैं, कोई कंपाउंड हम बना रहे हैं। जब हम एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन की बात करेंगे तो हम एक मोल कंपाउंड बनाएंगे हमेशा, ठीक है, हम हमेशा एक मोल की बात करेंगे, लेकिन एग्जामिनर दो मोल के बारे में भी पूछ सकता है। वर्ड मेरे पकड़ते चलना, एक मोल के बारे में बात करेंगे। एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन क्या है, आपको एक मोल कंपाउंड बनाना है, एक मोल बनाना है आपको प्रोडक्ट, ठीक है, एक मोल प्रोडक्ट बनाना। किससे बनाओगे आप? जिन सब्सटेंस से बनाओगे या जिन एलिमेंट से बनाओगे, आपको एक मोल बनाना है प्रोडक्ट, जिन कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट से बनाओगे वो most stable state of aggregation में होना चाहिए। किसमें होना चाहिए? Most stable state of aggregation में होना चाहिए। कौन सी है हर एलिमेंट की स्टेबल स्टेट, समझते हैं अपन। तो देखना, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन के बारे में बात कर रहे हैं, जिसे अपन डेल एच और एफ आ गया मतलब फॉर्मेशन है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, फॉर्मेशन करेंगे हम किसका, वन मोल ऑफ कंपाउंड का। किसका फॉर्मेशन करेंगे? वन मोल ऑफ कंपाउंड का फॉर्मेशन कराएंगे। किससे करेंगे? From its element in most stable state of aggregation. वो एलिमेंट से करेंगे, एलिमेंट की उस स्टेट से करेंगे जब एलिमेंट की स्टेट किसमें होनी चाहिए, मोस्ट स्टेबल स्टेट में होनी चाहिए, ठीक है। उसे हम कहते हैं एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन। उसे हम क्या नाम देते हैं, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन। पहले डेफिनेशन लिखो, फिर इस कहानी को मैं डिटेल में समझाता हूं।
अब ध्यान दीजिएगा, मैंने आपसे ये कहा कि एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन एक मोल के लिए देखना है और उसके एलिमेंट जिनसे बन रहा है वो कंपाउंड, ठीक है, वो मोस्ट स्टेबल स्टेट में होनी चाहिए। दूसरी चीज ये, ये याद रखना, enthalpy of formation for most stable form of element, element का मोस्ट स्टेबल फॉर्म जो होता है उसके लिए एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन अपन कितना मानते हैं, जीरो मानते हैं। सेट कर डालो दिमाग में, क्वेश्चन तभी बनेंगे। चलो जी सर कर लिया। अब ध्यान दीजिए, आपके पास enthalpy of formation hydrogen, hydrogen कौन से स्टेट में होना चाहिए, गैसियस स्टेट में, तब एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन जीरो है। फ्लोरीन गैसियस स्टेट में होना चाहिए तो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन जीरो है। क्लोरीन गैसियस स्टेट में होना चाहिए तो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन जीरो है। ब्रोमीन गैसियस स्टेट में होना चाहिए तो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन जीरो है, ठीक है। आयोडीन गैसियस स्टेट में होना चाहिए तो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन जीरो होगा। मरकरी लिक्विड स्टेट में होना चाहिए तो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन कैसा होगा, जीरो होगा। कार्बन ग्रेफाइट में होना चाहिए तो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन जीरो होगा। सल्फर, अब याद रखना ग्रेफाइट कार्बन के अलग अलग एलोट्रोपिक फॉर्म है, कार्बन डायमंड भी हो सकता है, उस केस में एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन जीरो नहीं होगा। सल्फर को रोम्बिक में होना चाहिए तो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन जीरो है। आ, सोडियम को सॉलिड स्टेट में होना चाहिए तो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन जीरो है, और ऑक्सीजन को गैसियस स्टेट में होना चाहिए तो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन जीरो है। आइए यहां तक, आइए यहां तक, ठीक है, बढ़े आगे, मारा स्क्रीनशॉट, मारा स्क्रीनशॉट, ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा। अब मैं इस कहानी को डिटेल में बताता हूं। जैसे डिफरेंट टाइप्स ऑफ एंथैल्पी में जो हम एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन देख रहे हैं, जैसे आपका है NaCl, बनाना क्या है हमेशा याद रखना, जो बनाना है उसको राइट साइड लिखा, और कितना मोल लिखा उसका, एक मोल लिखा, याद रखना। अब मुझे NaCl का फॉर्मेशन करना है, किससे करेंगे, सोडियम होना चाहिए सॉलिड स्टेट में, और एक मोल बनाना है तो हाफ क्लोरीन, क्लोरीन होना चाहिए गैसियस स्टेट में। क्यों? क्योंकि जिस एलिमेंट से बना रहे हैं, जिस एलिमेंट से बना रहे हैं वो most stable state of aggregation में होना चाहिए, ठीक है। चलो हमें एक मोल, हमेशा एक मोल के लिए ही देखेंगे, एक मोल एसिटिक एसिड बनाना है। क्या बनाना है? एक मोल एसिटिक एसिड बनाना है। चलो कार्बन किसमें होना चाहिए? ग्रेफाइट स्टेट में। कितने कार्बन है? दो कार्बन है, तो दो कार्बन ग्रेफाइट स्टेट में, ठीक है। कितने हाइड्रोजन है? चार हाइड्रोजन है, तो two, two H two gaseous state में, और ऑक्सीजन भी कैसा होना चाहिए? गैसियस स्टेट में। तो इसे हम कहेंगे एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन। जो एंथैल्पी लगी या निकली वो कहलाएगी एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन। अगली कहानी, आपके पास एसिटिक एसिड है, आपको बनाना एक मोल एसिटिक एसिड। क्या बनाना? एक मोल एसिटिक एसिड, ठीक है। अब आपने लिया कार्बन, कार्बन लिया, लेकिन कार्बन आ गया डायमंड स्टेट में। किसमें आ गया? डायमंड में। तो ये गलत हो गया, this is not enthalpy of formation. Hydrogen सही है, ऑक्सीजन सही है, लेकिन ये कहानी गलत हो गई। यही पकड़ना है। क्वेश्चन पूछा जाएगा, which one of the following do not represent the correct explanation of enthalpy of formation. आपको याद होना चाहिए कि भैया क्या जिससे एक मोल का फॉर्मेशन हो रहा है, एक मोल का फॉर्मेशन हो रहा है जिन एलिमेंट से, वो मोस्ट स्टेबल स्टेट में है, अगर है तो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करेगा, नहीं है तो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन को रिप्रेजेंट नहीं करेगा। यहां क्या गड़बड़ थी?
ये गड़बड़ थी। क्लियर है? चलो जी, अरे यहीं पे ध्यान देना, कहीं और नहीं खोना है, सपनों में नहीं खो जाना है किसी के, पता चला सपनों में खो चुके हो किसी के। आगे बढ़े, चलो अब बात करते हैं right way to find enthalpy of formation. चलो अपन इसी को डिटेल में घिसते चलेंगे। अपन मीथेन का एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन देखने जा रहे हैं, पहला केस है। अब ध्यान दीजिएगा, मीथेन एक मोल बनाना है, बिल्कुल सही बात है। पहले राइट हैंड साइड देखा, एक मोल मीथेन का फॉर्मेशन करना है, जिन एलिमेंट से करना है वो मोस्ट स्टेबल स्टेट में होना चाहिए। कार्बन ग्रेफाइट बिल्कुल सही है, लेकिन हाइड्रोजन एटम के फॉर्म में हो गया। अगर H2 gaseous होता तो सही होता। ये कहानी गड़बड़ हो गई, ये कहानी गड़बड़ हो गई। चलो ठीक है, समझते चलना। तो ये गलत है, this is not the correct explanation. ठीक है, आपको मीथेन गैसियस बनाना है, मीथेन गैसियस बनाना है। ठीक है, चलो एक मोल का फॉर्मेशन के लिए एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन देखते हैं, आराम से समझते चलना। ठीक है, आपने बनाया कार्बन, कार्बन जिन एलिमेंट से बनना था वो मोस्ट स्टेबल स्टेट में होने चाहिए थे। यहां कार्बन डायमंड हो गया, यहां ये गलत है, ये तो सही है, तो ये भी राइट वे नहीं है एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करने का। चलो अब यहां पे क्या, यहां दो मोल, दो मोल आ गए। क्या हम दो मोल के फॉर्मेशन के लिए देखते हैं एंथैल्पी फॉर्मेशन? नहीं, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन हमेशा एक मोल के लिए देखेंगे, दो मोल के लिए नहीं। ये भी गलत हो गया, समझ रहे हो। अब इसको देखो, हमें मीथेन का फॉर्मेशन करना है, मीथेन गैसियस स्टेट में है, ठीक है। किससे करेंगे, किससे करेंगे, किससे करेंगे? कार्बन ग्रेफाइट से और टू एच टू गैस से। ये सही है, ये सही है। तो क्लियर है कि हम एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन एक मोल के लिए देखेंगे और जिन एलिमेंट से करेंगे वो most stable state of aggregation में होने चाहिए। चलो इसको चेक करते हैं। हमें एक मोल इथाइल अल्कोहल बनाना है, दूसरा केस एक मोल इथाइल अल्कोहल बनाना है, ठीक है, मतलब दो कार्बन ग्रेफाइट स्टेट में होना चाहिए, बिल्कुल सही है सर। पांच और एक छह, तीन hydrogen three H two gaseous state में होना चाहिए और half O two gaseous state में होना चाहिए, ये भी सही है, ये भी सही है, राइट वे है। चलो आपको C C L four gaseous बनाना है, सी सी एल फोर बनाना है, सी सी एल फोर बनाना है, ठीक है, C C L four liquid state बना लेते हैं। आपको सी सी एल फोर बनाना है, सी सी एल फोर बनाना है, किससे बनाएंगे आप? कार्बन होना चाहिए ग्रेफाइट, ठीक है, और क्लोरीन होना चाहिए गैसियस स्टेट में। ये स्टेटमेंट भी सही है, ये स्टेटमेंट भी सही है। अब आपको बनाना है one mole benzene, one mole benzene का फॉर्मेशन करना है, कार्बन होना चाहिए ग्रेफाइट स्टेट में और हाइड्रोजन होना चाहिए गैसियस स्टेट में। ये है, ये कहानी है। लेकिन जैसे कि मैं आपसे हमेशा कहता हूं, chemistry is all about exception, और एक्सेप्शन की आप मेरी सीरीज देख पा रहे होंगे जिस पर मैं काफी मेहनत कर रहा हूं, सारे एक्सेप्शन आपको लाइन से एक जगह मिल जाएंगे। ये कहानी सही है, लेकिन एक एक्सप्लेनेशन नहीं होगा, ये एक्सेप्शन होगा। एक एक्सेप्शन देखने मिलता है आपको, एक एक्सेप्शन देखने मिलता है। एक्सेप्शन क्या होगा बेटा, ध्यान दीजिएगा।
अगर आपको साइक्लोहेक्सेन बनाना है, क्या बनाना है आपको? साइक्लोहेक्सेन बनाना है। क्या बनाना है? साइक्लोहेक्सेन बनाना है। तो साइक्लोहेक्सेन कैसे बनता है, इसका एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन क्वेश्चन करेंगे, बनेंगे, देखना जब क्वेश्चन अभी मैं लेके आऊंगा। साइक्लोहेक्सेन जब भी आपको बनाना है तो आपके पास बेंजीन है, बेंजीन होता है C six H six, C six H six, तीन हाइड्रोजन की रिएक्शन करें आपने, तीन हाइड्रोजन की रिएक्शन करें, ठीक है, ये बॉन्ड भी टूटा, ये बॉन्ड भी टूटा, ये बॉन्ड भी टूटा, सॉरी है ना, तो जाके आपको साइक्लोहेक्सेन मिलेगा। इस केस में ये कहलाता है एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन, इस चीज को याद रखिएगा। एंड अगर हम एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन की बात कर रहे हैं तो इस केस में जब हम एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे enthalpy of reaction? Enthalpy of formation of product minus enthalpy of formation of reactant. आइए इस कहानी को उतारिए। इस केस में जो हम एंथैल्पी कैलकुलेट करेंगे वो कैसे कैलकुलेट करेंगे? Enthalpy of formation of product minus enthalpy of formation of reactant. Please note down करो, प्लीज नोट डाउन करो। आसान है, करना कैसे है ये चीज समझ गए आप, क्लियर है? चलो जी, चलो जी, आज साफ साफ कहता हूं, इतनी सी बात है, एंथैल्पी से हमको बहुत तगड़ी आ, कुछ नहीं है, चलो <laughs> ठीक है। अब अपन क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन करते हैं एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन पे, तब कहानी और अच्छी मजेदार होगी। आपके पास दिया है enthalpy, standard enthalpy of formation for Al2O3 is 1670 kilo joule minus 1670 kilo joule. अब बोल रहा है कैलकुलेट करो enthalpy change for the following reaction, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, इस रिएक्शन के लिए आपको एंथैल्पी चेंज निकालना है, इस रिएक्शन के लिए आपको एंथैल्पी चेंज निकालना है। अब आपको एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन Al2O3 के लिए दिया था, जो दिया था उस इक्वेशन को मैं लिख रहा हूं, देखना अलग अलग वैरायटी के क्वेश्चन मैं कर रहा हूं, जो दिया था उस इक्वेशन को मैं यहां लिख रहा हूं। क्या दिया है? Enthalpy of formation for Al2O3, जिसकी एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन पूछे उसे लिखेंगे राइट हैंड साइड पे, उसका एक मोल लेंगे, उसको बनाएंगे हम उसके मोस्ट स्टेबल एलिमेंट से, जैसे आपका टू ए एल है, टू ए ए एल है, और आपका क्या है बेटा three by two O two, three by two O two, क्या हो गया थ्री बाय टू ओ टू, आपका क्या बन गया A L two O three बन गया, क्या बन गया A L two O three बन गया। इसके लिए जो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन है, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन है, ये अपने को दिया है minus sixty, sixteen hundred seventy kilo joule, ये हमें दिया हुआ है। अब पूछ रहा है ये तो हमें दिया हुआ है, लेकिन आपको पता करना है इसके लिए कितना होगा। आप देख पा रहे हैं यहां पे एक मोल था, यहां दो मोल हो गए। अगर एक मोल के लिए, एक मोल के लिए for one mole, for one mole, for one mole enthalpy of formation, enthalpy of formation कितना है माइनस सिक्सटीन हंड्रेड किलो जूल है। एक मोल के लिए माइनस सिक्सटीन हंड्रेड सेवेंटी किलो जूल है। तो हर हमसे पूछा है दो मोल के लिए, तो भैया एक टॉफी पांच रुपए में आती है, या मान लो एक टॉफी सोलह सौ रुपए में आती है, एक मैं शर्ट लेने गया सोलह सौ सत्तर रुपए की है, तो दो शर्ट कितने की आएंगी, दो शर्ट आएंगी, मल्टीप्लाई कर देंगे दो से, तो दो मोल, देन दो मोल के लिए एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन कितनी होगी, दो मोल के लिए एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन कितनी होगी, minus sixteen hundred seventy, sixteen hundred seventy into two into two, answer देखो कितना आता है, मल्टीप्लाई कर लो सोलह दूनी बत्तीस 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 तैंतीस सौ चालीस minus thirteen three hundred forty kilo joule, kilo joule में पूछा है तो kilo joule, this this would be your answer, ये आपका आंसर होगा। क्लियर है? क्लियर है? सिंपल क्वेश्चन है, वैरायटी कवर करते हुए चलेंगे। चलो याद कराना है मेरा एक ही काम, क्लास के क्लास में अपन भैया बड़े सिंपल आदमी है, क्लास के क्लास में याद हो जाए बच्चों को, क्लास के क्लास में याद हो जाए तो मजा है। बड़े आगे चलो, अरे लिखा था या नहीं, लिखा था या नहीं, लिख लिया था ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना स्टैंडर्ड हीट ऑफ फॉर्मेशन। आपको दी है standard heat of formation carbon monoxide की कितनी, 298 केल्विन पे स्टैंडर्ड हीट ऑफ फॉर्मेशन आपको दी है कार्बन मोनोऑक्साइड की कितनी दी है, माइनस एक सौ दस पॉइंट फाइव किलो जूल, किलो जूल। अब क्या पूछ रहा है, calculate standard heat of formation of carbon monoxide at constant volume. आपको दिया है standard heat of formation of carbon monoxide इतना इतना इतना, आपको कैलकुलेट करना है standard heat of formation of CO at constant volume. आपको कितने पे कैलकुलेट करना है, कांस्टेंट वॉल्यूम पे कैलकुलेट करना है, ठीक है। अगर आपको standard heat of formation carbon monoxide का कांस्टेंट वॉल्यूम पे कैलकुलेट करना है, वो कहलाता है डेल यू, मतलब ये आपको दिया हुआ है डेल एच। और अगर आपको पता हो, पिछला लेक्चर आपने देखा हो तो सर उसी से कनेक्टेड लेक्चर है, लेकिन भैया इस वैरायटी के भी पूछे जाते हैं। और मैंने आपको बताया था डेल एच और डेल यू जब भी साथ में दिया रहा है और अपने को एक दिया हो, एक निकालना हो, तो हम फॉर्मूला यूज करते हैं, हे यू ये दिल तुम पे नहीं, हे U del N G R T, del N G R T, ये हमारा फॉर्मूला यूज करते हैं अपन, ठीक है। ये अपन अपना फॉर्मूला यूज करते हैं, ठीक है। चलो अपना ये फॉर्मूला है। अब क्या बोल रहा है, standard heat of formation of carbon monoxide. Carbon monoxide gas होती है जिसका स्टैंडर्ड हीट ऑफ फॉर्मेशन दिया हुआ है, उसको राइट हैंड साइड लिखे, उसको राइट हैंड साइड लिखे। इधर अपन ने लिखा कार्बन किससे बनेगा, ग्रेफाइट से बनेगा, प्लस हाफ ओ टू क्या होगी, गैस होगी, ये मैंने लिख दिया। अब मुझे पता करना है इस, ये मेरी स्टैंडर्ड रिएक्शन है जिसके लिए मेरा डेल एच कितना दिया हुआ था, डेल एच कितना दिया हुआ था, डेल एच दिया हुआ था माइनस एक सौ दस पॉइंट।
फाइव किलो जूल में दिया था। जो मेरा लेक्चर पहला वाला देख चुका है उसको पूरी चीजें क्लियर हो जाएंगी। माइनस एक सौ दस किलो जूल दिया हुआ है, डेल एच दिया हुआ है minus hundred and ten point five kilo joule में दिया हुआ है। अब आपको क्या पता करना है, standard heat of formation of carbon monoxide at constant volume, उसे हम क्या नाम देते हैं, डेल यू नाम देते हैं। ये अपने को कैलकुलेट करना है। डेल एन जी कितना आया, what is del N G, number of gaseous product minus gaseous reactant. एक है इधर और इधर हाफ है गैशियस, तुम सॉलिड हो, तुमसे मतलब हम नहीं रखेंगे, नहीं रखेंगे तुमसे मतलब हमको नहीं है, हमको तुमसे मतलब नहीं है, आज के बाद जाओ, हमको सिर्फ गैशियस से मतलब है। तो one minus half del N G कितना आया, हाफ, वन माइनस हाफ कितना आया, हाफ। आर 8.314, हम जो आर लेते हैं, हम जो आर लेते हैं वो होता है अपना 8.314, अ, जूल पर केल्विन पर मोल। लेकिन हमारी कहानी तो भैया माइनस एक सौ दस किलो जूल में है। ये कन्वेंशन भी मैंने आपको बताया था बेटा, जब भी ऐसा आए हजार से डिवाइड कर दो, हजार से डिवाइड कर दो, ठीक है। तो हमने यहां हजार से डिवाइड कर दिया। टेम्परेचर कितना दिया हुआ है, टेम्परेचर कितना दिया हुआ है अपने को 298 केल्विन, कितना दिया है 298 केल्विन अपने को टेम्परेचर दिया हुआ है। अब अपने को इसको कैलकुलेट करना है, हम कैलकुलेटर का यूज कर लेते हैं, आप भी ट्राई मारो इसे, हम कैलकुलेटर का यूज कर लेते हैं। चलो जी, अपना कैलकुलेटर दिया हुआ है, अपन देखते हैं। अपने पास दिया 8.314 into two ninety eight into two ninety eight divide by two thousand, नीचे 2000 है, अरे यार कहाँ गया, एट पॉइंट, एक मिनट, eight point three one four into two ninety eight is equal to इतना डिवाइड बाय 2000, ये आ गया अपना 1.23, कितना आ गया, ये आ गया अपना 1.23। और इधर कितना दिया है, minus one one zero point five, ठीक है, किलो जूल, ये भी किलो जूल में, ये भी किलो जूल में। चलो डेल यू अपने को निकालना है, इसको इधर लाते हैं तो माइनस एक सौ दस point five minus one point two three, ये आया आपका डेल यू, दोनों को प्लस कर दो। चलो जी, एक सौ दस पॉइंट फाइव प्लस वन पॉइंट टू थ्री, ये आ गया one one one, one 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 point seven three, minus में आंसर होगा kilo joule. This is your internal energy या del U, oh sorry, this is your del V, del U, standard heat of formation at constant volume. Clear है? प्लीज इतना नोट डाउन करो, फिर आगे बढ़ाते हैं कहानी को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन, देखिएगा अगर इसे कंप्लीट कर लिया तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, अलग अलग वैरायटी के क्वेश्चन लेके आया हुआ हूं मैं। Find enthalpy of formation of Fe2O3, जो पूछे वो रिएक्शन लिख दो, ठीक है। Fe2O3, if the standard heat of reaction is minus six point six kilo calorie दिया हुआ है। अब सुनना, आपको स्टैंडर्ड हीट ऑफ रिएक्शन दिया हुआ है, आपको क्या पता हीट ऑफ रिएक्शन किसके बराबर होती है? हीट ऑफ रिएक्शन किसके बराबर होती है? Enthalpy of product, enthalpy of product, enthalpy of product minus enthalpy of reactant, enthalpy of reactant. Standard बोल रहा है तो नॉट लगा दिया, नॉट लगा दिया, नॉट लगा दिया। अब हमें दिया हुआ है heat of reaction minus six point six kilo calorie दिया हुआ है, चलो ठीक है। अब क्या पूछ रहा है और क्या दिया है आपके पास? ये रिएक्शन दी हुई है, आपके पास ये रिएक्शन दी हुई है, ठीक है। इस रिएक्शन से आपको इसका एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन पता करना है, इसका एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन पता करना है। क्या find standard enthalpy of formation of Fe2O3। अब आपको क्या पता है कि भैया आपको एंथैल्पी ऑफ प्रोडक्ट, देखो एंथैल्पी ऑफ प्रोडक्ट किसके प्रोडक्ट में कौन कौन है, आपका प्रोडक्ट में है standard enthalpy of formation of iron, iron, लेकिन ऐसे कितने मॉलिक्यूल हैं, दो हैं, दो हैं, तो ये plus plus standard enthalpy of formation of CO2, ऐसे कितने मॉलिक्यूल हैं, तीन, तो यहां तीन से मल्टीप्लाई करा, तीन से मल्टीप्लाई करा, माइनस माइनस आपके क्या है, स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन आपको किसकी निकालना है, स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन आपको किसकी निकालना है, आपको निकालना है Fe2O3 की, Fe2O3 की, Fe2O3 की। ऐसे कितना मॉलिक्यूल है, एक मॉलिक्यूल है, एक मॉलिक्यूल है, मल्टीप्लाइड बाय वन, प्लस आपको किस, किसकी निकालना है, स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन आपको देखना है, देखना है, देखना है, देखना है किसकी, CO की। ऐसे कितने मॉलिक्यूल हैं, ऐसे कितने मॉलिक्यूल हैं, थ्री मॉलिक्यूल हैं, कितने मॉलिक्यूल हैं, थ्री मॉलिक्यूल हैं। अब ध्यान दीजिएगा, आपको कैलकुलेट क्या करना है, आपको कैलकुलेट क्या करना है, आपको कैलकुलेट ये करना है, ये करना है। चलो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं, ठीक है sir, standard enthalpy of formation, formation of iron into two, iron into two plus standard enthalpy of formation of CO2 into three minus standard enthalpy of formation of Fe2O3 Fe2O3 minus इधर भी मल्टीप्लाई हुआ तो standard enthalpy of formation of carbon monoxide into three, ये अपने पास आ गई, ठीक है। अब अपने पास आयरन की कितनी दी हुई है, आयरन की कितनी दी हुई है फ्री स्टेट में, देखो आयरन है फ्री स्टेट में, फ्री स्टेट में कितनी होती है, जीरो होती है, तो जीरो इंटू टू जीरो हो गया, चलो ठीक है। प्लस मैंने अभी बताया था ना, standard enthalpy of formation in most stable state is zero. CO2, CO2 के लिए कितना दिया हुआ, minus ninety four, minus ninety four, minus ninety four into three कर दिया, इंटू अपन ने क्या कर दिया, थ्री कर दिया, माइनस माइनस, समझते चलना, ठीक है, माइनस रिएक्टेंट में कौन है, Fe2O3, इसके लिए तो अपने को निकालना है standard enthalpy of formation for Fe2O3, तो अपने को कैलकुलेट करना है। माइनस कार्बन मोनोऑक्साइड के लिए कितना दिया, minus twenty six into four, minus twenty six into four, twenty six into twenty six point four into three, ये अपना हो गया, ये अपना हो गया, क्लियर है। अब अपन कैलकुलेट करते हैं, ये दिया हुआ है माइनस सिक्स पॉइंट सिक्स, ये दिया है माइनस सिक्स पॉइंट सिक्स। अब अपन कैलकुलेट करते हैं, ध्यान दीजिएगा, माइनस नाइनटी फोर पॉइंट थ्री अगर आप करेंगे, कैलकुलेटर का अपन यूज कर लेते हैं, ठीक है, minus ninety four point three minus ninety four into three करके देखते हैं कितना आ रहा है, जो जो आएगा वो लिखते चलेंगे। नाइन्टी फोर इंटू थ्री कितना आया, नाइन्टी फोर इंटू थ्री कितना आया, टू एट्टी टू, ये तो हो गया zero, minus two eighty two minus minus enthalpy of formation of Fe2O3 अपने को पता करना है, ठीक है, और ये हो गया माइनस माइनस प्लस, ये कितना हो गया minus twenty six point four into three, ये आ गया minus seventy nine point two, seventy nine point two, ठीक है, क्या आ गया सेवेंटी नाइन पॉइंट टू। अब ध्यान दीजिएगा, कैलकुलेट करिए कितना आ रहा है, कैलकुलेट करिए कितना आ रहा है। चलिए अब आप, आप इसे देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि सर इसको इसमें से अपन ने क्या करा, माइनस करा, तो ये आपका आ गया, देख लेते हैं, ये आपका आ गया 202.6। इसको अब मैं इधर ले आता हूं, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन अपने को निकालना है, ये प्लस में हो जाएगा Fe2O3 का, Fe2O3 का ये हो गया अपना two zero two point two zero two point eight, और इसमें से इसको कर दें minus two zero two point eight और plus six point six plus six point six, तो देखते हैं, देखते हैं कितना आ रहा है, two zero two point eight minus six point six, one ninety six point two minus one ninety six point two. This is enthalpy of formation of Fe2O3 in kilo calorie. थोड़ा कैलकुलेशन था, कैलकुलेटिव पार्ट था, प्लीज नोट डाउन करिए, प्लीज नोट डाउन करिए। सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन लेकिन आपको ये पता चलेगा सर हमें वैरायटी कैसी कैसी कवर करनी है, हमें वैरायटी कैसी कैसी कवर करनी है। देखिए thermodynamics और कैलकुलेशन का बहुत पुराना नाता है, एंथैल्पीज दी रहेंगी, एनर्जीज दी रहेंगी, उन्हें कैलकुलेट प्लस माइनस करना आपको बनना चाहिए। चलिए मार लिया स्क्रीनशॉट। ये अपनी कहानी है। पिछली क्लास में जो अपन ने बात करी थी एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन के बारे में, वो क्या थी समझिएगा। पिछली क्लास में अपन ने जो बात करी थी एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन के बारे में, वो क्या थी, और एक साइड में लिख दे रहा हूं इसी का जो आज हम पढ़ने वाले हैं एंथैल्पी ऑफ कंबशन के बारे में, फिर अपन डिटेल में देखते हैं और क्वेश्चन करते हैं।
एंथैल्पी ऑफ कंबशन के बारे में। जिस वैरायटी के क्वेश्चन पूछे जाते हैं सारी वैरायटी मैं कवर करूंगा, चिंता की बात नहीं है। जैसे अगर जिसने एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन देखा होगा सारी वैरायटी हम कवर करते गए तो, और ऐसे ही क्वेश्चन नीट और जेई में और आपके स्कूल एग्जाम में पूछे जाते हैं, चिंता की बात नहीं है। एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ध्यान दीजिएगा, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन हम देखते हैं एक मोल के लिए। अगर आपको एक मोल प्रोडक्ट बनाना है, क्या बनाना है, एक मोल प्रोडक्ट बनाना है, तो उसे लिखिए राइट हैंड साइड, और जिस भी सब्सटेंस से बनाना है वो अपने किस में होने चाहिए, जिस भी कॉन्स्टिट्यूएंट सब्सटेंस से बनाना है वो अपने किस में होने चाहिए, स्टैंडर्ड स्टेट में होने चाहिए। किस में होने चाहिए, स्टैंडर्ड स्टेट में होने चाहिए। किस में होने चाहिए, स्टैंडर्ड स्टेट में होने चाहिए। मैंने स्टैंडर्ड स्टेट आप लोगों को बताई थी कि कार्बन जो होता है, कार्बन ग्रेफाइट होती है इसकी स्टैंडर्ड स्टेट, ना कि कार्बन डायमंड इसकी स्टैंडर्ड स्टेट होती है। जस्ट रिवीजन करते हुए चल रहे हैं। ऑक्सीजन गैसियस स्टेट में स्टैंडर्ड स्टेट में पाया जाता है, ब्रोमीन जो होता है लिक्विड स्टेट में स्टैंडर्ड स्टेट में पाया जाता है। इसके अलावा हमने हाइड्रोजन को गैसियस स्टेट में स्टैंडर्ड स्टेट में बोला था, क्लोरीन को गैसियस स्टेट में स्टैंडर्ड स्टेट में बोला था, ठीक है, ये हमने पिछली क्लास में डिस्कस किया था। अब मान लीजिए जैसे मुझे मीथेन जिसका फॉर्मेशन करना है उसे मैंने राइट हैंड साइड लिखा, और एक मोल का फॉर्मेशन, जब एक मोल प्रोडक्ट का फॉर्मेशन उसके कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट से किया जाए, जिन्हें किसमें होना होता है, जिन्हें होना होता है अपने मोस्ट स्टैंडर्ड स्टेट में। तो अगर मुझे एक मोल का फॉर्मेशन करना, हमेशा एक मोल के लिए ही देखा जाता है, याद रखना। तो मैंने लिखा किसके थ्रू कर रहे हैं, कार्बन ग्रेफाइट लेना, डायमंड मत ले लेना, हाइड्रोजन चार है तो इधर मैंने लिया two H two, two H two gaseous लेना, तो इसे हम कहेंगे एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन। और मैंने बताया था एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन जब भी हम निकालते हैं तो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन क्या होता है, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन क्या होता है, enthalpy of formation of product, ये भी बहुत important, minus enthalpy of formation of reactant. और अगर स्टैंडर्ड स्टेट की बात करेंगे तो ऊपर नॉट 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 लगा देंगे। ये हमारी कहानी थी, ये हमारी कहानी थी पिछली क्लास की। क्या बोला, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन, ये एक मोल के लिए निकालना है। किसके लिए निकालना है, एक मोल। जिसका निकालना है उसे राइट हैंड साइड लिखे, और जिससे बनाना है उन्हें हमने लिखा लेफ्ट हैंड साइड पे। और याद रखिएगा एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन जब एलिमेंट उनके मोस्ट स्टैंडर्ड स्टेट में होते हैं तो कितनी होती है, जीरो होती है। कितनी होती है, जीरो होती है। ये अपना कॉन्सेप्ट है। आज हम बात कर रहे हैं एंथैल्पी ऑफ कंबशन की। मान लीजिए एंथैल्पी ऑफ कंबशन, कंबशन का मतलब क्या होता है, जो रिएक्टेंट है उसको जलाना, जो रिएक्टेंट है उसको जलाना। मान लीजिए मुझे एंथैल्पी ऑफ कंबशन मीथेन की निकालनी है, तो अब जिसका निकालना है इस इधर इसमें उसे लेफ्ट हैंड साइड लिखते हैं और उसका एक मोल लिखते हैं, ठीक है। कंबशन के लिए किसकी जरूरत होती है, कंबशन के लिए हमें ऑक्सीजन की जरूरत होती है, बाद में बैलेंस करते हैं। जितना भी कार्बन होगा वो CO2 में कन्वर्ट होगा, CO2 में कन्वर्ट होगा, जितना भी हाइड्रोजन होगा वो किसमें कन्वर्ट होगा, H2 में। तो ये इधर अपना हो गया 2H2। अब ऑक्सीजन को बैलेंस कर लो, कितना होगा, दो ऑक्सीजन इधर, दो ऑक्सीजन इधर, तो इधर चार ऑक्सीजन। ये जिसका कंबशन करना है उसे लेफ्ट हैंड साइड लिखा और जिसका फॉर्मेशन करना है उसे राइट हैंड साइड लिखा। और इन दोनों से मिक्स क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, ये चीज अपने दिमाग में सेट कर लीजिए। दूसरी चीज, दूसरी चीज, एक और चीज, एंथैल्पी ऑफ कंबशन अपने को निकालना है। तो एंथैल्पी ऑफ कंबशन क्या होता है? Enthalpy of combustion of reactant minus enthalpy of combustion of product. ये जो आज की कहानी है, आज की कहानी है, उसका मैंने पूरा सारांश, कहते हैं ना इन अ नटशेल, आपके सामने रख दिया। इसी कहानी को आज हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं। एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन क्या होता है? प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट, याद रखिएगा। एंथैल्पी ऑफ कंबशन क्या होता है? रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट होता है। दूसरी चीज, एंथैल्पी ऑफ कंबशन एक मोल के लिए देखा जाता है, जिसका निकालना है उसे राइट हैंड साइड रखे और उसे बनाते हैं, उसके जिस भी कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट होते हैं उनसे उन्हें स्टैंडर्ड स्टेट में होना चाहिए। दूसरी चीज, जिसका कंबशन करना है उसका एक मोल लेफ्ट हैंड साइड लिखे, उस, उसको कंबशन करें ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में कार्बन कन्वर्ट हुआ CO2 में और हाइड्रोजन कन्वर्ट हुआ H2O में। क्लियर है? क्लियर है? Enthalpy of formation, enthalpy of combustion लिख लिया, लिख लिया, फुल एनर्जी फुल जोश के साथ लिख लिया। अगर इतना लिख लिया तो आज की कहानी को शुरू करते हैं। मारिए स्क्रीनशॉट पहले इसका, मारिए पहले स्क्रीनशॉट इसका, इसी को अपने को डिटेल में पढ़ना है, इसी को अपने को डिटेल में पढ़ना है। ये आज की कहानी की शुरुआत है। अब देखते हैं आज की कहानी को अपन देखें। चलो जी, तो एंथैल्पी ऑफ कंबशन निकालिए अपनी कॉपी, निकालिए अपना पेन और फुल एनर्जी फुल जोश के साथ मेरे संग शुरू हो जाइए। एंथैल्पी ऑफ कंबशन, जिससे अपन किससे रिप्रेजेंट करते हैं? डेल एच सी से। क्या होती है सुनिएगा, heat evolved, heat evolved, combustion के दौरान हीट निकलती है। सुनना जी, heat evolved during the complete combustion of, complete combustion of one mole of substance. किसका कंबशन करना है? One mole of substance is called enthalpy of combustion. और enthalpy of combustion is generally negative, generally negative क्योंकि कंबशन के दौरान, कंबशन के दौरान एनर्जी निकलती है। ये कंबशन कैसी प्रोसेस होती है? एक्सोथर्मिक प्रोसेस होती है। कैसी प्रोसेस होती है? एक्सोथर्मिक प्रोसेस होती है। किसकी प्रेजेंस में होता है? In the presence of oxygen, in the presence of oxygen, in the presence of oxygen. लिखा है इतना। एंथैल्पी ऑफ कंबशन, एक मोल आपका सब्सटेंस है, उसका कंप्लीट कंबशन करेंगे तो जो एनर्जी इवॉल्व होगी, जो हीट इवॉल्व होगी, वो कहलाएगी एंथैल्पी ऑफ कंबशन। इसीलिए इसे जनरली क्या माना जाता है? निगेटिव माना जाता है। चलिए एक एक एग्जांपल लेता हूं, पढ़ते हुए चलते हैं। मान लीजिए मेरे पास है एक मोल मीथेन। क्या है? एक मोल मीथेन। मुझे इसका कंबशन करना है। चलो मुझे इसका कंबशन करना है। अभी मुझे ऑक्सीजन के बारे में बिल्कुल भी नहीं पता। कार्बन किसमें कन्वर्ट हुआ? कार्बन पूरा CO2 में कन्वर्ट हुआ। चार हाइड्रोजन है, किसमें कन्वर्ट हुए? टू एच टू ओ में कन्वर्ट हुए। अब ध्यान दीजिए कितने ऑक्सीजन, इधर दो ऑक्सीजन, इधर दो ऑक्सीजन, तो मैंने इधर लिख दिया two O two. This is enthalpy of combustion of methane. Similarly अगर मुझे बेंजीन का एंथैल्पी ऑफ कंबशन निकालना है तो बेंजीन का एक मोल लूंगा, उसे लेफ्ट हैंड साइड लिखूंगा। जितने भी छह कार्बन हैं, ध्यान दीजिएगा छह कार्बन है, वो छह CO2 में कन्वर्ट हो गए।
छह हाइड्रोजन है, थ्री एच टू ओ बना के कन्वर्ट हो गए। अब आपके पास ऑक्सीजन कितने बचे, सिक्स टू जा ट्वेल्व और थ्री फिफ्टीन, तो fifteen by two, fifteen by two, two से टू कट गया ना, तो इधर भी फिफ्टीन इधर भी फिफ्टीन, बैलेंस हो गया। तो फिफ्टीन बाय टू ऑक्सीजन या ओ टू, हम ओ टू के फॉर्म में नेचुरली ओ टू, ओ टू के फॉर्म में पाया जाता है। ठीक है सर, अगर मुझे ग्लूकोज, ये क्या था बेंजीन मेरा, ये क्या था बेंजीन था मेरा, अगर मुझे ग्लूकोज का कंबशन करना है तो देखिए ग्लूकोज क्या होता है C six H twelve O six. एक मोल के लिए हम देखते हैं इसका कंप्लीट कंबशन करें, जितनी भी कार्बन है, छह कार्बन है, किसमें कन्वर्ट हो गए, सिक्स सी ओ टू में कन्वर्ट हो गए। कितने हाइड्रोजन है, ट्वेल्व हाइड्रोजन है, किसमें कन्वर्ट हो गए, सिक्स एच टू ओ में कन्वर्ट हो गए। अब ऑक्सीजन की बैलेंसिंग देखते हैं, देखिएगा ऑक्सीजन सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व और सिक्स एटीन, एटीन में से सिक्स तो इधर पड़े हुए हैं, एटीन इधर हो गए, एटीन इधर हो गए, सिक्स इधर हो गए, बच्चे कितने ट्वेल्व, तो सिक्स ओ टू अपन ने इधर लगा दिया, सिक्स ओ टू अपन ने इधर लगा दिया। ये मेरे पास पहले से बनी बुनाई रिएक्शन है इसीलिए, नहीं तो मैं आपको बताते जा रहा हूं कि अपन बैलेंस कैसे करेंगे। ठीक है, दूसरी चीज, अगर एक मोल मैंने सुक्रोज ले लिया, एक मोल मैंने सुक्रोज ले लिया, जो कि क्या होता है C twelve H twenty two O eleven होता है। इस एक मोल का मैं कंप्लीट कंबशन करूंगा, कंप्लीट कंबशन करूंगा, जितने भी कार्बन है 12 कार्बन 12 CO2 बना के उड़ जाएंगे। कितने हाइड्रोजन है 22 हाइड्रोजन 11 H2O बना के उड़ जाएंगे, और इधर 11 ऑक्सीजन को माने रखो। अब बैलेंस करते हैं, 12 टू जा 24 और 11 33, 33 में से 11 इधर गए, बच्चे कितने, बच्चे कितने अपने ट्वेंटी फोर, तो इधर मैंने ले लिया twelve O two, twelve O two. ये होता है अपना एंथैल्पी ऑफ कंबशन। जब एक मोल का आप कंप्लीट कंबशन कर दें, कंप्लीट कंबशन कर दें, इस दौरान जो एनर्जी निकलेगी उसे, या जो हीट निकलेगी उसे आप नाम देंगे एंथैल्पी ऑफ कंबशन। क्लियर है? क्लियर है यहां तक? पहले इसे उतारो, जल्दी से जल्दी से उतारो बेटा। जैसे क्वेश्चन मैं बोल रहा हूं देखना, अप्रोच वैसी रखना। क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए यही शॉर्ट ट्रिक होती है। जैसे एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन, मेरे संग संग बोलो, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन की जब भी बात आएगी ना, हमें अनुराग सर ने कहा है, क्या कहा है अनुराग सर ने, कि एक मोल का फॉर्मेशन करना, बनाना है, प्रोडक्ट बनाना है, तो एक मोल का फॉर्मेशन करना, उसके जिन भी एलिमेंट से करो उन्हें स्टैंडर्ड स्टेट में होना चाहिए, ठीक है, प्रॉपर बैलेंसिंग के साथ। दूसरा कंबशन करने, अनुराग सर ने कहा था कि एक मोल का कंबशन करना, ठीक है, लेकिन फॉर्मेशन में प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट बोलते हैं। और एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन अगर हम इस केस में निकालें, इस केस में निकालें तो क्या होता है, enthalpy of combustion of reactant minus product होता है। ये शॉर्ट ट्रिक है, दिमाग में सेट कर डालिए, ये थंब रूल है, यही क्वेश्चन सॉल्व कराने में हेल्प करेंगे, यही क्वेश्चन सॉल्व कराने में हेल्प करेंगे। अभी तो क्वेश्चन आएगा ना, चिंता काहे कर रहे हैं, क्वेश्चन आएगा। उतारा, टेक्नोलॉजी का जमाना है, स्क्रीनशॉट जल्दी जल्दी मारना है, स्क्रीनशॉट जल्दी जल्दी मारना है, ठीक है। चलो जी, चलो जी, चलो next question, next question, next question नहीं, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट अपना कैलोरीफिक वैल्यू, जिसे सीवी से रिप्रेजेंट करते हैं, कैलोरीफिक वैल्यू क्या होती है, कैलोरीफिक वैल्यू, ठीक है, समझिएगा।
Calorific value of a fuel और फूड। फ्यूल जो कि अपन किसमें भरते हैं, डीजल हो गया, पेट्रोल हो गया, केरोसिन हो गया, जो कि गाड़ी में भरते हैं। फूड जो कि हम खाना खा रहे हैं। तो calorific value of, of a fuel और food is the amount of heat, is ये कुछ और नहीं है, अमाउंट ऑफ हीट है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं, amount of heat in calories और joule produced by the complete combustion of 1 gram of fuel और फूड। समझिए, आपने 1 ग्राम फ्यूल गाड़ी में डाला या 1 ग्राम खाना खाया, इससे जितने अमाउंट ऑफ एनर्जी, जितने अमाउंट ऑफ हीट इवॉल्व होगी, जितने अमाउंट ऑफ हीट इवॉल्व होगी इसके कंप्लीट कंबशन से, उसे नाम दिया जाएगा कैलोरीफिक वैल्यू। उसे क्या नाम दिया जाएगा? Calorific value. तो कैलोरीफिक वैल्यू को अगर हम रिप्रेजेंट करें तो कैलोरीफिक वैल्यू क्या होती है? Enthalpy of combustion upon molecular weight. क्या होती है? Enthalpy of combustion upon molecular weight, ठीक है। अब अगर आप देख पा रहे होंगे जो भी फ्यूल और फूड आप खा रहे हैं, अगर उसका मॉलिक्यूलर वेट कम है, उसका मॉलिक्यूलर वेट कम है तो उसकी कैलोरीफिक वैल्यू बहुत ज्यादा आएगी, कैलोरीफिक वैल्यू बहुत ज्यादा आएगी। तो मेरी बात सुनिएगा, अगर मॉलिक्यूलर वेट कम होगा फ्यूल का या फूड का तो better will be the fuel, better will be the fuel और फूड। आपके पास मान लीजिए बहुत सारे फ्यूल रखे हुए हैं, उनके मॉलिक्यूलर वेट दिए हुए हैं, जिसका मॉलिक्यूलर वेट कम होगा वो अच्छा क्या होगा, फ्यूल होगा, ठीक है। सिमिलरली अगर कैलोरीफिक वैल्यू की हम बात करें, जितनी ज्यादा एंथैल्पी ऑफ कंबशन 1 ग्राम से निकलेगी, 1 ग्राम आपने फ्यूल और फूड लिया, जितनी अमाउंट ऑफ हीट निकली, जितना एंथैल्पी ऑफ कंबशन हुआ, उतना अच्छी क्या होगी, कैलोरीफिक वैल्यू होगी। तो greater the calorific value, better will be the fuel, better will be the fuel due to high value of combustion, due to high value of enthalpy of combustion, due to the high value of enthalpy of combustion. Clear है? इस कॉन्सेप्ट को भी नोट डाउन करिए, फिर एक एक क्वेश्चन को पकड़ते हुए चल रहा हूं। बोलो मेरे संग, कैलोरीफिक वैल्यू क्या होती है? कुछ नहीं sir, enthalpy of combustion upon molecular weight, जो भी फ्यूल या फूड अपन यूज कर रहे हैं। बढ़े आगे, सिंपल है, सिंपल है, मैं एक एक कॉन्सेप्ट को पकड़ते हुए चल रहा हूं, सिंपल है, ना डरना है ना घबराना है। चलो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की बात करता हूं, इसी में नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की बात करता हूं मैं। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है मेरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के फॉर्म में, बस थ्योरी पढ़ ली, इतनी सी थ्योरी थी, इतनी सी बात है। अब अलग अलग वैरायटी के क्वेश्चन कैसे आएंगे वो देखते हुए चलना। Find out the calorific value, आपको कैलोरीफिक वैल्यू निकालना है ग्लूकोज की। ग्लूकोज क्या होता है बताइए, कैलोरीफिक वैल्यू इसकी निकालना है, ग्लूकोज होता है C six H twelve O six. आपको रिएक्शन दी हुई है C six H twelve O six, इसका आपने कंबशन करा, कंबशन करा तो देखिए six C O two, six H two O, ठीक है, और इधर सिक्स ओ टू बैलेंस कर दिया। इसकी आपको एंथैल्पी ऑफ कंबशन, इसकी कैलोरीफिक वैल्यू कितनी दी हुई है, एंथैल्पी ऑफ कंबशन कितना दिया हुआ है, minus twenty nine hundred kilo joule, kilo joule. अब आपको क्या निकालना है, इसकी कैलोरीफिक वैल्यू निकालना है। तो ग्लूकोज का मॉलिक्यूलर मास निकाल दो, तो एंथैल्पी अब भी अपन ने देखा Calorific value is equal to enthalpy of combustion upon molecular weight of that fuel और फूड। ठीक है, ठीक है, चलो अगर ऐसा है तो जो अपना एंथैल्पी ऑफ कंबशन है वो देखते हैं, वो देखते हैं। दिया हुआ है माइनस ट्वेंटी नाइन हंड्रेड, तो कैलोरीफिक वैल्यू के लिए माइनस ट्वेंटी नाइन हंड्रेड दिया हुआ है। मॉलिक्यूलर मास कितना आएगा, कार्बन कितना होता है ट्वेल्व, ऐसे सिक्स मॉलिक्यूल सिक्स एटम है, ठीक है। हाइड्रोजन होता है वन, ऐसे ट्वेल्व एटम है। ऑक्सीजन होता है सिक्सटीन, ऐसे सिक्स एटम है। कैलकुलेट करो आपको वन एट्टी मिल जाएगा। तो twenty nine hundred divide by one eighty करना, आपकी आ जाएगी sixteen point one one kilo joule per gram. Simple question था, ऑलरेडी सॉल्व्ड फॉर्म में दिया हुआ है। Sixteen point one one kilo joule per gram, ये आ गई आपकी क्या कैलोरीफिक वैल्यू ग्लूकोज की। पता है तो बनेगा, पढ़ा ही नहीं है तो कैसे बनेगा। मैंने अभी आपसे कहा था कि बेटा क्वेश्चन कोई रॉकेट साइंस के तौर पे आपके पास नहीं आ जाते हैं, जो हम पढ़ रहे हैं अगर वो पता है तो बनता है, नहीं पता तो बेसिक से बेसिक क्वेश्चन भी नहीं बनता। आप जेई और नीट के पेपर देखिए ना, बेसिक क्वेश्चन आते हैं, लेकिन इंफॉर्मेशन पता होनी चाहिए, टीचर किस बेस से पढ़ा रहा है वो पता होना चाहिए। क्लियर है? कुछ बच्चों के कमेंट आए थे कि सर जल्दी से thermodynamics खत्म कर दो। बिल्कुल जल्दी से खत्म करते हैं अपन, जल्दी से खत्म करते हैं अपन, ठीक है। बहुत सारी चीजें होती हैं, वीडियोस आपके लिए क्वालिटी वाले लाने पड़ते हैं, टाइम लगती है चीजों में, कंटेंट क्वालिटी कंटेंट में टाइम लगता है, लेकिन हम जल्द से जल्द चीजें करेंगे, भरोसा रखिएगा, ठीक है। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, देखते हैं। आपको दिया हुआ है कार्बन का enthalpy of combustion minus fifty kilo joule per mole, methane का enthalpy of combustion minus two hundred kilo joule per mole, ठीक है। हाइड्रोजन का enthalpy of combustion minus hundred kilo joule per mole. तो पूछ क्या रहा है, ये दिया हुआ है, कंबशन दिए हुए हैं, पूछ रहा है एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन निकालो मीथेन का। मतलब ये जो क्वेश्चन है enthalpy of combustion and enthalpy of formation का कंबाइन क्वेश्चन है, कंबाइन क्वेश्चन है। कैसा क्वेश्चन है? कंबाइन क्वेश्चन है। तो कैलकुलेट करने बोल रहा है एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन को मीथेन के। चलो देखते हैं, जिसका पूछा है उसको मैंने राइट हैंड साइड लिखा, लिखा। चलो किससे बनेगा एक मोल, एक मोल किससे बनेगा? उसके कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट को मोस्ट स्टेबल स्टेट में होना चाहिए, कार्बन ग्रेफाइट और दो हाइड्रोजन बैलेंस करा मैंने गैसियस स्टेट में। ये मेरा एम है, जो भी क्वेश्चन पूछे याद रखना, बस तरीका देखते चलो। पूछा ये है, ये मेरा एम मैंने बना दिया। होता है ना जिंदगी में एम, आपका एम होगा डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, हर इंसान सपने देखता है, उस एम को फॉलो करने के लिए उसके पास रास्ता होता है। अब इस रास्ते पे मैं चल रहा हूं, इस रास्ते पे मैं चल रहा हूं। गिवन क्या क्या है मेरे पास, रास्ता क्या क्या दिया है, गिवन क्या क्या है, रास्ता, राह क्या दी हुई है, राह ऐसा लिखना मत, बता रहा हूं, राह क्या दी हुई है, राह क्या दी हुई है, रास्ता क्या दिया हुआ है मेरे पास, जो दिया है मैं देखते चलता हूं। मेरे पास दिया है एंथैल्पी ऑफ कंबशन, जिसका कंबशन पूछे उसको लिखे अपन ने लेफ्ट हैंड साइड। चलो कार्बन ग्रेफाइट स्टेट में, ठीक है, इसका कंबशन अपन करेंगे तो कार्बन CO2 में कन्वर्ट होगा, ठीक है, इसके, अ, CO2 में कन्वर्ट होगा तो ऑक्सीजन गैसियस स्टेट में, ठीक है, और ये मैंने ले लिया एक मोल, ठीक है। ये कितना दिया हुआ है, minus fifty kilo joule per mole, इसका एंथैल्पी ऑफ कंबशन दिया है minus fifty kilo joule per mole, ठीक है। चलो अब क्या दिया है, मीथेन का एंथैल्पी, मीथेन को अपने को जलाना है, मीथेन, मीथेन, ठीक है, जो दिया है इसका कंबशन करना है अपने को, तो मीथेन गैस का जब कंबशन करेंगे कार्बन कन्वर्ट होगा CO2 gas में, CO2 gas में, और जितने भी हाइड्रोजन है, चार हाइड्रोजन है, वो two H two O, two H two O में जाएंगे, टू एच टू ओ में जाएंगे। जब ये गए तो आप बताइए ऑक्सीजन कितनी हुई, देखो इसीलिए बैलेंसिंग बता रहा था, दो और दो चार, मतलब टू ओ टू गैस। चलो बन गया सर, चलो बन गया सर। ये एंथैल्पी ऑफ, अ, कंबशन कितना दिया हुआ है, ये अपने को दिया हुआ है कितना, जो दिया था अपन देखते चले, minus two hundred kilo joule per mole, kilo joule per mole जो दिया मैंने लिख दिया ना, मैं डरा ना घबराया। थोड़ा टाइम लगेगा क्वेश्चन सॉल्व करने में, लेकिन एक बार बन जाएंगे तो अपने आप बनेंगे, ठीक है। अब हाइड्रोजन का कंबशन करना है, चलो ठीक है, हाइड्रोजन गैस तुम्हारा कंबशन करते हैं। अभी मैं ऑक्सीजन की बैलेंसिंग नहीं कर रहा हूं। तुम किस में कन्वर्ट होती हो मालिक, मैं तो एच टू ओ में जाती हूँ, चलो तुम एच टू ओ में कन्वर्ट हो गई, तुम एच टू ओ में कन्वर्ट हो गई, ठीक है, तुम किस में कन्वर्ट हो गए, एच टू ओ में कन्वर्ट हो गई। अब ध्यान दीजिएगा ऑक्सीजन कितने लगेंगे, हाफ ऑक्सीजन गैस लगेगी, हाफ ऑक्सीजन गैस लगेगी। ये अपना बन गया, ये अपना बन गया, चलिए ठीक है। अब ये कितना दिया है, इसका एंथैल्पी ऑफ कंबशन कितना दिया हुआ है, इसका एंथैल्पी ऑफ कंबशन दिया है minus hundred kilo joule per mole, hundred kilo joule per mole. जो मुझे दिया था पहले मैंने लिख दिया, लिख दिया मैंने ये। अब मुझे ये इक्वेशन चाहिए, इसका यूज करके मैं अपने टारगेट को प्राप्त करूंगा। जो मेरे पास रास्ते बने हुए हैं, समझ रहे हो ना, जिंदगी में जो रास्ते हैं मेरे पास, जो रिसोर्सेज हैं, यही होता है ना टारगेट कैसे मिलता है। जो मम्मी पापा कोचिंग पढ़ा रहे हैं, हम लोग फ्री में पढ़ा रहे हैं, इस रिसोर्स का यूज कर लो। जो रिसोर्स दिए हुए हैं उसका यूज करके मैं अपना फाइनल एम प्राप्त करूंगा। अनुराग सर का यूज करके आप लोग भैया अच्छा अच्छा सिलेक्शन लोगे ना, कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है। अच्छा अच्छा रिसोर्सेज का यूज करके, क्वालिटी रिसोर्स, तो ये अपने पास क्वालिटी रिसोर्स दिया हुआ है। अब मेरे पास क्या रिसोर्स है, क्या मुझे एक मोल कार्बन चाहिए अपने टारगेट में? यस सर, एक मोल कार्बन चाहिए। तो चलो ठीक है, इस रिएक्शन को मैंने ऐसे ही करा। अब मेरा टारगेट मैं अचीव कर रहा हूं, टारगेट क्या करने जा रहा हूं मैं अचीव करने, ये अपना तरीका है भैया, मैं ऐसे ही कराता हूं। टारगेट अचीव करने जा रहा हूं, थोड़ा समय लूंगा लेकिन बनेगा। मुझे एक मोल कार्बन चाहिए था, ठीक है, दिया हुआ है, ऑक्सीजन दी हुई है, CO2 gas में कन्वर्ट हो रहा है। चलो ये दिया हुआ था मेरा minus fifty kilo joule per mole, kilo joule per mole जो दिया था मैंने लिख दिया, ठीक है। चलो क्या मुझे मीथेन चाहिए? मीथेन चाहिए, लेकिन मीथेन तो मुझे मेरे टारगेट में राइट हैंड साइड चाहिए, मतलब मुझे इस इक्वेशन को उल्टा करना पड़ेगा।
देखो ना, कार्बन लेफ्ट हैंड साइड चाहिए था मेरे टारगेट में, तो मैंने लेफ्ट हैंड साइड लिखा, लेकिन मेरे टारगेट में रास्ते में जो मीथेन आ रहा है वो राइट हैंड साइड चाहिए, तो बदल दो ना, बदल देता हूं। बदलने में क्या जा रहा है मुझे, मीथेन को मैंने इधर करा, मीथेन प्लस टू ओ टू, ठीक है, ये किससे आ रहा है, सी ओ टू से, और किससे आ रहा है, एच टू ओ से। चलो चलो यहां भी गैस कर देता हूं, यहां भी गैस कर देता हूं, ठीक है, यहां भी गैस कर देता हूं, ठीक है, और यहां भी मैं मीथेन को गैस कर देता हूं, इसको गैस कर देता हूं। ये कितना, साइन बदला, अपोजिट करा तो साइन भी बदल गया, 200 किलो जूल पर मोल, ठीक है। अब क्या है, मुझे हाइड्रोजन किधर चाहिए, हाइड्रोजन मुझे लेफ्ट हैंड साइड ही चाहिए। चलो मैंने एज इट इज लिख दिया, एज इट इज लिख दिया, एज इट इज लिख दिया, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, ठीक है, मैंने एज इट इज लिख दिया। किसमें कन्वर्ट हो रहा है, plus half O two, plus half O two नहीं, लेकिन मेरे टारगेट में हाइड्रोजन कितनी है, डबल है, डबल है, मतलब मुझे यहां पे दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। मेरे टारगेट में हाइड्रोजन डबल है और जो मेरे पास रास्ता है उसमें सिंगल है, मतलब दो से मल्टीप्लाई कर दूं, दो से मल्टीप्लाई कर दूं, ठीक है, करते हुए चलता हूं, दो से मल्टीप्लाई कर दिया। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन मेरे टारगेट में, ऑक्सीजन यहां भी दो से, हर जगह दो से मल्टीप्लाई होगा, दो दो तो ये हो गया ओ टू, बस ओ टू रही। चलो यहां पे भी दो से मल्टीप्लाई हुआ तो ये टू एच टू ओ हो गया, टू एच टू ओ हो गया, तो यहां भी दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो ये हो गया minus two hundred, minus two hundred kilo joule per mole, kilo joule per mole. अब ध्यान दीजिएगा, अब ध्यान दीजिएगा, ये अपने को टारगेट अपन ने अचीव कर लिया है। अब टारगेट अपन ने अचीव कर लिया। देखो जो काम की चीज नहीं होगी उसे कैंसिल कर देना। चलो कोई अच्छा सा कलर ले लेता हूं, ये ले लेता हूं। कार्बन ग्रेफाइट चाहिए मुझे, मुझे और क्या चाहिए अपने टारगेट में, टू एच टू चाहिए मुझे, जो चाहिए, और मुझे मीथेन चाहिए, इसके अलावा सब कट जाएगा। देखो CO2 से CO2 कटता दिखा, टू एच टू ओ से टू एच टू ओ कटता दिखा, दो ऑक्सीजन से दो ऑक्सीजन कटता दिखा, सब कट गया। अब देखिए ये मेरा टारगेट आया, ये मेरा टारगेट आया क्या, carbon graphite plus two H two, two H two, ठीक है, टू एच टू किसमें कन्वर्ट हो रहा है, मीथेन में, मीथेन में मेरा टारगेट आ गया। कार्बन ग्रेफाइट थे, तुम गैसियस थे, तुम गैसियस थे, ठीक है, और मेरा ये फाइनल क्या हुआ, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन मुझे निकालना है। फाइनल एंथैल्पी माइनस पचास प्लस दो सौ माइनस दो सौ, प्लस दो सौ से माइनस दो सौ कट गया, ये आ गई मेरी माइनस पचास किलो जूल। ये आ गया मेरा enthalpy of combustion. Calculate, oh calculate enthalpy of formation, combustion नहीं, calculate enthalpy of formation of methane, ये आ गया मेरा minus fifty kilo joule per mole, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन है, कोई रॉकेट साइंस था? क्वेश्चन में टाइम लगता है, टाइम लगता है तरीके, लेकिन सिंपल क्वेश्चन ऐसे ही आएंगे बेटा। सिंपल क्या, जो भी क्वेश्चन आएंगे ऐसे ही आएंगे, अपन तरीका देखते हुए चल रहे हैं। कितना टाइम लोगे, गिनती गिनू, एक दो तीन, बजा दी बीन, मार लिया स्क्रीनशॉट, मार लिया। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, द हीट ऑफ फॉर्मेशन, किसकी बात कर रहे हैं? Heat of formation of CO2 and H2O। देखो अब हीट ऑफ फॉर्मेशन बोल रहा है, है ना, समझ रहे हो ना। फॉर्मेशन एक मोल के लिए देखेंगे, हाँ हाँ सर हमको पता है, CO2 and H2O is 97 kilo calorie and minus 68 kilo calorie, ठीक है, जो दिया है मैंने भी बोल दिया। The heat of combustion of benzene, ये भी दिया हुआ है मेरे पास, तो पूछ रहा है heat of formation of benzene, पता करो heat of formation of benzene. जो पूछेगा वो मेरा एम होगा और बाकी जो दिया होगा वो मेरे रास्ते होंगे। अरे बताओ, जो बोला है वो मेरा एम होगा। कान फटे ना, फटना चाहिए, सोना नहीं है कि हाँ ये बाबा वहां पे बैठ के अपन सो रहे हैं, सोना नहीं है वहां पे। दिया है heat of formation of benzene, आपको निकालना है। मेरा एम है फॉर्मेशन बेंजीन का करना है। चलो जी मेरे एम को लिखता हूं मैं, ब्लू कलर से लिखता हूं। मेरा एम, इधर एम है मेरा, ये सी सिक्स एच सिक्स बेंजीन होती है, इसका फॉर्मेशन करना है, फॉर्मेशन करना है। मैंने एक मोल बेंजीन लिया, ठीक है, बेंजीन लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है। चलो जी मैंने किससे बनाया, कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट जैसे छह कार्बन, छह कार्बन ग्रेफाइट स्टेट में plus three hydrogen gaseous state में, स्टैंडर्ड स्टेट में होने चाहिए उसके कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट, ठीक है। ये मेरा बन गया बेंजीन। क्या बन गया बेंजीन मेरा। अब मुझे क्या करना है, अब मेरे पास ये तो मेरा एम है, टारगेट, ये मेरा एम है। इस एम को प्राप्त करने के लिए मेरे पास दिया है heat of formation of, heat of formation of CO2। चलो जिसका फॉर्मेशन करना है उसको राइट हैंड साइड लिखा। गिवन क्या क्या है पहले ये भी लिख दूं। गिवन जो है, जो दिया हुआ है, जो दिया हुआ है मेरे पास, जो दिया है मैं फॉलो करते चल रहा हूं। जिसका फॉर्मेशन करना है उसको राइट हैंड साइड लिखा, CO2 गैस, ठीक है। किससे बनेगा, एक carbon graphite plus O2 gas से। चलो ये कितना दिया हुआ है मेरे पास, ये दिया है माइनस नाइनटी सेवन किलो कैलोरी। चलो अब दिया है heat of formation of water, जिसका फॉर्मेशन करना है उसका एक मोल मैंने राइट हैंड साइड लिखा, उसका एक मोल मैंने राइट हैंड साइड लिखा। वाटर गैसियस या लिक्विड स्टेट दोनों में ले सकते हैं। चलो किससे बना, किससे बना, H two, H two gas plus half O two, oxygen एक है तो हाफ O2 गैस। ये मेरे पास कितना दिया हुआ है, minus sixty eight kilo calorie, sixty eight kilo calorie दिया हुआ है, ठीक है। और क्या दिया, heat of combustion of benzene, जो दिया है वो लिखते चल रहा हूं। Heat of combustion of benzene, इसको जलाना है, जलाना है तो एक मोल को जलाएंगे ना, जो दिया है वही लिखूंगा ना, लिखूंगा ना। इसको जला रहा हूं मैं, कार्बन किसमें कन्वर्ट हुआ, CO2 में, हाइड्रोजन किसमें कन्वर्ट हुआ, H2O में। हो गए बैलेंस, ऑक्सीजन नहीं बैलेंस हुआ जिसकी वजह से जला है। जिंदगी में जिसकी वजह से जले हो उसको तो बैलेंस कर दो। इधर तुम सिक्स टू जा ट्वेल्व और थ्री फिफ्टीन, तो इधर मुझे चाहिए फिफ्टीन। चलो लेकिन दो हो तो फिफ्टीन बाय टू कर दिया मैंने। चलो जी, चलो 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 चलो, चलो ये मेरी कहानी हो गई, ये रिएक्शन मैंने बैलेंस कर दी। ये कितना दिया हुआ है मेरे पास, minus seven eighty three kilo calorie, kilo calorie दिया हुआ है। अब लेकिन मेरा टारगेट क्या है, ये है, मेरा टारगेट क्या है, ये है। अब मेरे को ये टारगेट प्राप्त करना है, मेरे को ये मेरा टारगेट प्राप्त करना है, ठीक है। अब मुझे ये जो मेरा टारगेट प्राप्त करना है इसके लिए मैं इसका यूज करूंगा। तो अब अपन जा रहे हैं टारगेट को अचीव करने, टारगेट को अचीव करने, टारगेट को क्या करने जा रहे हैं हम, अचीव करने, अचीव करने जा रहे हैं। टारगेट अचीव कैसे होगा, कैसे अचीव होगा, जब मैं यहां पे ये देखो मेरी राह में जो कार्बन आया उसको मैं छह गुना कर दूं, जो मेरी राह में कार्बन आया, जो मेरी राह में कार्बन आया उसको मैं छह गुना कर दूं, ठीक है। अगर छह गुना कर दिया मैंने, छह गुना कर दिया मैंने, तो यहां पे क्या हो जाएगा, सिक्स सी कार्बन ग्रेफाइट। चलो ऑक्सीजन भी हर जगह छह गुना होगा, हर जगह छह गुना होगा, ये छह गुना हो गया क्या मेरा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन गैसियस, ठीक है। किसमें कन्वर्ट हुआ, किसमें कन्वर्ट हुआ, CO2 में, ये भी छह गुना हो गया, ये भी छह गुना हो गया, ठीक है। और इधर जो वैल्यू दी हुई है उसको भी मैंने छह से मल्टीप्लाई कर दिया, इसको भी मैंने छह से मल्टीप्लाई कर दिया। एक minute, minus ninety seven, ninety seven into छह, छह कितना आया देखते हैं अपन, कितना आया देखते हैं अपन। सिमिलरली मुझे हाइड्रोजन चाहिए तीन गुना, तो यहाँ पे तीन से मल्टीप्लाई करूंगा, तो देखो यहाँ पे मैंने तीन से मल्टीप्लाई करा, तीन से मल्टीप्लाई करा, किसमें, हाइड्रोजन में, किसमें, हाइड्रोजन में, ठीक है। हर जगह तीन से मल्टीप्लाई होगा, थ्री बाय टू ऑक्सीजन हो जाएगा, यहाँ थ्री बाय टू क्या हो जाएगा आपका, ऑक्सीजन गैस हो जाएगा। देखो बहुत सिंपल और इतना सिस्टमेटिक तरीके से कर रहे हैं अपन, ठीक है। यहां भी मेरा क्या हो गया, थ्री एच टू ओ हो गया, थ्री एच टू ओ हो गया। ये लिक्विड स्टेट में, ये इसको सॉरी गैसियस स्टेट में, ये गैसियस स्टेट में, अगर तीन से यहां मल्टीप्लाई करा है तो यहां भी तीन से मल्टीप्लाई कर दो, यहां भी तीन से मल्टीप्लाई कर दो। देखो देखो देखो, माइनस सिक्सटी एट इंटू थ्री कर दे रहे हैं कैलकुलेटर का यूज करके। मेरे पास कैलकुलेटर, मेरे, मेरी मैथ्स बड़ी बेकार है, बड़ी बेकार है। चलो जी, अब यहाँ पे मुझे बेंजीन, अरे हा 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 बेंजीन, हा हा हा, टारगेट में राइट हैंड साइड है। चलो रे बदल देते हैं अपन इसको, बदल दो बदल दो, इधर आओ six C O two, six C O two, ठीक है, इधर आओ थ्री एच टू ओ, आ जाओ आ जाओ, ठीक है, इधर आ जाओ बेंजीन सी सिक्स एच सिक्स, इधर आ जाओ अपने कौन fifteen by two O two, fifteen by two O two. बदला है तो बदलो ना साइन, बदलो ना साइन, साइन भी बदलो, साइन बदला अपन ने plus seven eighty three, seven eighty three calorie, ठीक है। चलो देखते हैं, कैलकुलेटर का यूज करते हैं।
चलो minus ninety seven into six देखते हैं कितना आ रहा है। Minus ninety seven into six, ninety seven into six, ये आ गया आपका five eighty two, minus five eighty two, ठीक है। ये कितना आ रहा है, सिक्सटी एट इंटू थ्री, ये आ गया minus two zero four, minus two zero four, और ये आ गया। अब आप देखिए क्या आपके पास फाइनल टारगेट अचीव हो चुका है। जो आपके काम का है उसको कैंसिल मत करना, बाकी सब कैंसिल हो जाएंगे, ये बात हमेशा याद रखना। अगर आप प्रॉपर तरीके से आप फॉलो कर रहे हैं इक्वेशन को, जो आपके काम का है वो कटेगा नहीं, बाकी सब कट जाएंगे। देखो थ्री एच टू ये नहीं कटेगा, ठीक है, और ये बेंजीन नहीं कटेगा, बाकी सब कट जाएंगे। सिक्स सी ओ टू से सिक्स सी ओ टू कटी, सिक्स और three by two O two, fifteen by two O two से fifteen by two O two cut गया, थ्री एच टू ओ से थ्री एच टू ओ कट गया। मैंने हमेशा सही फॉलो करा है तो कभी गलती नहीं होगी। Six carbon graphite plus three hydrogen gas convert हो गया सी सिक्स एच सिक्स लिक्विड में, लिक्विड में, ठीक है। अब आप देखिए माइनस ये जो एंथैल्पी चेंज कितना आया आपका, heat of formation of benzene, heat of formation of benzene कितना आया, minus five eighty two minus two zero four plus seven eighty three, seven eighty three. चलो चेक करते हैं कैलकुलेटर का यूज करके, minus five eighty two minus two zero four plus seven eighty three minus three कितना आ गया, minus three kilo calorie. This is enthalpy of formation, this is heat of formation या enthalpy of formation of benzene. जैसा क्वेश्चन आया मैंने सॉल्व करता रहा, जैसा क्वेश्चन बोला मैंने पकड़ लिया, जैसा क्वेश्चन बोला मैंने पकड़ लिया। यही है आपकी thermodynamics की ब्यूटी। क्वेश्चन बड़े होते हैं लेकिन मजेदार होते हैं। यही है आपके thermodynamics की ब्यूटी। क्वेश्चन बड़ा होगा लेकिन मजेदार होगा, मजे देके जाएगा। बढ़ू आगे, बढ़ जाऊं आगे, और डरना नहीं है यार, मैं कोई डरा क्या, मैंने सिंपल तरीके से करा ना, आपको भी ऐसे ही करना है। एक दो तीन कर दें, फिर से शुरू। बज गई बीन, क्या बजी बीन सर, इतना लंबा चौड़ा क्वेश्चन है। चलो जी अगला क्वेश्चन मेरे पास दिया हुआ अलग वैरायटी का question, a cylinder of cooking gas, आया हुआ क्वेश्चन ये भी कहीं ना कहीं। A cylinder of cooking gas is assumed to contain 11.2 kg of butane. उसमें कितनी भरी हुई है ब्यूटेन? ब्यूटेन होती है सी फोर एच टेन, आपके गैस का सिलेंडर है उसमें भरी है ब्यूटेन, जो कितनी भरी है 11.2 केजी भरी हुई है। चलो, the thermochemical reaction for the combustion of butane is this, कि भैया आप वन मोल ब्यूटेन को जलाते हैं, सीधी सी बात है, कंबशन वन मोल का करते हैं तो thirteen by two O two, four C O two, five H two O में कन्वर्ट हुआ, एंथैल्पी इतनी आई, एंथैल्पी ऑफ कंबशन इतनी आई, ठीक है। जो दिया मैं तो बस पढ़ते जा रहा हूं। इफ अ फैमिली नीड, अगर कोई फैमिली है उसको जरूरत पड़ रही है, जैसे मेरी फैमिली, हम एक, हमारा एक, कोई भी नहीं है, हम अकेले हैं, समझ रहे हो? नहीं मतलब फैमिली मतलब हम तो अकेले हैं ना, ठीक है। तो हमें मान लीजिए हमारी फैमिली को जरूरत पड़ी 15,000 किलो जूल की एनर्जी पर डे। बाप रे, इतना ज्यादा खाना बनाते हो, ऐसा क्या बनाते हो, हैं? छप्पन भोग बना रहे हो क्या? सर घर आने वाले हैं तुम्हारे, हैं? डेली हर दिन सर को घर पे बुला रहे हो क्या? 15,000 kilo joule of energy per day आपको जरूरत पड़ रही है, तो आपका सिलेंडर कितने दिन चलेगा? How long would the cylinder last, cylinder कितने दिन चलेगा? चलो देखते हैं यार, क्या बात है, घर पे देखना तुम्हारे घर में कितने दिन, कितनी एनर्जी जल रही है, समझ रहे हो? चलो बेटा, मेरे पास गैस भरी हुई है इलेवन पॉइंट टू केजी। पहले ये देखते हैं कि एक मोल, एक मोल में कितने ग्राम होते हैं। देखते हैं एक मोल में कार्बन देखो 12 into four plus hydrogen 1 into ten, कितना होगा 48 और 58, 58 ग्राम से, इधर सुनना, 58 ग्राम जब जलता है, एक मोल जब जलता है, 58 ग्राम जब ब्यूटेन जलता है, ब्यूटेन से आपको कितनी एनर्जी मिलती है? 58 ग्राम ब्यूटेन कितनी एनर्जी देता है, कितनी एनर्जी देता है आपको? Minus two six five eight kilo joule energy देता है। ये 11.2 केजी दिया है, तो 11.2 ग्राम में कन्वर्ट करना है तो 1000 से मल्टीप्लाई कर दिया। इतने ग्राम ब्यूटेन कितनी एनर्जी देगा बताइए, इतने ग्राम ब्यूटेन कितनी एनर्जी देगा? यूनिटरी मेथड लगा दी। एक चॉकलेट अगर 5 रुपए में आती है तो इतनी चॉकलेट कितने रुपए में आएंगी? तो 58 ग्राम ब्यूटेन इतनी एनर्जी दे रहा है तो इतनी कितनी देगा एनर्जी? तो देखते हैं यूनिटरी मेथड, सेकंड और थर्ड क्वांटिटी मल्टीप्लाई होती है, 2658 into eleven point two into into thousand divide by 58। चलो जी, बड़ा लंबा कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन की दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं, कैलकुलेशन से ना हम डरेंगे ना घबराएंगे। 2658 इंटू 11.2 इंटू हजार, ये आ गया आपका two nine seven six nine six double zero divide by fifty eight, ये आ गया आपका divide by 58, 513268.9। ठीक है, आपके 58 ग्राम से इतनी एनर्जी मिलती है। और अगर आपका 1500 किलो जूल का कंजम्पशन डेली है, कंजम्पशन डेली है, तो ये सिलेंडर कितने दिन चलेगा? अगर आपके 1500, 15,000 किलो जूल का कंजम्पशन डेली है तो सिलेंडर कितने दिन चलेगा? कुछ नहीं, फिर तो सिलेंडर कितने दिन चलेगा, सिलेंडर कितने दिन चलेगा अगर आपको पता करना है कितने दिन चलेगा, आपको पता करना है कितने दिन चलेगा, तो जो टोटल एनर्जी आपकी आ रही है, ये जो एनर्जी आपकी आ रही है 513268.9, इसको डिवाइड कर दो 15,000 से, इसको डिवाइड कर दो 15,000 से, आपको पता चल जाएगा आपका सिलेंडर कितने दिन चलेगा। इसको डिवाइड कर दिया अपन ने 15,000 से, तो ये करीब चौंतीस दिन चलेगा। कितने दिन चलेगा? चौंतीस डे चलेगा। ये आ गया आपका आंसर। मजा आया क्वेश्चन में? कमेंट सेक्शन में बताना, मजा आया क्वेश्चन में? यस सर आया तो होगा। ये टोटल एनर्जी थी, उसको डिवाइड कर दिया कि एक दिन में कितनी मिल रही है, आपको पता चल जाएगा कि ये सिलेंडर कितने दिन चलेगा। ठीक है, क्योंकि आपकी टोटल गैस कितनी भरी हुई है, कितनी गैस भरी हुई है आपकी, इतनी गैस भरी हुई है, ठीक है, और एक दिन में इतने का आप क्या ले रहे हैं, यूज कर रहे हैं, तो इतनी गैस कितने दिन चलेगी, चौंतीस दिन चलेगी। क्लियर है? ये थी अपनी एंथैल्पी ऑफ कंबशन और उससे रिलेटेड क्वेश्चन। काफी सिंपल टॉपिक है, लेकिन वैरायटी का भी काफी कवर करी मैंने। अभी तो मैं सिर्फ टॉपिक सिंपल सिंपल टॉपिक पकड़ते हुए चल रहा हूं, सिंगल सिंगल टॉपिक। जैसे हमारी Magnet Brains की यूएसपी ही यही है कि एनसीईआरटी के सिंगल टॉपिक को डिटेल में लेके चलते हैं, फिर कंबाइन क्वेश्चन करेंगे अपन, फिर कंबाइन क्वेश्चन करेंगे, लेकिन मैं फिर भी क्वेश्चन आपको डिटेल में कराते हुए चल रहा हूं सारी कहानी। नीट और जेई में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो यहां पे अपनी क्या कहानी खत्म हुई, तो फॉर्मेशन क्या होता था, जब आप एक मोल का, एक मोल सब्सटेंस का फॉर्मेशन किससे करते थे, उसके एलिमेंट से करते थे जिसमें एलिमेंट मोस्ट स्टेबल स्टेट में होते थे, तो उसे हम कहते थे एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन। और इस केस में एंथैल्पी कैसे निकालते थे किसी भी रिएक्शन के लिए, प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट। दूसरी हमने बात करी थी एंथैल्पी ऑफ कंबशन के बारे में। एंथैल्पी ऑफ कंबशन क्या था, जब आप एक मोल को जलाते थे, एक मोल सब्सटेंस का कंप्लीट कंबशन करते थे एयर की प्रेजेंस में, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, ठीक है, तो उसे हम कहते थे एंथैल्पी ऑफ कंबशन। और एंथैल्पी ऑफ कंबशन कैसे निकालते थे, enthalpy of combustion of reactant minus product. आज जो हम बात करने वाले हैं, आज जो हम बात करने वाले हैं, आज हम बात करने वाले हैं किसके बारे में, enthalpy of atomization and bond energy and bond dissociation energy. मैंने बहुत सारी चीजें देखी, बच्चों को इसमें बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है कि यार एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन क्या है, बॉन्ड एनर्जी क्या है, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी क्या है, क्या ये सारी चीजें सेम है, bond energy bond dissociation energy same है, एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन सेम है। एक स्लाइटली डिफरेंस है बस इसमें, एक स्लाइट डिफरेंस है, बाकी सारी चीजें सेम है। तो टेंशन लेने की बात नहीं है, मैं आपके सामने खड़ा हूं फुल एनर्जी फुल जोश के साथ इस कहानी को इतने सिंपलेस्ट तरीके से समझाऊंगा कि आज के बाद कभी दिक्कत नहीं होगी। तो निकालिए अपनी कॉपी, निकालिए अपना पेन, हेडिंग डालिए enthalpy of atomization, bond dissociation energy and bond energy, और शुरू हो जाइए मेरे संग। पहले बात करते हैं एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन के बारे में। नाम में ही छुपा है कि आपके पास कोई सब्सटेंस है, कोई सब्सटेंस है, एक मोल सब्सटेंस है, उसको आप अपने गैसियस एटम में कन्वर्ट कर दो। जो भी एक मोल सब्सटेंस है उसको आप अपने गैसियस एटम में कन्वर्ट कर दो, तो इस दौरान जो आपको एंथैल्पी चेंज देखने मिलेगा वो आपको देखने मिलेगा एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन। तो मैं क्या बोल रहा हूं, what is enthalpy of atomization, समझते चलना। जब एक मोल गिवन सब्सटेंस को, जब एक मोल गिवन सब्सटेंस को डिसोसिएट करेंगे हम उसके किसमें, गैसियस एटम में, किसमें, गैसियस एटम में, तब जो आपको एंथैल्पी चेंज देखने मिलेगा वो मिलेगा enthalpy of atomization. For example मैंने मीथेन लिया, मीथेन लिया, अब मीथेन को मैंने डिसोसिएट करा कार्बन गैसियस में और चार हाइड्रोजन गैसियस में। किसमें कन्वर्ट कर रहे हैं हम एक मोल सब्सटेंस को उसके गैसियस एटम में, याद रखिएगा गैसियस एटम में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो उसे हम नाम देते हैं एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन। चलिए मैंने C six H six benzene लिया, कार्बन गैसियस में और सिक्स हाइड्रोजन गैसियस, गैसियस एटम में कन्वर्ट करा, तो उसे अपन ने क्या नाम दिया, एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन नाम दिया। C C L four carbon tetrachloride ले लिया मैंने, उसे मैंने कन्वर्ट करा कार्बन गैसियस में और फोर क्लोरीन गैसियस में, तो उसे एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन नाम दिया। एच टू ओ है, उसको कन्वर्ट करा हमने दो हाइड्रोजन गैसियस एटम में और ऑक्सीजन गैसियस एटम में, तो जो एंथैल्पी चेंज अपने को देखने मिला वो कहलाता है एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन। क्लोरीन है, क्लोरीन है, क्लोरीन को मैंने गैसियस एटम में कन्वर्ट कर दिया, तो ये कहलाता है एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन। ठीक है, कार्बन सॉलिड है, अब देखिएगा सर ये तो कार्बन सॉलिड है, यस कार्बन सॉलिड को भी अगर आप कार्बन गैसियस में कन्वर्ट करोगे, सॉलिड से सीधे गैस बनाओगे, तो इसे भी हम कहेंगे एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन। आपके पास सोडियम सॉलिड है, सोडियम सॉलिड है, सोडियम सॉलिड को अगर आपने कन्वर्ट कर दिया सोडियम गैसियस में, तो ये भी कहलाएगा एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन। अब यहां पे इंटरेस्टिंग बात क्या है सर, सॉलिड को गैस में कन्वर्ट करना तो हमारा एंथैल्पी ऑफ, सीधे सॉलिड को अगर हम गैस में कन्वर्ट कर रहे हैं वो तो एंथैल्पी ऑफ सब्लिमेशन कहलाता है। याद रखिएगा, अगर सॉलिड को सीधे गैस में कन्वर्ट कर दिया जाए, सॉलिड से सीधे गैस बने, तो उसे हम कहते हैं एंथैल्पी ऑफ सब्लिमेशन। यहां एंथैल्पी ऑफ सब्लिमेशन किसके बराबर होगा, एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन के बराबर होगा। किसके बराबर होगा, एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन के बराबर होगा। बोलो क्लियर है, बोलो क्लियर है, आप समझ गए what is enthalpy of atomization. कोई भी एक मोल आपने सब्सटेंस लिया, अगर उसे आप गैसियस एटम में कन्वर्ट कर देंगे तो उसे नाम दिया जाता है एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन। ठीक है, एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन की कहानी क्लियर हुई। पहले नोट डाउन करें इसे, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। पहले इसे नोट डाउन करें, फिर अपन आगे बढ़ते हैं इस कहानी को। कर लिया नोट डाउन, चलो अब बात करता हूं मैं बॉन्ड एनर्जी और बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी के बारे में। समझिएगा, कभी भी बॉन्ड एनर्जी और बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी टर्म आता है तो लोग एक चीज बोल देते हैं कि हाँ भैया बॉन्ड के बनने में लगने वाली एनर्जी, या बॉन्ड जब टूटा तो बॉन्ड जब टूटा तो निकली वाली एनर्जी बॉन्ड एनर्जी कहलाती है। कुछ लोग इसी को बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी कह देते हैं। लोग क्लियर नहीं होते हैं कि बॉन्ड एनर्जी क्या चीज है, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी क्या चीज है, बॉन्ड एनर्जी क्या चीज है, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी क्या चीज है। अब मैं आपको क्लियर करता हूं, समझिएगा। बॉन्ड एनर्जी कभी भी डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल के लिए ली जाती है।
लॉजिक सुनना, बॉन्ड एनर्जी जो टर्म होता है, बॉन्ड एनर्जी जो टर्म होता है, हम हमेशा डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल के लिए यूज करते हैं, डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल के लिए यूज करते हैं। वो या तो होमो एटॉमिक हो सकते हैं या वो हेट्रो एटॉमिक हो सकते हैं। कैसे हो सकते हैं? वो या तो होमो एटॉमिक हो सकते हैं या वो ये तो या तो हेट्रो एटॉमिक हो सकते हैं। चलिए ठीक है, क्या है ये? It is the energy required, या तो कोई आपको energy required to dissociate one mole of bond, one mole of bond, वो या तो सिंगल बॉन्ड हो सकता है, वो या तो सिंगल बॉन्ड हो सकता है, वो या तो सिंगल बॉन्ड हो सकता है, वो या तो डबल बॉन्ड हो सकता है, वो या तो ट्रिपल बॉन्ड हो सकता है। तो इतनी energy, the amount of energy required to dissociate one mole of bond, to dissociate one mole of bond between two atom of diatomic molecule, between two atom of a diatomic molecule. या दूसरे टर्म में मैं कह दूं, क्या बोला? एनर्जी रिक्वायर्ड, एनर्जी रिक्वायर्ड, देखना, energy required to dissociate, to dissociate one mole of bond. देखिए आपने energy required to dissociate one mole of bond, ये हाइड्रोजन हाइड्रोजन था, इसके बीच का बॉन्ड को आपने तोड़ा, ठीक है, तो जो एनर्जी लगी वो क्या कहलाएगी? आपकी बॉन्ड एनर्जी कहलाएगी। या दूसरे टर्म में हम कहें, in other words it is the energy released, it is the energy released when one mole of such bond is formed. जब एक मोल बॉन्ड फॉर्म होगा इन अ डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल, मतलब एक मोल बॉन्ड बना या एक मोल बॉन्ड टूटा, एक मोल बॉन्ड टूटा, तो जो एनर्जी रिलीज्ड हो या रिक्वायर्ड हो उसे हम नाम देते हैं बॉन्ड एनर्जी। उसे हम क्या नाम देते हैं? बॉन्ड एनर्जी नाम देते हैं। जैसे यहां पे देखिए, यहां पे देखिए, जब दो एटम आपस में मिले, in other words energy release, जब दो एटम आपस में मिले और एक मोल बॉन्ड बन गया, एक मोल बॉन्ड बन गया, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन के बीच एक मोल बॉन्ड का फॉर्मेशन हो गया, एक मोल बॉन्ड का फॉर्मेशन हो गया, तो उसे हम क्या बोलेंगे? उसे हम क्या बोलेंगे जी? उसे हम क्या बोलेंगे? बॉन्ड एनर्जी बोलेंगे। उसे हम क्या बोलेंगे? बॉन्ड एनर्जी बोलेंगे। या आपका हाइड्रोजन एटम था, ये हाइड्रोजन था, ये टूट गया, ये टूट गया, तो इसे क्या नाम देंगे? बॉन्ड एनर्जी नाम देंगे। बोलो क्लियर है? इनके बीच के बॉन्ड को तोड़ने के लिए लगने वाली एनर्जी या एक मोल बॉन्ड बनाने के लिए लगने वाली एनर्जी क्या कहलाती है? Bond energy. लेकिन बॉन्ड एनर्जी हमेशा किसके बीच, किसके लिए होती है? डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल के लिए होती है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए मैंने हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन है, ठीक है, इसको तोड़ा किसमें? हाइड्रोजन प्लस हाइड्रोजन में। ये हाइड्रोजन था, इनके बीच में ये जो बॉन्ड था मैंने इसको तोड़ दिया हाइड्रोजन और हाइड्रोजन में, तो यहां मुझे बॉन्ड बॉन्ड एनर्जी देनी पड़ेगी। जैसे तो जो एनर्जी मुझे लगी इस बॉन्ड को तोड़ने में, जैसे मुझे लगती है 436 किलो जूल, कितनी लगती है? 436 किलो जूल, तो एनर्जी मुझे लग रही है, तो ये होगी एंडोथर्मिक। ये कैसी होगी? एंडोथर्मिक। लेकिन यही मैं बोलूं, यही मैं बोलूं कि ये H प्लस H मिलके क्या बना दे, H2 बना दे, H2 बना दे, एक मोल बॉन्ड का फॉर्मेशन हो जाए, तो इस दौरान जो एनर्जी निकली, इस दौरान जो एनर्जी निकली 436 किलो जूल, वो क्या हो जाएगी, जो एनर्जी निकली वो क्या कहलाएगी, बॉन्ड एनर्जी कहलाएगी। वो क्या कहलाएगी, बॉन्ड एनर्जी कहलाएगी। क्लियर है? क्लियर है? तो बॉन्ड एनर्जी का कॉन्सेप्ट क्लियर है। ये डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल के लिए यूज होती है, ठीक है। किसके लिए यूज होती है? डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल के लिए। लेकिन बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी, जब एटॉमिसिटी दो से ज्यादा हो, जब एटॉमिसिटी दो से ज्यादा हो, दो से ज्यादा हो, तो उसे हम नाम देते हैं बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी। मान लीजिए, ध्यान दीजिएगा, मेरे पास ये H है, O है, ये H है। एटॉमिसिटी कितने से ज्यादा है? एक, दो, तीन। एटॉमिसिटी कितनी हो गई? तीन से ज्यादा। अब इस बॉन्ड को तोड़ने में, इस बॉन्ड को तोड़ने में समझना, लगने वाली, जैसे कैसे टूटेगा ये बॉन्ड, मान लीजिए पहले ये बॉन्ड टूटा, पहले ये बॉन्ड टूटा, पहले ये बॉन्ड टूटा, और क्या बना आपका OH, फिर ये बॉन्ड टूटा, फिर ये बॉन्ड टूटा। मतलब सर पहले ये बॉन्ड टूटा तो मान लीजिए एनर्जी लग रही थी, पहले ये बॉन्ड टूटा तो एनर्जी लग रही थी एक्स, और ये बॉन्ड टूटा तो एनर्जी लग रही है वाई। दोनों सेम नहीं होंगी, समझना। ये OH बॉन्ड की एनर्जी और ये OH बॉन्ड की एनर्जी सेम नहीं होंगी। पहले ये बॉन्ड टूटा, फिर बाद में ये बॉन्ड टूटा। तो हम इस केस में एवरेज निकालते हैं x plus y by two, x plus y by two, ये आपको देगा bond dissociation energy, bond dissociation energy या मीन बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी। जैसे मीथेन है, मीथेन है, मान लीजिए ये मेरा मीथेन है, मीथेन है, ठीक है। पहले ये बॉन्ड टूटा, पहले ये टूटा तो सी एच थ्री बचा, फिर ये टूटा, फिर ये टूटा, फिर ये टूटा, चार बॉन्ड टूट रहे हैं, चार सी एच बॉन्ड टूट रहे हैं, चार सी एच बॉन्ड। मान लीजिए एक में एक्स है, एक में वाई है, एक में जेड है, एक में पी है, मान लीजिए एंथैल्पी चारों बॉन्ड को तोड़ने में। तो भैया चारों का एवरेज जब आप निकालोगे तो ये आपको देगा बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी। क्या देगा? Bond dissociation enthalpy. Bond energy किसके लिए हमेशा यूज होती है? बॉन्ड एनर्जी हमेशा यूज होती है अपने डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल के लिए। लेकिन बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी या एवरेज बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी किसके लिए यूज होती है? किसके लिए? पॉली एटॉमिक मॉलिक्यूल के लिए यूज होती है, जिनकी एटॉमिसिटी दो से ज्यादा होती है उनके लिए यूज होती है। क्लियर है? आइए यहां तक, आइए यहां तक। लेकिन अगर आज के बाद आपको bond energy, bond dissociation energy पे क्वेश्चन आए तो आप ये मान के चले ना, हाँ चीजें सेम है, क्वेश्चन करने में दिक्कत नहीं होगी। लेकिन ये जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो मैंने आपके सामने क्लियर कर दिए, ये जो बेसिक कॉन्सेप्ट थे मैंने आपके सामने क्लियर कर दिए। बढ़ जाऊं आगे, बढ़ जाऊं आगे। चलो जी नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की बात करते हैं। उतार लो, उतार लो। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की बात करते हैं अपन, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की बात करते हैं। ध्यान दीजिएगा, एप्लीकेशन ऑफ बॉन्ड एनर्जी क्या है समझना। In the determination of heat of reaction हीट ऑफ रिएक्शन और एंथैल्पी। अगर आपको हीट ऑफ रिएक्शन निकालना है या एंथैल्पी निकालना है तो आप किसका यूज कर सकते हैं, बॉन्ड एनर्जी का यूज कर सकते हैं। मान लीजिए कोई रिएक्शन है जिसमें बॉन्ड टूट रहे हैं तो उस रिएक्शन की एंथैल्पी निकालना है, तो इस केस में हम क्या बोलेंगे, हीट ऑफ रिएक्शन किसके बराबर होती है, sum of bond dissociation energy of reactant, याद रखना reactant minus sum of bond dissociation enthalpy of product. क्या हमने एंथैल्पी ऑफ कंबशन में भी ऐसे ही बोला था कि enthalpy of combustion of reactant minus enthalpy of combustion of product? Yes sir बोला था। इस तरीके से भी आप हीट ऑफ रिएक्शन निकाल सकते हैं कि sum of bond dissociation enthalpy of reactant minus sum of bond dissociation enthalpy of product. Simple छोटा सा वीडियो है, कॉन्सेप्चुअल बेस्ड है, कॉन्सेप्ट बेस्ड है। आ जाइए कि bond dissociation enthalpy reactant minus product होती है, रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट होती है। एक आध क्वेश्चन करवाऊं तो कहानी क्लियर होगी, एक आध क्वेश्चन कराऊं तो कहानी क्लियर होगी। लिखा इतना पहले, एक आध क्वेश्चन कराता हूं कहानी ज्यादा क्लियर होगी। चलिए देखिएगा, देखिएगा अगला क्वेश्चन है अपने पास, the bond dissociation energies of H2Cl2 HCl are 104, 58, 103 kilo calorie per mole given, दी हुई है, दी हुई है, ठीक है। तो कैलकुलेट करो enthalpy of formation of HCl। देखो आपको enthalpy of formation of HCl निकालना है, जिसका फॉर्मेशन पूछे एक मोल के लिए उसे राइट हैंड साइड लिखे, किससे बन रहा है ये H2 से बन रहा है, लेकिन एक है तो हाफ कर दिए, ठीक है। और किससे बन रहा है ये गैसियस स्टेट में होना चाहिए, और किससे बन रहा है Cl2 से बन रहा है, लेकिन एक Cl है तो इसको हाफ कर दिए, ये भी गैसियस हो गया, ये आपका हो गया, ये आपका हो गया आपका HCl कैसे बनेगा, ये एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन अपने को निकालना निकालना है। और क्या दिया हुआ है आपको, bond dissociation energies of hydrogen chlorine HCl दी हुई है। चलिए कैसे निकालेंगे इस केस में, अगर हमें एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन निकालना है या एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन निकालना है तो हम कैसे निकाल सकते हैं, bond dissociation energy of reactant minus bond dissociation energy of product. Reactant कौन कौन है, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के लिए कितनी दी हुई है हाइड्रोजन, एंथैल्पी ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है, लेकिन हमें आधा मोल चाहिए तो हाफ प्लस प्लस और किसके लिए chlorine, chlorine enthalpy of chlorine, लेकिन हमें आधे मोल के लिए चाहिए तो half minus bond dissociation enthalpy of HCl। Hydrogen के लिए कितनी है 104/2 प्लस क्लोरीन के लिए कितनी है 58/2, 58/2 माइनस HCl के लिए कितनी दी है 103। चलो ये 50, 104/2 अपन ने करे कितना आया, ये आया 52, ये कितना आ गया अपना 29 माइनस 103, माइनस 103। चलिए कितना आएगा एक बार कैलकुलेट करके देख लेते हैं अपन। 52, 50, 60, 70, 80, 81, देख लीजिए 81 माइनस 103, 81 सही है ना, यस, 81 माइनस 103, ये आ गया minus twenty two, minus twenty two kilo calorie. This is enthalpy of formation of HCl, this is enthalpy of formation of HCl। अगर क्वेश्चन पूछे जाएं तो हमें ऐसे करना है, this is enthalpy of formation of HCl। Clear है? अच्छा क्वेश्चन था। चलिए अब कुछ और एंथैल्पीज के बारे में अपन बात करते हैं, और कुछ एंथैल्पीज के बारे में अपन बात करते हैं। चलिए जी, एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन क्या होता है? एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन क्या होता है? जब आप एक मोल सब्सटेंस को, एक मोल सब्सटेंस को उसके मेल्टिंग पॉइंट पे ले जाके उसे लिक्विड में कन्वर्ट कर दें, जब एक मोल सब्सटेंस को, जब एक मोल सब्सटेंस को आप उसके मेल्टिंग पॉइंट पे ले जाके लिक्विड में कन्वर्ट कर दें, तो उस समय जो हीट रिक्वायर होती है उसे नाम दिया जाता है एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन। जैसे H2S है, ठीक है, सॉलिड है, सॉलिड को आपने लिक्विड में कन्वर्ट करा तो उसे नाम देंगे एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन। क्या नाम देंगे? Enthalpy of fusion. Similarly enthalpy of vaporisation क्या होता है? वेपराइजेशन क्या होता है? एक मोल सब्सटेंस है, समझना, लिक्विड सब्सटेंस है, उसको आपने गैसियस सब्सटेंस में कन्वर्ट करा। Heat required to convert one mole of a liquid substance to, uh, to its boiling point into vapour. आपने वाटर लिक्विड था उसको आपने वाटर गैसियस में कन्वर्ट कर दिया, उसके बॉइलिंग पॉइंट पे तो जो एंथैल्पी की जरूरत होगी वो होगी एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन। क्या होगी? Enthalpy of vaporisation. और जैसे अभी मैंने बताया था एंथैल्पी ऑफ सब्लिमेशन के बारे में, एंथैल्पी ऑफ सब्लिमेशन कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है। जब एक मोल सब्सटेंस है आपके पास, क्या है, एक मोल सब्सटेंस है, कैसा सब्सटेंस है, सॉलिड सब्सटेंस है, उसको आपने किस में कन्वर्ट कर दिया, सॉलिड को सीधे वेपर में कन्वर्ट कर दिया। किस में कन्वर्ट कर दिया, सॉलिड को सीधे वेपर में कन्वर्ट कर दिया, तो वो जो एंथैल्पी रिक्वायर होगी वो कहलाएगी आपकी एंथैल्पी ऑफ सब्लिमेशन। तो बोलो फ्यूजन क्या है? फ्यूजन क्या है? सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करना। फ्यूजन क्या है? आपके पास कोई सॉलिड है, उसको लिक्विड में, बर्फ को पिघला दो, बर्फ को पिघला दो, वो क्या कहलाएगी? Enthalpy of fusion. Enthalpy of vaporisation क्या? ये टर्म क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत हेल्प करेंगे। एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन क्या है? पानी है, पानी को भाप बना दो, पानी को भाप बना दो, कहलाएगी एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन। सब्लिमेशन क्या है? सब्लिमेशन क्या है? कोई सॉलिड है, सॉलिड को लिक्विड में ना कन्वर्ट करके सीधे सॉलिड से गैस बना दें, वो कहलाएगी एंथैल्पी ऑफ सब्लिमेशन। कोई दिक्कत? चलो एक और टर्म यूज होता है lattice energy. Lattice energy, lattice energy कुछ और नहीं होता, इसके बारे में मैंने आपको केमिकल बॉन्डिंग में डिटेल में पढ़ाया हुआ है, लेकिन thermodynamics में इन टर्म्स का यूज होगा तो समझिएगा। जब एक मोल कंपाउंड, जब एक मोल कंपाउंड फॉर्म होगा उसके गैसियस कैटायन और गैसियस एनायन से, तो जो अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज्ड होती है, तो जो अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज्ड होती है उसे हम कहते हैं लैटाइस एनर्जी, उसे हम कहते हैं लैटाइस एनर्जी।
तो हमने इसी के साथ डिफरेंट डिफरेंट टाइप की एंथैल्पीज में क्या-क्या खत्म कर दिया, हमने खत्म कर दिया एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन जो पहली क्लास में देखा था, फिर हमने, अ, खत्म कर दिया एंथैल्पी ऑफ कंबशन जो दूसरी क्लास में देखा था, फिर हमने किसको खत्म कर दिया, enthalpy of, uh, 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 enthalpy of atomization जो आज की क्लास में देखा। बॉन्ड एनर्जी क्या है, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी क्या है, एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन क्या है, एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन क्या है, सब्लिमेशन क्या है, लैटिस एनर्जी क्या है। आई होप ये जो बेसिक कॉन्सेप्ट आपके चल रहे हैं ये बहुत क्लियर होते जा रहे होंगे। जल्द ही इन पे बेस जैसे जैसे क्वेश्चन डिटेल क्वेश्चन होंगे वो मैं आपके सामने अगली क्लास में लेके आऊंगा और एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन लेके आऊंगा। तो देखिए आज की कहानी अपनी खत्म होती है, यहां पे करते हैं अपन। सबसे पहले एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन क्या होती है, change in enthalpy, change in enthalpy. जब वन ग्राम इक्विवेलेंट, जब आपने वन ग्राम इक्विवेलेंट कोई एसिड लिया, ठीक है, उसे न्यूट्रलाइज करा आपने वन ग्राम इक्विवेलेंट किसके थ्रू, बेस के थ्रू, इन डाइल्यूट सॉल्यूशन, तो जो एंथैल्पी चेंज हुआ उसे कहते हैं एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन, ठीक है। और एक चीज यहां पे ये जो बात करने अपन जा रहे हैं एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन, अगर आपने न्यूट्रलाइजेशन क्या है, मैंने कहा कि भैया चेंज इन एंथैल्पी जब आपने एक ग्राम इक्विवेलेंट एसिड और एक ग्राम इक्विवेलेंट बेस लिया, लेकिन मैं क्या बोल रहा हूं, एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन जिसे डेल एच और एन मतलब न्यूट्रलाइजेशन, ठीक है, इससे रिप्रेजेंट करते हैं। आपने स्ट्रॉन्ग एसिड लिया, ध्यान देने वाली बात, स्ट्रॉन्ग एसिड है, हाँ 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 स्ट्रॉन्ग एसिड है, और अगर आपने स्ट्रॉन्ग बेस लिया, स्ट्रॉन्ग बेस लिया तो ये कैसी होती है, कांस्टेंट होती है। ये कैसे होती है, कांस्टेंट होती है। कितनी वैल्यू होती है वो, कितनी वैल्यू होती है अगर स्ट्रॉन्ग एसिड वन ग्राम इक्विवेलेंट और स्ट्रॉन्ग बेस वन ग्राम इक्विवेलेंट लिया और आप कह रहे हैं कि वो वैल्यू कांस्टेंट होती है, बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है। ये वैल्यू तो टिप पे याद रखना, वो वैल्यू आती है आपकी minus thirteen point seven kilo calorie per mole. कितनी, minus thirteen point seven kilo calorie per mole. और अगर इसे आप जूल के फॉर्म में लिखेंगे तो minus fifty seven point one kilo joule per mole. बोलो कितना, minus thirteen point seven kilo calorie per mole. मतलब क्या बता रहा है कि जब आप स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस को मिक्स करेंगे, न्यूट्रलाइजेशन करेंगे, तो एंथैल्पी या एनर्जी निकलेगी, हीट निकलेगी, इसीलिए इसे निगेटिव लिया जा रहा है। क्लियर है? ये कैलोरी के टर्म में याद रखना, minus thirteen point seven kilo calorie per mole के लिए और minus fifty seven point one kilo joule per mole के लिए, याद रहेगा। ठीक है सर। चलिए, अगर मैंने एक या दूसरे टर्म में मैं बोलूं स्ट्रॉन्ग एसिड है, फॉर एग्जांपल मैंने लिया HCl, स्ट्रॉन्ग बेस है मैंने लिया NaOH। एसिड जो होता है, एसिड का काम होता है हाइड्रोजन आयन देना, हाइड्रोजन आयन देना, ठीक है, और बेस का काम होता है OH आयन देना, बेस का काम होता है OH आयन देना। एक्चुअल में अगर मैं बात करूं तो जो एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन है, अगर आपने एक ग्राम इक्विवेलेंट हाइड्रोजन आयन, समझना, या एक ग्राम इक्विवेलेंट OH आयन दोनों को मिक्स करा तो आपको जो एंथैल्पी चेंज देखने मिला वो minus thirteen point seven kilo calorie per mole या minus fifty seven point one kilo joule per mole. किसके लिए? स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस के लिए कांस्टेंट है, ठीक है। स्ट्रॉन्ग एसिड हाइड्रोजन आयन देगा, स्ट्रॉन्ग बेस OH आयन देगा।
ये कांस्टेंट है स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस के लिए, ठीक है, क्योंकि जो स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस होते हैं वो हंड्रेड परसेंट डिसोसिएट होते हैं। लेकिन अगर आपने स्ट्रॉन्ग एसिड के साथ मान लीजिए वीक बेस मिला दिया, अब वीक बेस तो भैया हंड्रेड परसेंट आयोनाइज नहीं होता, पता है ना, हंड्रेड परसेंट आयोनाइज नहीं होता, तो ये जो वैल्यू आएगी वो थोड़ी कम हो जाएगी। मान लीजिए माइनस थर्टीन पॉइंट टू हो जाएगी, माइनस थर्टीन पॉइंट वन हो जाएगी, माइनस फिफ्टी सेवन पॉइंट वन से ये भी घट जाएगी। वजह क्या है? जो आप वीक स्ट्रॉन्ग एसिड के साथ वीक बेस ले रहे हैं या जो भी वीक पार्ट ले रहे हैं आप, ठीक है, उसके डिसोसिएशन में, उसको तोड़ने में कुछ एनर्जी खर्च हो जाती है, इसीलिए उस केस में ये आपको एनर्जी कम देखने मिलेगी या एंथैल्पी आपको कम देखने मिलेगी। पहले इतना नोट डाउन करो, हर कहानी को डिटेल में समझेंगे। बहुत सिंपल टॉपिक है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है इस टॉपिक में। पहले इसे नोट डाउन करिए आप। करा आपने, कर लिया। चलिए तो बात करते हैं अगली कहानी की। अगली कहानी की बात करते हैं द कांस्टेंट वैल्यू. सुनना जी, ये जो कांस्टेंट वैल्यू आ रही, अगर मैं इसे एक्सप्रेस करने की कोशिश करूं, ये जो कांस्टेंट वाली वैल्यू आ रही उसे एक्सप्रेस करने की कोशिश करूं, तो it is explained with the help of theory of ionization. हम किस थ्योरी के बेसिस पे समझा सकते हैं इसको? थ्योरी ऑफ आयोनाइजेशन के बेसिस पे समझा सकते हैं। थोड़ा डेप्थ में जा रहा हूं कहानी के। आप बात कर रहे हैं कि वैल्यू कांस्टेंट आ रही है तो क्यों कांस्टेंट आ रही है, इसे आप थ्योरी ऑफ आयोनाइजेशन के बेसिस पे समझा सकते हैं। आप बोथ एसिड या बोथ बोथ एसिड, बोथ एसिड दो बार आ गया, बोथ एसिड या बोथ बेस की बात करें, बोथ एसिड एंड बेस की बात करें, are present in aqueous solution, दोनों के दोनों एक्वस सॉल्यूशन में प्रेजेंट है। और किस फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं? In the form of ion. और जब उन्हें मिक्स किया जाता है तो मान लीजिए एक एग्जांपल के तौर पे मैंने आपको रिएक्शन दी हुई है, आपके जो भी एसिड और बेस हैं सॉल्यूशन में प्रेजेंट है और दोनों को मिक्स किया जा रहा है तो ये रिएक्शन होगी। जैसे मान लीजिए स्ट्रॉन्ग एसिड है, H पॉजिटिव A निगेटिव, ये उसका हाइड्रोजन प्रोटॉन डोनर है एसिड, और स्ट्रॉन्ग बेस है B positive OH negative. आप ये दोनों मिले, ये दोनों मिले, H और OH और A निगेटिव और B पॉजिटिव और वाटर का फॉर्मेशन हुआ। एंथैल्पी चेंज कितना आया? Minus fifty seven point one kilo joule per mole. लेकिन सर आप बोल रहे हैं कि इसे हम थ्योरी ऑफ आयोनाइजेशन के बेसिस पे समझा सकते हैं, कैसे? बेटा अगर मैं ये कहूं कि मैं दोनों आयन को कैंसिल कर दूं, ये ए पॉजिटिव और बी निगेटिव को मैंने कैंसिल कर दिया, तो आप एक बात नोटिस कर पा रहे हैं कि सर ये तो कुछ और नहीं कि enthalpy of formation of water है, कि कैंसलिंग द आयन, अगर हमने दोनों आयन को कैंसिल करा which are common on both the side, तो आपको क्या मिला? H positive OH negative convert हो रहा है H2O में, कन्वर्ट हो रहा है H2O में, तो एंथैल्पी आपको minus fifty seven point one kilo joule देखने मिल रही है।
मतलब क्या मैं बोल सकता हूं, thus the heat of neutralization, heat of neutralization strong acid और स्ट्रॉन्ग बेस के केस में, स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस के केस में कुछ और नहीं, enthalpy of formation of water है, किसकी वजह से, H पॉजिटिव और OH निगेटिव की वजह से। ये एक बार एम्स में क्वेश्चन पूछा गया है और BHU में क्वेश्चन पूछा गया है। आजकल तो ये सब एक साथ होने लगे हैं कि भैया नहीं तो कभी ये क्वेश्चन पूछा गया था कि एम्स में और BHU में। तो जो एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन है स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस के केस में, वो कुछ और नहीं enthalpy of formation of water ही है। अभी मैं सिर्फ स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस की बात कर रहा हूं, जो 100% डिसोसिएट होते हैं अपने आयन में, जो 100% डिसोसिएट होते हैं आयन में, उस केस में ये वैल्यू फिक्स होगी, उतारिए इसे। उस केस में ये वैल्यू फिक्स होगी, उतारिए इसे। उस केस में ये वैल्यू फिक्स होगी, उतारिए इसे। चलिए नेक्स्ट कहानी की बात करें, नेक्स्ट कहानी की बात करें। नेक्स्ट कहानी है अपनी, लेकिन अगर बात कर लें वीक एसिड की, किसकी बात कर लें, वीक एसिड की और वीक बेस की, या मैं स्ट्रॉन्ग एसिड के साथ वीक बेस मिला दें या वीक एसिड के साथ स्ट्रॉन्ग बेस मिला दें, तो जो एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन होगी अब वो less than minus thirteen point seven kilo calorie per mole, उससे कम होगी। और, और मैं ये भी लिख सकता हूं less than, less than minus fifty seven point one kilo joule per mole से कम होगी। बोलो मैंने अभी तक क्या आपको कहानी बताई? सर अभी तक की कहानी का कंक्लूजन ये है, हम अगर एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन की बात कर रहे हैं तो minus thirteen point seven kilo calorie per mole या minus fifty seven point one kilo joule per mole strong acid और स्ट्रॉन्ग बेस के लिए होती है। लेकिन कोई भी वीक पार्ट आ गया तो ये वैल्यू इससे कम होगी, क्योंकि ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अंडरलाइन मार्क करना, जैसे कि मैं हरे पेन से कर रहा हूं। कुछ अमाउंट ऑफ एंथैल्पी, क्योंकि कुछ अमाउंट ऑफ एंथैल्पी, ये जो एंथैल्पी थी इसमें से कुछ अमाउंट ऑफ एंथैल्पी उन एसिड के आयोनाइजेशन या डिसोसिएशन में चली जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट, आपसे रीजनिंग पूछा जाएगा, आजकल जमाना चल रहा है ट्रेंडिंग, ट्रेंडिंग यही है, क्वेश्चन कैसे पूछे जा रहे हैं। ये एंथैल्पी अगर कम आ रही है, किसी वीक पार्ट अगर आपको दिख रहा है, तो उसके आयोनाइजेशन में या डिसोसिएशन में खर्च होगी ये एनर्जी, ठीक है। जैसे मैं एक, एक आधा एग्जांपल लूं, एक आधा एग्जांपल लूं, कोई भी आप एसिड उठा लो, ठीक है। मैंने HCl उठाया, NaOH उठाया, ठीक है, ठीक है, मैंने HNO3 उठाया, KOH उठाया, ठीक है। आप देखिए इस केस में भी एंथैल्पी, ये भी स्ट्रॉन्ग एसिड है, स्ट्रॉन्ग एसिड है और ये भी स्ट्रॉन्ग बेस है। इस केस में enthalpy minus thirteen point seven kilo calorie per mole, kilo calorie per mole per mole, या, या minus fifty seven point one, fifty seven point one kilo joule per mole, ये देखने मिलेगी। चाहे आप इसे उठा लो, स्ट्रॉन्ग एसिड है HNO3, स्ट्रॉन्ग बेस है KOH, इसे उठा लो, इस केस में एंथैल्पी आपको minus thirteen point seven, minus thirteen point seven kilo calorie per mole, kilo calorie per mole, या minus fifty seven point one, fifty seven point one kilo joule per mole देखने मिलेगी। आप कुछ भी उठा लो, आपको एंथैल्पी चेंज सेम देखने मिलेगा।
आप कुछ भी उठा लो, आपको एंथैल्पी चेंज सेम देखने मिलेगा। ना डरना है ना घबराना है। आपसे क्वेश्चन भी कराऊंगा मैं, चिंता ना करिए, क्वेश्चन भी कराऊंगा, क्वेश्चन भी कराऊंगा। क्लियर है? क्लियर है? बढ़े आगे, बढ़ जाएं आगे। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट कहानी की बात करते हैं, नेक्स्ट कहानी की बात करते हैं। मेरे पास एक क्वेश्चन दिया हुआ है, समझना समझना, इस कहानी से बहुत सारी चीजें क्लियर होंगी। Enthalpy of neutralization of the reaction between, reaction between CH3COH and NaOH। Question समझना, आपने CH3COH लिया और आपने NaOH लिया। अगर आपको पता हो कोई भी ऑर्गेनिक एसिड वीक एसिड होता है, वीक एसिड होता है, और NaOH तो स्ट्रॉन्ग बेस है ही, स्ट्रॉन्ग बेस है ही। अगर आपने ये लिया तो आपको इस केस में क्या मिलेगा, CH3COONa मिलेगा, COONa मिलेगा, ठीक है, और आपको मिल गया H2O। इस केस में आपकी एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन आप देख पा रहे हैं minus thirteen point two kilo calorie per equivalent दी हुई है, किलो कैलोरी पर इक्विवेलेंट दी हुई है, ठीक है। And that of the reaction between, लेकिन आपने H2SO4 की बात करी, H2SO4 जो कि स्ट्रॉन्ग एसिड है, अच्छा खासा एसिड है, और आपने NaOH KOH की बात करी, KOH की बात करी जो कि स्ट्रॉन्ग बेस है। इस केस में तो सर हमें ना सोचना है, ना डरना है, ना घबराना है। इस केस में तो सर हमें एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन आपको मिल जाएगा K H S O four, K H S O four मान लीजिए, या चलो रिएक्शन छोड़ो। इस केस में हमें एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन सर हमें तो मिलेगा minus thirteen point seven kilo calorie per mole. ऐसा क्या है, पर मोल या पर इक्विवेलेंट देख लेते हैं। ऐसा क्या है, ऐसा क्या है इस केस में इतना आ रहा है। अब पूछ रहा है then the enthalpy of dissociation of C H three C O H. अब बताइए सर, इसकी वैल्यू इससे पॉइंट फाइव कम है, पॉइंट फाइव कम है, आप देख पा रहे हैं। मतलब ये तो स्ट्रॉन्ग पार्ट था, मतलब वीक था ये, इसके डिसोसिएशन में कुछ एनर्जी कम हुई, मतलब कुछ एनर्जी हमने खर्च करी, कुछ एनर्जी हमने खर्च करी। तो आपसे पूछ रहा है कितनी एनर्जी आपने खर्च करी, निकली नहीं, खर्च करी, तभी तो डिसोसिएट हुआ, खर्च कितनी करी। तो आपको अगर निकालना है enthalpy of dissociation, enthalpy of dissociation, तो भैया रेगुलर केसेस में आती है 13.7, अ, मैं सिर्फ वैल्यू ले रहा हूं, इस केस में आई 13.2, तो जो प्लस 0.5 किलो कैलोरी पर इक्विवेलेंट की एनर्जी है वो एंथैल्पी ऑफ डिसोसिएशन किसके डिसोसिएशन में, एसिटिक एसिड के डिसोसिएशन में चली गई, क्योंकि तुम कैसे थे, तुम कैसे थे, तुम वीक थे। आइए सिंपल क्वेश्चन, कान फटे, नींद खुली, जरूरी है। मैं ही सोते सोते पढ़ाऊंगा बेटा, एंथैल्पी ऑफ डिसोसिएशन ऐसा होता है, हाँ ठीक है यार, ऐसा लिख लो, मजा नहीं आएगा। जोश और जुनून बना रहना चाहिए। आइए, अरे क्वेश्चन सीरीज आएगी, उसका इंतजार करना, मजा आ जाने वाला है। ये टॉपिक परफेक्ट ना हुआ तो कह देना भैया। आइए बोला था मैंने जब thermodynamics शुरू हुआ था, कराऊंगा, बहुत अच्छे से कराऊंगा, बहुत अच्छे से कराऊंगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट टॉपिक लिख लिया ना, नहीं तो बोलोगे सर स्क्रीनशॉट लेने का समय नहीं देते हो। हा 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 हा। चलो जी, which of the following acid, question पूछ रहा है ऐसा कौन सा एसिड है जो रिलीज करेगा मैक्सिमम अमाउंट ऑफ हीट जब कंप्लीटली न्यूट्रलाइज होगा स्ट्रॉन्ग बेस NaOH के साथ। कौन सा एसिड है जो maximum amount of heat produce करेगा? चलो देखते हैं। वन एम एच सी एल, चलो बेटा तुम तो एक मोल, अ, ही हाइड्रोजन आयन दोगे, चलो तुम बेटा तुम भी एक ही दोगे हाइड्रोजन आयन, तुम बेटा तुम भी एक ही दोगे हाइड्रोजन आयन, लेकिन तुम बेटा दो गुना हाइड्रोजन आयन दोगे, दो गुना हाइड्रोजन आयन दोगे। और जब तुम कंप्लीटली न्यूट्रलाइज होगे NaOH के द्वारा, कंप्लीटली न्यूट्रलाइज होगे दोनों NaOH के द्वारा, कंप्लीटली न्यूट्रलाइज होगे, तो तुम्हारे केस में एंथैल्पी कैसी निकलेगी? थोड़ी ज्यादा निकलेगी। कैसी निकलेगी? ज्यादा निकलेगी। तो आंसर आइए डी, आंसर आइए डी पे, टिक लगाइए डी पे। Which of the following acid will release maximum amount of heat when completely neutralized by strong base NaOH? Answer should be D. चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट है equal volume of 1 M H C L। आपने 1 M H C L लिया, इसका 1 M लिया, ठीक है, और आपने H टू एस ओ फोर लिया, इसका भी 1 M लिया, इसका भी 1 M लिया, ठीक है। आ, न्यूट्रलाइज कर रहे हो इसको आप NaOH, इसका भी 1 M कंप्लीटली न्यूट्रलाइज कर रहे हो, और इसको भी न्यूट्रलाइज कर रहे हो NaOH के साथ, इसका भी 1 M लिया। लेकिन ध्यान दीजिएगा यहाँ दो हाइड्रोजन आयन देगा, ये दो हाइड्रोजन आयन देगा, यहाँ पे ये सिंगल हाइड्रोजन आयन देगा, ठीक है। मान लीजिए इस केस में जब आपने न्यूट्रलाइज करा तो इस केस में enthalpy change, enthalpy of neutralisation X है, इस केस में एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन Y है। तो अब आपसे पूछ रहा है एक्स और वाई के बीच में relation, relation between X and Y question पूछा गया है, relation between X and Y, JEE में क्वेश्चन आया है, जेई में क्वेश्चन आया हुआ है ये relation between X and Y आपको पता करना है। तो तुम देख पा रहे हो ये तो डबल है, एक्स और वाई तब बराबर होंगे, एक्स और वाई तब बराबर होंगे जब ये तो तुम तो डबल हो, वाई तुम तो डबल हो ना एक्स की तुलना में, जब इधर दो से मल्टीप्लाई किया जाए तो रिलेशन क्या होगा, two X is equal to Y, two X is equal to Y. अगर मैं यहां दो से मल्टीप्लाई कर दूंगा तब दोनों के बीच का रिलेशन बैलेंस होगा। तो two X is equal to Y ये रिलेशन है एक्स और वाई के बीच का। प्लीज नोट डाउन करें। आया हुआ क्वेश्चन है, बस चार ऑप्शन मैंने हटा दिए, बस चार ऑप्शन मैंने हटा दिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लिख लिया, नेक्स्ट टॉपिक अपना ये हो गई एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन। क्वेश्चन आपको समझ आ जाएंगे अगले लेक्चर में। अब बात करते हैं एक छोटा सा टॉपिक एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन। किसके बारे में बात करते हैं? एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन। क्या है enthalpy of solution? Change in enthalpy, ये क्या होता है? चेंज इन एंथैल्पी, ठीक है। When one mole of substance जब आप एक मोल सब्सटेंस को डिसॉल्व करेंगे, डिसॉल्व करेंगे स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट में। चलिए, आपने एक मोल सब्सटेंस है, इसे पानी में डिसॉल्व करा, पानी में डिसॉल्व करा, वो डिसॉल्व हो गया ए पॉजिटिव एक्वस और बी निगेटिव एक्वस में। एक मोल आपने सब्सटेंस को पानी में डिसॉल्व करेंगे तो उसे हम कहते हैं एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन, उसे हम कहते हैं एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन। ये सिंगल स्टेप में हमने बताया, लेकिन ये जो रिएक्शन होती है कैसी होती है? सबसे पहले ए बी सॉलिड में ए आयन जो होता है वो जाता है गैसियस आयन में, गैसियस आयन में, और बी आयन जो होता है वो टूटता है गैसियस आयन में, ठीक है। इसे हम कहते हैं लेटाइस एनर्जी, लेटाइस एनर्जी, इसे हम कहते हैं लेटाइस एनर्जी। जब ये टूटे उसके बाद हाइड्रेशन एनर्जी काम करती है और ये गैसियस आयन एक्वस आयन में कन्वर्ट होते हैं। अगर आपको हेस लॉ पता है, अगर आपको हेस लॉ पता है, हेस लॉ पता है जो कि मैंने केमिकल बॉन्डिंग में बताया था कि अगर कोई प्रोसेस, अगर कोई प्रोसेस, उम, सिंगल स्टेप में हो रही है और मल्टीपल स्टेप में हो रही है, सिंगल स्टेप मान लीजिए ए से बी बन रहा है, ए से बी बन रहा है, डायरेक्ट भी बन सकता है, इसमें एंथैल्पी चेंज डेल एच है, और ए से सी और सी से डी बन के, अ, डी से बी बना, इसमें del H one, del H two, del H three है, डेल एच थ्री है। तो भैया जो डेल एच होगा, डेल एच होगा del H one plus del H two plus del H three के बराबर होगा, डेल एच थ्री के बराबर होगा। ये होता है आपका हेस लॉ। तो आप यहाँ हेस लॉ अप्लाई कर सकते हैं। तो आप देखेंगे एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन जो कि एक स्टेप में आप देख रहे हैं, या तो डायरेक्ट सॉलिड से एक्वस बना दें या आप लेटाइस एनर्जी को प्लस कर दें और हाइड्रेशन एंथैल्पी को प्लस कर दें, तो ये दोनों चीजें बराबर होंगी। क्वेश्चन आता है enthalpy of solution is equal to lattice enthalpy plus hydration enthalpy. Question पूछा जाता है enthalpy of solution is equal to lattice enthalpy plus hydration enthalpy. NCERT special है, एनसीईआरटी स्पेशल है, ये याद रखना, this is NCERT special, this is NCERT special. अब बात करें अपन for most of the ionic compound, ionic compound के लिए एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन कैसी होती है? पॉजिटिव होती है। पॉजिटिव होती है मतलब ये रिएक्शन कैसी है? डिसोसिएशन, मतलब ये रिएक्शन कैसी है? एंडोथर्मिक। क्वेश्चन आया हुआ है, enthalpy of solution is a endothermic reaction, ठीक है। Therefore solubility of salts in water increase with increase in temperature, क्योंकि एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन कैसी है? पॉजिटिव है। अगर ये एंडोथर्मिक रिएक्शन है, आप तापमान बढ़ाते जाएँगे तो आपने देखा होगा घुलनशीलता बढ़ते जाती है। आप नमक को पानी में डालेंगे, नमक सॉलिड है NaCl जो कि आयनिक कंपाउंड है, पानी में डालेंगे, ठीक है, और नमक डाला पानी में, कुछ देर बाद अगर आप, कुछ देर बाद अगर आप टेम्परेचर बढ़ाते जाओगे तो सॉल्युबिलिटी बढ़ती जाती है, क्योंकि रिएक्शन कैसी है? एंडोथर्मिक रिएक्शन है। तो जो एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन होती है, जो कि सॉलिड आयन जब एक्वस आयन में कन्वर्ट होते हैं तो डायरेक्ट नहीं होते हैं, सबसे पहले लेटाइस एनर्जी उनको गैसियस आयन में, मतलब मान लीजिए वो, अ, गैसियस आयन में टूटते हैं, आप या ये मान लीजिए, और फिर हाइड्रेशन होता है उन आयन का और एक्वस आयन में जाते हैं। और हम ये कह सकते हैं कि enthalpy of solution lattice energy plus hydration energy के बराबर होती है, और ये एंडोथर्मिक प्रोसेस है। कैसी प्रोसेस है? एंडोथर्मिक प्रोसेस है। बोलो क्लियर है? बोलो क्लियर है? अगर क्लियर है तो यहां पे अब सबसे पहला क्वेश्चन है अपने पास, जो लिखा रहा है हमेशा याद रखना, thermodynamics के क्वेश्चन करते दौरान क्वेश्चन जो लिखा रहा है पहले अच्छे से पढ़ो, आपको अपना एम पता होना चाहिए। एंथैल्पी के क्वेश्चन करते दौरान आपको अपना एम पता होना चाहिए, क्वेश्चन बनेंगे। मैं आपको करवा रहा हूं ना कैसे प्रैक्टिस करना है, practice makes a man perfect. पहला क्वेश्चन है, the enthalpy changes for two reactions are given by the equation, ये दी हुई है, ठीक है, इक्वेशन दी हुई है आपका chromium solid three O two gas C R two O three में कन्वर्ट हो रहा है, एंथैल्पी चेंज इतना इतना है, carbon solid plus half O two C O में कन्वर्ट हो रहा है कार्बन मोनोऑक्साइड में, और एंथैल्पी चेंज इतना इतना है। चलो जो लिखा है मैंने क्वेश्चन पढ़ लिया। What is the enthalpy change in kilo joule for the following reaction. ये दो रिएक्शन दी हुई है, जो दिया है पहले अपन ने देख लिया, रास्ता अपने को दिया हुआ है। अब इस रिएक्शन के लिए आपको एंथैल्पी चेंज निकालना है, इस रिएक्शन के लिए आपको एंथैल्पी चेंज निकालना है। चलिए अब बताइए, अपने को कार्बन सॉलिड चाहिए, समझना अपना टारगेट है, एम है, ये ये अपना एम है, समझिएगा ये अपना क्या है, एम है। इस एम के अकॉर्डिंग आपका कार्बन सॉलिड थ्री टाइम्स है, आपका कार्बन सॉलिड थ्री टाइम्स है, और C R two O three आपका लेफ्ट हैंड साइड है। तो अब इस एम को प्राप्त करने के लिए अपने को इन दोनों का यूज करना है। कैसे करें यूज, चलिए अपने को कार्बन सॉलिड थ्री टाइम्स चाहिए तो मैंने इधर लिखा थ्री, किसमें थ्री टाइम्स, किसमें, कार्बन सॉलिड में, कार्बन सॉलिड में, ठीक है, प्लस यहां भी थ्री से मल्टीप्लाई हुआ, ये हो गया three by two O two gas. चलो ठीक है, किसमें कन्वर्ट हो रहा है, थ्री कार्बन मोनोऑक्साइड गैस में, थ्री कार्बन मोनोऑक्साइड गैस में। एंथैल्पी चेंज, एंथैल्पी चेंज पहले कितना था, माइनस एक सौ दस, तो मैंने माइनस तीन गुना करा इंटू एक सौ दस किलो जूल, एक सौ दस किलो जूल, ठीक है। अब दूसरा, ये तो मेरी हो गई कहानी सॉल्व, थ्री कार्बन सॉलिड की मेरी कहानी हो गई सॉल्व। अब टारगेट है मेरा C R two O three, C R two O three, लेकिन सी आर टू ओ थ्री मुझे लेफ्ट हैंड साइड चाहिए। चलो इक्वेशन को रिवर्स कर देते हैं, रिवर्स कर देते हैं। हम अपने को प्राप्त करना है कि अपन आंसर कैसे निकालें, इसको रिवर्स कर देते हैं। रिवर्स करा, मेरे पास हो गया सी आर टू ओ थ्री आपका सॉलिड फेज में, किसमें कन्वर्ट हो रहा है ये, ये कन्वर्ट हो रहा है two C R, two C R solid, दो chromium solid plus plus three by two, three by two, three by two O two, three by two O two में, और ये गैस है three by two O two gas. अब जब रिएक्शन उल्टी करी तो जो साइन था वो बदल जाएगा, साइन कितना हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा minus one one three zero, minus minus था तो प्लस हो जाएगा, plus one one three zero kilo joule, kilo joule. अब ध्यान दीजिए, क्या इन दोनों बदलाव से आपको फाइनल रिजल्ट मिल पा रहा है, आपको अपना टारगेट मिल पा रहा है? चलो देखते हैं। हमें थ्री ये नहीं चाहिए, इससे ये काट दिया अपन ने, अपने को क्या चाहिए था, थ्री कार्बन सॉलिड मिल गया, plus C R two O three solid मिल गया, मिल गया। किसमें कन्वर्ट हो रहा है, किसमें कन्वर्ट हो रहा है, ये किसमें कन्वर्ट हो रहा है, two C R, two C R टू सी आर सॉलिड में, और किसमें कन्वर्ट हो रहा है, थ्री सी ओ गैस में कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है। अब आपको ये रिएक्शन करनी है, चलिए देखते हैं। अब इनका भी सम कर दीजिए। इस दौरान एंथैल्पी चेंज कितना आया, एंथैल्पी चेंज ये हो गया माइनस तीन सौ तीस, माइनस तीन सौ तीस प्लस ग्यारह सौ तीस, ग्यारह सौ तीस माइनस प्लस माइनस कितना आएगा, माइनस होगा, लेकिन साइन कैसा आएगा, साइन कैसा आएगा, प्लस का ही आएगा क्योंकि प्लस का साइन बड़ा है, तो माइनस कर देते हैं 1130 में से 330, देखते हैं 1130 में से 330 माइनस करा, ये आ गया आपका 800, 800 kilo joule, 800 kilo joule. Answer should be 800 kilo joule. Answer क्या होगा, सी होगा, प्लस आंसर होगा क्योंकि प्लस की वैल्यू बढ़ी है। क्वेश्चन कैसे करना है मैं आपके सामने करवाते चल रहा हूं, ना डरना है ना घबराना है। प्लीज नोट डाउन करें इसे, प्लीज नोट डाउन करें। thermodynamics परफेक्ट होगा, ये मेरा वादा है। प्लीज पहले इसे नोट डाउन करें, सिंपल क्वेश्चन है, कोई भी इसमें रॉकेट साइंस नहीं है। लिख लिया, मारा स्क्रीनशॉट, बढ़ू अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए जी, चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, the enthalpy change del H for the neutralization, for the neutralization. मैंने आपको बताया था एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन, ठीक है। आपके पास दिया है one M H C L by caustic potash, by caustic potash in dilute solution at 298 kelvin. अगर आपको पता हो कि हमने बात करी थी कि अगर अपने पास वन एम एच सी एल है, चलिए देख लेते हैं, और वन एम क्या है, एन ए ओ एच है, वन एम क्या है, एन ए ओ एच है, एन ए ओ एच है, ठीक है। अगर स्ट्रॉन्ग एसिड है, बिल्कुल स्ट्रॉन्ग एसिड है, स्ट्रॉन्ग एसिड है, और अगर स्ट्रॉन्ग बेस है, स्ट्रॉन्ग बेस है, दोनों को जब मिक्स किया जाता है, दोनों को जब मिक्स किया जाता है, इस दौरान जो एंथैल्पी का चेंज आता है, इस दौरान जो एंथैल्पी का चेंज आता है वो कितना आता है, 57.1 kilo joule, kilo joule per mole, minus 57.1 kilo joule per mole. तो आंसर क्या होना चाहिए कि जब आपने वन एम एच सी एल और वन एम कास्टिक पोटास को मिक्स करा 298 केल्विन पे, ये भी स्ट्रॉन्ग एसिड है, ये भी स्ट्रॉन्ग बेस है, तो चेंज कितना होगा, एंथैल्पी चेंज कितना होगा, एंथैल्पी चेंज होगा 57.3 किलो जूल। कितना होगा, 57.3, यहाँ 3 दिया हुआ है, वैसे आता है 57.1 समथिंग समथिंग, आंसर यही सही है। तो आंसर होगा माइनस फिफ्टी सेवन पॉइंट वन या minus fifty, fifty seven point one kilo joule per mole. आइए टिक करिए, सिंपल क्वेश्चन है, क्वेश्चन की लैंग्वेज पढ़ते चलिए। Enthalpy of neutralization 1 gram equivalent strong acid, 1 gram equivalent strong base, या 1 gram equivalent hydrogen ion, 1 gram equivalent OH ion, enthalpy change कितना होता है, minus fifty seven point one kilo joule per mole. Clear है? क्लियर है? कोई डाउट? किसी को कोई डाउट नहीं सर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। लिख लिया? नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना enthalpy of neutralization, enthalpy of neutralization, ठीक है, किसके लिए दिया हुआ है? C H three C O H weak acid हो गया, C H three C O H, ठीक है, और NaOH के लिए दिया हुआ है, NaOH के लिए दिया हुआ है। C H three C O H, अब ये हो गया वीक एसिड और ये कैसा हो गया, strong base, strong base. Value, value minus fifty seven point one, minus fifty seven point one kilo joule per mole, kilo joule per mole से कम आएगी, क्योंकि जो वीक एसिड है इसको आयोनाइजेशन में कुछ एनर्जी खर्च होगी। और वैल्यू अगर कैलोरी में बात करें minus thirteen point seven, thirteen point seven kilo calorie per mole से कम आएगी, पर मोल से कम आएगी। क्यों? क्योंकि कुछ एनर्जी इसके न्यूट्रलाइजेशन में खर्च होगी। चलिए ठीक है सर। दूसरा इज माइनस, माइनस कितना दिया है, thirteen point two kilo calorie per equivalent. देख लिया आपने कितना दिया हुआ है इसके लिए एंथैल्पी चेंज या enthalpy of neutralisation minus thirteen point two kilo calorie, kilo calorie per equivalent, per equivalent में देख लेते हैं। चलिए इसको भी अपन पर इक्विवेलेंट में बात कर लेते हैं, एग्जामिनर जो बात करें पर इक्विवेलेंट में बात कर लेते हैं, पर इक्विवेलेंट में बात कर लेते हैं। ठीक है सर, अब दिया हुआ है तो पॉइंट फाइव कहां गई, पॉइंट फाइव कहां गई, पॉइंट फाइव गई आपके आयोनाइजेशन में। चलिए दूसरा क्या बोल रहा है, and that of the reaction between H two S O four, लेकिन अगर आपने एच टू एस ओ फोर की रिएक्शन करी और किसकी रिएक्शन करी, के ओ एच की रिएक्शन करी, के ओ एच की रिएक्शन करी, एंथैल्पी चेंज आपको minus thirteen point seven kilo calorie per equivalent ही देखने मिल रहा है, पर इक्विवेलेंट ही देखने मिल रहा है। ठीक है, चलो, and that of the reaction between H two S O four minus, ये दो बार आ गया है। ठीक है, ठीक है, तो क्या पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, the enthalpy of dissociation of C H three C O H, is, तो आपको पता करना enthalpy of dissociation C H three C O H के लिए कितनी होगी। खुद ही बताइए आपकी इसके न्यूट्रलाइजेशन में कितनी एनर्जी खर्च हुई। स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस होता है तो एंथैल्पी चेंज होता है माइनस थर्टीन पॉइंट सेवन, और इसके न्यूट्रलाइजेशन में कितनी लग रही है, पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव की एनर्जी आपको देनी पड़ रही है, देनी पड़ रही है। मतलब जो आपकी एंथैल्पी ऑफ डिसोसिएशन होगी C H three C O H के लिए, एंथैल्पी ऑफ डिसोसिएशन होगी, वीक है, पूरा डिसोसिएट नहीं होगा तो कुछ एनर्जी खर्च होगी। एंथैल्पी ऑफ डिसोसिएशन जो होगी वो कितनी होगी, 13.7 में से माइनस कर देना आप 13.2, कितना आ जाएगा, प्लस 0.5, ये हो जाएगी आपकी, अ, kilo calorie per equivalent, kilo calorie per equivalent. ये एनर्जी लगानी पड़ी है इसलिए प्लस वैल्यू आएगी, ये एनर्जी लगानी पड़ी है इसलिए प्लस वैल्यू आएगी, प्लस 0.5 किलो कैलोरी पर इक्विवेलेंट, ये एनर्जी लगानी पड़ रही है इसलिए मैंने 13.7 में से 13.2 माइनस करा तो आ गया आपका plus 0.5 kilo calorie per equivalent. This is your answer. Simple है? यस सर, सिंपल है, कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, सिंपल है, कोई टेंशन लेने की बात नहीं है इसमें।
बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता हूं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अपने पास दिया हुआ है equal volume of, equal volume of one M H C L, आपने लिया वन एम एच सी एल, ठीक है, जो लिया पहले क्वेश्चन पढ़ना, thermodynamics के क्वेश्चन करने का एक ही वो है कि पहले क्वेश्चन पढ़ो। आपने वन एम एच सी एल लिया और one M H two S O four ले लिया, वन एम क्या ले लिया, H two S O four ले लिया, ठीक है, ठीक है। न्यूट्रलाइज करा आपने वन एम एन ए ओ एच के साथ, वन एम एन ए ओ एच के साथ, इसको भी न्यूट्रलाइज करा वन एम एन ए ओ एच के साथ, वन एम एन ए ओ एच के साथ, ठीक है। जब न्यूट्रलाइज करा हमने, ठीक है, तो X and Y, X and Y kilo joule per equivalent of heat are liberated. इससे निकली X kilo joule, X kilo joule per equivalent की हीट, और इस केस में निकली वाई किलो जूल पर इक्विवेलेंट की हीट। अब क्या बोल रहा है, which of the following relation is correct, X और वाई में कौन सा रिलेशन करेक्ट है, समझिएगा। मैंने लिखा इधर एक्स और ये इधर लिखा मैंने वाई, इन दोनों में कौन सा रिलेशन करेक्ट है। अगर आप देख पा रहे हैं, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। आप देख पा रहे होंगे कि वन एम एच सी एल, एक एम एच सी एल एक मोल हाइड्रोजन आयन देता है, एक मोल हाइड्रोजन आयन देता है, और one M H two S O four दो मोल हाइड्रोजन आयन देता है, ठीक है। मतलब एच सी एल की तुलना में यहां पे हाइड्रोजन आयन डबल निकल रहे हैं, डबल निकल रहे हैं, सीधी सी बात है। और हमने तो कहा था कि भैया एक ग्राम इक्विवेलेंट हाइड्रोजन आयन, एक ग्राम इक्विवेलेंट हाइड्रोजन आयन और एक ग्राम इक्विवेलेंट ओएच आयन जब होगा, एक ग्राम इक्विवेलेंट ओएच आयन जब होगा, एक ग्राम इक्विवेलेंट ओएच आयन जब होगा, ठीक है, तो भैया आपकी एंथैल्पी कितनी होती है, तो आपकी enthalpy minus fifty seven point one kilo joule per mole या minus thirteen point seven kilo calorie per mole होती है। लेकिन यहां पे तो इसकी तुलना में ये डबल आ रहा है, तो दोनों के बीच में रिलेशन क्या होगा, अगर दोनों को इक्वेट करना है तो यहां पे दो से मल्टीप्लाई कर दो, दो से मल्टीप्लाई कर दो, सीधी सी बात है, ये तो डबल दे रहा है, दोनों को इक्वेट करना है तो यहां पे दो से मल्टीप्लाई कर दो, तो रिलेशन क्या आया, x is equal to y by two. Relation क्या आया, x is equal to y by two. Answer क्या करेक्ट होगा, आंसर करेक्ट होगा डी। मैं आपसे एक ही बात कह रहा हूं, अगर आप मेरा ये लेक्चर देख रहे हैं तो आप जाइए Magnet Brains की प्लेलिस्ट में, उसमें thermodynamics के जितने भी एंथैल्पी के लेक्चर हैं देख लीजिए, इसके बाद आपकी नीट और जेई की प्रिपरेशन अच्छी हो जाएगी, बोल रहा हूं क्योंकि मैंने वहां डिटेल में बताई हुई है चीजें। यहां तो आज सिर्फ क्वेश्चन प्रैक्टिस चल रही है, जो बच्चा फॉलो कर रहा है उसे क्वेश्चन समझ आ रहे होंगे। क्लियर है? बढ़ू आगे, बढ़ जाऊं आगे। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। लिख लिया? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, Which of the following acid <coughs> कौन सा एसिड है <coughs> जो रिलीज करेगा maximum amount of heat, maximum amount of heat. कौन सा एसिड है जो रिलीज करेगा मैक्सिमम अमाउंट ऑफ हीट जब अपन कंप्लीटली न्यूट्रलाइज करेंगे, कंप्लीटली न्यूट्रलाइज करेंगे स्ट्रॉन्ग बेस NaOH के साथ, स्ट्रॉन्ग बेस NaOH के साथ। NaOH तो आपका फिक्स है, NaOH तो आपका फिक्स है, इसको आप न्यूट्रलाइज कर रहे हैं किसी एसिड के साथ, तो कौन सा acid maximum amount of heat release करेगा? चलिए दे, देखते हैं। यहां पे वन एम एच सी एल है, ठीक है, चलो जी। यहां पे one M H N O three है, चलो जी। यहां पे one M H C L O four है, चलो जी। और यहां one M H two S O four है। इन सब की तुलना में, इन सब की तुलना में ये डबल टाइम्स दो गुना, दो गुना हाइड्रोजन आयन दे रहा है। इन सब की तुलना में ये दो गुना हाइड्रोजन आयन दे रहा है। इन सब की तुलना में ये दो गुना हाइड्रोजन आयन दे रहा है, तो यही वो होगा जो सबसे ज्यादा हीट प्रोड्यूस करेगा। तो आंसर क्या होगा? डी होगा। सब एक हाइड्रोजन आयन दे रहे हैं लेकिन बाकी की तुलना में ये दो गुना हाइड्रोजन आयन दे रहा है, तो आंसर क्या होगा? डी होगा। आंसर क्या होगा? डी होगा। प्लीज नोट डाउन करें इसे। आंसर क्या होगा? डी होगा। सिंपल क्वेश्चन था, लेकिन क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको पता होने चाहिए, स्टैंडर्ड क्वेश्चन है ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है ये। डिटरमाइन द, डिटरमाइन करना है आपको heat of the following reaction, heat of the following reaction. चलिए एफईओ सॉलिड, आपके पास एम ये है, एम है ये, ध्यान दीजिए, पहला क्वेश्चन ऐसे ही करा था ना, बोला है सारे वैरायटी कवर कर दूंगा। डिटरमाइन करना है आपको इस रिएक्शन की एंथैल्पी या हीट, ठीक है, ये आपका एम है। इस एम को प्राप्त करने के लिए कुछ रास्ते या इंफॉर्मेशन दी गई है आपको, कुछ रास्ते पाथ दिए गए हैं आपको इस एम को प्राप्त करने के लिए, इन रास्तों पे चलना है। अगर आप इन रास्तों पे देख पा रहे होंगे, अगर आप इन रास्तों पे देख पा रहे होंगे, आपको आयरन ऑक्साइड जो चाहिए वो राइट हैंड साइड है, किधर है? राइट हैंड साइड है, और यहां पे सिंगल मोल है, आपको सिंगल मोल है तो आपको सिंगल मोल करना पड़ेगा। तो पहले मैंने ये रिएक्शन रिवर्स करी, अब मैं अपने टारगेट को अचीव करने की कोशिश करने जा रहा हूं, अब मैं अपने टारगेट को अचीव करने की कोशिश करने जा रहा हूं, टारगेट को अचीव करने की, ऐसा लिखने की जरूरत नहीं है, अपना तरीका है, है ना, रास्ते को प्राप्त करने की कोशिश करने जा रहा हूं। चलो जी, मेरे को आयरन ऑक्साइड इधर साइड चाहिए, मैंने इधर साइड करा आयरन ऑक्साइड, ठीक है, डिवाइड कर दूंगा मैं पूरी इक्वेशन को दो से, डिवाइड कर दूंगा पूरी इक्वेशन को मैं दो से, ठीक है, कि, किसमें कन्वर्ट हो गया? आयरन ऑक्साइड सॉलिड, किसमें जा रहा है, किसमें जा रहा है? आयरन सॉलिड में, आयरन सॉलिड में, ठीक है, और किसमें जा रहा है? हाफ ऑक्सीजन में, हाफ ऑक्सीजन, हर जगह दो से डिवाइड करा। तो मेरा ये जो डेल एच था, डेल एच जो था वो भी कितना हो जाएगा, पहले तो उल्टा करने की वजह से प्लस साइन आया, plus five forty four divide by two, divide by two. चलो ठीक है, इसकी कहानी तो हो गई। किसकी कहानी हो गई? आयरन ऑक्साइड की कहानी हो गई, हमने खत्म कर दिया, हमको लेफ्ट हैंड साइड मिल चुका है। दूसरा है हमें चाहिए F E two O three, F E two O three, इसको भी अपन लाते हैं लेफ्ट हैंड साइड। चलिए देखते हैं, देखते हैं F E two O three को भी लेफ्ट हैंड साइड लाना है, कितना चाहिए इसका भी हमको चाहिए F E two O three का कितना मोल चाहिए, एक मोल, आधा करते हैं। चलो F E two O three ठीक है, चलो किसमें कन्वर्ट हो रहा है, किसमें कन्वर्ट हो रहा है, फोर एफ ई आधा करा अपन ने, टू एफ ई सॉलिड, और किसमें कन्वर्ट हो रहा है, three by two, three by two oxygen में। साइन बदला, साइन बदला, प्लस ग्यारह सौ अड़तालीस प्लस सोलह सौ अड़तालीस डिवाइड बाय टू। चलो अब हमें चाहिए F E three O four, किधर साइड चाहिए, राइट हैंड साइड चाहिए, किधर साइड चाहिए, राइट हैंड साइड चाहिए। कितने मोल चाहिए, एक मोल ही चाहिए, एक ही मोल है, चलो जी एक ही मोल है। तो इस कहानी को भी फिर उल्टा करा अपन ने, इधर लिखा अपन ने three F E solid plus two O two gas convert हो रहा है किसमें, कन्वर्ट हो रहा है किसमें, F E three O four में, F E three O four में, ठीक है, ये भी है सॉलिड, और साइन हो गया उल्टा, साइन हो गया उल्टा, साइन पहले कितना था प्लस ग्यारह सौ अठारह पॉइंट फोर, तो ये हो गया माइनस ग्यारह सौ अठारह पॉइंट फोर, ये आ गया। अब आपका टारगेट वैसे ही प्राप्त हो चुका है, बस आपको देखना है आंसर क्या आने वाला है। चलिए टारगेट देखते हैं अपना। F E O, F E O और F E two O three as it is रहेंगे, ये कट जाएगा थ्री एफ ई से एक और ये दो तीन एफ ई, दो ऑक्सीजन से थ्री बाय टू और वन बाय टू, दो ऑक्सीजन कट गए, आपका टारगेट मिल गया आपको। आपका टारगेट यही था ना कि हमारा आयरन ऑक्साइड सॉलिड होना चाहिए एम, और अपना F E two O three ये भी सॉलिड होना चाहिए, किसमें कन्वर्ट हो रहे हैं, एफ ई थ्री ओ फोर में कन्वर्ट हो रहे हैं, ये भी सॉलिड होना चाहिए। एंथैल्पी चेंज देख लेते हैं, five fifty four by two, five fifty four by two क्या दो सौ सतहत्तर होगा, मैथ्स अपनी बहुत कमजोर है भैया। Five forty four divide by two दो सौ बहत्तर होगा। चलो ये हो गया टू सेवेंटी टू। चलो प्लस सोलह सौ अड़तालीस बाय टू आठ सौ चौबीस होगा, देखते हैं, यस आठ सौ चौबीस होगा, थोड़ी अच्छी हुई maths. Minus one one eight, one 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 eight point four, am I right? कोई कैलकुलेशन मिस्टेक तो नहीं? नहीं सर। चलो देख लेते हैं, two seventy two plus eight twenty four minus one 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 eight point four, ये आ गया माइनस ट्वेंटी टू पॉइंट फोर, कितना आ गया minus twenty two point four kilo joule. This should be your answer, this should be your answer, this should be your answer. Twenty two point two दिया हुआ है, चलिए कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। अपन ने eleven hundred sixty two point sixteen point four था, उसको अपन ने eleven hundred, sixteen hundred forty eight point four था, अपन ने सिक्सटीन हंड्रेड फोर्टी एट ही लिखा, इसलिए आंसर आ रहा है। चलिए कोई दिक्कत नहीं, आंसर बी पे टिक करिए। सिंपल क्वेश्चन है, सिंपल तो नहीं है ये, जब करोगे तो बनेंगे, करोगे तो बनेंगे। कमेंट सेक्शन बताना बनने लगे या नहीं, और गारंटी देता हूं इसके बाद आपको कोई क्वेश्चन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी एंथैल्पी से रिलेटेड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता हूं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता हूं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, calculate the enthalpy of formation for C two H five O H. अभी आपको enthalpy of formation C two H five O H की निकालना है from tabular data and its heat of combustion, heat of combustion as represented by the following equation. चलो जी, आपको ये फॉलोइंग इक्वेशन दिए। टारगेट क्या है, टारगेट क्या है, एम क्या है, पहले एम बताओ, पहले एम बताओ, एम क्या है। आपको चाहिए enthalpy of formation of ethyl alcohol. जो एम है उसको मैंने एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन पूछा है, जिसका एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन पूछे उसे राइट हैंड साइड लिखे, लिख दिया। चलो मुझे ये चाहिए इथाइल अल्कोहल, किससे चाहिए, किससे चाहिए, दो कार्बन है तो दो कार्बन ग्रेफाइट या सॉलिड स्टेट में ले लेते हैं, ग्रेफाइट या सॉलिड दिया हुआ है तो सॉलिड स्टेट में, वैसे तो होता ग्रेफाइट है, सॉलिड स्टेट में ले लेते हैं। कितने हाइड्रोजन, थ्री हाइड्रोजन गैसियस स्टेट में चाहिए अपने को, और क्या चाहिए, हाफ ऑक्सीजन चाहिए अपने को, किस स्टेट में, गैसियस स्टेट में चाहिए। ये अपना एम है, ये अपना एम है। अब इस एम को प्राप्त करते हैं, इस एम को प्राप्त करते हैं। चलिए कार्बन सॉलिड, अब ध्यान दीजिएगा, पहले कार्बन सॉलिड अपन ने पकड़ा, या अकेला है, अकेला अपने को इसको दुकेला करना है, दुकेला करना है। एम में अपने दो हैं तो मैंने यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई करा, देखो किससे मल्टीप्लाई करा, दो से मल्टीप्लाई कर दिया, हर जगह दो से मल्टीप्लाई। दो carbon solid plus plus two O two, two O two किसमें कन्वर्ट हो रहा है, किसमें कन्वर्ट हो रहा है, टू सी ओ टू गैस में, टू सी ओ टू गैस में, ठीक है। और इस दौरान एंथैल्पी चेंज कितना है, minus three ninety three point five into two कर देंगे, इंटू टू कर देंगे, चलो ठीक है। दूसरी चीज, हाइड्रोजन अपने तीन चाहिए, यहां हाइड्रोजन एक दिया हुआ है, तीन से मल्टीप्लाई कर दो पूरी इक्वेशन को, three H two, three H two gas plus three by two, यहां भी three by two O two gas, ठीक है, कन्वर्ट हो रहा है किसमें, थ्री एच टू ओ गैस में, थ्री एच टू ओ गैस में, ठीक है। यहां एंथैल्पी चेंज कितना दिया हुआ है, minus two forty one point eight, minus two forty one point eight into three से मल्टीप्लाई कर दिया, ये भी हो गया अपना। ये दिया हुआ है अब आपको इथाइल अल्कोहल लिक्विड, अब लेकिन इथाइल अल्कोहल चाहिए अपने को राइट हैंड साइड में, समझ रहे हैं ना, एम प्राप्त करना है अपने को, ये अपने को चाहिए राइट हैंड साइड में। चलो जी, अगर राइट हैंड साइड में चाहिए तो बदल दो इक्वेशन, इधर आ गया three H two O gas plus two C O two gas, किसमें कन्वर्ट हो रहा है, किसमें कन्वर्ट हो रहा है, इथाइल अल्कोहल लिक्विड में, इथाइल अल्कोहल लिक्विड में, और किसमें कन्वर्ट हो रहा है, थ्री ओ टू गैस, और थ्री ओ टू गैस में, ठीक है। Enthalpy change minus one two three four point seven था, ये हो गया plus one two three four point seven, ये हो गया। अब मेरे पास एम आ जाएगा, एम आ जाएगा, बस आप तो अगर एग्जाम में करना है तो डायरेक्ट इनको भी कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन मैं बता रहा हूं देखो दो कार्बन सॉलिड चाहिए था, तीन हाइड्रोजन चाहिए था, बाकी और हाफ ऑक्सीजन चाहिए था, ध्यान दीजिएगा, बाकी सब कट जाएंगे। थ्री एच टू ओ से थ्री एच टू ओ कट गया, टू सी ओ टू से टू सी ओ टू कट गया, इधर तीन ऑक्सीजन थे, तीन ऑक्सीजन से ये कटे दो ऑक्सीजन, ठीक है, और एक ऑक्सीजन से ये कटा तो यह बचा हाफ, एक ऑक्सीजन से थ्री बाई टू कटा तो बचा हाफ, ठीक है, बचा हाफ, यहां बच गया हाफ। चलो आ गया आपका आंसर, आ गया आपका आंसर, ये आ गया आपका aim, two carbon solid plus three hydrogen gas, three hydrogen gas plus one by two oxygen gas, one by two oxygen gas किसमें कन्वर्ट हो रहा है आपका इथाइल अल्कोहल लिक्विड में, इथाइल अल्कोहल लिक्विड में ये आ गया आपका एम। कैलकुलेट करने की बात है बस अपनी, three ninety three, three ninety three point five into two into two, ये आ गया seven eighty seven, minus seven eighty seven. चलो जी, minus two forty one point eight into three, two forty one point eight into three, ये आ गया minus seven twenty five point four, minus seven twenty five point four, ठीक है, प्लस प्लस कितना है one two three four, one two three four point seven, three four point seven. चलिए गुणा जोड़ घटाना कर देते हैं, minus seven eighty seven minus seven twenty five point four plus one two three four point seven, ये आ गया minus two seventy seven, two seventy seven point seven kilo joule per mole. It should be your answer. Check कर लो, minus two seventy seven point seven kilo joule per mole. मजा आया? अरे भैया मजा आया कि नहीं? बोर तो नहीं कर दिया? अरे बोर तो नहीं कर दिया? बोला है क्वेश्चन तहलके के साथ करेंगे, एक एक क्वेश्चन करेंगे, अच्छे से करेंगे। आइए, जैसा पढ़ाया वैसा क्वेश्चन आता है, जैसा पढ़ाया वैसा क्वेश्चन आता है, और ये वादा है हमारा। बढ़ जाएं आगे, हमारा स्क्रीनशॉट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following, which of the following method for calculation of heat of reaction is not correct. आपको पता करना है कि which of the following method for calculation of heat of reaction is not correct. कौन सी which of the following method for calculation of heat of reaction is not correct. चलो चेक करते हैं। अपन सारी हीट और एंथैल्पी पढ़ चुके हैं। एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन, अगर एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन के टर्म में पूछे तो enthalpy of formation of product minus reactant, ये तो करेक्ट है। पूछा है नॉट करेक्ट, ये तो करेक्ट है। एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन क्या होता है? Product minus reactant. हर लेक्चर शुरू करते से पहले मैं ये बताता था, बोलो नहीं बताया क्या, बोलो नहीं बताया। सर इतना रिवीजन कराया है आपने कि हमारे दिमाग में बैठ चुकी है। कमेंट सेक्शन में बातें मुझे चाहिए, ठीक है। Enthalpy of reaction in terms of bond energy, क्या बात है, bond energy, bond dissociation energy बताया था कि भैया bond energy, bond dissociation energy of reactant minus product, बिल्कुल सही है।
बिल्कुल सही है। फिर मैंने बताया था enthalpy of reaction in terms of combination, combustion, combination कह रहा हूं, in terms of combustion reactant minus product, ये भी सही है, ये भी सही है। तो enthalpy of reaction in terms of solution नहीं, एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन होती है हमेशा product minus reactant, product minus reactant, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया। पढ़ाया था एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन और एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन एक ही लेक्चर में, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया। क्लियर है, ये गलत हो गया। बढ़ जाएं आगे, बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। नॉट करेक्ट पूछा था, four should be not correct. Next question मेरा नेक्स्ट है, heat of combustion of diamond and graphite are minus ninety four point five and minus ninety four kilo calorie per mole respectively. ठीक है, what will be the heat of transition from diamond to graphite. अगर आपको डायमंड से ग्रेफाइट की तरफ जाना है और आपको हीट ऑफ ट्रांजिशन पता करना है, अब आप देख पा रहे होंगे कि एक का heat of combustion minus ninety four point five है और दूसरे का माइनस नाइनटी फोर है। ठीक है, ठीक है, साइन के साथ बता रहा हूं क्योंकि कंबशन के दौरान एनर्जी निकलती है। ठीक है, अब पूछ रहा है कि हीट ऑफ ट्रांजिशन कितना होगा, हीट ऑफ ट्रांजिशन कितना होगा अगर आपको डायमंड से कार्बन डायमंड के फॉर्म से कार्बन ग्रेफाइट के फॉर्म में जाना है, कार्बन ग्रेफाइट के फॉर्म में जाना है तो हीट ऑफ ट्रांजिशन कितना होगा। इसके लिए हीट ऑफ कंबशन कितना है, माइनस नाइनटी फोर पॉइंट फाइव, इसके लिए कितना है नाइनटी, माइनस नाइनटी फोर। तो हीट ऑफ ट्रांजिशन माइनस कर दो, हीट ऑफ ट्रांजिशन माइनस कर दो, हीट ऑफ ट्रांजिशन माइनस कर दो, क्या होगा भैया, मैं साइन ले ले रहा हूं सिर्फ 94.5, ओ साइन कह रहा हूं, वैल्यू ले रहा हूं, माइनस नाइनटी फोर कर दिया, कितना आ गया प्लस 0.5। इतनी एनर्जी देनी पड़ेगी, इतनी एनर्जी आपको देनी पड़ेगी। जैसे अभी अपन ने देखा था ना उस क्वेश्चन में इतनी एनर्जी दी तब डिसोसिएशन हुआ, ऐसे ही ट्रांजिशन के लिए डायमंड से ग्रेफाइट जाना है तो प्लस 0.5, किलो कैलोरी की आपको एनर्जी देनी पड़ेगी तो ट्रांजिशन होगा। तो आंसर क्या होगा, बी। ये लो एक और वैरायटी, आंसर होगा बी। ये लो एक और वैरायटी आपके सामने प्रस्तुत करता हूं मैं, ये लो एक और वैरायटी मैं आपके सामने प्रस्तुत करता हूं। बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। चलो जी अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, देखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, देखिए पहले क्वेश्चन पढ़िए क्या लिखा है। For the reaction three N two O किसमें कन्वर्ट हो रहा है, प्लस टू एन एच थ्री किसमें कन्वर्ट हो रहा है, four N two plus three H two O में। ठीक है, और इस रिएक्शन की एंथैल्पी अपने को दी हुई है, एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन अपने को दी हुई है, और अपने क्वेश्चन में दिया है standard enthalpy of formation ammonia का, ठीक है, standard enthalpy of formation water का, और पूछ रहा है standard enthalpy of formation N two O का। कभी भी जो क्वेश्चन आए उसे पढ़ो। क्या मैंने आपको बताया था enthalpy of reaction in terms of enthalpy of formation, क्या बताया था, enthalpy of formation of product minus enthalpy of formation of reactant. ठीक है, चलिए अगर ऐसा है, अगर ऐसा है तो प्रोडक्ट में कौन कौन है? एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन अपने पास दी हुई है, प्रोडक्ट में कौन कौन है? प्रोडक्ट में है enthalpy of standard enthalpy of formation of nitrogen, उसको मल्टीप्लाई कर दिया अपन ने चार से, उसको मल्टीप्लाई कर दिया अपन ने चार से, प्लस रिएक्टेंट में कौन, प्रोडक्ट में कौन है? वाटर, तो enthalpy of formation of water उसको मल्टीप्लाई कर दिया तीन से, standard enthalpy of formation of water उसको मल्टीप्लाई कर दिया तीन से, ये हुआ आपका प्रोडक्ट। माइनस रिएक्टेंट में कौन है, रिएक्टेंट में कौन है जल्दी बताइए, standard enthalpy of formation of N two O, N two O इसको मल्टीप्लाई कर दिया किससे, थ्री से, plus plus standard enthalpy of formation, standard enthalpy of formation किसका, अमोनिया का, अमोनिया का, और इसको मल्टीप्लाई कर दिया किससे अपन ने, दो से। ये अपने पास फ्रेम आ गया है। अब अपने पास एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन कितनी दी हुई है, इसके बाद यहां आ रहे हैं अपन, देखना minus eight seventy nine point six जो दिया है उसे लिखा मैंने। नाइट्रोजन, अगर आपको पता हो स्टैंडर्ड स्टेट में किसी एलिमेंट की एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन जीरो होती थी, ये हम देख चुके हैं, तो ये तो हो गया जीरो, ये तो हो गया zero, plus three into H two O, plus three into enthalpy of formation of H two O, H two O की कितनी दी है, minus two forty one point eight, तो आपने इधर लिखा minus three into two forty one point eight. चलिए ये कहानी हो गई आपकी प्रोडक्ट की। रिएक्टेंट पे आता हूं मैं, रिएक्टेंट पे आता हूं, जो लिखा है मैं वैसे ही करते जा रहा हूं। बताया है ना मैंने क्वेश्चन सॉल्व करवाते टाइम कि enthalpy of reaction in terms of enthalpy of formation और प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट होता है, याद रखना, ठीक है। चलो अब रिएक्टेंट में कौन है, three into enthalpy of formation of N two O, ये अपने को पता करना है, प्लस प्लस आपको क्या दिया हुआ है, अमोनिया का, अमोनिया का, तो plus two into enthalpy of formation of ammonia कितना दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है जल्दी बताइए, अमोनिया का दिया हुआ है minus forty five point nine, forty five point nine, ये आपका कॉन्सेप्ट है, ठीक है। चलिए सॉल्व करते हैं, कैलकुलेशन बाकी रह गई है। Eight seventy nine point six is equal to two forty one point, देखते हैं अपन, three into two forty one point eight, two forty one point eight ये आ गया, seven twenty five point four minus seven twenty five point four, चलो ये minus three into enthalpy of formation of N two O, ठीक है, इसको भी इधर मल्टीप्लाई करा, आ, ये तो माइनस हो गया, माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, ये वापस प्लस हो जाएगा, ये देखो प्लस माइनस माइनस हुआ था, आ, ये हो जाएगा forty five point nine, forty five point nine into two, ये हो गया ninety one point eight, आ, पहले देख लेते हैं, रुक जाओ रुक जाओ, ये माइनस, ये अपने को पता करना है, enthalpy of formation of N two O, N two O into three minus ninety one point eight, ठीक है। चलो अब सॉल्व करते हैं, ठीक है। ये कितना हुआ, minus eight seventy nine point six is equal to minus seventy seven twenty five point four minus three enthalpy of formation of N two O, यही अपने को निकालना है। ये दो बार लिख दिया मैंने, ये दो बार लिख दिया मैंने, एक मिनट रुकिएगा, ये दो बार आ गया, ठीक है। ये अपने को निकालना है, ये हो गया minus minus plus ninety one point eight, ninety one point eight. अब इसको मैं इधर ले आता हूं तो three enthalpy of formation of N two O three times, ये हो गया minus seven twenty five point four plus ninety one point eight plus eight seventy nine point six. चलो अब सॉल्व कर लेते हैं, minus seven twenty five point four plus ninety one point eight plus eight seventy nine point six, ये हो गया टू फोर्टी सिक्स। कितना हो गया टू फोर्टी सिक्स, टू फोर्टी सिक्स, ठीक है। कितना हो गया टू फोर्टी सिक्स। इसको डिवाइड करेंगे तीन से तो ये आ जाएगा आपका enthalpy of formation of N two O. चलो देखते हैं कितना आ रहा है, टू फोर्टी सिक्स डिवाइड बाय थ्री, ये आ गया आपका eighty two, eighty two. It should be the enthalpy of formation, plus eighty two should be the enthalpy of formation in kilo joule. Question बड़े हैं भैया, क्वेश्चन बड़े हैं, मैं कुछ नहीं कर सकता, मेथड यही है, कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, कैलकुलेशन करनी पड़ेगी तो क्वेश्चन बनेंगे। आइए यहां तक क्वेश्चन करने पड़ेंगे। लिख लिया, मार लिया स्क्रीनशॉट, साइड हो गया। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला दिया हुआ है फॉर द रिएक्शन, कोई रिएक्शन है, कोई रिएक्शन है, ठीक है, two H two plus O two convert हो रहा है टू एच टू ओ में, ठीक है। एंथैल्पी चेंज जो दिया हुआ है इस रिएक्शन का minus fifty seven, minus five seventy one kilo joule दिया हुआ है, कोई रिएक्शन दी हुई है। Bond energy of H H bond कितना दिया हुआ है, एच एच बॉन्ड एनर्जी, अब बॉन्ड एनर्जी का क्वेश्चन है, 435 किलो जूल, और bond energy of O O bond कितना दिया, 498 किलो जूल। तो पूछ क्या रहा है, calculate the average bond energy, पढ़ा हुआ एवरेज बॉन्ड एनर्जी, ठीक है, of O H bond using the above data. और मैंने एच टू ओ का ही एग्जांपल लिया था एवरेज बॉन्ड एनर्जी निकालते time x plus y by two, अगर आपने मेरा लेक्चर देखा है। चलो देखते हैं इस केस में जो एंथैल्पी होती है अगर रिएक्शन की अपने को निकालना है तो हम बोलते थे bond dissociation energy of reactant minus bond dissociation energy of product, ऐसा हम बोलते थे, ऐसा हम बोलते थे। चलो रिएक्टेंट की बात करूं, रिएक्टेंट की बात करूं मैं तो ध्यान दीजिएगा, इसमें दिया है हाइड्रोजन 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 हाइड्रोजन, ऐसे दो, तो दो into two times of H H bond, two times of H H bond, ठीक है, plus plus O O bond, O O bond, इसकी अपने को पता करना है, two times of H H bond plus O O bond, और बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी अपने को ओ एच बॉन्ड की निकालना है। तो एच ओ एच को जब आप देखेंगे एक मॉलिक्यूल को, तो इसमें दो ओ एच बॉन्ड है, दो ओ एच बॉन्ड है, मतलब दो मॉलिक्यूल में चार ओ एच बॉन्ड हुए, तो आपके पास बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी आपको निकालना है प्रोडक्ट में, तो यहां पे लिखना पड़ेगा चार ओ एच बॉन्ड की आपको निकालना पड़ेगा, चार ओ एच बॉन्ड की आपको निकालना पड़ेगा। चलिए देखते हैं, दो hydrogen hydrogen bond, hydrogen hydrogen bond के लिए कितना दिया 435, तो two into four thirty five plus oxygen oxygen bond 498, 498, ठीक, 498 जो दिया है मैंने लिख दिया 498, ठीक है। एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन कितना दिया है minus five seventy one, five seventy one, minus five seventy one, चलो ठीक है। और ये अपने को पता करना है चार ओ एच बॉन्ड की, चार ओ एच बॉन्ड की अपने को पता करना है, ठीक है। चलिए देखते हैं कितना हो रहा है, minus five seventy one is equal to two into four thirty five, ये आ गया आठ सौ सत्तर plus four ninety eight, four ninety eight minus four O H bond, ठीक है। इसको इधर लाया, इसको इधर लाया, तो ये अपनी हो गई फोर ओ एच बॉन्ड के लिए eight seventy plus four ninety eight plus five seventy one. चलो कैलकुलेट करते हैं इसको, eight seventy plus four ninety eight plus five seventy one, ये हो गया divide by four, divide by four, eight seventy plus four ninety eight plus five seventy one divide by four, four eighty four, ये आ गया आपका। इसको जब आपने करा तो ये आ गया OH बॉन्ड के लिए 484, किस में आ रहा है, प्लस में आ रहा है, किस में आ रहा है, प्लस में आ रहा है, तो answer should be A, answer should be A. Simple question था, सिंपल क्वेश्चन था, ठीक है, लेकिन आपको पता होने चाहिए जो अपन ने फॉर्मूलाज पढ़े हैं। जल्दी आइए, क्वेश्चन सॉल्व कैसे करना है ये मैं आपको बताते चल रहा हूं। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अगर ये देख लिया आपने तो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, देखिएगा दिया हुआ है अपने पास bond energies in the table to estimate del H for the reaction, del H for the reaction. Reaction आपको दी है, जो आपका इथीन है, इथीन पे क्लोरीन की रिएक्शन हो रही है और C H two C H two C L C L बन रहा है आपका। चलिए इस रिएक्शन के लिए आपको डेल एच निकालना है, डेल एच निकालना है मतलब एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन निकालना है, और आपको बॉन्ड और बॉन्ड एनर्जीज दी हुई है। इस टर्म में क्वेश्चन पूछा गया है, तो डेल एच क्या होता है, डेल एच क्या होता है, बॉन्ड एनर्जीज ऑफ आपका मैंने बताया था reactant, reactant minus bond energies of minus bond energies of product. Detail में तो थ्योरी में सारी बता चुका हूं क्वेश्चन की, अपन बस बात कर रहे हैं। चलिए रिएक्टेंट की बात करते हैं। रिएक्टेंट को मैं अगर ऐसे लिखूं तो चलेगा, चलेगा, चलेगा। ये मेरे रिएक्टेंट हैं। चलो जी, इससे बॉन्ड के बारे में पता चल जाएगा। ये सी एल सी एल, इससे बॉन्ड के बारे में पता चल जाएगा। बन किस क्या रहा है, C H two, C H two, यहां जुड़ा सी एल, ये हुआ सी एच टू, यहां जुड़ा सी एल और ये अपना प्रोडक्ट आ गया। अब देखते हैं bond energies of reactant. Reactant की बात करें, रिएक्टेंट में कौन कौन है, रिएक्टेंट में कौन कौन है समझिएगा। C double bond C, C double bond C, तो भैया अपनी bond energy of C double bond C की प्लस प्लस और कौन है रिएक्टेंट में, सी एच, कितने बॉन्ड है, सी एच चार बॉन्ड है, चार इंटू सी एच बॉन्ड, चार into C H bond plus और क्या है अपने पास, C L C L, C L C L bond, C L C L bond, ठीक है, ये माइनस, ये हो गया अपने रिएक्टेंट, माइनस ये हो गया अपने रिएक्टेंट। प्रोडक्ट कौन कौन है देखिएगा, सी एच बॉन्ड कितने हैं, चार बॉन्ड है, तो चार सी एच बॉन्ड, चार सी एच बॉन्ड प्लस एक सी सी बॉन्ड है, एक सी सी बॉन्ड है, प्लस प्लस दो सी सी एल बॉन्ड है, आ, दो सी सी एल बॉन्ड है, कितने हैं, दो सी सी एल बॉन्ड है, दो सी सी एल बॉन्ड है, ये अपनी हो गई। चलो अब बात करते हैं अपन एंथैल्पी इस रिएक्शन की अपने को निकालना है। चलिए सीसी बॉन्ड की एनर्जी कितनी दी हुई है, 612 प्लस अपन बात करें सीएच बॉन्ड की एनर्जी कितनी दी है, four into four into four hundred fourteen, four hundred fourteen plus C L C L bond की कितनी दी है, 243, 243। चलिए जी कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं। माइनस सी एच बॉन्ड की, सी एच बॉन्ड की फिर से आई है, सी एच बॉन्ड की यहां भी फोर सी एच बॉन्ड है, फोर सी एच बॉन्ड है, तो four into four one four plus CC bond की कितनी दी हुई है, सीसी बॉन्ड की कितनी दी हुई है, three forty seven, three forty seven plus दो सीसीएल बॉन्ड, दो सीसीएल बॉन्ड, सीसीएल बॉन्ड दो हैं, तो three thirty one into two, two into three thirty one, two into three thirty one. चलिए आप सॉल्व करते हैं, जो दिखा है भैया उसको सॉल्व करते चलो, अपने आप चीजें बनेंगी। अब सॉल्व करते हैं अपन, four into four one four, four into four one four, ये आ गया सोलह सौ छप्पन, ये six one two plus one six five six plus two forty three. चलिए माइनस ये आ गया one six five six plus three forty seven plus six sixty two हो जाएगा, सिक्स सिक्सटी टू हो जाएगा। सॉल्व करते हैं। चलिए देखिए इसको मैं लिख सकता हूं, कितना आ रहा है, six one two plus one six five six plus two four three, ये आ गया पच्चीस सौ ग्यारह, पच्चीस सौ ग्यारह। इस ब्रैकेट को मैंने सॉल्व करा, minus one six five six, one six five six plus three forty seven plus six, six sixty two, ये आ गया two six two six six five. Minus कर देते हैं, ये आ गया one fifty four, one fifty four. This should be your answer kilo joule, this should be your answer kilo joule. आ जाइए, जो क्वेश्चन पूछा मैंने आपके सामने रख दिया, जो क्वेश्चन पूछा मैंने आपके सामने रख दिया, बहुत सिंपलेस्ट वे में रखा है ना, इसमें कोई डरना है ना कोई घबराना है। जल्दी आइएगा। Minus one fifty four kilo joule, minus one fifty four kilo joule. बढ़ जाऊं आगे, बढ़ जाऊं आगे, लिख लिया, जो क्वेश्चन पूछा उसे उतारा। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना heat of formation of two mole of ammonia, two mole of ammonia, याद रखना दो मोल ऑफ अमोनिया के लिए दी हुई है। कितनी दी हुई है? Minus ninety kilo joule, minus ninety kilo joule दिया हुआ है, ठीक है। And bond energies of H H and N H bonds are, H H and N H bond दी हुई है, बॉन्ड एनर्जीज की बात कर रहा है, बॉन्ड एनर्जीज दी हुई है एच एच और एन एच बॉन्ड की 435 और 390 kilo joule per mole. The value of, the value of N triple bond N will be, ये अब कैसे बना ध्यान दीजिएगा, ये बना होगा N two plus three H two से, ये बना होगा N two plus three H two से। किससे बना होगा? N two plus three H two मिलकर क्या बनाए होंगे? टू एन एच थ्री बनाए होंगे, ठीक है। इसके लिए एंथैल्पी दी हुई है। अब आपको पता करना है the, the value of bond energies of N triple bond N, इसके बारे में पता करना है आपको। ये कैसे है? तीन एच एच बॉन्ड है और क्या बना है? दो मॉलिक्यूल ऑफ एन एच थ्री बना है, दो मॉलिक्यूल ऑफ एन एच थ्री बना है। ये आपकी रिएक्शन है। तो एंथैल्पी क्या होती है? बॉन्ड डिसोसिएशन, बॉन्ड एनर्जी या bond dissociation energy of reactant, reactant minus bond energies of product, bond energies of product. चलिए चलिए ठीक है। बॉन्ड एनर्जी एंथैल्पी कितना दिया है? माइनस नाइनटी, माइनस नाइनटी दिया हुआ है। रिएक्टेंट कौन कौन से? N triple bond N, N triple bond N की एंथैल्पी, चलिए, plus three C H bond, three into C H bond, three into H H bond, three into H H bond की एंथैल्पी। रिएक्टेंट ये हो गए, ठीक है, ये रिएक्टेंट हो गए। बात करूं मैं प्रोडक्ट की, बात करूं मैं प्रोडक्ट की, प्रोडक्ट में कौन है? टू एन एच थ्री। तो एन एच बॉन्ड कितने हैं? एन एच बॉन्ड की कितनी दी हुई है? एन एच बॉन्ड की भी आपको दी हुई है थ्री नाइनटी, ठीक है। तो कितने? एक दो तीन और ऐसे दो मॉलिक्यूल होते हैं, six N H bond, six N H bond. चलिए आपको ये माइनस नाइनटी ये पता करना है एन ट्रिपल बॉन्ड एन के लिए, तो आपको पता करना है, ठीक है, ये तो पता करना है आपको। Plus three into three into H H bond के लिए कितनी दी हुई है? एच एच बॉन्ड के लिए दी हुई है फोर थर्टी फाइव, फोर थर्टी फाइव। चलिए minus six into N H bond के लिए कितनी दी हुई है? एन एच बॉन्ड के लिए दी हुई है थ्री नाइनटी, थ्री नाइनटी ये आपने लिख दिया, ये आपने लिख दिया। ये आ गया minus ninety is equal to N triple bond N के लिए पता करना है, ठीक है, plus four thirty five into three करते हैं, फोर थर्टी फाइव इंटू थ्री करते हैं, फोर थर्टी फाइव इंटू थ्री करते हैं, one three zero five, one three zero five, ठीक है, ये हो गया। माइनस थ्री नाइनटी इंटू सिक्स करते हैं, थ्री नाइनटी इंटू सिक्स करते हैं, थ्री नाइनटी इंटू सिक्स करते हैं, ये हो गया two three four zero, two three four zero. चलिए देखते हैं इसे, इनको इधर लाते हैं, minus ninety minus one three zero five plus two three four zero, ये आ जाएगी bond energy of N triple bond N, N triple bond N. चलो देख लेते हैं सॉल्व करके, minus ninety minus one three zero five plus two three four zero, nine forty five plus nine forty five, तो ये आ गया आपका answer plus nine forty five kilo joule per mole. ये आ गया bond energy of N triple bond N, N triple bond N, N triple bond N, nine forty five kilo joule per mole, kilo joule per mole. इस तरीके से ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, ना डरना है ना घबराना है, सारी वैरायटी मैं आपके सामने कवर कर रहा हूं। जल्दी आइए, plus nine forty five kilo joule per mole. और ब्यूटी आप ये समझिएगा कि ब्यूटी thermodynamics की ये है कि जहां आपको जहां आपको निगेटिव वाला साइन, पॉजिटिव वाली वैल्यू मिलेगी, उसी के साथ निगेटिव वाली मिलेगी। तो प्रिसाइसली क्वेश्चन सॉल्व करें। क्या होता है, लोग लेक्चर्स बनाते हैं how to solve precisely questions of thermodynamics. मैं आपको बता तो रहा हूं, बेस्ट कंटेंट आपको अगर मिल रहा है यूट्यूब पे तो मैं दे रहा हूं। आप जिस क्वालिटी एजुकेशन की बात कर रहे हैं मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूं। हर चीज छोटी छोटी डिस्कस करते चल रहा हूं। थ्योरी पढ़ाई, बच्चों को क्वेश्चन में दिक्कत आती है, अलग वैरायटी क्वेश्चन ले आया ना, मैं ले आया हूं, जल्दी आइए। उतारे सारे क्वेश्चन उतारे, बढ़ जाऊं अगले क्वेश्चंस की तरफ बढ़ जाऊं। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, enthalpy of formation 298 kelvin of methanol is given by the chemical equation. Methanol आपको बनाना है, जिसको बनाना है उसका एक मोल चाहिए अपने को, जिस, जिसको बनाना है उसका एक मोल चाहिए। इसमें भी एक मोल है, इसमें भी एक मोल है, ठीक है, इसमें भी एक मोल है, इसमें भी एक मोल है। अब एक मोल बनाना है, उसके एलिमेंट जिनसे वो बन रहा है वो मोस्ट स्टेबल स्टेट में होने चाहिए। चलिए बात करते हैं, ये हो नहीं सकता, मीथेन आ गया, एलिमेंट से बनेगा। कार्बन ग्रेफाइट बिल्कुल सही है, हाफ ऑक्सीजन बिल्कुल सही है, टू एच टू गैस ये भी सही, ये सही है। यहाँ कार्बन डायमंड आ गया इसलिए गड़बड़ हो गया, और सी एच थ्री ओ एच में ये आ नहीं सकता। एलिमेंट होने चाहिए most stable state of aggregation में, तो ये carbon graphite plus half O two plus two H two चार है तो two H two. Statement B would be right, statement B सही है। आइए क्वेश्चन पे, स्टेटमेंट बी सही है। आइए क्वेश्चन पे, सिंपल है, क्या डरे आप, क्या घबराए आप? नहीं सर। चलिए next question, next question, calculate the del H in joules, in joules for conversion of carbon graphite into carbon diamond. Carbon graphite को आप कन्वर्ट कर रहे हैं कार्बन डायमंड में, ठीक है। From the following data, data दिया हुआ है, ये रास्ता दिया है आपको, इस रास्ते पे चलना है, राह पे चलते चल मुसाफिर, चलो रे बात करते हैं। Carbon graphite left hand side पे है तो मैंने ऐसे ही लिख दिया carbon graphite left hand side पे, बिल्कुल सही इक्वेशन चल रही है। ऑक्सीजन गैस बिल्कुल सही चल रही है, किसमें कन्वर्ट हो रहा है, CO2 गैस में कन्वर्ट हो रहा है। इसके लिए डेल एच, ये ए एच नहीं, ये डेल एच होगा। इसके लिए डेल एच कितना दिया हुआ है, इसके लिए डेल एच दिया हुआ है आपका minus three ninety three point five kilo joule, kilo joule, ठीक है। अब आप बात करेंगे कार्बन डायमंड आपको राइट हैंड साइड चाहिए तो इस इक्वेशन को बदला मैंने, ये हो गई आपकी CO2 gas, CO2 gas plus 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 कुछ भी नहीं, CO2 gas, CO2 gas, ठीक है, किसमें कन्वर्ट हो रही है, किसमें कन्वर्ट हो रही है, कार्बन डायमंड में, जो हमको राइट हैंड साइड चाहिए, प्लस ऑक्सीजन गैस में कन्वर्ट हो रही है। जब बदला आपने तो भैया वैल्यू भी बदल जाएगी, ये हो जाएगी plus three ninety five, plus three ninety five kilo joule, plus three ninety five kilo joule. क्या CO2 से CO2 कट गया? यस सर कट गया। बचा क्या? कार्बन ग्रेफाइट हो गया प्लस ऑक्सीजन गैस हो गई, कन्वर्ट हो गया ये आ, कार्बन ग्रेफाइट, ऑक्सीजन क्यों, ऑक्सीजन तो कट गई, ऑक्सीजन से ऑक्सीजन कट गई, ठीक है, कार्बन ग्रेफाइट प्लस ये किस में कन्वर्ट हो गया, कार्बन डायमंड में। यही अपने को चाहिए था, यस सर चाहिए था। अब ये हो गया del H minus three ninety three plus three ninety five plus three ninety five, कोई दिक्कत, three ninety three point five और थ्री नाइन्टी फाइव पॉइंट फोर है ये, ठीक है, थ्री नाइन्टी फाइव पॉइंट फोर है, ठीक है, तो three ninety three point five plus three ninety five point three ninety five point four. चलिए बात करते हैं कितना आ रहा है, three ninety three minus three ninety three point five plus three ninety five point four, ये आ गया आपका वन पॉइंट नाइन, लेकिन ये वन पॉइंट नाइन है किलो जूल। जूल में चाहिए तो आपको वन पॉइंट नाइन इंटू थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ये हो जाएगा उन्नीस सौ, उन्नीस सौ जूल। तो आंसर होगा नाइनटीन हंड्रेड जूल। ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, answer should be A. Answer क्या होगा, ए। क्लियर है? क्या कोई रॉकेट साइंस था क्वेश्चन में? नहीं, जैसे क्वेश्चन करा रहा हूं वैसे आएंगे, इससे बाहर नहीं आएंगे। नीट जेई जिसकी तैयारी आप कर रहे हो। चलो जी हो गया, बढ़ू आगे। Next question, next question, the enthalpy of evaporation of liquid water using the data. आपको एंथैल्पी ऑफ इवेपोरेशन पता करना है लिक्विड वाटर का, मतलब वाटर लिक्विड में होगा, वाटर लिक्विड में होगा, वेपराइज करना है, वाटर गैस में कन्वर्ट होगा, वाटर गैस में कन्वर्ट होगा। ये आपका भैया क्या है, इक्वेशन है, इसके लिए आपको एंथैल्पी पता करनी है। डेटा आपके पास दिया हुआ है, लॉजिक समझ आ रहा है ना, एग्जामिनर कैसे क्वेश्चन पूछने वाला है।
कान फटे, थोड़ा नींद से जागो मेरे बच्चों, अगर घर में बैठे बैठे सो गए हो तो ऑनलाइन का जमाना है थोड़ा। चलो जी, जो इक्वेशन दी हुई है, अपने को वाटर चाहिए लिक्विड के फॉर्म में, तो इसको उल्टा लाते हैं। देखिए ना, इक्वेशन जो दी हुई है, हम अपने एम को नहीं भूलेंगे, एम को नहीं भूलेंगे, एम को नहीं भूलेंगे। वाटर लिक्विड फॉर्म में चाहिए, मैं इधर लाया, वाटर लिक्विड फॉर्म में चाहिए, मैं इधर लाया, ठीक है। इसे कन्वर्ट करा मैंने हाइड्रोजन, इसे कन्वर्ट करा मैंने हाइड्रोजन गैस के फॉर्म में, और इसे कन्वर्ट करा मैंने हाफ ऑक्सीजन गैस के फॉर्म में। चलिए दूसरा, मुझे वाटर गैस के फॉर्म में चाहिए, वाटर गैस के फॉर्म में चाहिए, राइट हैंड साइड पे चाहिए, यस राइट हैंड साइड पे ही है। तो दूसरी इक्वेशन को मैंने ऐसे कही, ऐसे लिखा वाटर गैस के फॉर्म में, और इसके लिए जब इसको उल्टा करा तो ये हो गया plus two eighty five point seven seven kilo joule per mole. अब देखिए मैंने ये इसको एज इट इज लिखा, water hydrogen gas plus half oxygen gas किसमें कन्वर्ट हो रहा है, किसमें कन्वर्ट हो रहा है, एच टू ओ गैस में, यही मुझे चाहिए था, एज इट इज लिख दिया minus two forty one, two forty one point eight four kilo joule per mole. चलिए मेरी फाइनल टारगेट आया है या नहीं, देखिए ये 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 कट गया, वाटर लिक्विड किसमें कन्वर्ट हो रहा है, वाटर गैस में कन्वर्ट हो रहा है, वाटर गैस में वेपराइज हो रहा है वाटर, ठीक है, plus two eighty five, plus two eighty five point seven seven minus two forty one, two forty one point eight four. चलिए कैलकुलेट कर देते हैं कितनी एंथैल्पी आई, plus two eighty five point seven seven minus two forty one, two forty one point eight four, ये आ गया आपका फोर्टी थ्री पॉइंट, ये आ गया इस रिएक्शन के लिए आपका forty three point nine three kilo joule per mole, kilo joule per mole, 43.93 kilo joule per mole. Answer should be A. मैंने क्या बोला, एग्जाम की ब्यूटी जो पॉजिटिव में रहेगा उसी का आंसर निगेटिव में भी रहेगा। आपको हमेशा इसीलिए एक्यूरेसी पे ध्यान देना है। किस पे ध्यान देना है? एक्यूरेसी पे ध्यान देना है। आंसर शुड बी ए। आपको हमेशा हमेशा एक्यूरेसी पे ध्यान देना। आंसर होगा ए, आंसर होगा ए। जल्दी आइए, 43.93 आंसर होगा ए। बढ़ जाऊं आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, नेक्स्ट क्वेश्चन है the standard molar enthalpy of formation of ethane. जो पूछा मैं लिखूंगा, the standard molar heat of formation of ethane, heat of formation of ethane. Ethane के बारे में बात कर रहा है। इथेन क्या होता है? अपना सी टू एस सिक्स होता है। इथेन क्या होता है? सी टू एस सिक्स होता है। किससे बना? दो कार्बन ग्रेफाइट, दो कार्बन ग्रेफाइट जिस एलिमेंट से बनेगा उन्हें स्टेबल स्टेट में होना चाहिए, plus three hydrogen gas, three hydrogen gas, इससे ये बना, ठीक है। एंड CO2, इसके लिए एंथैल्पी कितनी दी हुई है? Minus twenty one point one, twenty one point one, ठीक है, किलो कैलोरी। चलो जी लिख दिया मैंने। दूसरी चीज CO2 के लिए दिया हुआ है, CO2 के लिए दिया हुआ है, CO2 का फॉर्मेशन करना, एक मोल का फॉर्मेशन करते हैं, एलिमेंट होने चाहिए मोस्ट स्टेबल स्टेट में, तो एक कार्बन ग्रेफाइट, एक carbon graphite plus oxygen gas क्या बन गया आपका? CO2 बन गया। इसके लिए कितना दिया हुआ है? Minus ninety four point one, ninety four point one, ठीक है, किलो कैलोरी। चलो जो दिया है मेरा एम मैं लिखते चल रहा हूं, और आपको दिया हुआ है वाटर के लिए, वाटर का फॉर्मेशन करना है आपको, वाटर का फॉर्मेशन करना है लिक्विड स्टेट में, ठीक है। तो आपका hydrogen, hydrogen gas plus half O two gas, half O two gas आपका आ गया वाटर। इसके लिए कितना दिया हुआ है, minus sixty eight point three kilo calorie. ये आपका टारगेट है, ये आपका, ये आपका क्या है भैया, इंफॉर्मेशन गिवन है, ये है गिवन इंफॉर्मेशन, गिवन इंफॉर्मेशन, ठीक है। एम क्या है, अब एम क्या है पूछ रहा है, the standard molar heat of combustion. Aim है standard molar heat of combustion of ethane. Ethane का आपको कंबशन करना है, ईथेन का आपको ईथेन गैस होती है, ईथेन का आपको कंबशन करना है। किसमें कंबशन करना है, ईथेन का कंबशन होगा तो भैया आप याद रखिएगा ईथेन ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जितने भी कार्बन होंगे वो CO2 में कन्वर्ट होंगे, CO2 में कन्वर्ट होंगे, CO2 में कन्वर्ट होंगे। कितने कार्बन है, दो कार्बन है तो दो CO2, हाइड्रोजन कितने, छह है तो थ्री एच टू ओ बना के निकल जाएंगे, थ्री एच टू ओ लिक्विड बना के निकल जाएंगे, लिक्विड बना के निकल जाएंगे। अब ऑक्सीजन कितना हुआ, दो दो चार पाँच छह सात हुई, ये सेवन बाय टू, ये आपका है टारगेट, ये आपका है एम, ये है आपका एम। इसके लिए आपको एंथैल्पी पता करनी है, एंथैल्पी पता करनी है। किसका यूज करूं मैं, इसका यूज करूं, किसका यूज करूं मैं, इसका यूज करूं। चलो जी, मुझे ईथेन किस साइड चाहिए, मुझे ईथेन चाहिए लेफ्ट हैंड साइड, यहां मेरा किधर है, राइट हैंड साइड पे। कितने मॉलिक्यूल हैं, एक ही है, तो चलो मैंने इसको लेफ्ट हैंड साइड पे लाया तो मेरा हो गया सी टू एस सिक्स। अब अपन टारगेट अचीव करने जा रहे हैं, अपने टारगेट को प्राप्त करने जा रहे हैं, टारगेट को प्राप्त करने जा रहे हैं। सी टू एस सिक्स को इस साइड लाया मैं, ठीक है। आपका क्या बन गया, आपका क्या बन गया, C two S six gas किसमें कन्वर्ट हो गया, किसमें कन्वर्ट हो गया, आ, दो कार्बन ग्रेफाइट, दो carbon graphite plus three hydrogen gas में। चलो जी हो गया। इसके लिए एंथैल्पी चेंज कितना आया, एंथैल्पी चेंज आया plus twenty one point one kilo calorie, kilo calorie, ठीक है। दूसरा आपका क्या है, आपको कार्बन ऑक्सीजन, चलो ऑक्सीजन तो अपन देख लेंगे बैलेंस करके, हाइड्रोजन नहीं नहीं नहीं, आपको चाहिए CO2 दो, CO2 दो, CO2 right hand side चाहिए, राइट हैंड साइड ही चाहिए दो CO2, तो यहाँ दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो यहाँ अपन ने दो से मल्टीप्लाई करा, दो कार्बन ग्रेफाइट करे अपन ने, ठीक है। यहाँ दो ऑक्सीजन हो गए, दो ऑक्सीजन हो गए, दो ऑक्सीजन हो गए, आपका मिल गया दो CO2, दो CO2, ठीक है, दो CO2, ठीक है, दो CO2, तो minus ninety four into two, minus ninety four into two. चलिए ठीक है, इसके अलावा आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए वाटर राइट हैंड साइड पे कितने मॉलिक्यूल चाहिए, तीन मॉलिक्यूल चाहिए, तीन से मल्टीप्लाई करा, three hydrogen gas, three hydrogen gas plus three by two O two, oxygen अपने आप बैलेंस हो जाएगा। किसमें कन्वर्ट हो रहा है, थ्री एच टू ओ लिक्विड में, एच टू ओ लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है। इसके लिए एंथैल्पी कितना है, minus sixty eight point three into three, sixty eight point three into three. अब आप देखिए क्या आपको आपका टारगेट मिल चुका है। देखिए आपको चाहिए था सी टू एस सिक्स, मिल गया। Seven by two, three by two plus two कर देना, सेवन बाई टू मिल जाएगा आपको। चलो दूसरी चीज, आपका कार्बन ग्रेफाइट से कार्बन ग्रेफाइट कट गया, दो से दो, तीन हाइड्रोजन से तीन हाइड्रोजन कट गए, ठीक है, सब मिल गया, यस सर मिल गया आपका, मिल गया सी सिक्स एस सिक्स, किसमें जा रहा है, किसमें जा रहा है, आ, और five by two O two, five by two, sorry seven by two O two, ठीक है, किसमें कन्वर्ट हो रहा है, टू सी ओ टू में और थ्री एच टू ओ में, टू सी ओ टू में, टू सी ओ टू में प्लस थ्री एच टू ओ में कन्वर्ट हो रहा है। ये आपका टारगेट मिल गया। एंथैल्पी जो आ रही है जोड़ देते हैं, twenty one, twenty one point one minus ninety four into two कितना हो गया, नाइन्टी फोर पॉइंट वन। याद रखिएगा ये नाइन्टी फोर पॉइंट वन है, अपन लिखने में तो गड़बड़ करते ही हैं। Ninety four point one into two, exact value लिखते हैं, ninety four point one into two, ninety four point one into two, ये आ गया one eighty eight point two, one eighty eight point two और plus sixty eight point three into three कर देते हैं, sixty eight point three into three, ये आ गया two zero four point nine, two zero four point nine. चलिए अब आंसर निकालते हैं कितना है, twenty one point one minus one eighty eight point two minus two G two zero four point nine, ये आ गया माइनस थ्री सेवेंटी टू। ये आ गया आपकी एंथैल्पी इस रिएक्शन के लिए minus three seventy two kilo calorie. Answer आ गया minus three seventy two kilo calorie. आइए जो क्वेश्चन पूछा मैं करते हुए चल रहा हूं, सारी वैरायटी कवर करते हुए चल रहा हूं। आंसर आ गया minus three seventy two kilo calorie. कोई दिक्कत, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत? चलो जी next question, next question, next question है अपना, when ethyne is passed through a red hot copper tube. Ethyne ये होता है, इथाइन, इसको रेड हॉट कॉपर ट्यूब में से पास करें, रेड हॉट ट्यूब लिखा है, कॉपर ट्यूब में से पास करें, करीब टेम्परेचर होता है 873 केल्विन, आपको ऑर्गेनिक में मैं पढ़ाऊंगा, तो बेंजीन का फॉर्मेशन हो जाता है, बेंजीन का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है, ठीक है। आ, तो आपको दिया हुआ है enthalpy of formation of ethyne दिया हुआ है, इथाइन दिया हुआ है इतना, और enthalpy of formation of benzene दिया हुआ है इतना। तो आपको पता करना है, calculate the standard heat of trimerization of ethyne to benzene. Ethyne से बेंजीन बनेगा तो इसके लिए आपको एंथैल्पी पता करना है। चलिए इस रिएक्शन की एंथैल्पी आपको पता करना है। तो भैया आपको एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन दिया हुआ है, तो आपको क्या पता है, एंथैल्पी अगर निकालना है एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन के टर्म में, तो enthalpy of formation of product minus enthalpy of formation of reactant, ये होता है।
प्रोडक्ट में कौन है? बेंजीन है, बेंजीन, तो enthalpy of formation of benzene, benzene minus reactant में कौन है, रिएक्टेंट में कौन है, रिएक्टेंट में कौन है, इथाइन, इथाइन या एसिटिलीन कितना है, three molecule, three into enthalpy of formation of acetylene C two H two acetylene. चलिए आ गई आपकी रिएक्शन, आ गई आपकी रिएक्शन। इसके लिए एंथैल्पी पता करना है। बेंजीन के लिए कितना दिया है, 85 दिया हुआ है, लिख दिया मैंने, minus three into three into two thirty, ये आप गया आपका answer minus three into two thirty, सब प्लस में है तो 85 माइनस छह सौ नब्बे हो जाएगा ये, और इसको इसमें से माइनस करेंगे तो अपन आ जाएगा अपना six zero five, minus six zero five kilo joule per mole, kilo joule per mole. देखो निगेटिव आंसर तो पॉजिटिव भी मिलता है आपको, answer should be minus six zero five kilo joule per mole. आइए minus six zero five kilo joule per mole. कोई डर, कोई घबराहट इस क्वेश्चन में होनी तो नहीं चाहिए अभी तक। Minus six zero five kilo joule per mole, simple question है, सिंपल क्वेश्चन है। Minus six zero five kilo joule per mole, simple question है, यस सर। चलो next question, next question, next question है अपना F2 reaction कर रहा है क्लोरीन के साथ, 2HF और क्लोरीन बनता है, ठीक है। एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन ही होगा, कितना दिया हुआ है 352 किलो जूल। एंथैल्पी, इस रिएक्शन की एंथैल्पी दी हुई है आपको, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन दिया है HF का इतना, HF का इतना दिया हुआ है, तो आपसे पूछ रहा है heat of formation of HCl, आप बताइए heat of formation of HCl बताइए। चलिए अब अपन सेम वही बात करते हैं, हीट ऑफ फॉर्मेशन अपने को HCl के लिए पता करना है, हीट ऑफ फॉर्मेशन पता करना है, तो हम क्या बोलते हैं, एंथैल्पी, हीट ऑफ फॉर्मेशन के टर्म में निकालें तो enthalpy of formation of product minus enthalpy of formation of reactant. बोलो, बार बार प्रैक्टिस करा रहा हूं भैया ताकि रट जाए, ठीक है। चलिए प्रोडक्ट में कौन दिया हुआ है, प्रोडक्ट में कौन दिया हुआ है, enthalpy of formation of formation of HF, two times इसका करेंगे किसका, HF का, HF का टू टाइम्स करेंगे, प्लस प्लस कौन दिया है, enthalpy of formation, enthalpy of formation of fluorine, ये आपके प्रोडक्ट थे, ये आपके क्या थे, प्रोडक्ट थे, माइनस रिएक्टेंट में कौन कौन है, रिएक्टेंट में कौन कौन है, प्रोडक्ट में यहां क्लोरीन होगा, सॉरी क्लोरीन है। रिएक्टेंट में कौन कौन है, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन आपको पता करना है, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन आपको पता करना है, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन फ्लोरीन का ये दिया हुआ है, और प्लस प्लस आपका enthalpy of formation two times, two times of HCl, HCl ये आपको पता करना है, ये आपको पता करना है, ठीक है। चलिए देखते हैं HF का कितना दिया हुआ, HF का कितना दिया है, minus two into minus two sixty eight, two sixty eight point three. चलिए सर अब आप बताइए enthalpy of formation in their most stable state of aggregation कितनी होती है? बोलो जी बोलो, कितनी होती है? जीरो होती है। एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन के वीडियो में अपन ने डिटेल में पढ़ा हुआ है। चलिए minus minus enthalpy of formation, enthalpy of formation, ठीक है, फ्लोरीन का in their most stable state, most stable state कितनी होती है? जीरो। प्लस अपने को यही तो पता करना है HCl का, तो two into enthalpy of formation of HCl अपने को पता करना है, ये अपने को पता करना है। और एंथैल्पी इस रिएक्शन की कितनी दी हुई थी? Minus three fifty two point one eight, minus three fifty two point one eight, minus three fifty two point one eight, ये एंथैल्पी अपने पास गिवन है। चलिए पता करते हैं, पता करते हैं। Three fifty two point one eight को ऐसा का ऐसा लिखा, two sixty eight point three into two करें, two sixty eight point three into into two, ये आ गया five thirty six point six, five thirty six point six. Positive value है या निगेटिव वैल्यू? निगेटिव वैल्यू आई। चलिए जी माइनस जीरो हो गया और ये माइनस आया तो two times of enthalpy of formation of HCl अपने को पता करना है। इसको मैं इधर लाया, two times of enthalpy of formation of HCl अपने को पता करना है। ये minus five thirty six point six plus three fifty two, three fifty two point one eight. चलिए माइनस करके देखते हैं, minus five thirty six point six plus three fifty two point one eight, ये आ गया one eighty four point minus one eighty four point four two divide by two, divide by two, ये आएगा आपका enthalpy of formation of HCl। कर दो one eighty four point four two divide by two, ये आ गया minus ninety two, minus ninety two point two one. This should be your answer, minus ninety two point two one kilo joule per mole. Accuracy बहुत ज्यादा जरूरी है, एक्यूरेसी बहुत ज्यादा जरूरी है। पर मोल के लिए मैंने निकाल दिया। आ जाइए, आ जाइए, सिंपल है, बोलो प्रैक्टिस बन रही है या नहीं? अरे भैया कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। आज के लेक्चर मैंने अच्छे अच्छे क्वेश्चन ढूंढ के लाए हैं ताकि तैयारी बहुत परफेक्ट हो जाए, ताकि तैयारी बहुत परफेक्ट हो जाए। ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, उठाइएगा पेपर आपको पता चल जाएगा। अभी जैसे अपन ने नीट का पेपर डिस्कस करा था ना और बताया था, जेई का पेपर अपन ने बताया था कि बेटा एज इट इज क्वेश्चन मेरे इससे उठ के आते हैं, गारंटी लेते हैं ना अपन, वैरायटी इतनी कवर कर रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अपने पास दिया, दिया हुआ है given two processes, half P four three C L two के साथ रिएक्शन करके टू पीसीएल थ्री बना रहा है, डेल एच इतना दिया हुआ है, ठीक है। पीसीएल थ्री क्लोरीन के साथ रिएक्शन करके पीसीएल फाइव बना रहा है, डेल एच इतना दिया हुआ है। तो पूछ रहा है एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन पीसीएल फाइव के लिए निकालो। जो पूछा उसको अपन ने लिखा एक मोल पीसीएल फाइव चाहिए मुझे, किससे बनेगा? फास्फोरस से। फास्फोरस P4 के फॉर्म में होता है, लेकिन मुझे एक फास्फोरस चाहिए तो वन बाय फोर करा मैंने, ठीक है। इसके अलावा क्लोरीन Cl2, ठीक है सर। इसके अलावा अब Cl2 चाहिए, लेकिन मेरे पास इधर पांच है तो मैंने इधर क्या कर दिया, फाइव बाय टू कर दिया, टू से टू कट जाएगा तो फाइव Cl हो जाएंगे। चलिए ये अपना टारगेट है, ये अपना टारगेट है, ये अपना क्या है, एम है। इस एम को प्राप्त करने के लिए, इस एम को प्राप्त करना है तो अपने पास कुछ रिएक्शन दी हुई है, कुछ रिएक्शन दी हुई है। सबसे पहले अपने को क्या चाहिए, सबसे पहले अपने को चाहिए PCl5, PCl5 ये एज इट इज दिया हुआ है, एज इट इज दिया है तो अपन ने इस रिएक्शन को ऐसा का ऐसा लिखा, PCl3, PCl3, ठीक है, Cl2 gas के साथ, Cl2 gas के साथ कन्वर्ट हो रहा है PCl5 में, ठीक है। चलिए डेल एच कितना दिया हुआ है, डेल एच कितना दिया हुआ है अपने को, डेल एच दिया हुआ है minus one thirty seven kilo joule, ये दिया हुआ है। मुझे किस साइड चाहिए था, PCl5 right hand side चाहिए था, मैंने राइट हैंड साइड लिख दिया। अब मुझे क्या चाहिए, अब मुझे क्या चाहिए, P4 चाहिए, P4 चाहिए, चलो जी P4 चाहिए, लेकिन मुझे P4 चाहिए वन बाय फोर, तो मैंने इधर वन बाय टू से मल्टीप्लाई कर दिया, वन बाय टू से मल्टीप्लाई कर दिया, तो मेरा वन बाय टू से मैंने मल्टीप्लाई करा तो one by two into one by two, one by four P four, चलो ठीक है। फिर इधर भी वन बाय टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो three by two C L two, ठीक है। चलो इधर भी मैंने वन बाय टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो टू से टू कट गया, ये मेरा हो गया P C L three, P C L three. अब वन बाय टू से मल्टीप्लाई करा तो ये भी हो गया minus six thirty five divide by two kilo joule. क्या मेरा टारगेट प्राप्त हो गया मुझे, क्या मेरा टारगेट प्राप्त हो गया? देखिए मेरा टारगेट प्राप्त हुआ या नहीं, चेक कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं। PCl3 से PCl3 cut गया, थ्री बाय टू प्लस वन कितना हो गया, फाइव बाय टू मेरे पास मिल गया, one by four P four plus three five by two C L two, five by two C L two convert हो गया किसमें, PCl5 में, PCl5 में। और इस रिएक्शन के लिए डेल एच अपन पता कर लेते हैं, minus one thirty seven plus minus six thirty five by two अगर अपन करें, minus six thirty five by two अपन पता करें तो देखते हैं, देखते हैं minus six thirty five by six thirty five divide by two, ये आ गया अपना three hundred seventeen, three hundred seventeen point five, three hundred seventeen point five. चलिए अपन सॉल्व कर लेते हैं इसको, इसको सॉल्व कर लेते हैं, कितना आंसर आ रहा है, minus one thirty seven minus three hundred seventeen point five, ये आ गया four fifty four point five, minus four fifty four point five kilo joule, kilo joule, kilo joule per mole, per mole. तो minus four fifty four point five kilo joule per mole, तो आंसर होगा बी। क्या होगा, बी आंसर। जल्दी आइए, किलो जूल पर मोल आंसर होगा बी। क्लियर है? कोई दिक्कत, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। आप देख पा रहे हैं ब्यूटी, जहां माइनस का आंसर होता है वहां प्लस का आंसर भी जरूर होता है, जहां माइनस का आंसर होता है वहां प्लस का आंसर भी जरूर होता है। बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाएं, बढ़ जाएं। चलिए जी ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास, the enthalpy of combustion at 25 degree Celsius of hydrogen. Hydrogen का एंथैल्पी ऑफ कंबशन अपन देखते हैं। कंबशन के लिए ऑक्सीजन की जरूरत होती है, ऑक्सीजन की जरूरत होती है, हाइड्रोजन जितना भी होता है वाटर में कन्वर्ट होता है, तो मैंने इधर रख दिया हाफ O2। चलिए ठीक है। साइक्लोहेक्सेन का एंथैल्पी ऑफ कंबशन करना है, साइक्लोहेक्सेन का एंथैल्पी ऑफ कंबशन करना। साइक्लोहेक्सेन क्या होता है, सी सिक्स एच ट्वेल्व होता है। कंबशन करा अपन ने ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, ये बैलेंस नहीं कर रहे हैं। सिक्स सी ओ टू, कार्बन जितना भी है सी ओ टू में, जितने हाइड्रोजन है एच टू ओ में, तो three six H two O, six H two O. चलो देखो सिक्स टू जा ट्वेल्व और सिक्स एटीन, मतलब एटीन मतलब इधर नाइन ऑक्सीजन। चलो नाइन ऑक्सीजन, ठीक है सर। और क्या है, cyclohexene, cyclohexene C six H ten होता है, सी सिक्स एच टेन होता है। तो जितने भी कार्बन है वो सी ओ टू बना के निकल गए, जितने भी ऑक्सीजन है वो एच टू ओ बना के निकल गए, एच टू ओ बना के निकल गए। अब ऑक्सीजन को अगर अपन बैलेंस करने की बात करें तो सिक्स टू जा ट्वेल्व फाइव सेवनटीन, मतलब seventeen by two, seventeen by two, ये अपना हो गया। अब पूछ क्या रहा है, अब क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, तो पूछ रहा है heat of hydrogenation of cyclohexene, what is the meaning of it. Aim अपना क्या है समझना, ये तो गिवन था, ये तो गिवन था, ये तो गिवन था, ये तो गिवन था। अब है अपने पास हीट ऑफ हाइड्रोजिनेशन। भैया थोड़े कान फटे ना, सोना नहीं है इसीलिए। Heat of hydrogenation of cyclohexene, cyclohexene होता है सी सिक्स एच टेन। अगर मैं इसको ऐसे रिप्रेजेंट करूं साइक्लोहेक्सीन को, तो ये है मेरा साइक्लोहेक्सीन। क्या है मेरा साइक्लोहेक्सीन, ठीक है। अब मुझे इस बॉन्ड को तोड़ना है, ठीक है, तो हाइड्रोजन जोड़नी पड़ेगी, इसे कहते हैं हीट ऑफ हाइड्रोजिनेशन। मेरा क्या बन गया, सी सिक्स एच ट्वेल्व बन गया। क्या बन गया, सी सिक्स एच ट्वेल्व बन गया। ये मेरा एम है, ये मेरा एम है, ये मेरा एम है। इस एम को प्राप्त करने के लिए मेरे पास ये दिया हुआ है heat of hydrogenation of cyclohexene. तो मेरे पास क्या बन रहा है, साइक्लोहेक्सेन बन रहा है, ये मेरे पास दिया हुआ है। चलिए, क्या मुझे C six H ten left hand side चाहिए? Yes sir. अब अपन टारगेट को अचीव करने जा रहे हैं। किसको अचीव करने जा रहे हैं? टारगेट को अचीव करने जा रहे हैं। कैसे अचीव करें, ध्यान दीजिएगा। सी सिक्स एच टेन मुझे लेफ्ट हैंड साइड चाहिए, एक मोल चाहिए, मैंने लिख दिया C six H ten plus seventeen by seventeen by two O two, किसमें कन्वर्ट हो रहा है, six C O two, six C O two plus five H two O में, ठीक है। दूसरा, दूसरा मुझे हाइड्रोजन लेफ्ट हैंड साइड ही चाहिए, बिल्कुल सही है, hydrogen left hand side plus half O two किसमें कन्वर्ट हो रहा है, एच टू ओ में, एच टू ओ में, ठीक है। अगली चीज, मुझे C six H twelve right hand side चाहिए, तो मैंने लिखा इधर six C O two, C O two plus six H two O, six H two O कितना, किसमें कन्वर्ट हो रहा है, C six H twelve, C six H twelve plus nine O two. चलिए, ये कितना कितना दिया हुआ था, आ, ये दिया था minus two forty one, minus two forty one, ठीक है, फॉर साइक्लोहेक्सेन कितना दिया था, minus three nine two zero, three nine two zero, और इसके लिए कितना दिया था, minus thirty eight hundred, minus thirty eight hundred. किसमें चेंज करा है अपन ने, सी सिक्स एच टेन अपने को ऐसा का ऐसा चाहिए था, मैंने लिख दिया माइनस थर्टीन एट हंड्रेड, ठीक है। हाइड्रोजन मुझे ऐसा का ऐसा चाहिए था, मैंने लिख दिया माइनस टू फोर्टी वन। और मुझे क्या चाहिए था, जो सी सिक्स एच ट्वेल्व वाली कहानी है उसको मैंने बदल के उस साइड ले गया, मतलब ये हो गया plus three nine four zero, three nine two zero. ये मेरी कहानी हो गई, ये मेरी कहानी हो गई। अब अपने जो टारगेट है उसको पकड़ के चलो, टारगेट जो है उनको पकड़ के चलो। टारगेट कौन कौन है, सी सिक्स एच टेन, बाकी सब काट दो, और हाइड्रोजन अपना टारगेट है। सिक्स सी ओ टू से सिक्स सी ओ टू कट गया, सिक्स एच टू ओ से फाइव और एक सिक्स एच टू ओ कट गया, और अपने को चाहिए था हाइड्रोजन, हाइड्रोजन चाहिए था, और इधर सेवनटीन बाई टू और ये एटीन से नाइन से नाइन ओ टू कट गया। चलिए अपने पास आ गया C six H ten plus H two किसमें कन्वर्ट हो रहा है, सी सिक्स एच ट्वेल्व में कन्वर्ट हो रहा है, minus thirty eight hundred minus two forty one plus three nine two zero, three nine two zero जो आएगा वो अपना आंसर होगा। चलो चेक कर लेते हैं, हर चीज मैं आपको बताऊंगा। Minus thirty eight hundred minus two forty one plus three nine two zero, ये आ गया minus one twenty one, minus one twenty one, minus one twenty one kilo joule per mole, kilo joule per mole. Answer should be, answer should be A. Answer क्या होना चाहिए, ए होना चाहिए। आइए जल्दी, एंथैल्पी की हमने वाट लगा डाली, वाट लगा डाली, पूरे क्वेश्चन कर डाले, जितने क्वेश्चन हो सकते हैं कर डाले, कुछ भी क्वेश्चन पूछे ना डरेंगे ना घबराएंगे। बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। Thermodynamics is all about practices. कुछ बच्चे बोलते थे सर प्रैक्टिस नहीं हो रही, थोड़ा वक्त दो, दो वक्त दो, होगी प्रैक्टिस। चलिए जी नेक्स्ट, नेक्स्ट है अपनी कहानी। गिवन that कुछ दिया हुआ है, दो iron solid three by two O two की प्रेजेंस में F E two O three बना रहे हैं, कुछ एंथैल्पी दी हुई है something something, magnesium half O two की प्रेजेंस में एमजीओ बना रहे हैं, कुछ एंथैल्पी दी हुई है something something. What is the enthalpy of the reaction? आपका टारगेट है three M G plus F E two O three convert हो रहा है three M G O plus two F E में। चलिए ये अपना एम है, ये अपना एम है। इस एम को प्राप्त करने के लिए ये रिएक्शन दी हुई है। कितने एम जी दिए हैं एम में? तीन, और यहां कितना दिया है? वन दिया है। तो अपन ने इधर मल्टीप्लाई करा इस रिएक्शन में, थ्री एम जी टारगेट प्राप्त करने जा रहे हैं अब अपन, टारगेट प्राप्त करने जा रहे हैं अपन, थ्री एम जी कर दिया अपन ने इधर, plus three by two O two कर दिया अपन ने इधर, three by two O two कर दिया अपन ने इधर, कन्वर्ट हो रहा है किसमें? थ्री एम जी ओ में कन्वर्ट हो रहा है, और इसके लिए enthalpy minus one forty point two थी, मल्टीप्लाई कर दिया थ्री से। अब मुझे F E two O three left hand side चाहिए। चलिए तो मैंने इधर लाया left hand side F E two O three को, F E two O three को किसमें गया? सिंगल चाहिए था, सिंगल ही है, टू एफ ई में गया, टू एफ ई में गया, और किसमें गया?
Three by two O two में गया, three by two O two में गया। ये कितना हो गया, plus one ninety three, plus one ninety three point four. अब मैं अगर बात करूं मेरी रिएक्शन की फाइनल की, क्या मेरा ए मिल पा रहा है? Three by two O two से three by two O two cut गया, यस सर कट गया। क्या मेरा ए मिला? थ्री एम जी मिल गया, यस सर मिल गया। F E two O three मिल गया, यस सर मिल गया। किस में कन्वर्ट हो रहा है? टू एफ ई में, यस सर हो रहा है। और किस में कन्वर्ट हो रहा है? थ्री एम जी ओ में, यस सर हो रहा है। क्या बना आपका one forty two, one forty point two into three. चलो देखते हैं, one forty point two into three, four twenty point six, ये आया आपका four twenty point six plus, plus one ninety three point four, one ninety three point four. चलो देखते हैं, minus four twenty point six plus one ninety three point four, ये आ गया minus two twenty seven point two kilo joule. तो आंसर शुड बी, देखो कितने पास दिए, minus two twenty seven point two kilo joule, answer should be A, two twenty seven point two kilo joule. Yes, answer should be A. Answer क्या होना चाहिए? ए होना चाहिए। आंसर क्या होना चाहिए? ए होना चाहिए। जल्दी आइए, आंसर क्या होना चाहिए? ए होना चाहिए। बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाएं। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, दो carbon solid plus two O two convert हो रहा है टू सी ओ टू में, एंथैल्पी कुछ दी है, hydrogen gas half O two H two O में कन्वर्ट हो रहा है, कुछ एंथैल्पी दी है, C two H two five by two O two की प्रेजेंस में two C O two plus H two O में कन्वर्ट हो रहा है, एंथैल्पी दी हुई है। Heat of formation of acetylene आपको पता करना है, heat of formation of acetylene पता करना है। एम पहले पता करो क्या है, एम क्या है आपका, फॉर्मेशन ऑफ एसिटिलीन मतलब सी टू एच टू का फॉर्मेशन आपको करना है। किससे करोगे? दो कार्बन ग्रेफाइट या सॉलिड स्टेट में ले लेते हैं और हाइड्रोजन गैसियस स्टेट में ले लेते हैं, ये आपका एम है, इसे प्राप्त करना है। कैसे प्राप्त करेंगे? ये रिएक्शन आपको दी हुई है, इसके लिए एंथैल्पी आपको पता करनी है। चलो जी निकाल के देखते हैं कैसे प्राप्त करेंगे, टारगेट को कैसे अचीव करेंगे। क्या आपने को कार्बन सॉलिड, दो कार्बन सॉलिड, यस सर दिया है, इसको एज इट इज लिख दो, दो carbon solid plus two O two gas, O two gas किस में कन्वर्ट हो रहा है? टू सी ओ टू गैस में, टू सी ओ टू गैस में कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है। ऐसी की ऐसी कहानी, minus seven eighty seven, minus seven eighty seven kilo joule, ठीक है। Hydrogen, hydrogen as it is दिया हुआ है, hydrogen plus half O two, half O two gas किसमें कन्वर्ट हो रहा है? एच टू ओ लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है, एच टू ओ लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है, माइनस टू एट्टी सिक्स ऐसा का ऐसा आ गया। लेकिन मुझे क्या चाहिए? इथाइन इस साइड चाहिए, एक ही मोल चाहिए, तो मैंने इसको बदल दिया, मेरा आ गया इधर two C O two, two C O two plus H two O, H two O, इधर क्या चला गया मेरा C two H two, C two H two, और क्या चला गया मेरा five by two O two, five by two O two. Reaction बदली, साइन बदला, plus thirty nine zero one kilo joule. चलिए मेरा एम आया क्या, देखो मैं सबको कैंसिल करता हूं, सबको कैंसिल करता हूं। मेरे पास हाइड्रोजन चाहिए, कार्बन चाहिए, ये दोनों चाहिए था, और मुझे CO2 नहीं चाहिए तो CO2 से CO2 कट गया, H2O नहीं चाहिए, H2O से H2O कट गया, मुझे वाटर नहीं चाहिए तो 2 और one by two, five by two, O two cut गया। मेरे पास टारगेट आ चुका है, मेरे पास टारगेट क्या आ चुका है भैया आपका, दो carbon solid plus H two gas, H two gas किस में कन्वर्ट हो रहा है, सी टू एच टू में कन्वर्ट हो रहा है, किस में कन्वर्ट हो रहा है, C two H two gas में कन्वर्ट हो रहा है। टारगेट क्या है, माइनस सेवन एट्टी सेवन, इसकी enthalpy minus two eighty six plus one three zero one, one three zero one. चलिए कैलकुलेट करके देखते हैं, minus seven eighty seven minus two eighty six plus one three zero one, ये आ गया आपका two twenty eight, two twenty eight. Answer should be two twenty eight kilo joule में पूछा था तो किलो जूल। देखो आंसर आ रहे हैं, बिल्कुल आ रहे हैं, सबके आंसर आएंगे, प्रैक्टिस करना बस। This is your answer, this is your answer. सारी वैरायटी बस खत्म होने वाली है। This is your answer, clear है? चलिए आगे बढ़ाता हूं कहानी को। फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics कहीं भी हमें स्पॉन्टेनिटी ऑफ रिएक्शन के बारे में नहीं बताता था। हमने फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics देखा, देखा first law of thermodynamics. First law of thermodynamics क्या था? अगर मैथमेटिकल इक्वेशन देखूं तो del U is equal to Q plus W, ठीक है सर। Q और W के बारे में, हीट और वर्क डन के बारे में हमें बिल्कुल कहानी पता है। फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics हमें हीट के बारे में प्रॉपर जानकारी दे रहा है, हीट के बारे में प्रॉपर जानकारी दे रहा है। फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics हमें वर्क डन के बारे में प्रॉपर जानकारी दे रहा है। एक बार समराइज करने की कोशिश करूं, अगर कोई मेरा सिस्टम है, सिस्टम में इस सिस्टम पे अगर हीट दी जा रही है, हीट दी जा रही है तो हीट को पॉजिटिव माना जाएगा। अगर इस सिस्टम से हीट निकाली जा रही है तो इसे निगेटिव माना जाएगा। Work done on the system है, work done on the system है तो वर्क डन को पॉजिटिव माना जाएगा। Work done by the system है, work done by the system है तो इस वर्क डन को निगेटिव माना जाएगा। ये हमारी कहानी थी जिसे अपन ने पिछली क्लासेस में देखा था। ये हमें अच्छी खासी जानकारी देता था वर्क डन और हीट के बारे में, लेकिन ये हमें कभी भी spontaneity of reaction, spontaneity of reaction के बारे में जानकारी नहीं देता था। सबसे इंपॉर्टेंट बात है, आप लोग भी लिखते चलना ये चीज है ना, स्पॉन्टेनिटी ऑफ रिएक्शन के बारे में जानकारी नहीं देता था कि कौन सी रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है, ठीक है, स्पॉन्टेनिटी के बारे में हमें जानकारी नहीं मिली, ठीक है। दूसरी चीज, दूसरी चीज direction, direction of heat flow, heat flow की डायरेक्शन क्या है, इसके बारे में भी फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics जानकारी नहीं देता था। मतलब स्पॉन्टेनिटी और डायरेक्शन ऑफ हीट फ्लो हमें फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics के बेसिस पे हम नहीं बता सकते। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, this is very important concept जो पूछा जाता है। अब ये जो कहानी आने वाली है, अब ये जो कहानी आने वाली है स्पॉन्टेनिटी, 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 सुनना जी, अब ये जो कहानी आज अपन डिस्कस करने वाले हैं spontaneity and direction of heat flow, direction of heat flow, direction of heat flow, यहां से ये तो मैं एक पार्ट में बता रहा हूं डायरेक्शन ऑफ हीट फ्लो। यहां से अपने सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics की शुरुआत होगी, यहां से अपने सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics की शुरुआत होगी, यहां से अपनी एंट्रोपी की शुरुआत होगी, यहां से अपनी किसकी शुरुआत होगी आगे आने वाली क्लासेस में, यहां से अपनी एंट्रोपी की शुरुआत होगी, ठीक है। यहां से अपनी गिब्स फ्री एनर्जी की शुरुआत होगी, यहां से अपनी गिब्स फ्री एनर्जी की शुरुआत होगी, गिब्स फ्री एनर्जी की शुरुआत होगी। और जैसे कि मैंने आपको अभी तक दो इस चैप्टर के चार पिलर थे, मैंने इस चैप्टर के चार पिलर आपको बताए, इस चैप्टर के चार पिलर बताए, कौन कौन से पिलर हैं वो चार। एक था डेल यू इंटरनल एनर्जी, उसके बारे में डिटेल में डिस्कशन कर चुके हैं। एक अपन देख चुके हैं एंथैल्पी, एंथैल्पी, एंथैल्पी के बारे में डिटेल में डिस्कशन कर चुके हैं भैया, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन क्यों ना हो। एक बार पूरा रिवीजन कर रहा हूं क्योंकि यहां से इस चैप्टर का मान लीजिए सेकंड पार्ट शुरू हो रहा है, ठीक है। एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन क्यों ना हो, एंथैल्पी ऑफ कंबशन क्यों ना हो, एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन क्यों ना हो, बॉन्ड एनर्जी क्यों ना हो, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी क्यों ना हो, मीन बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी क्यों ना हो, एंथैल्पी ऑफ न्यूट्रलाइजेशन क्यों ना हो, enthalpy of vaporisation, sublimation, fusion, enthalpy of solution, सब कुछ तो बता दिया है। ऐसा कौन सा टॉपिक नहीं रहा है जो नहीं बताया। जो बच्चा स्टार्टिंग से thermodynamics फॉलो कर रहा होगा उसे चैप्टर परफेक्ट हो जाएगा। और इसके बाद आपके लिए सरप्राइज पैकेज आने वाला है क्लास 11th का, जिसका सब बच्चों को इंतजार था, उसका इंतजार करते रहिएगा। अब जो दो पिलर बाकी रह गए हैं उनकी शुरुआत अब यहां से होने वाली है। एक है एंट्रोपी के बारे में, एक है एंट्रोपी के बारे में और एक है गिब्स फ्री एनर्जी के बारे में। तो आज की कहानी शुरू करते हैं अपन बिना डिले करे हुए स्पॉन्टेनिटी ऑफ रिएक्शन के बारे में। पहले इसे थोड़ा हल्का सा नोट डाउन कर लो, अगर आपको कुछ लग रहा है कि हाँ सर इसमें से कुछ इंपॉर्टेंट हो सकता है तो इसे नोट डाउन कर लो, और मेरे हिसाब से ये दो पॉइंट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए लिखा लिखा, अब ध्यान दीजिएगा, अब ध्यान दीजिएगा, स्पॉन्टेनियस प्रोसेस और स्पॉन्टेनिटी क्या चीज होती है समझिएगा। आप कभी अगर झरने से पानी को नीचे गिरते देखा होगा, झरने से पानी नीचे ही गिरता है, ठीक है। तो झरने से पानी का नीचे गिरना, जिसमें उसकी पोटेंशियल एनर्जी कम हो रही है पानी के नीचे गिरने की डायरेक्शन में, सुनना, पानी के नीचे गिरने की डायरेक्शन में उसकी पोटेंशियल एनर्जी कम हो रही है, ये एक स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है, ये एक स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है। देखना स्पॉन्टेनियस प्रोसेसेस क्या होती हैं। स्पॉन्टेनियस प्रोसेसेस वो होती हैं जो नेचर में हो रही हो, सारी नेचुरली ऑकरिंग प्रोसेसेस जो भी नेचर में अपने आप हो रही हैं वो सारी प्रोसेसेस क्या कहलाती हैं, आपकी स्पॉन्टेनियस प्रोसेसेस कहलाती है। तो मैं इस कहानी को पढ़ के सुनाता हूं, ध्यान दीजिएगा। नेचुरली ऑकरिंग प्रोसेसेस, जितनी भी नेचर में प्रोसेसेस अपने आप हो रही हैं, नेचुरली ऑकरिंग प्रोसेसेस नेचुरली ऑकरिंग प्रोसेसेस वो क्या कहलाती हैं? अपनी स्पॉन्टेनियस प्रोसेसेस कहलाती हैं। पहला पॉइंट ये, पहला पॉइंट ये, या ऐसी प्रोसेसेस जो अपने आप हो, अपने आप हो, या एक बार अगर उसे इग्नाइट कर दिया जाए, एक बार जला दिया जाए, ऐसे समझिए, कहते हैं ना अगर सक्सेस की आग दिल में एक बार लग जाए, पढ़ाते पढ़ाते मैं जीवन की बातें ही बताते चलता हूं, सक्सेस की आग दिल में एक बार लग जाए तो इंसान फिर भूखा प्यासा सिर्फ अपनी सक्सेस के लिए काम करता है, सिर्फ अपनी सक्सेस के लिए काम करता है। तो आग दिल में जलाना जरूरी है मेरे बच्चों, आग दिल में जलाना जरूरी है। तो ऐसी प्रोसेसेस मतलब स्पॉन्टेनियस आगे सक्सेस की तरफ बढ़ना, आ, मतलब अपने आप एक नेचुरली सक्सेस की तरफ बढ़ना इज आल्सो स्पॉन्टेनियस प्रोसेस। तो ऐसी प्रोसेसेस जिन्हें एक बार जला दिया जाए, वंस इग्नाइट, एंड जो प्रोसीड होंगी अपने आप, प्रोसीड होंगी अपने आप, उन्हें हम नाम देते हैं स्पॉन्टेनियस प्रोसेसेस। अब ये बोला जाता है, सुनना यहां पे मैंने दो चीजें अपने आप बता दी हैं। यहां ये बोला जाता है कि जितनी भी स्पॉन्टेनियस प्रोसेसेस होती हैं उसमें एंथैल्पी चेंज जो होता है वो कम होता है या एक्सोथर्मिक होती हैं। लेकिन आपको एक्सेप्शन देखने मिल जाएगा कि कुछ स्पॉन्टेनियस प्रोसेसेस एंडोथर्मिक भी होती हैं, जो मैं डिटेल में आपको बताऊंगा। ये एनसीईआरटी की एक एक लाइन है और एज आई टोल्ड यू मैं NCERT based plus NCERT plus plus की बात करूंगा, एनसीईआरटी प्लस प्लस की बात करूंगा और आपका जेई और नीट के लिए बेस मैं तैयार करके रख दूंगा, तैयार करके रख दूंगा। तो स्पॉन्टेनियस प्रोसेसेस समझ आई, ऐसी प्रोसेस जो नेचर में अपने आप हो रही है और अगर नहीं भी हो रही है तो एक बार अगर उन्हें इग्नाइट कर दिया जाए तो अपने आप वो चलती जाएंगी, इसे हम कहेंगे स्पॉन्टेनियस प्रोसेसेस। चलिए दूसरे वर्ड में बात करूं, इन अदर वर्ड्स, ठीक है, natural, natural occurring processes are spontaneous and irreversible. अब मेरी बात सुनिएगा, नेचुरली ऑकरिंग प्रोसेसेस आर, वो बोल रहा है स्पॉन्टेनियस है एंड इरिवर्सिबल है। मैं इसे एक ही एग्जांपल से समझता हूं, एनसीईआरटी में ये एग्जांपल दिया हुआ है कि अगर कोई पानी, flow of water down the hill, flow of water down the hill, ये एनसीईआरटी का वर्ड लिया है मैंने, अगर पानी डाउन द हिल नीचे गिर रहा है, झरने से आपने देखा होगा या आपने देखे होंगे बहुत सारे झरने, एक हाथ कमेंट सेक्शन बताना, झरनों के नाम याद नहीं आ रहा है मुझे, पचमढ़ी का याद आ रहा है, एक बार मैं गया था बी फॉल में, पानी ऊपर से नीचे गिरता है, लेकिन मैंने कभी ऐसा नहीं देखा कि पानी नीचे से ऊपर जाने लगा, जुम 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 जुम, कभी ऐसा होता है क्या? है? ये तो भैया नेचर के अगेंस्ट हो गया कि वाह यार ये तो जादू हो जाएगा, ये तो जादू हो जाएगा। फिर लोग भगवान की लीला है, भगवान का, भगवान का प्रसाद है भैया कि ऊपर जा रहा है पानी, पानी पी लो शुद्ध हो जाओगे, ये फिर तो बकवास बात शुरू हो जाएंगी, वो बियॉन्ड द नेचर चली जाएगी बात। तो जितनी भी नेचर में प्रोसेसेस हो रही हैं, नेचर में प्रोसेसेस हो रही हैं और जो इरिवर्सिबल है, जो इरिवर्सिबल है, ठीक है, ठीक है, and move in only one direction, समझना, And move in only one direction, उन्हें नाम दिया जाता है spontaneous processes. First law of thermodynamics हमें डायरेक्शनल प्रॉपर्टी के बारे में नहीं बताता था, यूनिडायरेक्शनल फ्लो ऑफ हीट के बारे में नहीं बताता था। वो हमें ये नहीं बताता था कि हीट अगर हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ जा रही है तो क्यों जा रही है, ठीक है, इसके बारे में, डायरेक्शनल प्रॉपर्टी के बारे में उसने नहीं बताया। यहाँ सारी चीजों को अपन एक एक करके डिस्कस करेंगे, बने रहिएगा मेरे साथ। अगली कहानी अपन देखते हैं, एनसीईआरटी की definition, typical NCERT. A spontaneous processes is an irreversible process, बात वही है, and may only be reversed. समझना, मैंने क्या बोला पहली टर्म में बोला कि इरिवर्सिबल होती, काफी थ्योरेटिकल बात चल रही है। या एनसीईआरटी कहती है स्पॉन्टेनियस प्रोसेसेस होती हैं वो इरिवर्सिबल होती हैं और वो तभी रिवर्स की जा सकती है जब कोई एक्सटर्नल एजेंट का आप यूज करेंगे, नेचर में अपने आप नहीं हो पाएगी। ये बात थी अपनी स्पॉन्टेनियस प्रोसेसेस। तो एक टर्म में अगर मैं समराइज करूं, अगर कोई आपसे पूछे व्हाट इज स्पॉन्टेनियस प्रोसेसेस, क्या फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics समझा पाता है? मैं याद करा पा रहा हूं या नहीं? यस सर, याद करा पा रहे। क्या first law of thermodynamics spontaneity के बारे में बताता था? नहीं sir, first law of thermodynamics spontaneity के बारे में नहीं बताता था। क्या फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics हमें यह बताता था कि जितनी भी नेचर में प्रोसेसेस हो रही हैं वो स्पॉन्टेनियस है और इरिवर्सिबल है? नहीं सर, ये हमें नहीं बताता था। तो what is spontaneous processes? Nature में होने वाली प्रोसेसेस जो कि इरिवर्सिबल होती हैं उन्हें कहते हैं स्पॉन्टेनियस प्रोसेसेस। ठीक है, कहानी क्लियर है। एग्जाम्पल अपन देखते हैं। ठीक है, बर्फ रखी आपने एक भगोने में या एक कंटेनर में, हम तो देसी आदमी हैं, भगोना ही बोलते हैं भैया, ठीक है, या कटोरा बोल देते हैं, उसमें आपने बर्फ रखी, रख दी। क्या बर्फ बर्फ बनी रहेगी या पानी हो जाएगा? खुद ही बताइए। बर्फ पानी हो जाएगा। तो conversion of ice into water, conversion of ice into water कैसी प्रोसेस है? स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है। दूसरी चीज समझना, पानी लिक्विड फॉर्म से पानी किसमें जा रहा है? गैसियस फॉर्म में। इवोपरेशन, इवोपरेशन नेचर में अपने आप होता है। अगर आप बात करेंगे झील का पानी है, अपने आप भाप बनता रहता है, झील का पानी है, अपने आप भाप बनता रहता है। तो evaporation is a spontaneous process. Evaporation कैसी है? स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है। ठीक है, गैसें अपने आप मिक्स हो रही हैं, गैसेस की जो मिक्सिंग हो रही है, मान लीजिए गैसेस की जो मिक्सिंग हो रही है वो अपने आप हो रही है। क्या कभी आपने सोचा है, मैं एक जस्ट एग्जांपल बता रहा हूं कि अपने एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन गैस है 78%, ऑक्सीजन गैस, गैस है 21%। सर नाइट्रोजन और ऑक्सीजन आपस में रिएक्शन करके टू एनओ क्यों नहीं बना देते? एटमॉस्फेयर में तो पाए जा रहे हैं, क्यों नहीं बना देते? क्योंकि मिक्सिंग हो रही है गैस की, लेकिन जब ये बनेगी N two plus O two आपस में मिक्स करके टू एन ओ, ये एक एंडोथर्मिक रिएक्शन होती है, ये अपने आप नहीं होती, इसके लिए टेम्परेचर देना पड़ता है। बहुत सारी चीजें हैं जो मैं आपको यहाँ पे क्लियर करूंगा, लॉजिक समझते चलना। तो समझिएगा, समझिएगा कहानी को कि भैया mixing of gases is a spontaneous process. अगली कहानी, Flow of water down the hill, flow of water down the hill, down the hill, hill से, हिल टॉप से पानी का नीचे गिरना, पानी का नीचे गिरना, ठीक है। पत्थर मैंने फेंका, पत्थर का भी एग्जांपल एनसीईआरटी ने दिया, स्टोन को मैंने पकड़ा, नीचे फेंका, ठीक है, वो अपनी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस। लेकिन अगर पत्थर को ऊपर फेंकना है मुझे, पत्थर को ऊपर जाएगा जरूर, जाएगा जरूर, लेकिन मुझे उसके लिए किसी ना किसी एक्सटर्नल फोर्स की जरूरत पड़ेगी। सिंपल है, क्लियर है। और इन प्रोसेसेस में याद रखना, मैंने क्या बोला, स्पॉन्टेनियस प्रोसेसेस नेचुरली ऑकरिंग होती हैं या एक बार इग्नाइट करने की जरूरत पड़ेगी तो अपने आप हो जाएंगी। इनमें कोई इग्निशन की जरूरत नहीं है, no ignition required, no ignition required. Please note down करें इसे, प्लीज इसे नोट डाउन करें, बहुत सिंपल लॉजिक है, बहुत सिंपल लॉजिक है, प्लीज इसे नोट डाउन करें आप लोग। बढ़ूं आगे, बढ़ जाऊं आगे, चलिए जी नेक्स्ट कहानी की बात करता हूं मैं, नेक्स्ट कहानी की बात करता हूं मैं। देखिएगा, लिख लिया ना, नहीं तो बाद में बोलोगे सर लिखने का समय नहीं देते हैं आप हमें। चलिए जी अगली कहानी की बात करते हैं अपन। अगली कहानी है हमें कि वाटर का फॉर्मेशन। आपने लिया two H two plus O two की रिएक्शन कर दी, इलेक्ट्रिक स्पार्क हुआ, आपका क्या बन गया, two H two O liquid बन गया। क्या बन गया, two H two O liquid बन गया, ठीक है। लेकिन इलेक्ट्रिक स्पार्क देने की जरूरत पड़ रही है आपको, this is also spontaneous process, लेकिन आपको इलेक्ट्रिक स्पार्क देने की जरूरत पड़ रही है। इसमें इनिशिएशन और इग्निशन की रिक्वायरमेंट है, समझिएगा। दूसरी चीज, आपने कार्बन सॉलिड लिया, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करी, इग्निशन हुआ, इग्निशन हुआ, आपकी CO2 gas बन गई, ठीक है, CO2 gas बनेगी, इसमें भी इग्निशन की जरूरत पड़ी। मैंने अलग-अलग एग्जांपल लिया है। और burning of candle, burning of candle, ठीक है, आपने मोमबत्ती, अ, अ, मोमबत्ती या, अ, को एक बार जलाया, एक बार जलाया, फिर वो अपने आप जलती रहेगी, जलती रहेगी। अम, सपोज कि भैया कोई आंधी तूफान ना आ रहा हो तब तक जलती रहेगी जब तक वो पिघल ना जाए। तो this is also spontaneous process, लेकिन इसमें इग्निशन रिक्वायर होता है। क्या होता है, इग्निशन रिक्वायर होता है। These all, uh, these all are also spontaneous process, लेकिन इसमें इग्निशन रिक्वायर होता है। बढ़े आगे, बढ़े आगे, चलिए बात करता हूं कहानी की मैं, समझिएगा अगली कहानी की। तो अगर मैं ये कहूं कि जो भी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस हो रही है, अब मैं दूसरे पहलू पे जाऊं, अगर मैं इस स्पॉन्टेनिटी के पहलू को थोड़ा आगे बढ़ाऊं और मैं ये कहूं कि जो भी स्पॉन्टेनियस प्रोसेसेस है या नेचुरल ऑकरिंग प्रोसेसेस हैं उसमें इंटरनल एनर्जी या एंथैल्पी कम होती है। क्या ये मेरा स्टेटमेंट 100% सही होगा? चलो देखते हैं, चलो देखते हैं। एनसीईआरटी भी यही बात पूछती है, क्या हमेशा स्पॉन्टेनियस प्रोसेसेस में डिक्रीज इन एंथैल्पी देखने मिलता है आपको? एनसीईआरटी ये बोलती है कि स्पॉन्टेनियस प्रोसेसेस में क्या आपको डिक्रीज इन एंथैल्पी देखने मिलता है। चलिए बात करते हैं। Spontaneous processes is accompanied by decrease in internal energy और एंथैल्पी। चलो ठीक है, It indicates only exothermic reactions are spontaneous. Only exothermic reactions are spontaneous. चलिए देखते हैं एग्जाम्पल। पहले मैं NCERT का पकड़ता हूं कि भैया एक्सोथर्मिक रिएक्शन ही स्पॉन्टेनियस होती हैं। चलिए मैं एक NCERT का एग्जाम्पल पकड़ा, मैंने पकड़ा आपका, मान लीजिए मुझे अमोनिया का फॉर्मेशन करना है, अमोनिया का फॉर्मेशन करना है, मैंने किससे करा, N two plus three H two, three H two three by two कर दिया मैंने, थ्री बाय टू कर दिया मैंने, और इसको वन बाय टू कर दिया मैंने, वन बाय टू कर दिया मैंने, तो मेरा अमोनिया बन गया, अमोनिया बन गया, ठीक है। क्या बन गया मेरा, अमोनिया बन गया। इस अमोनिया का फॉर्मेशन जब हम करते हैं तो इसमें जो एंथैल्पी चेंज आता है वो ध्यान दीजिएगा minus forty six point one kilo joule per mole आता है, किलो जूल पर मोल आता है। कितना आता है, minus forty six point one kilo joule per mole आता है, ठीक है। मतलब अगर ये रिएक्शन अपने आप हो रही है, N2 और थ्री एच टू आपस में मिलके अमोनिया बना रहे हैं, तो इसमें ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन मतलब ये स्पॉन्टेनियस होगी। चलिए दूसरा उसने एक और एग्जांपल दिया हुआ है कि अगर आप HCl का फॉर्मेशन कर रहे हैं, हाफ H2 ले रहे हैं, हाफ Cl2 ले रहे हैं, हाफ Cl2 ले रहे हैं, तो आपका क्या बन रहा है, HCl बन रहा है। इस दौरान जो एंथैल्पी चेंज आपको देखने मिलेगा वो देखने मिलेगा minus ninety two point three eight kilo joule per mole, kilo joule per mole. तो वो ये बोलता है कि हाँ भैया जो भी अपने आप रिएक्शन हो रही है, स्पॉन्टेनियस रिएक्शन हो रही है, वो कैसी है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। लेकिन ये हमेशा सही नहीं होता है, ये हमेशा सही नहीं होता है। ध्यान देना मैंने क्या बोला, क्या कोई रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है तो हमेशा एक्सोथर्मिक होगी? यस होगी, लेकिन कुछ एक्सेप्शन देखने मिलते हैं। तो मैंने क्या लिखा, spontaneous processes is accompanied by decrease in internal energy और enthalpy, it indicates only exothermic reactions are spontaneous. तो ध्यान देना ये चीज हमेशा सही नहीं होगी, एक्सेप्शन देखने मिलेगा। जैसे एक आपने देख लिया melting of ice, melting of ice, ठीक है, and evaporation of water are endothermic. आप बात सुनिएगा, जब आइस मेल्ट होती है, जब आइस मेल्ट होती है तो वो हीट एब्जॉर्ब करती है, हीट एब्जॉर्ब करती है, तभी तो मेल्ट हो रही है, ठीक है। इवोपरेशन ऑफ वाटर, पानी का इवोपरेशन हो रहा है, जब वो हीट एब्जॉर्ब करेगा तभी इवोपरेट होगा, तभी इवोपरेट होगा, ठीक है। तो evaporation of water are endothermic but also spontaneous processes, but also spontaneous processes. पहले इतना नोट डाउन करो, पहले इतना नोट डाउन करो, फिर कहानी को मैं थोड़ा और एग्जाम्पल के साथ समझाने की कोशिश कर। चलिए, तो क्या क्लियर हुआ है यहां से कि भैया कुछ रिएक्शन ऐसी भी होती हैं जिसमें एंथैल्पी या जो एंडोथर्मिक होती है, एंथैल्पी पॉजिटिव होती है या एंडोथर्मिक रिएक्शन होती है, वो भी स्पॉन्टेनियस हो सकती है, ठीक है। जैसे कि आपने मेल्टिंग ऑफ आइस देख लिया या इवोपरेशन ऑफ वाटर देख लिया। इसके अलावा कुछ केमिकल रिएक्शन की बात करूं मैं, जैसे कि मैं half N two, half N two plus O two की बात करूं और मुझे मिल रहा है एन ओ टू, ये रिएक्शन कैसी है? ये रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है लेकिन एंडोथर्मिक है, plus thirty eight kilo joule per mole, kilo joule per mole. इसके अलावा इसके अलावा ये देखो, इसके अलावा एक और मैं रिएक्शन देख सकता हूं, जैसे कार्बन सॉलिड ले लिया मैंने, प्लस एस टू ले लिया मैंने, सी एस टू का फॉर्मेशन हो रहा है मेरा, ये भी रिएक्शन एंडोथर्मिक है, एंडोथर्मिक है, प्लस 128 किलो जूल पर मोल। देखिए प्लस 120 एंडोथर्मिक रिएक्शन है, लेकिन ये स्पॉन्टेनियस है, ठीक है। मतलब आप अगर मैं जैसे मैं इनको एक ग्राफ के फॉर्म में दिखाने की कोशिश करूं, एनसीईआरटी ने ग्राफ बनाया है कि हाँ भैया एंडोथर्मिक रिएक्शन और एक्सोथर्मिक रिएक्शन को अगर अपन ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करें, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करें, ठीक है, तो समझिएगा, तो समझिएगा, मान लीजिए मैं इधर बना रहा हूं अपनी कौन सी एक्सोथर्मिक रिएक्शन, एक्सोथर्मिक रिएक्शन, ठीक है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन, उसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन कर रहा हूं मैं। इधर मैं ले रहा हूं अपनी एंथैल्पी, इधर मैं ले रहा हूं अपनी एंथैल्पी, एंथैल्पी, ठीक है, और इधर मैं ले रहा हूं रिएक्शन कोऑर्डिनेट्स। हर चीज मैं बता दे रहा हूं एनसीईआरटी बेस्ड। और इधर मैं ले रहा हूं रिएक्शन कोऑर्डिनेट, कोऑर्डिनेट। एनसीईआरटी ने कम एग्जांपल दिया, मैं ज्यादा एग्जांपल बता दूंगा। अब भैया मैंने क्या कहा कि जो एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है, मतलब रिएक्टेंट की एनर्जी ज्यादा होगी, तो मैंने ये बोला ये this is enthalpy of reactant. मान लीजिए प्रोडक्ट जब बना, जब प्रोडक्ट बना उसकी एंथैल्पी कम होगी, उसकी एंथैल्पी कम होगी, आप देख पा रहे हैं। मतलब ये जो एंथैल्पी चेंज है, ये जो एंथैल्पी चेंज है, ये किसको दिखा रहा है, किसको दिखा रहा है, ये दिखा रहा है एक्सोथर्मिक रिएक्शन को। मतलब देखिए जब रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बना कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी निकली। इसी दौरान अगर मैं दूसरी रिएक्शन दिखाऊं आपको, एंडोथर्मिक एक ग्राफ बना लेना, एनसीईआरटी में बने हुए हैं। एंडोथर्मिक रिएक्शन को अगर मैं दिखाने की कोशिश करूं, एंडोथर्मिक रिएक्शन क्या होती है कि हाँ भैया ये आपका इधर एंथैल्पी आपने बनाने की कोशिश करी, इधर आपने एंथैल्पी को बनाने की कोशिश करी, ठीक है, इधर आपने रिएक्शन के कोऑर्डिनेट लिए, रिएक्शन के कोऑर्डिनेट लिए, रिएक्शन के कोऑर्डिनेट लिए, कोऑर्डिनेट लिए। अगर आप देखेंगे कि ये जो अब रिएक्टेंट है, रिएक्टेंट की जो एंथैल्पी है वो कम होगी, ठीक है, अब रिएक्शन हीट एब्जॉर्ब करेगी, हीट एब्जॉर्ब करेगी, एनर्जी एब्जॉर्ब करेगी, और ये जो प्रोडक्ट बनेगा ये प्रोडक्ट की एंथैल्पी है। ये डेल एच जो देखने मिल रहा है इस दौरान एंथैल्पी, एनर्जी या हीट को एब्जॉर्ब किया गया है, तो ये एंडोथर्मिक रिएक्शन को बता रहा है। किसको दिखा रहा है? एंडोथर्मिक रिएक्शन को बता रहा है, ठीक है। कंक्लूजन ये है कि रिएक्शन कैन बी एक्सोथर्मिक और आ, कि मैं ये कहूं कि मतलब इसको दूसरे टर्म में मैं कहूं कि भैया सिर्फ एक्सोथर्मिक रिएक्शन ही आपकी स्पॉन्टेनियस होती है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है, कुछ एंडोथर्मिक रिएक्शन भी स्पॉन्टेनियस होती है। लेकिन एक और मजा, एक और मजा, पहले ये बनाया, पहले ये आपने बनाया, पहले ये आपने बनाया, एक और मजा, एक और मजा, एक और मजा ये है, कुछ रिएक्शन जिसमें एंथैल्पी जीरो हो, कुछ रिएक्शन जिसमें एंथैल्पी जीरो, फिर भी वो स्पॉन्टेनियस होती हैं, फिर भी वो स्पॉन्टेनियस होती हैं। थोड़ा एनसीईआरटी प्लस प्लस की बात कर रहा हूं, फिर भी वो स्पॉन्टेनियस होती हैं। फॉर एग्जांपल मैंने जैसे एसिटिक एसिड ले लिया, जैसे मैंने एसिटिक एसिड ले लिया, एसिटिक एसिड ले लिया, ठीक है, एसिटिक एसिड ले लिया, इसके अलावा मैंने इथाइल अल्कोहल ले लिया, इसके अलावा मैंने इथाइल अल्कोहल ले लिया, इसके अलावा मैंने इथाइल अल्कोहल ले लिया, दोनों को मिक्स करा, मेरा क्या किस चीज़ का रिमूवल हो रहा है, मेरा किस चीज़ का रिमूवल हो रहा है, मेरे वाटर का रिमूवल हो रहा है, मेरे किस चीज का रिमूवल हो रहा है, मेरे वाटर का रिमूवल हो रहा है। और आप देख पा रहे हैं आपका क्या बन गया, C H three C O O C two H five, C two H five, आपका ये एस्टर का फॉर्मेशन हो गया और वाटर निकल गया। इस रिएक्शन में एंथैल्पी चेंज जीरो होता है, फिर भी ये रिएक्शन कैसी है, स्पॉन्टेनियस है। सारे एग्जाम्पल मैं ढूंढ के लाया हूं ताकि आपके लिए परफेक्ट तरीके से मैं कॉन्सेप्ट बना सकूं। क्लियर है? फिर भी ये रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है, लेकिन जो मोस्ट ऑफ द रिएक्शन हम देखेंगे जो कि नेचर में हो रही है उस दौरान हमेशा एंथैल्पी घटती है। क्लियर है? लेकिन ये यूनिवर्सली सही नहीं कहा जा सकता। क्या बोला, समराइज करूं, मोस्ट ऑफ द रिएक्शन जो यूनिवर्स में हो रही है उनमें एंथैल्पी कम होती है, ठीक है, इंटरनल एनर्जी कम होती है, लेकिन इसके एक्सेप्शन है कि भैया आपकी एंडोथर्मिक रिएक्शन भी स्पॉन्टेनियस हो सकती है, जिसमें एंथैल्पी जीरो है वो भी स्पॉन्टेनियस हो सकती है। बढ़े आगे, बढ़े आगे, चलिए आगे बढ़ाते हैं कहानी को। अब ये जो भी कहानी है, all these things are explained by, अब ये जो स्पॉन्टेनिटी है, रैंडमनेस है, इन सारी कहानी को हम एक्सप्लेन करेंगे एंट्रोपी के द्वारा, जो कि हमारा आने वाला लेक्चर होगा, जो कि हमारा आने वाला लेक्चर होगा जिसमें हम एंट्रोपी के बारे में बात करेंगे। And second law of thermodynamics जो एक्सप्लेन करेगा स्पॉन्टेनिटी के बारे में, वो हम आने वाले लेक्चर में एक्सप्लेन करेंगे। आज की जो कहानी थी मेनली बेस्ड थी स्पॉन्टेनिटी पे, उसे हमने डिटेल में देख लिया। क्लियर है? इतना नोट डाउन कर लीजिए, इतना नोट डाउन कर लीजिए, कर लिया। बढ़ाऊं कहानी को आगे, बढ़ाऊं कहानी को आगे। आगे वाली आने वाली कहानी क्या है, अपनी एंट्रोपी, जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है। चलिए बढ़ाता हूं कहानी को आगे। चलिए अब थोड़ी बात कर लूं अगर मैं किसके बारे में, नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेसेस के बारे में, तो समझिएगा ऐसी प्रोसेसेस जिनमें कोई नो नेचुरल टेंडेंसी और urge to occur is said to be non spontaneous. जिनमें कोई नेचुरल टेंडेंसी नहीं होती है भैया कि हाँ मुझे कंप्लीशन पे जाना है, उसे अपन कहते हैं नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेसेस। इसका एक एग्जांपल आप ले सकते हैं कि जो फ्लो ऑफ हीट होती है कहां से कहां से, कोल्ड बॉडी से हॉट बॉडी की तरफ, कोल्ड बॉडी से हॉट बॉडी की तरफ हीट अपने आप नहीं जाती है, ये कैसी प्रोसेस होती है, नॉन स्पॉन्टेनियस। लेकिन आप हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ हीट का फ्लो अपने आप होता है, वो कैसी प्रोसेस होती है, वो होती है स्पॉन्टेनियस। ठीक है, इसके अलावा डीकंपोजिशन ऑफ वाटर, पानी का टूटना स्पॉन्टेनियस प्रोसेस नहीं है। ये किसके एग्जांपल है, नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस के एग्जांपल है। तो ये स्पॉन्टेनिटी और नॉन स्पॉन्टेनिटी के बारे में अपनी कहानी खत्म हुई। मैं बात करी थी, मैं उसे एक बार रिवाइज करवा दूं। पिछली क्लास में हमने जो बात करी थी स्पॉन्टेनियस रिएक्शन के बारे में, स्पॉन्टेनियस रिएक्शन के बारे में, रिएक्शन के बारे में या स्पॉन्टेनिटी के बारे में, या स्पॉन्टेनिटी के बारे में मैं आपसे जस्ट एक चीज पूछना चाहूंगा, एक चीज पूछना चाहूंगा कि पिछली क्लास में मैंने आपसे कहा था कि भैया अगर आपको किसी रिएक्शन की स्पॉन्टेनिटी बताना है, फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics तो नहीं बता सकता, यहीं से इंट्रोडक्शन हुआ किसका, सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics और एंट्रोपी का। सुनना कि मैंने कहा था कि कोई रिएक्शन अगर स्पॉन्टेनियस है, अगर कोई रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है तो मैंने आपसे कहा था कि डेल एच इसके लिए पॉजिटिव निगेटिव भी हो सकता है मोस्ट ऑफ द रिएक्शन में, लेकिन कुछ रिएक्शन में डेल एच पॉजिटिव भी हो सकता है और कुछ रिएक्शन में डेल एच जीरो भी हो सकता है। मतलब अकेला आपका एंथैल्पी चेंज, अकेला आपका एंथैल्पी चेंज आपकी स्पॉन्टेनिटी के बारे में नहीं बता सकता। ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों कि अकेला आपका एंथैल्पी स्पॉन्टेनिटी के बारे में नहीं बता सकता? क्योंकि सर स्पॉन्टेनिटी में कई स्पॉन्टेनियस रिएक्शन में डेल एच निगेटिव होता था, कई स्पॉन्टेनियस रिएक्शन में डेल एच पॉजिटिव होता था, कई स्पॉन्टेनियस रिएक्शन में डेल एच जीरो होता था। जैसे कुछ रिएक्शन बताई थी मैंने आपको कि भैया आपका N to है प्लस एच टू है, कन्वर्ट हो रहा है अमोनिया में, अमोनिया में, इसके लिए डेल एच कितना आपको देखने मिला था, minus forty six point one kilo joule per mole. ये रिएक्शन कैसी थी, स्पॉन्टेनियस थी। दूसरा कुछ रिएक्शन थी जैसे मैंने आपको बताया था, पहले इस चीज को जानना जरूरी है हम क्या बात करने जा रहे हैं। कुछ रिएक्शन के लिए मैंने आपको बताया था, जैसे मान लीजिए half N two plus O two है, कन्वर्ट हो रहा है एन ओ टू में, इसके लिए एंथैल्पी चेंज जो आया था, एंथैल्पी चेंज जो आया था वो आया था plus thirty two point one, thirty three point one या thirty two point one, kilo joule per mole, ठीक है, किलो जूल पर मोल, ठीक है, थोड़ी वैल्यू इधर उधर होंगी, आपको कॉन्सेप्ट समझना है। कुछ रिएक्शन थी जैसे C H three C O H, C H three C O H, acetic acid, इसमें रिएक्शन कर दिया आपने इथाइल अल्कोहल की, इसमें रिएक्शन कर दिया आपने इथाइल अल्कोहल की। इस रिएक्शन में जो आपका एंथैल्पी चेंज आया था, एंथैल्पी चेंज आया था C H three C O O, C two H five, इस रिएक्शन में जो आपका एंथैल्पी चेंज आया था प्लस एच टू ओ, वो आया था जीरो। कितना आया था, जीरो आया था। कितना आया था एंथैल्पी चेंज, जीरो आया था। और ये सारी रिएक्शन स्पॉन्टेनियस थी। मतलब सर एंथैल्पी कोई अकेला फैक्टर नहीं हो सकता जो आपकी स्पॉन्टेनिटी के बारे में बताए, कुछ और फैक्टर होंगे जो स्पॉन्टेनिटी के बारे में बताएंगे। तो स्पॉन्टेनिटी जो डिसाइड होगी, स्पॉन्टेनिटी जो डिसाइड होगी वो अकेले डेल एच से डिसाइड नहीं होगी। इसके लिए आपको डेल एस मतलब एंट्रोपी, और आने वाले लेक्चर्स में जब हम आएंगे डेल जी मतलब गिब्स फ्री एनर्जी, इनके बारे में भी पता होना चाहिए। ये तीनों मिलके जो आपका डिसाइड करेंगे वो स्पॉन्टेनिटी के बारे में डिसाइड करेंगे। क्लियर है? तो फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics का ड्रॉबैक पता चल गया, ये स्पॉन्टेनिटी के बारे में नहीं बताता। दूसरा, direction of flow of heat के बारे में नहीं बताता, ठीक है, इसीलिए सेकंड लॉ इंट्रोड्यूस हुआ, ठीक है। तो फर्स्ट लॉ में स्पॉन्टेनियस रिएक्शन के बारे में हम आ, पिछली क्लास में हमने स्पॉन्टेनियस रिएक्शन के बारे में बात करा। आज की जो हमारी कहानी है वो मेनली एंट्रोपी पे बेस्ड है, एंट्रोपी पे बेस्ड है, एंट्रोपी पे बेस्ड है। समझिएगा व्हाट इज एंट्रोपी. लॉजिक समझते चलना, डिटेल में अपन समझते हैं। पहले अगर आपको लिखना है तो आप लिख सकते हैं, लेकिन अब अपन देखते हैं एंट्रोपी क्या होता है। एंट्रोपी क्या होता है, बात सुनिएगा। एंट्रोपी आपने जैसे मान लीजिए ये एक कंटेनर है, मान लीजिए ये एक कंटेनर है जिसमें आइस क्यूब्स रखी हुई हैं आपने, आइस क्यूब्स रखी हुई हैं आपने, क्या रखी हुई हैं, आइस क्यूब्स रखी हैं। और दूसरे कंटेनर में, दूसरे कंटेनर में ये पिघल के पानी बन चुकी हैं, पिघल के पानी बन चुकी हैं। अब आपसे मैं पूछूं, अब मैं आपसे पूछूं कि भैया किसकी एंट्रोपी ज्यादा है, किसकी एंट्रोपी ज्यादा है, तो क्या है एंट्रोपी? सबसे पहली बात कि आप, आपसे क्वेश्चन पूछ लिया गया कि सर किसकी एंट्रोपी ज्यादा है, ठीक है, आप कैसे डिसाइड करेंगे? तो सुनिएगा, एंट्रोपी कुछ और नहीं होती, एंट्रोपी कुछ और नहीं होती, ये बताती है डिग्री ऑफ रैंडमनेस। क्या बताती है? Degree of randomness. अगर कोई सिस्टम या डिसऑर्डरनेस, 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 अगर कोई सिस्टम, अगर कोई सिस्टम में रैंडमनेस जाता है, किसी सिस्टम में मॉलिक्यूल्स की रैंडमनेस जाता है, तो भैया उसकी एंट्रोपी ज्यादा होगी। आपके पास है मान लीजिए सॉलिड, जैसे यहां पे आइस था सॉलिड, मतलब आप, और ये था लिक्विड। आपको क्या पता चल गया किसकी एंट्रोपी ज्यादा है? सर लिक्विड में मॉलिक्यूल इधर उधर भाग रहे हैं, लेकिन सॉलिड में मॉलिक्यूल के बीच में भैया इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ज्यादा काम कर रहा है, तो काफी ज्यादा सिस्टमैटिक है, मतलब लिक्विड की एंट्रोपी ज्यादा हुई, लिक्विड की एंट्रोपी ज्यादा हुई, ठीक है। आपके पास है सॉलिड, आपके पास है लिक्विड और आपके पास है गैस, सॉलिड, लिक्विड और गैस। अब आपसे पूछ लिया जाए किसकी एंट्रोपी ज्यादा होगी, तो सर व्हाट इज एंट्रोपी, एक वर्ड में बोलो, entropy is nothing but a degree of disorderness या रैंडमनेस। जिसमें डिसऑर्डरनेस या रैंडमनेस बढ़ता जा रहा है, डिसऑर्डरनेस या डिसऑर्डरनेस या रैंडमनेस बढ़ता जा रहा है, तो आपका एंट्रोपी जो होगा वो भी क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। एंट्रोपी भी क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। एंट्रोपी भी क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। क्लियर है? मतलब entropy is nothing but a degree of disorderness या डिग्री ऑफ रैंडमनेस। चलिए शुरू करते हैं एंट्रोपी के बारे में डिटेल में। पहले इतना नोट डाउन कर लो अपनी कहानी को। बस आज मैं एंट्रोपी का पूरा इंट्रोडक्शन देने जा रहा हूं, पूरा डिटेल में तो मैं आने वाले लेक्चर में बताऊंगा। तो क्लियर है एंट्रोपी? चलिए जी, तो निकालिए अपनी कॉपी, निकालिए अपना पेन और मेरे संग शुरू हो जाइए। नाम है मेरा अनुराग बघेल। चलिए बात करते हैं अपन entropy. It is nothing but a degree of disorderness or degree of randomness in the system, in the system is known as entropy. बस ये वर्ड याद रखना। ये क्या बताता है? डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस या डिग्री ऑफ रैंडमनेस के बारे में बात करता है, ठीक है। अगर जितनी ज्यादा डिसऑर्डरनेस आपको देखने मिलेगी, अभी मैंने इंट्रोडक्शन में बात ही करी कि सर सॉलिड से ज्यादा लिक्विड में, लिक्विड से ज्यादा गैस में, जितनी ज्यादा डिसऑर्डरनेस या रैंडमनेस आपको देखने मिलेगी उतनी ज्यादा आपकी क्या होगी, एंट्रोपी होगी। जितनी ज्यादा डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस या रैंडमनेस देखने मिलेगी उतनी ज्यादा आपकी क्या होगी, एंट्रोपी होगी, ठीक है। या इसको मैं ऐसे कह दूं, कोई क्लास है, क्लास है, दो टाइप की क्लास है। एक क्लास के बच्चे बहुत ज्यादा सिस्टमैटिक हैं, रेगुलर बच्चे हैं, सात बजे की कोचिंग का टाइम है, सात बजे की कोचिंग का टाइम है, बच्चे सात बजे एग्जैक्ट सारे बच्चे बैठ जाएंगे, सारे बच्चे बैठ जाएंगे, सारे बच्चे बैठ जाएंगे, कोई बातें नहीं करेंगे, सिर्फ पढ़ाई करेंगे, सारे बच्चे बैठ गए, ठीक है। दूसरी क्लास है, दूसरी क्लास है वाई, दूसरी क्लास है वाई, सात बजे मैडम ने टाइम दी, बच्चे आठ बजे तक आ रहे हैं, आए भी तो एक दूसरे से मारा पीटी कुटाई उटाई जो सारे धतकर्म होते हैं सारे बच्चे कर रहे हैं, सारे धतकर्म। आप लोग बच्चे हो, आप लोग जानते होंगे, अरे भैया कहीं इसको छेड़ रहे हैं, कहीं उसको छेड़ रहे हैं, सारे धतकर्म बच्चे कर रहे हैं। मतलब सर अगर बच्चे सिस्टमैटिक थे, बच्चे सिस्टमैटिक थे, एंट्रोपी कम थी, एंट्रोपी कम थी, सिस्टमैटिक थे, रेगुलर बच्चे थे तो एंट्रोपी कम। लेकिन अगर बच्चे मारा कूटी इन कामों में पड़ गए, डिसऑर्डर्ड हो गए बच्चे, तो एंट्रोपी बढ़ गई। लॉजिक समझ आया? मतलब डिक्रीज इन रेगुलरिटी, अगर रेगुलरिटी कम हुई, रेगुलरिटी कम हुई, इधर देखो इसमें रेगुलरिटी कम हो गई, इसका मतलब क्या है कि एंट्रोपी आपकी बढ़ चुकी है, एंट्रोपी आपकी बढ़ चुकी है, ठीक है sir. Entropy is a state function, ये पॉइंट आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Entropy is a state function. Entropy कभी भी इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करती है, किस पाथ से आप जा रहे हैं आपको नहीं पता। मान लीजिए आप x से जा रहे हैं y पे, x से जा रहे हैं y पे, x से जा रहे हैं y पे। अब मैं कहूं कि इस रिएक्शन की मुझे एंट्रोपी निकालना है तो मैं कैसे निकालूंगा? एंट्रोपी किस चेंज निकालूंगा मैं, एंट्रोपी चेंज निकालूंगा मैं, क्योंकि ये स्टेट फंक्शन है जो इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करता है, पाथ पे डिपेंड नहीं करता। तो चेंज इन एंट्रोपी कैसे निकालूंगा मैं? Entropy of product, product minus entropy of reactant. हमेशा याद रखिएगा एंट्रोपी चेंज हम कैसे निकालेंगे कि भैया एंट्रोपी कभी भी कैलकुलेट नहीं की जा सकती, हम हमेशा चेंज इन एंट्रोपी कैलकुलेट करेंगे। क्या कैलकुलेट करेंगे? चेंज इन एंट्रोपी कैलकुलेट करेंगे। और चेंज इन एंट्रोपी क्या होती है? Entropy of product minus entropy of reactant, minus entropy of reactant. ये चीज पहले दिमाग में बैठा लीजिए, entropy of product minus entropy of reactant. Clear है? अगर अगर मेरी बात सुनना, कोई स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है, लॉजिक सुनना, अगर कोई स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है, स्पॉन्टेनियस, इस चीज को अब मैं इधर बता रहा हूं, इस पॉइंट के आगे मैं आगे जा रहा हूं, ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा बच्चों, इस पॉइंट के बाद मैं आगे जा रहा हूं। अगर कोई मेरी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है, लॉजिक सुनना, इसीलिए स्पॉन्टेनिटी पहले पढ़ना, जाइएगा आप टाइप करिएगा spontaneity magnet brains, spontaneity class 11th magnet brains, आपको मिल जाएगा। अगर स्पॉन्टेनिटी ज्यादा है, मान लीजिए x से y आप जा रहे हैं, x से y जा रहे हैं, रिएक्शन कैसी है? स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है। रिएक्शन कैसी है? स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है। अब अगर स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है, स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है मतलब सर डिसऑर्डरनेस बढ़ चुकी है। स्पॉन्टेनियस रिएक्शन मतलब x से y अपने आप रिएक्शन जा रही है, आपकी डिसऑर्डरनेस बढ़ चुकी है, डिसऑर्डरनेस बढ़ चुकी है, डिसऑर्डरनेस बढ़ चुकी है, या रैंडमनेस बढ़ चुकी है, या रैंडमनेस बढ़ चुकी है। अगर डिसऑर्डरनेस या रैंडमनेस बढ़ चुकी है x से y जाने में, रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है, स्पॉन्टेनियस मतलब अपने आप हो रही है, अपने आप हो रही है, मतलब डिसऑर्डरनेस या रैंडमनेस बढ़ चुकी है, तो इस केस में एंट्रोपी कैसी होगी? एंट्रोपी पॉजिटिव होगी। एंट्रोपी कैसी होगी? पॉजिटिव होगी। सबसे इंपॉर्टेंट बात, ठीक है। लेकिन जब आप x से y जा रहे हैं, x से y जा रहे हैं, ठीक है, इसको मैं ऐसा भी लिख सकता हूं, एंट्रोपी पॉजिटिव आई मतलब डेल एस, मतलब एंट्रोपी ऑफ प्रोडक्ट कैसी होगी? ज्यादा होगी, प्रोडक्ट ज्यादा होगी minus entropy of reactant, minus entropy of reactant, मतलब एंट्रोपी प्रोडक्ट की ज्यादा है, प्रोडक्ट की ज्यादा और रिएक्टेंट की कैसी है? कम है।
ठीक है, लेकिन आप एक्स से वाई गए। अब अगर इस केस में मैं कहूं कि एंट्रोपी निगेटिव आ रही है, एंट्रोपी निगेटिव आ रही है, मतलब ये रिएक्शन कैसी है, नॉन स्पॉन्टेनियस है, नॉन स्पॉन्टेनियस है, कैसी है, नॉन स्पॉन्टेनियस है। और इस केस में मैं ये कह सकता हूं कि जो चेंज इन एंट्रोपी आ रहा है उसमें जो प्रोडक्ट की एंट्रोपी होगी, प्रोडक्ट की एंट्रोपी होगी, प्रोडक्ट की एंट्रोपी होगी वो कम होगी, और एंट्रोपी ऑफ रिएक्टेंट कैसी होगी, रिएक्टेंट कैसी होगी, ज्यादा होगी, कैसी होगी, ज्यादा होगी। एंट्रोपी ऑफ रिएक्टेंट कैसी होगी, ज्यादा होगी। क्लियर है? मतलब अगर रिएक्शन नॉन स्पॉन्टेनियस है, मतलब जब रिएक्टेंट से प्रोडक्ट जा रहे हैं, रिएक्टेंट से प्रोडक्ट जा रहे हैं, रिएक्ट होगी जरूर, लेकिन रिएक्टेंट से प्रोडक्ट आप जा रहे हैं तो डिसऑर्डरनेस नहीं बढ़ रही है, रैंडमनेस नहीं बढ़ रही है। क्लियर है? चलिए, लेकिन मान लीजिए आप एक्स से वाई जा रहे हैं और वाई से वापस एक्स आ रहे हैं, कोई रिवर्सिबल रिएक्शन है, ठीक है, एंट्रोपी पॉजिटिव है मतलब रिएक्शन कैसी हुई भैया, रिएक्शन कैसी हुई, डिसऑर्डरनेस और रैंडमनेस बढ़ रही है। एंट्रोपी निगेटिव है मतलब भैया आपकी नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है, नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है मतलब एंट्रोपी घट रही है, मतलब डिसऑर्डरनेस रैंडमनेस घट रही है, ठीक है। लेकिन अगर आपकी रिवर्सिबल रिएक्शन है, कैसी रिएक्शन है, रिवर्सिबल रिएक्शन है, रिवर्सिबल रिएक्शन है, तो इस केस में, इस केस में एंट्रोपी चेंज कैसा आता है, एंट्रोपी चेंज कैसा आता है, जीरो आता है। जैसे मैंने पिछली क्लास में एंथैल्पी की बात करी थी स्पॉन्टेनिटी बताने के लिए, आज मैंने एंट्रोपी की बात कर ली। अगर आपकी रिवर्सिबल रिएक्शन है तो एंट्रोपी चेंज कितना आता है, जीरो आता है। क्लियर है? पहले इतना नोट डाउन करो। Entropy is a state function, ठीक है। अगर एंट्रोपी चेंज पॉजिटिव आ रहा है मतलब बात यह है कि भैया आपकी जब प्रोडक्ट बन रहा है, ठीक है, उसकी एंट्रोपी ज्यादा है, रिएक्टेंट की एंट्रोपी कम है, मतलब प्रोडक्ट जब बना तो डिसऑर्डरनेस या रैंडमनेस बढ़ गई। दूसरा, एक्स से वाई आप जा रहे हैं, एंट्रोपी चेंज अगर निगेटिव आ रहा है मतलब रिएक्शन कैसी हुई, नॉन स्पॉन्टेनियस हुई। चलिए आगे बढ़ाता हूं कहानी को, आगे बढ़ाता हूं कहानी को। अब अगली बात है, ठीक है, ये पूरा क्लियर है। अगली बात जो है वो है हमारी if heat is added to the system. अगर आप <coughs> सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है, अगर आपने किसी सिस्टम में हीट ऐड करी, लॉजिक समझना, कोई सिस्टम है उसमें आप हीट ऐड कर रहे हैं, मतलब क्या है, मतलब क्या है समझिएगा। हीट ऐड करें, मॉलिक्यूल बोलेंगे अरे यार गर्मी सी हो रही है, लॉजिक समझ रहे हैं, ऐसा अपन समझाने के लिए हीट ऐड करी मतलब इस कमरे में गर्मी सी बढ़ जाए, अरे यार मॉलिक्यूल बोलेंगे यार गर्मी सी हो रही है, कुछ करो करो करो, डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस बढ़ने लगी, ओहो माय गॉड गर्मी सी हो रही है, गर्मी सी हो रही है। हीट जैसे ही ऐड करते हैं सिस्टम में मॉलिक्यूलर मोशन बढ़ जाता है। जैसे ही अपन ने हीट करा मॉलिक्यूलर मोशन बढ़ गया, मॉलिक्यूलर मोशन बढ़ गया मतलब अरे भैया सीधी सी बात है, मॉलिक्यूल को काइनेटिक एनर्जी मिल गई, डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस बढ़ गई या डिग्री ऑफ रैंडमनेस बढ़ गई। जैसे कि आप मान लीजिए आपका बर्फ है, बर्फ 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 बर्फ, आइस, आइस क्यूब्स, अब आपने इसको थोड़ा गर्म करा, हीट प्रोवाइड करी, मॉलिक्यूल को काइनेटिक एनर्जी मिली, वो धीरे धीरे सॉलिड से लिक्विड बनने लगे, degree of disorderness, degree of randomness बढ़ गई, मतलब एंट्रोपी बढ़ गई। क्वेश्चन पूछा जाएगा अगर heat is added to the system मतलब क्या है, increase in the molecular motion, molecular motion बढ़ जाएगा, रैंडमनेस बढ़ जाएगा, रैंडमनेस बढ़ जाएगा और एंट्रोपी बढ़ जाएगा। हर एक पॉइंट, इसलिए मैंने कहा अगर मैं एक, दो, एक लेक्चर लाता काफी ज्यादा लंबा होता, इसलिए मैंने दो पार्ट में डिवाइड करते रहा हूं। आप आने वाला लेक्चर जरूर देखिएगा, एंट्रोपी परफेक्ट हो जाएगी आपकी।
परफेक्ट, ये वादा रहा मेरा, ठीक है। अगली बात करूं मैं, ठीक है, for spontaneous processes entropy is positive. अभी मैंने आपसे बात करी कि जितनी भी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस होंगी उसमें एंट्रोपी कैसी आएगी, पॉजिटिव आएगी। एंट्रोपी कैसी आएगी, पॉजिटिव आएगी। डेल एस कैसा आएगा, पॉजिटिव आएगा। कैसी कहानी हुई, क्यों कहानी हुई, हर कहानी तो मैं आपको बता दिया। लेकिन एट एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर, अगर आप एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर की बात करेंगे जिसमें सारे मॉलिक्यूलर मोशन फ्रीज हो जाते हैं, at absolute zero temperature molecular motion क्या हो जाते हैं, मॉलिक्यूलर मोशन क्या हो जाते हैं, फ्रीज हो जाते हैं। मॉलिक्यूलर मोशन क्या हो जाते हैं, फ्रीज हो जाते हैं। फ्रीज बचपन में खेलते थे ना, जैसे टच करें freeze, no disorderness, no randomness, no entropy. तो भैया एट एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर, हर कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ ना, दिमाग में बैठा कि नहीं, कमेंट सेक्शन में बताना भैया ये बात। कान फटे थोड़े, मैं ज्यादा तेज बोलता हूं तो कान फटते हैं बच्चों के, बोलते हैं सर धीरे बोल दिया करो, हा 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 हा। तो भैया at absolute zero temperature entropy of a pure crystal is zero, क्योंकि सारे मॉलिक्यूलर मोशन क्या हो जाते हैं, फ्रीज हो जाते हैं। और entropy is nothing but a degree of disorderness और degree of randomness. Entropy of universe is continuously increasing, पूरे वर्ल्ड की एंट्रोपी बढ़ रही है। आपको आपको जैसे कोई अगर बायोलॉजी का बच्चा होगा उसमें उन्हें जब एनवायरमेंटल पढ़ाया जाएगा, एनवायरमेंटल इश्यूज पढ़ाए जाएंगे, वहाँ ये बताया जाएगा भैया ये जो ग्लेशियर्स तो पिघल रहे हैं, हर कोई बच्चा समझ सकता है, मैं कोई ऐसी बायोलॉजिकल बात नहीं कर रहा हूँ, कोई लॉजिकल बात नहीं कर रहा हूँ, हर कोई बच्चा, नॉर्मल बच्चा भी बैठा होगा तो अनुराग सर से पढ़ने के बाद वो एंट्रोपी समझेगा, एंट्रोपी समझेगा, डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस और डिग्री ऑफ रैंडमनेस। आपको अगर पता होगा ग्लेशियर्स दिनों दिन पिघल रहे हैं, पॉल्यूशन बढ़ रहा है, ठीक है, हम भी पहले जैसा सिस्टमेटिक कहाँ बचे हैं? आपने कभी नोटिस करा है क्या हम पहले जैसे सिस्टमेटिक बचे हैं? नहीं। और अभी जो करंट सिनेरियो चल रहा है उसमें तो हम बिल्कुल कोई रेगुलरिटी नहीं। कभी आपने सोचा है कि हम भैया पांच बजे उठते थे, पांच बजे उठ पा रहे हैं? Have you ever think about it कि अगर आप पांच बजे आपकी नींद खुलना चाहिए था, आपको पांच बजे उठना चाहिए था, कभी लास्ट टाइम उठे भी हो कि भैया एक हफ्ते में एक महीने से पांच बजे उठता हूं तो पांच बजे उठता हूं? कभी ऋषि मुनियों के बारे में सुना है? चार बजे ब्रह्म मुहूर्त में वो उठते थे, स्नान करते थे, ध्यान करते थे, ठीक है, और विद्या लेने सुबह व्यायाम करते थे और चले जाते थे। व्यायाम मतलब एक्सरसाइज। लेकिन अब वो चीज नहीं बची है, वो चीज नहीं बची है। रात को दो दो बजे तक हम सो रहे हैं। क्या डिग्री ऑफ डिसऑर्डर बढ़ रही है ना, degree of disorderness, degree of randomness. मौसम देख रहे हैं आप, कभी भी बदल जा रहे हैं मौसम, कभी भी बारिश हो रही है, सारे मौसम एक्सटेंड कर गए हैं। यही तो है इन्वायरमेंटल चेंजेस जो हम अपनी धरती पे ऑब्जर्व कर रहे हैं। मतलब अगर इसे हम समझाएं तो इसे हम किस लॉ के बेसिस पे समझा सकते हैं? इसे हम सेकंड लॉ के बेसिस पे समझा सकते हैं। वो भी आएगा, सब आएगा। अरे इसके बाद तो सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics सिर्फ स्टेटमेंट बाकी रह जाएगा, इतना मैं डिटेल में बता दूंगा, ठीक है। तो entropy of the universe is continuously increasing, ठीक है। क्यों? क्योंकि degree of disorderness, degree of disorderness, degree of disorderness, disorderness और रैंडमनेस, और रैंडमनेस इन यूनिवर्स इंक्रीजेस, और randomness in universe, in universe increases. Clear है? इस लेक्चर को बहुत अच्छे से समझना है, एंट्रोपी शब्दों पे बढ़ जाएगी, ठीक है। अब लिखा है liquid has higher entropy than solid and solid की, फिर लिक्विड की और फिर गैस की। सॉलिड की सबसे कम होती है, सॉलिड की सबसे कम होती है, फिर किसकी होती है, लिक्विड की होती है, और फिर कौन होता है, गैस की एंट्रोपी होती है। किसकी एंट्रोपी होती है, गैस की एंट्रोपी होती है। दिस इज द कॉन्सेप्ट जो आपको समझना पड़ेगा, दिस इज द कॉन्सेप्ट जो आपको समझना पड़ेगा। तो ये थी अपनी एंट्रोपी की बात, ये थी अपनी एंट्रोपी की बात, स्पॉन्टेनिटी की बात। मतलब सर अभी तक हमें दो चीज पता चल गई कि स्पॉन्टेनिटी को आप अकेले एंथैल्पी के बेसिस पे नहीं समझा सकते, एंट्रोपी के बेसिस पे अपन समझाएंगे, और तीसरा गिब्स फ्री एनर्जी के बेसिस पे समझाएंगे जो कभी आने आगे आने वाली है। अभी तक हमें ये पता चल गया कि सर एंट्रोपी अगर कोई स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है, स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है मतलब जो अपने आप जा रही है, अपने आप जा रही है, मतलब क्या हो रहा है, डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस बढ़ रही है, रैंडमनेस बढ़ रही है, तो इस केस में एंट्रोपी बढ़ेगी, इस केस में एंट्रोपी बढ़ेगी। लेकिन सर अगर कोई ऐसी रिएक्शन है जो कि नॉन स्पॉन्टेनियस है, जिसमें डिसऑर्डरनेस या रैंडमनेस नहीं बढ़ रही है, तो वो उसमें एंट्रोपी घटेगी। क्लियर है? और एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर पे सर, एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर जिस पे सारी मॉलिक्यूलर मोशन फ्रीज हो जाते हैं, उस केस में एंट्रोपी कितनी होती है, उस केस में एंट्रोपी कितनी होती है, जीरो होती है। कमेंट सेक्शन में बताइएगा, स्टेट्स ऑफ मैटर में बता चुका हूं एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर किसे कहा जाता है, कमेंट सेक्शन में बताइएगा आप लोग, ठीक है। ये अपनी कहानी थी एंट्रोपी की, जो कि इंट्रोडक्शन मैंने दिया। अब तो मजा आएगा आने वाले लेक्चर में, इसका इंतजार आप लोगों को रहेगा, रहेगा तो कमेंट सेक्शन में बताइए, जिसमें मैं पूरी एंट्रोपी के जितने भी फॉर्मूलेज हैं और क्वेश्चन आते हैं क्लियर कर दूंगा, ठीक है। चलिए, क्या होना चाहिए एंट्रोपी क्या होता है, तो मैंने आपसे कहा था एंट्रोपी कुछ और नहीं, एंट्रोपी कुछ और नहीं, बस देखते चलना जी, एंट्रोपी कुछ और नहीं, जिसे अपन डेल एस से रिप्रेजेंट करते हैं, ये रिप्रेजेंट करती है degree of disorderness, degree of disorderness, disorderness, disorderness और डिग्री ऑफ रैंडमनेस को रिप्रेजेंट करती है, डिग्री ऑफ रैंडमनेस को रिप्रेजेंट करती है, डिग्री ऑफ रैंडमनेस को रिप्रेजेंट करती है। व्हाट इज एंट्रोपी? अगर आपको डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस किसी सिस्टम की पता करना है, डिग्री ऑफ रैंडमनेस पता करना है, तो इसे नापने के लिए आप किसका यूज करेंगे, एंट्रोपी का यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे, एंट्रोपी का यूज करेंगे। दूसरी चीज, ठीक है, मान लीजिए आपका सॉलिड है, सॉलिड है, इसमें डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस या डिग्री ऑफ रैंडमनेस कम होती है, तो इसकी एंट्रोपी कैसी होती है, कम होती है। सॉलिड की एंट्रोपी कैसी होती है बेटा, कम होती है। मैंने पिछली क्लास में पूरा डिटेल में बताया हुआ है। लिक्विड, सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करा, मान लीजिए आपके पास आइस थी, आइस के मॉलिक्यूल पास पास है, उनमें डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस नहीं है, डिग्री ऑफ रैंडमनेस नहीं है, उनमें एंट्रोपी कम होगी। लेकिन सॉलिड को जैसे ही मैंने लिक्विड में कन्वर्ट करा, मॉलिक्यूल इधर चला, मैं उधर चला, जाने कहां मैं किधर चला, अरे फिसल गया। सॉलिड से जैसे ही लिक्विड आपने बनाया, एंट्रोपी थोड़ी बढ़ गई, एंट्रोपी थोड़ी और बढ़ गई। लिक्विड को गर्म करा, लिक्विड को गर्म करा, जब वो गैस में या वेपर में कन्वर्ट हो गया, वेपर में कन्वर्ट हो गया, ठीक है, तो उसमें डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस या डिग्री ऑफ रैंडमनेस और बढ़ गई, तो एंट्रोपी और बढ़ गई आपकी। ये हमने पिछली क्लासेस में डिस्कस करा था। फिर मैंने आपको बताया था एंट्रोपी के बारे में, एंट्रोपी के बारे में ये एक एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है। इसका मतलब क्या होता है भैया, ऐसी प्रॉपर्टी जो कि मास पे डिपेंड करे, डिपेंड्स अपॉन द मास। किस पे डिपेंड करे? डिपेंड्स अपॉन द मास। याद रखना, ऐसी प्रॉपर्टी जो किस पे डिपेंड करे, डिपेंड्स अपॉन द मास, उसे हम कहते हैं extensive, depends upon the mass, उसे हम कहते हैं एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी। क्या कहते हैं? एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी कहते हैं। चलिए, इसके अलावा मैंने आपसे कहा था ये स्टेट फंक्शन है। कौन सा फंक्शन है? स्टेट फंक्शन है। कौन सा फंक्शन है भैया? ये स्टेट फंक्शन है जो इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करता है। किस पे डिपेंड करता है? इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करता है, ठीक है। और हम एंट्रोपी का इसीलिए चेंज निकालते हैं, आप एग्जैक्ट वैल्यूज की नहीं निकाल सकते। आप कैसे निकाल सकते हैं एंट्रोपी को? Entropy final minus entropy initial. ये थी अपनी कहानी पिछली क्लास तक की, जो मैंने अपनी जुबानी आपको समझाई थी, जो मैंने आपको अपनी जुबानी समझाई थी। अब आज मैं, सुनिएगा बच्चे, अब आज मैं आपको ये बताऊंगा कि एंट्रोपी डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेसेस में हमें अगर देखना है तो वो कैसी होगी, एंट्रोपी को कौन-कौन से फैक्टर अफेक्ट कर सकते हैं और इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो कि आपके नीट और जेईई मेंस में आएंगे वो कैसे आएंगे, आपके स्कूल लेवल पे आएंगे कैसे आएंगे। मैं आपको पहले भी बोल रहा हूं, मैं एनसीईआरटी बेस्ड चलूंगा, लेकिन मैं सीधे एनसीईआरटी प्लस प्लस की बात करूंगा ताकि आप हर कॉन्सेप्ट को डिटेल में और डेप्थ में समझ सकें। आई होप आपको एंट्रोपी अगर कभी भी वर्ड आए तो डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस या डिग्री ऑफ रैंडमनेस को रिप्रेजेंट करता है, ये अपन समझ चुके हैं। तो आज की कहानी को शुरू करते हैं। किसी को अगर कोई नया है तो उसका भी स्वागत, जो पुराना है उसका भी स्वागत, सारे बच्चों का स्वागत। फुल एनर्जी और फुल जोश के साथ अपनी कॉपी और पेन निकल, निकाल लीजिए और अनुराग सर की आज की इस कहानी में शरीक हो जाइए। मजेदार कहानी होगी एंट्रोपी की। लेक्चर है अपना entropy during different processes, entropy during different processes. आने वाले दो लेक्चर में अपन ये चैप्टर खत्म कर देंगे और अपना ऑर्गेनिक तो चल ही रहा है। चलिए जी, सबसे पहले ये जो एंट्रोपी है जी, अपन देख रहे थे इसको कौन-कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है। फैक्टर्स अफेक्टिंग एंट्रोपी, सबसे पहला है फिजिकल स्टेट। सुनना जी, सबसे पहला है फिजिकल स्टेट, ठीक है, हर चीज को मैं समझाते चलूंगा। दूसरा फैक्टर है टेम्परेचर। इसमें से एज इट इज क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं नीट और जेईई में, इसमें से एज इट इज क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं नीट और जेईई में। आपसे मैं पहले भी कह, कह रहा हूं, आपसे मैं पहले भी कह रहा हूं कि भैया ट्वेल्थ का तो फंडामेंटल अपन मजबूत करेंगे ही, लेकिन कॉम्पिटिशन के हिसाब से भी अपन तैयारी करते चलेंगे, ठीक है। तो फैक्टर्स अफेक्टिंग एंट्रोपी, सबसे पहला क्या है फिजिकल स्टेट, दूसरा क्या है टेम्परेचर, तीसरा क्या है केमिकल रिएक्शन, चौथा क्या है प्रेशर और पांचवा क्या है मिक्सिंग। मिक्सिंग सॉलिड सॉलिड की हो सकती है, लिक्विड लिक्विड की हो सकती है, गैस गैस की हो सकती है। लेकिन अपन यहाँ जो thermodynamics में बात कर रहे हैं, जनरली अपन थर्मोकेमिस्ट्री में गैसियस सिस्टम के बारे में ही बात करेंगे, मैं आपको बता रहा हूं। सबसे पहले अगर अब मैं देखूं फिजिकल स्टेट के बारे में, किसके बारे में देखूं, फिजिकल स्टेट के बारे में, तो समझना अगर एंट्रोपी को फिजिकल स्टेट अफेक्ट करता है, कौन अफेक्ट करता है एंट्रोपी को? फिजिकल स्टेट अफेक्ट करता है, फिजिकल स्टेट अफेक्ट करता है। तो समझिएगा बच्चे, फिजिकल स्टेट अगर इसको अफेक्ट करता है तो भैया आपका कोई सिस्टम अगर सॉलिड स्टेट में है तो भैया डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस या डिग्री ऑफ रैंडमनेस कम होगा, ठीक है। अब लेकिन अगर वो लिक्विड स्टेट में है तो डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस और डिग्री ऑफ रैंडमनेस ज्यादा होगा, एंट्रोपी बढ़ जाएगी। अगर वो गैसियस स्टेट में है तो डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस या डिग्री ऑफ रैंडमनेस और ज्यादा होगा, एंट्रोपी और बढ़ जाएगी। तो पहली जो कहानी थी अपना कि भैया ये किस पे डिपेंड करता है, अपने फिजिकल स्टेट पे। फिजिकल स्टेट को मैंने आपके सामने जस्टिफाई कर दिया। दूसरा क्या है, दूसरा फैक्टर क्या है, टेम्परेचर। ये काफी इंटरेस्टिंग बात होती है, बच्चा काफी कंफ्यूज होता है। दूसरी कहानी है टेम्परेचर, बच्चा काफी ज्यादा कंफ्यूज होता है टेम्परेचर को लेके, क्योंकि बेटा ध्यान देना एंट्रोपी का फॉर्मूला जो होता है, मैं जस्ट आपको बता रहा हूं कि एंट्रोपी किसी भी सिस्टम की चेंज इन एंट्रोपी निकालते हैं किसी भी सिस्टम की, वो किसके बराबर होती है, Q reversible, Q reversible by T. अब मेरी बात सुना, ये एंट्रोपी का फॉर्मूला होता है कि भैया क्यू रिवर्सिबल बाय टी। इससे तो आपको क्या लग रहा है, इससे तो आपको लग रहा है कि सर टेम्परेचर बढ़ा, सपोज आपको क्या लग रहा है इससे टेम्परेचर बढ़ा तो सर एंट्रोपी क्या होगी, घटेगी, एंट्रोपी घटेगी, क्योंकि इन दोनों के बीच इनवर्सली प्रोपोर्शनल रिश्ता है। लेकिन ऐसा होता नहीं है, ऐसा होता नहीं है। मैं आपको क्या लिख रहा हूं, ऐसे पहले मैंने बनाया, ऐसा मैंने पहले बनाया और उसके बाद मैंने इस चीज को कार्ड भी दे रहा हूं। ऐसा होता नहीं है, ऐसा होता नहीं है। पूछे क्यों? क्योंकि ये अकेली सिर्फ टेम्परेचर पे डिपेंड नहीं कर रही है, ये हीट पे भी डिपेंड कर रही है। आप जैसे ही टेम्परेचर बढ़ाते हैं, टेम्परेचर बढ़ाते हैं बेटा, kinetic energy, kinetic energy of particle बढ़ जाती है, काइनेटिक एनर्जी ऑफ पार्टिकल बढ़ जाती है। मेरी बात सुनना, सुनो ना, मैं यहां हूं, या गर्मी बढ़ने लगेगी तो मैं हाय तौबा हाय तौबा, अरे तौबा तौबा, मैं इधर चला मैं उधर चला करने लगूंगा। सीधी सी बात है ना, मॉलिक्यूल जैसे ही टेम्परेचर बढ़ाते हैं काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है, और काइनेटिक एनर्जी जैसे ही बढ़ी, काइनेटिक एनर्जी बढ़ी तो सुनो ना, डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस और डिग्री ऑफ रैंडमनेस बढ़ जाएगा मेरा बच्चा। जैसे काइनेटिक एनर्जी आपने बढ़ा दी, मॉलिक्यूल इधर उधर भागने लगेगा, और यही तो एंट्रोपी का बढ़ना है। टेम्परेचर हमने बढ़ाया तो kinetic energy of particle, kinetic energy of particle बढ़ जाएगी, बढ़ जाएगी, जिससे degree of disorderness, degree of disorderness, degree of disorderness और रैंडमनेस बढ़ जाएगी, रैंडमनेस बढ़ जाएगी। क्या बढ़ जाएगी? डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस और रैंडमनेस बढ़ जाएगी और आपकी एंट्रोपी अल्टीमेटली बढ़ जाएगी। ये बात याद रखना, एंट्रोपी अकेले टेम्परेचर पे डिपेंड नहीं करती है, ये हीट पे भी डिपेंड करती है। क्लियर है? क्लियर है? ये दूसरा फैक्टर है। बहुत सिंपल तरीके से समझिए कि टेम्परेचर बढ़ा तो भैया हम काइनेटिक एनर्जी ऑफ पार्टिकल बढ़ जाएगा, डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस और डिग्री ऑफ रैंडमनेस बढ़ जाएगा, जिससे एंट्रोपी बढ़ जाएगी। क्लियर है ना बेटा? क्लियर है ना बेटा? कोई दिक्कत तो नहीं? ये कॉन्सेप्ट मत लगा देना, बनाना जरूर लेकिन काट देना ताकि आपको याद रहेगा कि ये गलती नहीं दोहराना है, ये गलती नहीं करना है। तीसरा फैक्टर, तीसरा फैक्टर है अपना, तीसरा फैक्टर है अपना क्या? केमिकल रिएक्शन। कोई केमिकल रिएक्शन है, मान लीजिए मेरी कोई भी केमिकल रिएक्शन है, केमिकल रिएक्शन है, ठीक है, केमिकल रिएक्शन है, ठीक है। मान लीजिए मेरा ए कन्वर्ट हो रहा है, रिएक्टेंट मेरा कन्वर्ट हो रहा है, ठीक, ठीक है, बी गैशियस में, बी गैशियस में और सी गैशियस में। सपोज मान लिया मैंने ये भी ए गैशियस है, गैशियस है। अगर कोई भी केमिकल रिएक्शन जिसके लिए del N G, del N G क्या होता है बेटा, Gaseous product, gaseous product minus gaseous reactant, gaseous reactant, ये होता है आपका डेल एन जी। क्या होता है? गैसियस प्रोडक्ट का सम माइनस गैसियस रिएक्टेंट का सम, वो क्या कहलाता है आपका del N G, number change in number of gaseous molecule. अगर डेल एन जी आपका, डेल एन जी आपका जीरो से ज्यादा है, जीरो से ज्यादा है, सुनिए ना, रिएक्टेंट से ज्यादा गैसियस प्रोडक्ट है, सुनिए, रिएक्टेंट से ज्यादा गैसियस प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट ज्यादा है गैसियस, मतलब डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस कहीं ना कहीं बढ़ चुका है, डिग्री ऑफ रैंडमनेस बढ़ चुका है। समझना, रिएक्टेंट से ज्यादा गैसियस प्रोडक्ट है, सीधी सी बात है, प्रोडक्ट ज्यादा होंगे रिएक्टेंट कम होंगे तो ये पॉजिटिव आएगा, मतलब जीरो से ज्यादा आएगा, मतलब इस केस में सर एंट्रोपी जीरो से ज्यादा होती है, मतलब इस केस में सर एंट्रोपी बढ़ती है, इस केस में सर एंट्रोपी बढ़ती है क्योंकि डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस या डिग्री ऑफ रैंडमनेस बढ़ती जाती है। दूसरी चीज, दूसरी चीज, अगर सर जो आपके प्रोडक्ट हैं डेल एनजी, डेल एनजी आपने कहा कि भैया कितना आ रहा है, जीरो से कम आ रहा है, जीरो से कम आ रहा है, मतलब सर आपके जो गैसियस प्रोडक्ट हैं, क्या है, गैसियस प्रोडक्ट हैं, वो कम आ रहे हैं, रिएक्टेंट ज्यादा थे, मतलब डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस या रैंडमनेस कहीं कम हुआ है। इस केस में, इस केस में, इस केस में डेल एस या एंट्रोपी चेंज जीरो से कम आता है। किससे कम आता है? जीरो से कम आता है। लेकिन मजेदार बात कहाँ होती है, मजेदार बात कहाँ होती है, देखना चाहिए, मजेदार बात होती है तीसरे केस में। तीसरे केस में आता है मजा, मजा ये प्यार का मजा है, अरे नहीं नहीं नहीं, ये एंट्रोपी देख रहे हैं अपन, गंदी गंदी बात नहीं। अगर डेल एन जी जीरो आया, डेल एन जी जीरो आया तो ये मत कह देना कि एंट्रोपी जीरो आएगी, एंट्रोपी जीरो आएगी। फिर उसके बाद देखना अगर डेल एन जी जीरो आ रहा है तो कहीं सॉलिड लिक्विड में तो कन्वर्ट नहीं हो रहा है। ये कभी नहीं होगा कि अगर डेल एन जी जीरो आ गया तो एंट्रोपी जीरो होगी। This is very important concept जो बच्चे को घबराता है, जो बच्चे को घबराता है। अगर डेल एन जी जीरो हो गया तो डेल एस जीरो कभी भी नहीं होगा। पहले इतना नोट डाउन कर लीजिए, फिर अपन कहानी को आगे बढ़ाते हैं। क्लियर है? चलिए, अगर आपने तीन फैक्टर नोट डाउन कर लिए तो आपको पता चल गया कि भैया हाँ अपना फिजिकल स्टेट पे डिपेंड कर रहा है, टेम्परेचर पे, केमिकल रिएक्शन पे। चौथा फैक्टर जो अपने को डिस्कस करना है बच्चे वो है चौथा फैक्टर प्रेशर। चलिए प्रेशर के बारे में बात करते हैं अपन, प्रेशर के बारे में बात करते हैं। चलिए मैं लिखता हूं यहाँ पे चौथा फैक्टर जिसके बारे में अपन डिस्कस करने जा रहे हैं वो है अपना क्या, प्रेशर। अब देखना अगर मैं प्रेशर की बात करूं, किसकी बात करूं, प्रेशर की बात करूं, तो जो प्रेशर होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है एंट्रोपी के। किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है? एंट्रोपी के। मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि सर अगर आपने प्रेशर बढ़ाया, अगर आपने प्रेशर बढ़ाया तो एंट्रोपी क्या होती है, घटती है। एंट्रोपी क्या होती है, घटती है। चलिए, एंड पांचवा फैक्टर, पांचवा फैक्टर जिसके बारे में हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है केमिकल रिएक्शन, नहीं पांचवा है मिक्सिंग। पांचवा फैक्टर जो है वो है अपना मिक्सिंग। चलिए बात करते हैं मिक्सिंग के दौरान क्या होता है, बात करते हैं मिक्सिंग के दौरान क्या देखने मिलता है अपने को। बेटा मिक्सिंग अपन हो सकता है सॉलिड और सॉलिड की मिक्सिंग कर सकते हैं, सॉलिड और सॉलिड की मिक्सिंग कर सकते हैं, सॉलिड और सॉलिड की मिक्सिंग कर सकते हैं। हो सकता है अपन लिक्विड और लिक्विड की मिक्सिंग कर सकते हैं, लिक्विड और लिक्विड की मिक्सिंग कर सकते हैं, लिक्विड और लिक्विड की मिक्सिंग कर सकते हैं। या हो सकता है हम गैस और गैस की मिक्सिंग कर सकते हैं, गैस और गैस की मिक्सिंग कर सकते हैं। अगर हम कभी भी मिक्सिंग करेंगे, हमें पढ़ना तो वैसे गैस और गैस के बारे में ही है, हमें पढ़ना किसके बारे में, गैस और गैस की मिक्सिंग के बारे में ही है। जैसे हम गैस और गैस की मिक्सिंग करते हैं तो क्या हो जाता है, ये बात याद रखिए, गैसों के बीच में कोलिजन काम करने लगता है। क्या काम करने लगता है? मॉलिक्यूल्स के बीच में कोलिजन काम करने लगता है, कोलिजन काम करने लगता है। और अगर जब भी कोलिजन होता है जिसकी वजह से एंट्रोपी क्या होने लगती है, बढ़ने लगती है। ये फैक्टर हैं जिनके बारे में हमें याद रखना है, जिनके बारे में हमें दिमाग में सेट करना है कि अगर मिक्सिंग करेंगे तो हमारा क्या होगा, एंट्रोपी बढ़ता जाएगा। इसे नोट डाउन करो। इसके साथ ही हमें पता चल गया कि एंट्रोपी को कौन कौन से फैक्टर अफेक्ट कर रहे हैं। इसी के साथ हमें पता चल गया कि एंट्रोपी को कौन कौन से फैक्टर अपने अफेक्ट कर रहे हैं। नोट डाउन कर लिया, स्क्रीनशॉट मारा। स्क्रीनशॉट मारना बहुत ही आसान है आज के जमाने में, मोबाइल में तीन उंगली दबाओ और खिचिक से स्क्रीनशॉट मारो। चलिए नेक्स्ट कहानी के बारे में अपन डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट कहानी के बारे में अपन डिस्कस करते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट नोट है, उसको दिमाग में रखना। ये क्वेश्चन काफी ज्यादा पूछे जाते हैं, इसमें से कहीं ना कहीं क्वेश्चन डायरेक्ट क्वेश्चन नीट और जेई में आ सकता है। इसमें से डायरेक्ट क्वेश्चन नीट और जेई में आपको देखने मिल सकता है, नीट और जेई में आपको देखने मिल सकता है। ध्यान दीजिएगा, entropy during rusting of iron, ठीक है, entropy during rusting of iron, अगर जैसे ही आयरन की रस्टिंग होती है इस दौरान एंट्रोपी क्या होती है, बढ़ती है। क्वेश्चन पूछा गया है रस्टिंग ऑफ आयरन के दौरान केमिकल रिएक्शन होती है, केमिकल रिएक्शन होती है और अपने रस्ट का फॉर्मेशन होता है, अपने रस्ट का फॉर्मेशन होता है और इस दौरान आपकी एंट्रोपी बढ़ती है। दूसरा, एंट्रोपी जो होती है ग्रेफाइट की वो ज्यादा होती है डायमंड की तुलना में। एंट्रोपी जो होती है ग्रेफाइट की वो होती है ज्यादा डायमंड की तुलना में। ये क्वेश्चन भी कई बार डायरेक्ट पूछा जाता है, ये इंपॉर्टेंट नोट है। एंट्रोपी जो होती है वो ग्रेफाइट की ज्यादा होती है किसकी, डायमंड की तुलना में। बेटा मैं जितना जितना पॉसिबल हो सकता है कि आपको पूछा जाए मैं सारे क्वेश्चन आपको कराते चल रहा हूं। Entropy of graphite is greater than diamond. लेकिन ये मजेदार चीज है जो आपको डराएगी और जो आपके क्वेश्चन गलत करवाएगी। पूछे गए हुए क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है। Entropy during boiling of an egg increase. आप सोचेंगे सर ये मेरा एग है, मान लीजिए ऐसा कुछ मेरा एग होता है, एग एग एग, ये मैंने एग बनाया, ठीक है, ये मेरा एग है, अंदर मेरा योकसेक भरा हुआ है, अंदर मेरा योकसेक भरा हुआ है और यहाँ पे कुछ वाइट पार्ट होता है। लेकिन सर जैसे ही अपन इसको क्या करते हैं, बॉईल करते हैं, सर जैसे ही अपन एग को बॉईल करते हैं, सर एग की बॉइलिंग के दौरान तो सर ये जो लिक्विड होता है, यहाँ ये जो लिक्विड भरा पड़ा है, यहाँ ये जो लिक्विड भरा पड़ा है, सर ये तो सॉलिडिफाई हो जाएगा, सॉलिडिफाई हो जाएगा। लिक्विड तो क्या हो जाएगा सर, सॉलिडिफाई हो जाएगा। मान लीजिए ये अपना एग है, यहाँ अपना योक भरा हुआ है, योक भरा हुआ है, और ये जो लिक्विड है ये क्या हो जाएगा भैया, अपना सॉलिडिफाई हो जाएगा। क्या हो जाएगा अपना, मान लीजिए इसको मैं किस रंग से दिखा दूं, ऐसे वाइटिश कलर, ये तो सर अपना सॉलिडिफाई हो जाएगा। और जैसे ही लिक्विड सॉलिडिफाई हुआ, जैसे ही अपना ये लिक्विड सॉलिडिफाई हुआ, योक सेक भी सॉलिडिफाई हुआ, योक सेक भी सॉलिडिफाई हुआ, योक सेक भी सॉलिडिफाई हुआ, एक मिनट, योक सेक भी सॉलिडिफाई हुआ, तो सर हमको तो लगना चाहिए कि इस दौरान एंट्रोपी क्या होना चाहिए। लगता यह है कि एंट्रोपी, लगता यह है कि एंट्रोपी, एक मिनट, लगता यह है कि इस दौरान एंट्रोपी घटना चाहिए, लेकिन आप तो कह रहे हैं कि ऐसा होता नहीं, इस दौरान एंट्रोपी बढ़ती है, ऐसा क्यों होता है, ऐसा क्यों होता है? सर लिक्विड जब सॉलिड में कन्वर्ट होता है, हमें तो पता है अंडे को जैसे ही हम बॉईल करते हैं उसके अंदर का जो भी प्रोटीन होता है वो तो सॉलिडिफाई हो जाता है, फिर तो सर लिक्विड के सॉलिड में करने पे एंट्रोपी घटना चाहिए था, लेकिन आप कह रहे हैं एंट्रोपी बढ़ रही है, ऐसा क्यों होता है? बेटा इसके पीछे वजह है प्रोटीन का डीनेचुरेशन होना। प्रोटीन का क्या हो जाता है? डीनेचुरेशन हो जाता है। प्रोटीन का क्या हो जाता है? डीनेचुरेशन हो जाता है। प्रोटीन के डीनेचुरेशन की वजह से ही आपकी एंट्रोपी क्या होती है? बढ़ती है। एंट्रोपी क्या होती है? बढ़ती है। ये चीज दिमाग में सेट कर लीजिए, जैसे ही आप अंडे को गर्म करते हैं आपकी एंट्रोपी बढ़ती है। अब दूसरी चीज, आप रबर बैंड को खींचते हैं, सुनना ये सब पूछे हुए क्वेश्चन, रबर बैंड को आप जैसे ही खींचते हैं तो सर रबर बैंड जैसे ही हम खींच रहे हैं आपको लगेगा कि सर इस दौरान तो एंट्रोपी क्या होना चाहिए, मॉलिक्यूल एक दूसरे के साथ अलाइन होते जा रहे हैं, तो जैसे जैसे अपन रबर बैंड को खींचते हैं एंट्रोपी क्या होती जाती है, घटती जाती है, क्योंकि अलाइनमेंट होता जाता है मॉलिक्यूल का, मॉलिक्यूल एक लाइन में अलाइन होते रहते हैं। ये मत समझना कि स्ट्रेच कर रहे हैं हम तो एंट्रोपी क्या होगी, डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस रैंडमनेस बढ़ी तो एंट्रोपी बढ़ जाएगी, नहीं बेटा, मॉलिक्यूल्स अलाइन हो रहे हैं, अलाइन हो रहे हैं पर्टिकुलर सिस्टम में, मतलब डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस कम हो रही है, रैंडमनेस कम हो रही है, तो on stretching of rubber band entropy क्या होती है, घटती है। ये क्वेश्चन भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, प्लीज इसे नोट डाउन करें। ये क्वेश्चन भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, प्लीज इसे नोट डाउन करें। क्लियर है? यहां तक किसी को कोई दिक्कत और समस्या होनी नहीं चाहिए इन सारे पॉइंट्स में, इन सारे पॉइंट्स में किसी को कोई दिक्कत और समस्या होनी नहीं चाहिए। चलिए अब मैं आपको जो बताने जा रहा हूं अगली कहानी के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं, एंट्रोपी के ही कुछ पॉइंट्स के बारे में ध्यान दीजिएगा। एंट्रोपी के ही कुछ पॉइंट्स के बारे में अपन डिस्कस करने जा रहे हैं। इस एंट्रोपी को डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेसेस में अगर अपन देखने वाले हैं तो समझिएगा, एंट्रोपी ड्यूरिंग रिवर्सिबल प्रोसेस या कोई भी रिवर्सिबल रिएक्शन है उस दौरान अपन अगर एंट्रोपी के बारे में बात करें तो एंट्रोपी किसके बराबर होती है, Q reversible upon T, Q reversible upon T, सुनना जी, क्यू रिवर्सिबल अपॉन टी, ये होता है एंट्रोपी। या इसे दूसरा फॉर्मूले के तौर पे अपन लिख सकते हैं del S is equal to del H by T. किसी रिएक्शन के दौरान, किसी रिवर्सिबल रिएक्शन के दौरान जो आपका एंथैल्पी चेंज है अपॉन टेम्परेचर क्या कहलाता है, एंट्रोपी कहलाता है। चलो सर बिल्कुल ये फॉर्मूला आपने अभी बताया था, क्लियर हो गया। दूसरी चीज इंक्रीजिंग टेम्परेचर, जैसे जैसे आप टेम्परेचर बढ़ाते जाते हैं एंट्रोपी क्या होती जाती है, बढ़ती जाती है। मैंने अभी बताया टेम्परेचर बढ़ा तो एंट्रोपी घटती नहीं, एंट्रोपी बढ़ती है, क्योंकि Because as we increase in kinetic energy, because increase in kinetic energy of a molecule and hence their motion increases. जैसे जैसे हमने टेम्परेचर बढ़ाया, मॉलिक्यूल की काइनेटिक एनर्जी बढ़ गई, उनकी थर्मल एनर्जी बढ़ गई, मॉलिक्यूलर मोशन बढ़ गया, डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस बढ़ गई, डिग्री ऑफ रैंडमनेस बढ़ गई, ठीक है। More the heat absorb the system, heat जितनी ज्यादा सिस्टम एब्जॉर्ब करेगा, मैंने आपको क्या बताया, डेल एस क्या है, Q reversible upon T, heat absorb by the system, heat absorb by the system, ठीक है। तो भैया आप जैसे जैसे हीट सिस्टम एब्जॉर्ब करते जाएगा, आप खुद ही सोचिए डिसऑर्डरनेस और रैंडमनेस बढ़ती जाएगी, मॉलिक्यूलर मोशन बढ़ता जाएगा और आपकी डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस और रैंडमनेस बढ़ी तो एंट्रोपी बढ़ती जाएगी। तो more the heat of the system absorb, more the disorderness and more the entropy. बहुत इंपॉर्टेंट बात, जैसे जैसे सिस्टम हीट एब्जॉर्ब करता जाएगा डिसऑर्डरनेस बढ़ती जाएगी, रैंडमनेस बढ़ती जाएगी और एंट्रोपी बढ़ती जाएगी। यूनिट, हीट की यूनिट अपन क्या लेते हैं, कैलोरी लेते हैं। टेम्परेचर की यूनिट क्या लेते हैं, केल्विन लेते हैं, तो केल्विन कैलोरी पर केल्विन। या अगर आपने हीट को जूल मान लिया, हीट को जूल के टर्म में रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो जूल पर केल्विन। ये अपनी क्या होंगी, यूनिट्स होंगी, ये अपनी क्या होंगी, यूनिट्स होंगी। क्लियर है, क्लियर है। चलिए अब अगर हमको एंट्रोपी टोटल देखना है तो हमेशा याद रखिए एंट्रोपी टोटल किसी भी रिएक्शन में या किसी भी सिस्टम के लिए, ठीक है, सिस्टम की एंट्रोपी प्लस सराउंडिंग की एंट्रोपी वो क्या कहलाती है, अपने को एंट्रोपी टोटल देती है, एंट्रोपी टोटल देती है। एंट्रोपी सिस्टम की प्लस सराउंडिंग की, इससे आपको क्या मिलेगा, एंट्रोपी टोटल मिलेगा, ठीक है। चलिए इन पॉइंट्स को नोट डाउन करिए, इन पॉइंट्स को नोट डाउन करिए। सिस्टम की प्लस सराउंडिंग की एंट्रोपी हमें टोटल एंट्रोपी देती है, टोटल एंट्रोपी देती है, ठीक है। इन्हीं चीज का एप्लीकेशन हम आगे देखने वाले हैं लेक्चर में, इन्हीं चीज का एक्सप्लेनेशन आगे देखने वाले हैं। अभी तो मैंने डिफरेंट प्रोसेसेस के लिए एंट्रोपी को शुरू नहीं करा है, डिफरेंट प्रोसेसेस के लिए एंट्रोपी को शुरू नहीं करा है, समझिएगा, समझिएगा, ठीक है। अभी मैंने डिफरेंट प्रोसेसेस के लिए एंट्रोपी को शुरू नहीं करा है। चलिए अब बात करता हूं मैं कि भैया entropy change in reversible process, entropy change in reversible process, total entropy की बारी, बारे में बात कर रहे हैं। हम बात करने जा रहे हैं सबसे पहले आइसोथर्मल एंड रिवर्सिबल प्रोसेस के बारे में। किसके बारे में? आइसोथर्मल और रिवर्सिबल प्रोसेस के बारे में, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, अगर सिस्टम एब्जॉर्ब कर रहा है क्यू अमाउंट ऑफ हीट, मैंने क्या कहा, entropy total system plus surrounding के बारे में होती है, सिस्टम प्लस सराउंडिंग देती है एंट्रोपी टोटल अपने को। अगर सिस्टम एब्जॉर्ब कर रहा है, मान लीजिए ये मेरा कोई सिस्टम है, ये कोई सिस्टम है, ये क्यू अमाउंट की हीट एब्जॉर्ब कर रहा है, क्यू अमाउंट की हीट एब्जॉर्ब कर रहा है, तो heat given to the system positive ली जाती है। अरे बताइए ना, कन्वेंशन पढ़ा है ना बेसिक से, थोड़े कान फटे ना, फटना जरूरी है कान, ठीक है। अरे भैया सिस्टम अगर Q amount of heat absorb कर रहा है, मतलब सिस्टम को हीट दी जा रही है, तो एंट्रोपी ऑफ द सिस्टम कितना होगा, प्लस क्यू बाय टी। लेकिन दूसरे साइड अगर आप देखेंगे कि सराउंडिंग में, सराउंडिंग से क्यू अमाउंट ऑफ हीट क्या हो रही है, निकल रही है, सराउंडिंग से, ये सराउंडिंग है, सिस्टम प्लस सराउंडिंग यूनिवर्स कहलाता है, ये सराउंडिंग है मेरा, ये मेरा क्या है, सराउंडिंग है। अगर सिस्टम ने क्यू अमाउंट की हीट एब्जॉर्ब करी तो सराउंडिंग से क्यू अमाउंट की हीट निकली, अगर सराउंडिंग से क्यू अमाउंट की हीट निकली तो सराउंडिंग की एंट्रोपी क्या होगी, माइनस क्यू बाई टी। और टोटल एंट्रोपी क्या होती है, टोटल एंट्रोपी क्या होती है, entropy of system plus entropy of surrounding. तो भैया आपका क्या हो गया, आइसोथर्मल, आपने टेम्परेचर को तो कांस्टेंट रखा हुआ है, टेम्परेचर को तो कांस्टेंट रखा हुआ है, ठीक है। तो इस दौरान एंट्रोपी चेंज कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इस दौरान एंट्रोपी चेंज कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब मैं आपके सामने एक फॉर्मूला डिराइव करने जा रहा हूं जो आपको बताएगा कि किसी गैसियस सिस्टम के लिए एंट्रोपी के जो कैलकुलेशंस आते हैं अगर उन्हें सॉल्व करना है तो उन्हें कैसे करेंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, पहले इसे नोट डाउन करा, उस फॉर्मूले को डिराइव कर रहा हूं क्योंकि वो काफी ज्यादा आपकी हेल्प करेगा, वो काफी ज्यादा आपकी हेल्प करेगा। तो ध्यान देते चलिएगा उस फॉर्मूले की तरफ, ध्यान देते चलिएगा मेरे बच्चे, ध्यान देते चलिएगा। देखते हैं उस फॉर्मूले को। सर वो फॉर्मूला क्या है, सुनना। एक डेरिवेशन है, काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए, एक डेरिवेशन है काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए, एक डेरिवेशन है काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए। हो सकता है मैं डायरेक्ट आपको फॉर्मूला बताता तो आसान लगता है, लेकिन इस डेरिवेशन को एक बार समझिएगा, अच्छा लगता है, अच्छा लगता है। सुनना, आपको पता है according to the first law of thermodynamics, according to the first law of thermodynamics, first law of thermodynamics, first law of thermodynamics अपना क्या कहता है, फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics क्या कहता है भैया, आपको पता है डेल यू किसके बराबर होता है, del U is equal to change in internal energy is equal to Q plus W के बराबर होता है डेल यू। सर ये चीज हमको क्लियर है, सर ये चीज हमको क्लियर है, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। Del U is equal to Q plus W. क्या डेल यू को मैं, क्या डेल यू को मैं N C V, N C V del T लिख सकता हूं अगर आपको पुराने लेक्चर्स पता हो? यस सर लिख सकते हैं आप डेल यू को N C V del T, N C V del T, ठीक है। अब अगर मान लीजिए कोई रिवर्सिबल प्रोसेस की बात चल रही है तो Q को मैं क्या Q रिवर्सिबल लिख सकता हूं? यस सर, Q को आप Q रिवर्सिबल लिख सकते हैं। और सर वर्क डन की अगर हम बात करें तो वो किसके बराबर होता है, minus P external, minus P external dot del V के, किसके, minus P external dot del V के बराबर होता है। तो मैंने वर्क डन लिखा minus P external dot del V, del V. Sir हम किसका फॉर्मूला डिराइव करने जा रहे हैं, एंट्रोपी का फॉर्मूला डिराइव करने जा रहे हैं, minus P external dot del V. ठीक है सर, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं। अब मैंने, अब मैंने समझना Q रिवर्सिबल को एक साइड लिखा, Q रिवर्सिबल को एक साइड लिखा और इसको मैं इधर ले गया तो मेरे पास आ गया N C V del T del T Plus P external dot del V, P external dot del V, ठीक है। अब मैंने आपको बताया था एंट्रोपी क्या होती है, अब भी बताया मैंने एंट्रोपी क्या होती है, Q reversible by Q reversible by T, मतलब मैं Q reversible की जगह डेल S इंटू टी लिख सकता हूं। यस सर, आपकी इच्छा है तो लिख दीजिए। चलिए मैंने Q reversible इधर रखा, ऐसा कर देता हूं पहले मैं Q reversible is equal to N C V del T, N C V del T. मैं एंट्रोपी का फॉर्मूला डिफरेंट प्रोसेसेस के लिए निकालने के लिए एक फॉर्मूला डिराइव करने जा रहा हूं, वो इक्वेशन काफी हेल्प करेगी आपको। Plus P external dot del V, ये चलो अपना फॉर्मूला था, ठीक है। क्यू रिवर्सिबल की जगह मैंने रखा del S into T, del S into T is equal to N C V del T, N C V del T plus P external dot del V, P external dot del V, ठीक है सर। अब अगर मैं इधर भी टी से डिवाइड करूं, इधर भी टी से करूं, इधर भी टी से करूं, किसी को कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। Divide by T, divide by T, ठीक है। तो मेरे पास इधर क्या आ गया, डेल एस आ गया, वाह सर बहुत ही अच्छी बात है। इधर हो गया N C V del T, वाह सर को बहुत ही अच्छी बात है। और इधर मेरे पास हो गया P external dot del V, P external dot del V, P external dot del V. अब मेरी बात सुनना, ठीक है, टी से डिवाइड करा, यहां भी टी लिखो, यहां भी टी लिखो, चलो इसको ऐसे लिख देते हैं, और यहां भी टी लिख दो, टी लिख दो। अगर हम अब गैसियस सिस्टम की बात कर रहे हैं, शुरुआत ही मैंने कही थी, तो क्या मुझे पता है PV is equal to nRT होता है, P external PV is equal to nRT, P external P internal बराबर ले लेंगे हम रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए। चलो ठीक है, तो मैं यहां पे ले लूं PV is equal to nRT, बिल्कुल सर। और अगर मैं कहूं कि P external by T, P external by T, P external dot T, ठीक है, इंटरनल प्रेशर भी आप ले सकते हैं, रिवर्सिबल प्रोसेस है, तो सुनना दोनों बराबर ही होंगे, नहीं तो ये मत लिख देना सर यहाँ पी एक्सटर्नल क्यों लिया, ठीक है। यहां हो गया आपका एन आर बाय we, क्या हो गया, एन आर बाय we हो गया, ठीक है। अगर ऐसा हुआ तो सुनिएगा, अपने पास एक नया फॉर्मूला आया, del S is equal to N C V, N C V del T upon T plus P external by T की जगह मैंने लिख दिया N N R by V dot del V. अब अगर मैं इंटीग्रेशन कर दूं, क्या कर दूं, इंटीग्रेशन कर दूं, तो मेरे पास देखना क्या आ रहा है, N C V del T by T, del T by T, integration करा मैंने, लिमिट ले ली टी वन से टी टू, टी वन से टी टू, ठीक है। और इधर मैंने लिखा एन आर, एन आर, इधर आया del V by V, del V by V, limit ले ली मैंने वी वन से we to, we one से we to. बेटा अगर कोई मेरा बायो वाला बच्चा होगा यहाँ पे तो घबराना नहीं, कोई इतना खास इक्वेशन नहीं है, ठीक है, लेकिन इसका जो अल्टीमेट रिजल्ट आएगा बेटा वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा आप लोगों के लिए। इसका जो अल्टीमेट रिजल्ट आएगा आपको बहुत हेल्प करेगा। एक कहानी जिससे आप बहुत सारे क्वेश्चन कर सकते हैं। देखो बेटा thermodynamics चैप्टर है, कहानी में थोड़ी ना थोड़ी मैथ्स तो आती ही आती है, थोड़ी ना थोड़ी मैथ्स तो आती ही आती है। अगर ऐसा हुआ तो मेरे पास जो अल्टीमेट रिजल्ट आएगा देखना वो क्या आ रहा है, अल्टीमेट नहीं आएगा अभी एक दो स्टेप और बाकी है। Del S N C V, N C V, ठीक है, यहां पे आया मेरा log natural T, log natural T two minus log natural T one, ठीक है, plus plus N R N R N R log natural V two minus log natural V one. Yes sir, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है सर। या मैं दूसरे टर्म में इसे कैसा लिख सकता हूं, या मैं इसे दूसरे टर्म में कैसे लिख सकता हूं, डेल एस मैंने लॉग नेचुरल लिया है, देखना N C V L N T two by T one, T two by T one, ठीक है sir, T two by T one plus N R N R log natural V two by V one, V two by V one, ये मेरा हुआ रिलेशन, ये हुआ मेरा रिलेशन, ठीक है। इस रिलेशन को दिमाग में सेट कर लीजिए, इस रिलेशन को दिमाग में सेट कर लीजिए, बहुत सारी हेल्प करेगा आपकी, बहुत सारी हेल्प करेगा आपके क्वेश्चन सॉल्व करने में, बहुत सारी हेल्प करेगा आपकी क्वेश्चन सॉल्व, अरे रे रे रे, बहुत सारी हेल्प करेगा आपकी क्वेश्चन सॉल्व करने में ये रिलेशन, ये रिलेशन क्लियर है, क्लियर है, बहुत ज्यादा हेल्प करेगा ये रिलेशन आपकी क्वेश्चन सॉल्व करने में। अब मेरी बात सुनना, अब मेरी बात सुनना जी, अब मेरी बात सुनना जी, ठीक है। इसी तरीके से या तो ये इक्वेशन, इसी तरीके से मेयर्स इक्वेशन होती है CP minus CV is equal to R, is equal to R. मैं उसे भी डिराइव करूंगा, काफी ज्यादा टाइम लग जाएगा। मैं एक और रिलेशन बना रहा हूं, एक और रिलेशन बना रहा हूं, देखना, एक और रिलेशन बना रहा हूं इसी के साथ, इसी के साथ del S, del S is equal to N C P, N C P log natural T two by T one, T two by T one plus log natural R, N R L N L N P one by P two, P one by P two, P one by P two. ये एक और रिलेशन आया जो आपकी बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। बढ़ू आगे, ये दोनों इक्वेशन याद हुए। अब मैं अलग अलग प्रोसेसेस के लिए आपको एंट्रोपी चेंज यहां बताने जा रहा हूं। कौन कौन सी प्रोसेसेस सर? सर हम आइसोथर्मल प्रोसेसेस की बात करेंगे, सर हम आइसोबारिक प्रोसेस की बात करेंगे, सर हम आइसोकोरिक प्रोसेस की बात करेंगे, सर हम एडियाबैटिक प्रोसेस की बात करेंगे और उसमें एंट्रोपी चेंज कैलकुलेट करेंगे। क्या यहां तक की कहानी सबको क्लियर है? क्या यहां तक की कहानी सबने नोट डाउन करी? क्या यहां तक का सबने स्क्रीनशॉट मारा? क्या यहां तक का सबने कहानी लिख ली? फुल जोश और जुनून के साथ कहानी लिखना बेटा, मेहनत एकदम चरम सीमा पे होनी चाहिए। There is no substitute of hard work. सिर्फ मैं एक ही बात कहता हूं कि चाहे मैं हूं चाहे आप हो, आप भी वहां मेहनत कर रहे हो, मैं भी यहां मेहनत कर रहा हूं, there is no substitute of hard work. Clear है? चलो अगली कहानी देखना, मतलब अपने पास फॉर्मूला क्या आया देखते चलना जी। अपने पास फॉर्मूला आया सर एंट्रोपी का, N C V, ठीक है, लॉग नेचुरल, लॉग नेचुरल देखना, लॉग नेचुरल क्या है अपने पास, log natural T two by T one, T two by T one plus N R log natural V two by V one, V two by V one, ये पहला फॉर्मूला, ठीक है। या, या दूसरा फॉर्मूला आता है अपने पास del S is equal to N C P, N C P log natural, log natural T two by T one, T two by T one plus N R log natural P one by P two, P one by P two, P one by P two. ये दो फॉर्मूले आते हैं अपने पास किसके, एंट्रोपी के। किसके ये दो फॉर्मूले आते हैं अपने पास, एंट्रोपी के। अब मान लीजिए मेरे पास चार अलग-अलग प्रोसेसेस हैं, मान लीजिए मेरे पास चार अलग-अलग प्रोसेसेस हैं। कौन-कौन सी प्रोसेसेस मैं आपको बताने जा रहा हूं, ध्यान देना, ध्यान देना। सबसे पहले मैं बात करने जा रहा हूं आइसोथर्मल प्रोसेस की। किसकी बात करने जा रहा हूं, आइसोथर्मल प्रोसेस की। आइसोथर्मल प्रोसेस के बारे में अगर मैं आइसोथर्मल प्रोसेस की बात करूं तो आइसोथर्मल प्रोसेस क्या होती है, जिसमें आइसो मतलब सेम, आइसो मतलब क्या होता है मेरा बच्चा, अरे मेरे नन्हे मुन्ने काले पीलो, आइसो मतलब क्या होता है, आइसो मतलब होता है सर सेम, और थर्मल मतलब होता है सर टेम्परेचर। मतलब सर अगर आपका टेम्परेचर T1 किसके बराबर हो जाए, टेम्परेचर T2 के बराबर हो जाए, टेम्परेचर T1 T2 के बराबर हो जाए, तो सर हमारे पास एंट्रोपी का जो फॉर्मूला आएगा, फॉर्मूला आएगा वो आएगा sir log N R, N R log natural, log natural या L N V two by V one, V two by V one, V two by V one. या सर, या सर सुनना जी, ये आ गया आपका। या सर हमें तो क्या पता है सर, दूसरे फॉर्मूले से, दूसरे फॉर्मूले से लगा दो, दूसरे फॉर्मूले में भी T two by T one बराबर है सर, तो दूसरा फॉर्मूला हमारे पास होता है sir N R del S का एक और फॉर्मूला होता है sir N R L N L N P one by P two, P one by P two. मैंने आपको गैसियस लॉ पढ़ाए हुए हैं, मैंने आपको गैसियस लॉ पढ़ाए हुए हैं, और मैंने आपसे एक बात कही थी, मैंने आपसे एक बात कही थी, अ, P one V one, P one V one, P one V one is equal to P two V two. ये बात मैंने कही थी बॉयल्स लॉ में कि जब टेम्परेचर कांस्टेंट रखेंगे तो आप पी वन वी वन किसके बराबर होगा, पी टू वी टू के। या आपको मैंने ये भी कहा था P one by P two, P one by P two किसके बराबर होता है, पी वन बाय पी टू किसके बराबर होता है, we to by we one के, we to by we one के। मतलब we to by we one की जगह मैं पी वन बाय पी टू रखूंगा तो आपको कोई दिक्कत तो वैसे होनी नहीं चाहिए। ये कहानी यहीं से आई, ये कहानी यहीं से आई। ये अपना फॉर्मूला हुआ डेल एस का। यहां मैंने एल एन लेके करा है, लॉग टू द बेस 10 भी ले लोगे आप तो कोई दिक्कत नहीं है, लॉग टू द बेस 10 भी ले लोगे तो आपसे क्वेश्चन सॉल्व होंगे, क्वेश्चन वो हाँ वहां भी उठाऊंगा, फॉर्मूला ही मैं बता दे रहा हूं, चिंता नहीं है। अब बात करते हैं आइसोथर्मल के बाद अगर मैं बात करूं किसके बारे में, आइसोकोरिक प्रोसेस के बारे में। किसके बारे में बात करूं, आइसो। आप डायरेक्ट ये फॉर्मूला याद करिए, अगर आपको डेरिवेशन याद नहीं करना है तो आप ये डायरेक्ट फॉर्मूला याद रखिए, थोड़ा मैथमेटिकल है लेकिन thermodynamics में इतना तो करना पड़ेगा। आइसोकोरिक प्रोसेस भैया, आइसोकोरिक प्रोसेस, आइसोकोरिक मतलब सर जिसमें इनिशियल वॉल्यूम और फाइनल वॉल्यूम बराबर हो उसे हम नाम देते हैं आइसोकोरिक प्रोसेस, उसे हम नाम देते हैं आइसोकोरिक प्रोसेस। क्या नाम देते हैं? आइसोकोरिक प्रोसेस नाम देते हैं। अगर V1 और V2 बराबर है तो सर हमारे पास, हमारे पास नया फॉर्मूला आया del S, del S is equal to N C V, N C V log natural log L N T two by T one, T two by T one. Sir ये हमारे पास फॉर्मूला आ गया किसका, एंट्रोपी का। किसका फॉर्मूला आ गया सर, एंट्रोपी का। चलिए ठीक है सर, आइसोकोरिक के बाद अगर मैं आइसोबारिक प्रोसेस की बात करूं, आइसोबारिक प्रोसेस की बात करूं, आइसोबारिक प्रोसेस की बात करूं, तो सर आइसोबारिक प्रोसेस के कहानी को अगर अपन समझें, आइसोबोरिक प्रोसेस, आइसोबारिक मतलब sir same pressure, same pressure मतलब P1 और P2 बराबर हो जाए, P1 और P2 बराबर हो जाए। क्या बराबर हो जाए? P1 और P2 बराबर हो जाए। क्या बराबर हो जाए बच्चे? P1 और P2 बराबर हो जाए। अगर P1 और P2 बराबर हैं अपने पास तो अपन ये फॉर्मूले में P1 और P2 को बराबर रख दें। किसको रख दें? P1 और P2 को बराबर रख दें तो भैया वो पूरी वैल्यू जीरो हो गई। तो अपने पास क्या आया? डेल एस किसके बराबर आया? डेल एस किसके बराबर आया? डेल एस आया अपने पास N C P, N C P L N T two by T one के। किसके बराबर आएगा? T one, T two by T one के बराबर आएगा। किसके बराबर आएगा? T two by T one के बराबर आएगा। लेकिन यहां क्या आ रहा है? एनसीपी आ रहा है। ये मत भूलना, ये मत भूलना, ये मत भूलना, ये मत भूलना। क्लियर है? क्लियर है? चलिए पहले इतना नोट डाउन करें, फिर कहानी को अपन आगे बढ़ाते हैं। पहले इतना नोट डाउन करें, आइए। चलिए, तो आइसोथर्मल हो गई, आइसोकोरिक हो गई, आइसोबारिक हो गई। अब एडियाबैटिक प्रोसेस के बारे में बात कर लें तो अपन सबसे पहले देखने जा रहे हैं इरिवर्सिबल, इरिवर्सिबल, इरिवर्स, अरे भैया spelling, irreversible adiabatic process, adiabatic process, adiabatic process. जब भी इरिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस की बात आप करते हैं तो बेटा इरिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस में आप इन दोनों में से कोई भी फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं। Del S is equal to N C V, N C V log natural T two by T one, T two by T one plus, plus N R, N R L N, L N V two by V one. या तो ये फॉर्मूला, या तो ये फॉर्मूला आप यूज कर सकते हैं, या आप, या आप del S is equal to N C P, N C P L N T two by T one, T two by T one plus N R, N R L N, L N आप P one by P two, इनमें से कोई भी फॉर्मूला आप यूज कर सकते हैं और कहानी को एग्जामिनर की फिनिश कर सकते हैं। ये हुई इरिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस की बात। लेकिन वो एग्जामिनर है, उसे तुम्हारे इमोशन के साथ खेलना बहुत पसंद है, उसे तुम्हारे इमोशन के साथ खेलना बहुत पसंद है। हो सकता है एग्जामिनर आपको दे दे reversible adiabatic process, reversible adiabatic process, reversible adiabatic process, reversible adiabatic process. अगर वो रिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस दे देगा, एडियाबैटिक प्रोसेस दे देगा, तो आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, इस दौरान आपको डेल एस के लिए ये फॉर्मूला यूज करना है, Q reversible upon T, Q reversible upon T, ठीक है। रिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस में जो Q होता है वो कैसा होता है, Q होता है वो कैसा होता है, जीरो होता है। Q होता है वो कैसा होता है, जीरो होता है। तो इस दौरान डेल एस कितना आता है, डेल एस कितना आता है, जीरो आता है। कितना आता है, जीरो आता है। और अगर डेल एस जीरो आ रहा है इस दौरान, रिवर्सिबल आइसोथर्मल नहीं बोला, रिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस की बात करेंगे, डेल एस कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है। अगर डेल एस जीरो आ रहा है तो ऐसी प्रोसेस को अपन क्या बोलते हैं, आइसोएंट्रोपिक प्रोसेस। क्या बोलते हैं, आइसोएंट्रोपिक प्रोसेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, आइसोएंट्रोपिक प्रोसेस बोलते हैं। आइए रिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस की बात करें तो डेल एस जीरो आता है, ऐसी प्रोसेस को आप बोलते हैं आइसोएंट्रोपिक प्रोसेस। आई होप आपको इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी समझने में, आई होप आपको इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी समझने में। क्लियर है? आई होप मैंने सारे कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में फिट कर दिए हैं, सारे कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में फिट कर दिए हैं। बढ़ाएं आगे कहानी को, बढ़ाएं आगे कहानी को बेटा। चलिए जी कहानी को आगे बढ़ाते हैं, कहानी को आगे बढ़ाते हैं। देखिएगा ये कहानी थी अपनी, अपन ने खत्म कर दी अलग अलग प्रोसेस में, ठीक है। चलो <clears throat> ये एडियाबैटिक प्रोसेस अपन ने देख ली, एंट्रोपी चेंज, रिवर्सिबल, ये सारी चीज अपन ने देख ली है। अब अपन देखते हैं entropy change during different processes. अब अपन किसके बारे में बात करते हैं, entropy change during different processes. For fusion, fusion क्या होता है, आप किसी भी सॉलिड को लिक्विड में चेंज करें, आपने किसी भी सॉलिड को किस में चेंज करा, लिक्विड में चेंज करा। सॉलिड को किस में चेंज करा, लिक्विड में चेंज करा। सॉलिड को जैसे ही आप लिक्विड में चेंज करते हैं इसे हम कहते हैं कि भैया फ्यूजन होना। इस दौरान कोई एंथैल्पी आएगी आपकी, ब्ला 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 कुछ भी हो सकती है, ब्ला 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 कुछ भी हो सकती है। तो भैया एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन क्या होती है, एंट्रोपी ऑफ फ्यूजन क्या होती है, इस दौरान जो भी आपका एंथैल्पी चेंज हुआ या हीट चेंज हुआ upon temperature, del H by T, ठीक है सर। वेपराइजेशन, वेपराइजेशन क्या होता है, मान लीजिए आपका कोई लिक्विड है, मान लीजिए आपका कोई लिक्विड है, लिक्विड को आपने किस में कन्वर्ट करा, लिक्विड को आपने किस में कन्वर्ट करा, लिक्विड को आपने गैस या वेपर में कन्वर्ट करा, लिक्विड को आपने गैस या वेपर में कन्वर्ट करा, वेपर में कन्वर्ट करा, ठीक है। ये डायरेक्ट ये लिखो ना यार, आपने इसको गैस या वेपर में कन्वर्ट करा। इस दौरान मान लिया कि एंथैल्पी चेंज कुछ भी हो सकता है, अभी न्यूमेरिकल करेंगे कहानी पूरी क्लियर हो जाएगी। एंथैल्पी चेंज कुछ भी हो सकता है, तो आप क्या करेंगे, enthalpy of vaporisation upon temperature या heat of vaporisation upon temperature. चलो सब्लिमेशन, आप सॉलिड को सीधे गैस में कन्वर्ट कर दो, सॉलिड को सीधे आप गैस में कन्वर्ट कर दो। इस दौरान जो आपका हीट चेंज है, हीट चेंज है, ठीक है, आपने लिखा तो heat of sublimation upon temperature, ये अलग अलग प्रोसेस थी जिसके दौरान आपने क्या देखा, एंट्रोपी चेंज देखा। तो भैया आपने आइसोथर्मल, आइसोबारिक, आइसोकोरिक, ठीक है, एडियाबैटिक, एडियाबैटिक में आपने रिवर्सिबल, इरिवर्सिबल, ठीक है, for fusion, for vaporisation, for sublimation, सारी कहानी को यहां तक खत्म कर दिया है। अब कहानी आती है इनके न्यूमेरिकल की। बिना न्यूमेरिकल की कहानी अधूरी है, बिना न्यूमेरिकल कहानी अधूरी। मैंने आपको डेरिवेशन करा, एकदम कहानी मक्खन की तरह आपके लिए क्लियर कर दी है। अब अपन बात करते हैं डेरिवेशन क्वेश्चन की। सबसे पहला है द एंट्रोपी चेंज, ठीक है, आपको एंट्रोपी चेंज निकालना है involve in the conversion of one mole of liquid water. आपका वन मोल है लिक्विड वाटर का, वन मोल है लिक्विड वाटर का, उसको आप किस में कन्वर्ट कर रहे हैं, उसको आप किस में कन्वर्ट कर रहे हैं, एट वेपर, वेपर में कन्वर्ट कर रहे हैं, वन मोल वेपर में कन्वर्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो इस दौरान जो डेल एच आया, इस दौरान जो डेल एच आया वो आपका आया कितना, कितना आ रहा है, minus two point two five seven kilo joule per gram. कितना आ रहा है किलो जूल पर मोल नहीं, पर ग्राम आ रहा है, पर ग्राम आ रहा है। टेम्परेचर कितना दिया हुआ है आपको, टेम्परेचर कितना दिया हुआ है आपको, टेम्परेचर दिया हुआ है 373 केल्विन। कितना दिया हुआ है, 373 केल्विन दिया हुआ है। तो आपको निकालना है एंट्रोपी चेंज। तो भैया आपको निकालना है एंट्रोपी चेंज। मैंने अब भी बताया कि जब भी लिक्विड को आप किसमें कन्वर्ट करेंगे, लिक्विड को आप किसमें कन्वर्ट करेंगे, लिक्विड को आप वेपर में कन्वर्ट करेंगे, लिक्विड को आप वेपर में कन्वर्ट करेंगे तो भैया <clears throat> उसे हम क्या बोलते हैं, एंथैल्पी, एंट्रोपी ऑफ वेपराइजेशन। क्या बोलते हैं, एंट्रोपी ऑफ वेपराइजेशन। लिक्विड को आप वेपर में कन्वर्ट कर रहे हैं, एंट्रोपी ऑफ वेपराइजेशन। एक मोल की बात कर रहा है तो ये क्या होता है, del S, del S upon T, del S upon T कितना हुआ, del S upon T, del S कितना दिया हुआ, del H upon T, sorry, del H upon T, del H कितना दिया हुआ है, two point two five seven upon temperature कितना दिया हुआ है, 373 केल्विन। ये जो क्वेश्चन मैंने उठाया इसमें आंसर जो आ रहा था आपका किलो जूल पर ग्राम में ही आ रहा था और एक मोल की बात कर रहा है तो भैया एक मोल का वेट कितना होता है, 18 होता है, ठीक है। अब कैलकुलेट कर लेते हैं, आपकी एंट्रोपी ऑफ वेपराइजेशन आ जाएगी। चलो चेक करते हैं, कैलकुलेटर का यूज कर लेते हैं। आपको ही पता है मेरी कैलकुलेशन काफी वीक है। चलो देखते हैं, two point two five seven into eighteen कितना हो गया, 40.6, कितना हो गया, 40.6 divide by 373, divide by divide by 373, ये आ गया आपका zero point zero point one zero eight nine, मतलब zero point one zero nine kilo joule per gram, kilo joule per gram में अपन देख लेते हैं, नहीं हाँ zero point zero one nine, ये आपका आंसर होगा किसका, एंट्रोपी का, एंट्रोपी ऑफ वेपराइजेशन, ये होगा आपका entropy of vaporisation. It would be, it would be your final answer, ठीक है। ऑब्जेक्टिव के फॉर्म में था, मैंने आपके सामने रख दिया। क्लियर है, बढ़ूं आगे, बढ़ जाएं आगे बेटा।
पहले नोट डाउन कर लो इस क्वेश्चन को। अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, सारी वैरायटी अपन कवर करते हुए चलते हैं, सारी वैरायटी अपन कवर करते हुए चलते हैं। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट दिया है मेरा which statement is wrong. NCERT specific है, एनसीईआरटी की गोली मान के चल लो। Which statement is wrong, wrong statement पूछ रहा है। Entropy for a cyclic process is zero. कोई भी साइक्लिक प्रोसेस है उस दौरान एंट्रोपी चेंज कितना आता है, जीरो आता है। क्या ये स्टेटमेंट सही है? यस सर, किसी भी साइक्लिक प्रोसेस के दौरान एंट्रोपी चेंज जीरो आता है। दूसरा दिया हुआ है एंट्रोपी चेंज इन इक्विलिब्रियम। कभी भी आपका इक्विलिब्रियम है उसमें एंट्रोपी चेंज कितना होता है अपना, जीरो होता है। Entropy change in equilibrium is zero, बिल्कुल सही बात है, एनसीईआरटी की एज इट इज लाइन है, या अपन पढ़ भी चुके हैं कि इक्विलिब्रियम के दौरान एंट्रोपी कितना होता है, जीरो होता है। ठीक है, entropy of a universe is continuously increasing. आपको पता है जो अपना यूनिवर्स है, जैसे जैसे यूनिवर्स में हम आगे बढ़ते जा रहे हैं डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस और डिग्री ऑफ रैंडमनेस बढ़ती जा रही है। आप हमें पहले देखिए, अरे आप इससे समझिए ना, पॉल्यूशन बढ़ रहा है, ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, ये सारी क्यूमुलेटिव इफेक्ट की वजह से हम कहते हैं कि entropy of the universe is constantly increasing. ये स्टेटमेंट भी सही, ये भी सही। फिर लिखा है entropy of universe is decreasing, ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया, ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया। तो आंसर क्या होना चाहिए अपना, डी होना चाहिए। आंसर क्या होना चाहिए अपना, डी होना चाहिए। तो भैया अपनी कहानी क्लियर हो गई, अपनी कहानी क्लियर हो गई। बढ़े आगे, बढ़ जाएं आगे। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, the entropy change for transition of liquid water to steam इतना इतना दिया हुआ है at 373 kelvin, calculate entropy for reaction, entropy for reaction. चलो देखते हैं, देखना चाहिए आपको एंट्रोपी फॉर रिएक्शन निकालना है। आपका किसमें लिक्विड वाटर है, वाटर लिक्विड है, वो किसमें कन्वर्ट हो रहा है, किसमें कन्वर्ट हो रहा है, वाटर वाटर लिक्विड है वो किसमें कन्वर्ट हो रहा है, वाटर स्टीम में या गैस में कन्वर्ट हो रहा है, वही एंट्रोपी ऑफ वेपराइजेशन। आपकी इसके लिए एंथैल्पी एंट्रोपी चेंज दिया हुआ है, तो calculate del S, entropy change for the transition. Entropy नहीं होगा यार ये, the entropy change, the enthalpy होगा, the enthalpy change, enthalpy change for the transition of liquid water to steam दिया हुआ है आपके पास 40.8, 40.8 किलो जूल में दिया हुआ है, किलो जूल पर मोल में, तो मैंने यहाँ पे थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दिया, थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। आपका और टेम्परेचर कितना दिया हुआ है, 373 केल्विन। अब आपको क्या निकालना है इसके दौरान, इसके लिए एंट्रोपी निकालना है। क्या निकालना है, एंट्रोपी निकालना है। चलो कैलकुलेट कर लो, 40.8 इंटू थाउजेंड डिवाइड बाय 373 कितना आ गया, ये आ गया आपका 109 joule per kelvin, joule per kelvin per mole, per mole, ये आपका होगा एंट्रोपी चेंज। चलिए आइए आइए, किलो जूल था, मैंने उसको जूल में करा और आंसर अपना जो दिया हुआ था इस क्वेश्चन का वो दिया था जूल पर केल्विन पर मोल में निकालना था, तो मैंने जूल पर केल्विन पर मोल में निकाल दिया आंसर आपके सामने। आइए जल्दी आइए, 109 joule per kelvin per mole. Simple question आते हैं, सारी वैरायटी क्वेश्चन आपको बता दे रहा हूं। थ्योरेटिकल आए थ्योरेटिकल, आपके वैल्यू वाले आए वैल्यू वाले क्वेश्चन, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बढ़े आगे, बढ़ जाएं आगे। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा 5 mole of an ideal gas, आपके नंबर ऑफ मोल दिए हुए हैं 5 मोल, 5 मोल, ठीक है। एक्सपांड रिवर्सिबली, एक्सपांड कर रही है रिवर्सिबली, ठीक है। From a volume, initial volume आपका कितना दिया हुआ है, इनिशियल वॉल्यूम 8 डेसीमीटर क्यूब से कहां तक जा रहा है, कहां तक जा रहा है भैया, वॉल्यूम 2 कितना दे रहा है, 80 डेसीमीटर क्यूब दिया हुआ है, 80 डेसीमीटर क्यूब दिया हुआ है, ठीक है, अगर दिया हुआ है। टू एंड टेम्परेचर, टेम्परेचर आपका कितना दिया हुआ है, 27 डिग्री सेल्सियस, डिग्री सेल्सियस या 300 केल्विन आपको टेम्परेचर दिया हुआ है। टेम्परेचर आपका कैसा है, कांस्टेंट है। टेम्परेचर कैसा है, कांस्टेंट है, मतलब ये रिएक्शन कौन सी होगी, आइसोथर्मल प्रोसेस। कौन सी होगी, आइसोथर्मल प्रोसेस। कौन सी होगी, आइसोथर्मल प्रोसेस। अगर आइसोथर्मल प्रोसेस है तो इसके लिए अपन ने जो एंट्रोपी की बात करी थी वो कौन सी बात करी थी, जल्दी बताइए। Del S is equal to N, इधर देखो डेल एस आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए N R log L N V two by V one, V two by V one. या मैं अगर एल एन हटाऊं, चलो पहले तो देख लो N R L N V two by V one, V two by V one, या मैं एल एन हटाऊं तो यहाँ टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, two point three zero three N R L N V two by V one. Temperature तो अपना कैसा है, कांस्टेंट है, टेम्परेचर अपना कांस्टेंट है। अपन ने लिखा two point three zero three, N की वैल्यू अपन ने कितनी रख दी, एन की वैल्यू अपन ने कितनी रख दी भैया, एन नंबर ऑफ मोल्स दिए हैं फाइव, फाइव दिया हुआ है, और आर की वैल्यू रख दी मैंने eight point three one four, three one four, ठीक है। अब यहां मेरा आ जाएगा log to the base ten V two by V one, V two कितना दिया हुआ है eighty by eight, eighty by eight, ठीक है। तो ये आ गई वैल्यू मेरी two point three zero three into five into eight point three one four, eight point three one three one four, ये हो गया लॉग टेन, ये आठ से ये कटा टेन टाइम्स लॉग टेन की वैल्यू कितनी होती है वन। अब इसको मल्टीप्लाई कर दो, आपका आंसर आ जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा। चलो करते हैं, two point three zero three into five into eight point three one four, ये आ गया ninety five point seven joule पर, ninety five point seven joule per kelvin. आइए, this is your del S, this is your del S, entropy change. इस वैरायटी का क्वेश्चन आए तो आप इस वैरायटी से कर सकते हैं, इस वैरायटी का क्वेश्चन आए तो आप ऐसे कर सकते हैं। फॉर्मूले मैंने सारे आपको बता दिए, कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं ये मैं आपके सामने रखते जा रहा हूं, आते जाइए। कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं ये मैं आपके सामने रखता जा रहा हूं, आते जाइए। This is question number five, नहीं क्वेश्चन नंबर फोर या फाइव जो भी हो, फोर हो, ठीक है। बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ, बढ़ जाए अगले क्वेश्चन की तरफ। नोट डाउन कर लिया इसे, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। thermodynamics के मैंने पुराने भी आपको एंथैल्पी पे भी क्वेश्चन कराए थे, एंट्रोपी पे भी करा रहा हूं, ऐसी कोई चीज नहीं है जो मैंने छुड़वाया है, ठीक है। Melting point of solid, मेल्टिंग पॉइंट आपका दिया हुआ है सॉलिड का, कितना दिया हुआ है, एक्स केल्विन, ठीक है। And its latent heat of fusion, latent heat of fusion आपको दी हुई है, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन आपको दी हुई है कितनी, कितनी दी हुई है भैया आपकी 600 केल्विन पर मोल, केल्विन पर मोल, ठीक है। तो आपको क्या कैलकुलेट करना है, the entropy change for the fusion of 1 mole of solid. Entropy change भी आपको दिया हुआ है, 1 mole of solid is 2 kelvin पर 2 कैलोरी पर मोल पर केल्विन, ठीक है, 2 कैलोरी पर मोल पर केल्विन, ये भी आपको दिया हुआ है। तो द वैल्यू ऑफ एक्स, अब आपको पता है डेल एस किसके बराबर होता है, del H by T, del H by T, del H by T के बराबर होता है, ठीक है। डेल एस कितना दिया हुआ है, 2 दिया हुआ है, डेल एच कितना दिया हुआ है आपको 600 दिया हुआ है, और टी कितना दिया है आपको, वैल्यू दी है एक्स, तो एक्स आपको पता करना कितना आएगा, 600 बाय 2, तो ये कितना आ गया 300 केल्विन। इस वैरायटी का क्वेश्चन पूछा जा सकता है, आ जाइए, जो पूछे मैंने सारी वैरायटी आपके सामने कवर कर दी, ये आ जाएगा 300 केल्विन। आइए, तो the value of X is 300 kelvin, the melting point of solid is 300 kelvin. यही क्या होगा अपना मेल्टिंग पॉइंट होगा, क्या होगा जी, यही अपना क्या होगा, मेल्टिंग पॉइंट होगा। बढ़े आगे, करा नोट डाउन, मारा स्क्रीनशॉट। चलिए नेक्स्ट है, नेक्स्ट है अपना फॉर स्पॉन्टेनियस प्रोसेस। कोई स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है, कोई भी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है तो उसके लिए डेल एस कितना होता है, जीरो होता है। कोई भी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस जो अपने आप बढ़ रहे उसके लिए डेल एस कभी जीरो नहीं होता। Del S greater than zero, del S less than zero, none of the above. इसके लिए डेल एस हमेशा ग्रेटर देन जीरो होता है। अगर कोई रिएक्शन अपने आप अपने आप हो रही है, कोई भी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस के लिए एंट्रोपी क्या होती है, बढ़ती है। ये बताता है अपने को कि भैया स्पॉन्टेनिटी के बारे में, कोई भी स्पॉन्टेनियस प्रोसेस के लिए डेल एस कितना मानते हैं अपन, पॉजिटिव मानते हैं। चलिए ठीक है, for spontaneous process del S is greater than zero. तो ये थे अपने कुछ क्वेश्चंस, ये थे अपने कुछ क्वेश्चंस, ठीक है, जिन्हें अपन ने कवर करा, जिन्हें अपन ने कवर करा। एंट्रोपी की यहाँ पे मोह माया को अपन ने खत्म करा। तो जो अपने thermodynamics के चार पिलर थे, thermodynamics के चार पिलर थे, मैंने आपको स्टार्टिंग से बताया था कि चार पिलर थे अपने, कौन कौन से, del H, del U, del S और डेल जी। अब लास्ट पिलर अपना बाकी रह गया है, वो है गिब्स फ्री एनर्जी, जो मेरे आने वाले लेक्चर में आएगा, जो मेरे आने वाले लेक्चर में आएगा। इस कहानी को अपन ने यहाँ पे खत्म करके अलग कर दिया है। चलिए अगली कहानी की बात करते हैं, मतलब यहाँ पे कहानी खत्म होती है अपनी। कोशिश करूं, देखिएगा कॉन्सेप्ट मैं बताने की क्या कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। हम बात कर रहे थे स्पॉन्टेनिटी के बारे में, किसके बारे में बात कर रहे थे बच्चों, स्पॉन्टेनिटी के बारे में। और अगर आपने बात करी कि भैया कोई भी अगर डेल एच का यूज करके स्पॉन्टेनिटी आप समझा रहे हैं, मतलब एंथैल्पी का यूज करके स्पॉन्टेनिटी आप समझाने की कोशिश कर रहे हैं, और अगर आप कहें कि रिएक्शन के दौरान एनर्जी निकली, मतलब इधर सुनना क्या होता है chemistry में आपको पता होगा, मेरे में एनर्जी बहुत ज्यादा है, इसको ऐसा समझना, गुस्सा बहुत ज्यादा है, ठीक है, गुस्सा बहुत ज्यादा है, मैंने किसी को दो झापड़ मार के अपना गुस्सा निकाल दिया, मतलब एनर्जी छोड़ दी, तो अब मुझे लगेगा ठीक है यार मैं थोड़ा स्टेबल फील कर रहा हूँ। या मुझे गुस्सा आ रहा है, मैंने किसी को अपनी बातें कुछ बता दी, मैंने कहा यार भाई मुझे इस वजह से गुस्सा आ रहा है, मैंने अपनी एनर्जी कम करी, एनर्जी कम करी मतलब स्टेबिलिटी बढ़ा दी। तो समझना, आप या तो स्पॉन्टेनिटी को अभी तक समझाते आए थे जो अपन ने पिछली क्लासेस में देखा था डेल एच के बेसिस पे, और अगर आपने कहा था कि डेल एच कैसा होता है, डेल एच कैसा होता है, निगेटिव है, मतलब रिएक्शन कैसी है, एक्सोथर्मिक है, एक्सोथर्मिक है, एक्सोथर्मिक है, तो रिएक्शन कैसी होगी, रिएक्शन कैसी होगी, स्पॉन्टेनियस होगी। रिएक्शन कैसी होगी, स्पॉन्टेनियस होगी, स्पॉन्टेनियस होगी। या लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता कि सारी की सारी एक्सोथर्मिक रिएक्शन ही स्पॉन्टेनियस होती हैं, ठीक है। जैसे कुछ एंडोथर्मिक रिएक्शन, कुछ एंडोथर्मिक रिएक्शन, एंडोथर्मिक रिएक्शन कौन सी एग्जांपल के तौर पे, कौन सी एंडोथर्मिक रिएक्शन एग्जांपल के तौर पे जो अपने आप हो जाती है, स्पॉन्टेनिटी मतलब जो अपने आप होना, अपने आप होना, ठीक है। स्पॉन्टेनियस रिएक्शन कौन सी होती है जो कि एंडोथर्मिक होती है। जैसे आपका ध्यान देना, ये आइस है, आइस क्यूब है, मान लीजिए ये आइस क्यूब है, melting of ice, melting of ice, melting of ice क्या होता है, मेल्टिंग ऑफ आइस के दौरान जो आइस होती है वो हीट एब्जॉर्ब करती है, हीट एब्जॉर्ब करती है, एब्जॉर्ब करती है और पानी में बदल जाती है। किसमें बदल जाती है, पानी में बदल जाती है। मतलब ध्यान दीजिए ये एंडोथर्मिक रिएक्शन है फिर भी स्पॉन्टेनियस है। मतलब मैं एंथैल्पी, अगर मैं ये कहूं कि सारी एक्सोथर्मिक रिएक्शन, सारी एक्सोथर्मिक रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होती है तो ये कहानी गलत हो जाएगी। मतलब स्पॉन्टेनिटी के बारे में 100% आपको एंथैल्पी नहीं समझा सकता, एंथैल्पी नहीं समझा सकता। दूसरी चीज, दूसरा एग्जाम्पल और मैं ले लूं, इसी में दूसरा एग्जाम्पल एक और मैं ले लूं, दूसरा एग्जाम्पल एक और मैं ले लूं, evaporation of water, evaporation of water, evaporation, evaporation of water. आपने पानी रखा, आपने क्या रखा, किसी कंटेनर में पानी रखा, पानी रखा, कुछ आप रखे रहने दो धूप में, रखे रहने दो धूप में, ये क्या करेगा, इवोपरेट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, इवोपरेट हो जाएगा। Evaporation is a endothermic process, लेकिन ये अपने आप होती है। ये क्या होती है, अपने आप होती है। मतलब spontaneous reaction can be endothermic, can be exothermic. मैं हमेशा सिर्फ एंथैल्पी का यूज करके आपको स्पॉन्टेनिटी के बारे में नहीं बता सकता। दूसरी कहानी, अगर आप एंट्रोपी का यूज कर, एंट्रोपी, एंट्रोपी का यूज करें, व्हाट इज एंट्रोपी? एंट्रोपी कुछ और नहीं होती, ये अपने को बताती है डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस। किसके बारे में बताती है? डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस के बारे में बताती है, डिसऑर्डरनेस के बारे में बताती है, या हमें किसके बारे में बताती है? डिग्री ऑफ रैंडमनेस के बारे में बताती है। किसके बारे में बताती है? डिग्री ऑफ रैंडमनेस के बारे में बताती है।
रैंडमनेस के बारे में बताती है। अगर आप कहें, अगर आप कहें कोई रिएक्शन है जिसके लिए एंट्रोपी कैसी आ रही है, पॉजिटिव आ रही है, मतलब डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस या डिग्री ऑफ रैंडमनेस बढ़ रही है, तो हम कहते हैं कि रिएक्शन कैसी है, स्पॉन्टेनियस है। रिएक्शन कैसी है, स्पॉन्टेनियस है। लेकिन फिर हमने देखा बहुत सारे एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे बहुत सारे रिजल्ट हमें पता चले जिसमें हमें ये पता चला कि कुछ रिएक्शन में डेल एस निगेटिव होता है, डेल एस निगेटिव होता है, फिर भी फिर भी रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है, फिर भी रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है, फिर भी रिएक्शन कैसी है, स्पॉन्टेनियस है, स्पॉन्टेनियस है। मतलब मैं ये फिर से कह सकता हूं कि अकेला एंट्रोपी भी आपको स्पॉन्टेनिटी के बारे में नहीं बता सकता, अकेला एंट्रोपी भी आपको स्पॉन्टेनिटी के बारे में नहीं बता सकता। तो अब क्या करें? तो स्पॉन्टेनिटी को समझाने के लिए, अपने आप कोई रिएक्शन हो रही है उसको समझाने के लिए हमने तीसरा टर्म यूज करा, और जिसके बारे में आज अपन कहानी के बारे में पढ़ने वाले हैं, वो है हमारी गिब्स फ्री एनर्जी। क्या है हमारी Gibbs free energy? Gibbs free energy. अब अपनी कहानी शुरू होने वाली है, ये तो पुरानी कहानी चल रही थी, अब अपन बात करने वाले हैं गिब्स फ्री एनर्जी के बारे में। कुछ टाइम से इसका एक लेक्चर बाकी रह गया था और एनसीईआरटी एक्सरसाइजेज जो मैं आपके सामने ला नहीं पाया था बेटा, बहुत सारी चीजें होती हैं, उन सबको मैनेज करते हुए इस ये लेक्चर बनाना, वो लेक्चर बनाना, आपके टर्म वन एग्जाम की तैयारी करनी, इसलिए थोड़ा सा चैप्टर छूट गया था। इसे अपन कंप्लीट करते हैं, फिर अपन ऑर्गेनिक पे प्रोसीड कर जाएंगे। जैसा कि मैंने आप लोगों से कहा है, बार बार कह दे रहा हूं, जस्ट ये दो लेक्चर बाकी रह गए थे ये और इसके बाद एनसीईआरटी एक्सरसाइजेस, उसके बाद अपन ऑर्गेनिक पे प्रोसीड कर जाएंगे। बच्चों के बहुत लगातार कमेंट आ रहे थे, सर क्लास इलेवेंथ की ऑर्गेनिक करा दीजिए। इससे पहले मैं एमसीक्यू भी आपके लिए करवाने थे, उस पर मैं ध्यान देने लगा था, इस वजह से थोड़ी चीजें इधर उधर हो गई। क्लास ट्वेल्थ को भी पैरेलली अपने को लेके चलना है, ठीक है। चलिए तो अब अपन बात करते हैं गिब्स फ्री एनर्जी के बारे में। गिब्स फ्री एनर्जी के बारे में, गिब्स फ्री एनर्जी जिसे अपन जी से रिप्रेजेंट करेंगे, किससे रिप्रेजेंट करेंगे? जी से रिप्रेजेंट करेंगे। तो आज की कहानी हमारी इस पे बेस्ड है और हम इस बेसिस पे स्पॉन्टेनिटी बताएंगे, इस बेसिस पे स्पॉन्टेनिटी बताएंगे। किस बेसिस पे? इस बेसिस पे स्पॉन्टेनिटी बताएंगे। तो निकालिए अपनी कॉपी, निकालिए अपना पेन और फुल एनर्जी फुल जोश के साथ आज की कहानी के लिए शुरू हो जाइए। लेकिन उससे पहले इस कहानी को लिख लीजिए, अगर आपको थोड़ा सा भी इस कहानी में डाउट है। उससे पहले इस कहानी को आप नोट डाउन कर लीजिए, उससे पहले इस कहानी को आप नोट डाउन कर लीजिए। What is spontaneity, what is spontaneity की अकेले एंथैल्पी के बेसिस पे नहीं बता सकते आप, ये नहीं कह सकते कि सारी एक्सोथर्मिक रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होंगी, क्योंकि कुछ एंडोथर्मिक रिएक्शन होती है जो कि स्पॉन्टेनियस होती है। आप अकेला ये नहीं कह सकते कि भैया अगर एंट्रोपी बढ़ रही है, एंट्रोपी बढ़ रही है किसी रिएक्शन की जिसमें एंट्रोपी डेल, डेल एस पॉजिटिव दिख रहा है, वो रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगी। कुछ रिएक्शन हमने या कुछ एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट ऐसे देखे कि जिसमें एंट्रोपी क्या हो रही थी, अपनी घट रही थी, फिर भी रिएक्शन स्पॉन्टेनियस थी। लेकिन तीसरा, अगर आपको हंड्रेड परसेंट स्पॉन्टेनिटी के बारे में बताना है तो आज की अपनी कहानी होगी गिब्स फ्री एनर्जी। चलिए, मेरा काम है याद कराना, बार बार बोल के याद कराना, ताकि आपके कॉन्सेप्ट एकदम मैं फर्निश्ड कर सकूं। चलिए आइए, यहां तक नोट डाउन करा, यहां तक नोट डाउन करा। अगली कहानी के बारे में बात करता हूं मैं, अगली कहानी के बारे में बात करता हूं। देखिएगा तो हमारी कहानी है गिब्स फ्री एनर्जी या स्पॉन्टेनिटी। क्या है अपनी कहानी? गिब्स फ्री एनर्जी या स्पॉन्टेनिटी। चलिए हेडिंग डालिए, डाल दिया। चलिए, what is Gibbs free energy, ठीक है, what is Gibbs free energy, तो समझना, this is the thermodynamic quantity of the system. किसी सिस्टम की वो थर्मोडायनामिक क्वांटिटी है whose value decrease during the process and converts into the useful work. या मैं इसे दूसरे टर्म में ये लिख सकता हूं, it is the negative of the negative of the useful work, it is negative of the useful work. ठीक है, समझिए क्या बोला मैंने, किसी सिस्टम के लिए वो क्वांटिटी होती है जिसकी वैल्यू घटती है किसके दौरान, प्रोसेस के दौरान, और कन्वर्ट होती है यूजफुल वर्क में। या मैं इसे कह सकता हूं it is the negative of the useful work. समझिए इसे ऐसे समझिए, अगर मान लीजिए आपका कोई सिस्टम है, उसने 50 जूल का वर्क करा, ठीक है, ठीक है, सिस्टम है, उसने कितने का, प्लस फिफ्टी जूल का उसका वर्क डन है, किसका है, प्लस फिफ्टी जूल का उसका वर्क डन है। तो भैया आपकी जो गिब्स फ्री एनर्जी आएगी, गिब्स फ्री एनर्जी आएगी वो कितनी आएगी, माइनस फिफ्टी जूल आएगी। कैसी आएगी, माइनस फिफ्टी जूल आएगी। It is the negative of the useful work, it is negative of the useful work. दूसरी चीज, अगर मैं इस चीज को दूसरे शब्दों में समझाऊं, अगर आपको मैथमेटिकली गिब्स फ्री एनर्जी को रिप्रेजेंट करना है तो हम फॉर्मूला यूज करते हैं G is equal to H minus T S. लेकिन अब आपको अगर पता होगा गिब्स फ्री एनर्जी जो होती है वो कैसा होता है, स्टेट फंक्शन होता है जो कि इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करता है, इसीलिए हम इसे जी ना लिख के हम लिखते हैं del G change in enthalpy is equal to del H minus T del S. और इस इक्वेशन को नाम दिया जाता है गिब्स हेल्महोल्ट्ज इक्वेशन। इस इक्वेशन को क्या नाम दिया जाता है, गिब्स हेल्महोल्ट्ज इक्वेशन। अगर आप गिब्स हेल्महोल्ट्ज इक्वेशन देख पा रहे होंगे, अगर आप गिब्स हेल्महोल्ट्ज इक्वेशन देख पा रहे होंगे तो आप उसमें देख पा रहे होंगे कि हमने स्पॉन्टेनिटी को बताने के लिए एंथैल्पी का कॉन्सेप्ट भी इनकॉर्पोरेट करा है, टेम्परेचर का कॉन्सेप्ट भी इनकॉर्पोरेट करा है और एंट्रोपी का कॉन्सेप्ट भी इनकॉर्पोरेट करा है। इन सबके बेसिस पे हम बताएंगे कि कोई भी रिएक्शन फाइनली स्पॉन्टेनियस होगी या नहीं। अब मैंने क्या कहा, it is the negative of the useful work. Concept समझने वाली बात यह है कि अगर किसी रिएक्शन के दौरान आपकी डेल जी, अगर किसी रिएक्शन के दौरान आपका डेल जी कैसा आ रहा है, निगेटिव आ रहा है, निगेटिव आ रहा है, तो हम कहेंगे कि रिएक्शन कैसी होगी, स्पॉन्टेनियस होगी। कैसी होगी, स्पॉन्टेनियस होगी। लेकिन अगर आप कहें, लेकिन अगर आप कहें किसी रिएक्शन के दौरान डेल जी पॉजिटिव आ रहा है, डेल जी पॉजिटिव आ रहा है, मतलब हम कहेंगे कि रिएक्शन कैसी होगी, नॉन स्पॉन्टेनियस होगी, नॉन स्पॉन्टेनियस होगी। और डेल जी जीरो आ जाएगा तो किसमें हो जाएगी, इक्विलिब्रियम में हो जाएगी। तो इस कहानी को पहले नोट डाउन कर लीजिए। इसके अलावा ध्यान दीजिएगा, It is a extensive property, मतलब it depends upon the quantity of matter. It is a state function, मतलब इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करता है। ये है हमारी गिब्स फ्री एनर्जी की कहानी और स्पॉन्टेनिटी की कहानी, ठीक है। और ये है अपनी गिब्स हेल्महोल्ट्ज इक्वेशन, ठीक है। अभी इस इक्वेशन का यूज करूंगा मैं, डेल एच के अलग केस लूंगा, डेल एस के अलग केस लूंगा, टेम्परेचर के अलग अलग केस लूंगा और स्पॉन्टेनिटी बताऊंगा। और यहां पे मैं एक बात आपको हंड्रेड परसेंट कह सकता हूं कि जो आपको हंड्रेड परसेंट स्पॉन्टेनिटी के बारे में बताएगा वो है Gibbs free energy. Note down करिए इसे, प्लीज नोट डाउन करें इसे, प्लीज नोट डाउन करें। चीजें बहुत सिंपल है। अभी तक हमने पूरा thermodynamics इतने बढ़िया तरीके से करा जिसमें हमने एंथैल्पी, एंट्रोपी, अरे thermodynamics के चार ही तो पिलर बताए थे मैंने, इंटरनल एनर्जी, ठीक है, गिब्स इंटरनल एनर्जी के बाद एंथैल्पी, एंथैल्पी के बाद मैंने एंट्रोपी और एंट्रोपी के बाद गिब्स फ्री एनर्जी, बस यही टॉपिक बाकी रह गया था। और गिब्स हेल्महोल्ट्ज इक्वेशन पे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, नीट और जेई में भी आ चुके हैं। क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उनके बारे में अपन डिस्कस करते हैं। नोट डाउन करा, नोट डाउन करा। चलिए मैं कहानी को आगे बढ़ाता हूं, कहानी को आगे बढ़ाता हूं, समझिएगा, समझिएगा। अगली कहानी है it is used to determine spontaneity of reaction. मैंने अब भी बताया, अगर डेल जी निगेटिव आ रहा है तो रिएक्शन कैसी होगी, स्पॉन्टेनियस होगी। डेल जी पॉजिटिव आ रहा है तो रिएक्शन कैसी होगी, नॉन स्पॉन्टेनियस होगी। और डेल जी अगर जीरो आ रहा है तो रिएक्शन कैसी होगी, सिस्टम कैसा होगा, सिस्टम किसमें होगा, इक्विलिब्रियम में होगा। सिस्टम किसमें होगा, इक्विलिब्रियम में होगा। चलिए नोट डाउन करो इसे। Gibbs free energy, note down तो ऐसे कर ही लिया था। It is used to determine the spontaneity of reaction. अगर डेल जी निगेटिव है, या मैं इसको दूसरे टर्म में बोल सकता हूं डेल जी जीरो से कम है तो रिएक्शन कैसी होगी, स्पॉन्टेनियस। अगर डेल जी जीरो से ज्यादा आ रहा है, जीरो से ज्यादा आ रहा है तो रिएक्शन कैसी होगी, नॉन स्पॉन्टेनियस होगी। बहुत सिंपल कहानी है, बहुत सिंपल कहानी है, ठीक है। चलो देखना, अब हम अलग अलग केसेस लेते हैं। Condition for del G to be negative और द प्रोसेस टू बी स्पॉन्टेनियस. हम वो कंडीशन देखने जा रहे हैं जब रिएक्शन कैसी होनी चाहिए भैया, रिएक्शन कैसी होनी चाहिए, स्पॉन्टेनियस होनी चाहिए। और स्पॉन्टेनियस होने के लिए डेल जी को कैसा होना चाहिए, निगेटिव होना चाहिए, निगेटिव होना चाहिए, ठीक है। अब हमारे पास गिब्स हेल्महोल्ट्ज इक्वेशन क्या कहती है, del G is equal to del H minus T del S. ये याद रखना, ये तो भैया रामबाण है आपका, रामबाण। इसी के बेसिस पे अपन स्पॉन्टेनिटी पता करेंगे। सबसे पहले हम जो जनरलाइज बात करते हैं स्पॉन्टेनिटी की, सबसे पहली कंडीशन हम वो लेंगे जिसमें हम कहते थे कि डेल एच कैसा होना चाहिए भैया स्पॉन्टेनिटी के लिए। हमेशा याद रखना, रटना बिल्कुल भी नहीं है, बहुत कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्चुअल चीज है, उसे कॉन्सेप्ट के बेसिस पे ही समझते चलना। मैं सबसे पहले वो कंडीशन लेने जा रहा हूं जहां हमेशा ये कहा जाता था कि भैया अगर एंथैल्पी, एंथैल्पी ठीक है, अगर डेल जी को निगेटिव होना है तो सबसे पहले हम वो कहते थे यहाँ पे डेल एच होना चाहिए, del G is equal to del H, अगर नहीं, ओ सॉरी, यहाँ डेल एच होना चाहिए, यहाँ डेल एच लिखिए, यहाँ डेल एस और ये डेल जी, ठीक है, ठीक है। अब हम वो बात देखने जा रहे हैं कि हम कहते थे कि अगर रिएक्शन एक्सोथर्मिक है, मतलब भैया बहुत ज़्यादा एनर्जी में थी, एनर्जी निकाल रही है, तो हम कहते थे स्पॉन्टेनियस होगी। लेकिन कुछ एक्सेप्शन देखने मिल गए कि भैया एंडोथर्मिक रिएक्शन भी स्पॉन्टेनियस हो रही है। तो सबसे पहले हमने स्पॉन्टेनिटी वाला केस लिए जब डेल जी, डेल एच कैसा हो, निगेटिव हो, मतलब एक्सोथर्मिक हो। दूसरा केस हमने लिए कि जब डेल एस मतलब एंट्रोपी जो है, एंट्रोपी क्या हो, पॉजिटिव हो। दोनों केसेस में हम कहते थे कि जब डेल एच निगेटिव और डेल एस पॉजिटिव हो तो रिएक्शन कैसी होती है, स्पॉन्टेनियस होती है। रिएक्शन कैसी होती है, स्पॉन्टेनियस। कुछ एक्सेप्शन देखने मिल गए जिससे हमने इसे कहा कि ये जनरलाइज चीज हम नहीं कह सकते। लेकिन अगर del H negative del S positive, तो हमारे पास फॉर्मूला क्या है, डेल एच आपका कैसा आ रहा है, डेल एच आपका कैसा दिया हुआ है, निगेटिव दिया हुआ है, और अगर आपने डेल एस को कैसा माना हुआ है, पॉजिटिव माना हुआ है, तो भैया माइनस प्लस माइनस और यहाँ पे भी माइनस। हमेशा डेल जी कैसा आएगा, हमेशा डेल जी कैसा आएगा, ऑलवेज निगेटिव आएगा, ऑलवेज निगेटिव आएगा। मतलब रिएक्शन कैसी होगी, स्पॉन्टेनियस होगी। कोई भी टेम्परेचर आप ले लो, तब टेम्परेचर कोई भूमिका अदा नहीं करेगा। अगर आप वो कंडीशन ले रहे हो जब अगर डेल एच निगेटिव होता था, मतलब एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती, तो रिएक्शन स्पॉन्टेनियस, और डेल एस भी पॉजिटिव, मतलब जब एंट्रोपी बढ़ रही है तो रिएक्शन स्पॉन्टेनियस, तब टेम्परेचर कोई रोल अदा नहीं करेगा। इस केस में तो डेल जी हमेशा निगेटिव आएगा। पहली कहानी, पहली कहानी। उसके बाद दूसरी कहानी मैं इसको समझाता हूं, दूसरी कहानी मैं उसको समझाता हूं, समझना, ऐसे याद करना भैया, जैसा मैं बता रहा हूं वैसे याद करोगे तो इनमें कंफ्यूजन नहीं होगा इन चारों केसेस में। दूसरी कहानी, फिर हम कहते थे कि अगर डेल एच कैसा आ जाए, पॉजिटिव आ जाए, डेल एच कैसा आ जाए, पॉजिटिव आ जाए, ठीक है। और दूसरा हम कहते थे अगर डेल एस निगेटिव आ जाए, डेल एस कैसा आ जाए, निगेटिव आ जाए। दोनों हमने अब वो केसेस लिए जब रिएक्शन को कैसा होना चाहिए, नॉन स्पॉन्टेनियस, जब डेल एच पॉजिटिव और डेल एस निगेटिव। तो भैया दे, देखो अगर आपने अब डेल एच को पॉजिटिव कर दिए, सुनना, डेल एच को पॉजिटिव कर दिए और डेल एस को निगेटिव कर दिए, माइनस माइनस प्लस और ये प्लस, डेल जी जो होगा हमेशा पॉजिटिव होगा किसी भी टेम्परेचर पे, और रिएक्शन कैसी होगी, नॉन स्पॉन्टेनियस होगी, नॉन स्पॉन्टेनियस होगी किसी भी टेम्परेचर पे। रिएक्शन अब क्या होगी, नॉन स्पॉन्टेनियस होगी किसी भी टेम्परेचर पे। कॉन्सेप्ट क्लियर है, कॉन्सेप्ट क्लियर है। चलिए तीसरा केस, तीसरा क्या है, जब आप डेल एच को निगेटिव ले रहे हैं, आप क्या ले रहे हैं, डेल एच को निगेटिव ले रहे हैं, क्या ले रहे हैं, डेल एच को निगेटिव ले रहे हैं, लेकिन डेल, डेल एस को भी निगेटिव ले रहे हैं, समझना, डेल एच भी निगेटिव है। अब आपके पास तीसरा केस क्या है, ठीक है, तीसरा केस क्या है, डेल एच आपका निगेटिव आ रहा है, डेल एच को आपने क्या मान लिया है, अब निगेटिव मान लिया है, और आपने डेल एस को भी क्या मान लिया है, निगेटिव मान लिया है, डेल एस को भी क्या मान लिया है, निगेटिव मान लिया है। समझ आ रहा है। और अगर रिएक्शन को कैसा, अगर आपने टेम्परेचर, अब टेम्परेचर रोल अदा करेगा, क्या अदा करेगा, टेम्परेचर रोल अदा करेगा। माइनस माइनस कैसा हुआ, प्लस हुआ, माइनस माइनस कैसा होता है, प्लस होता है। लेकिन अगर टेम्परेचर कम है, समझना बेटा, इसको भी निगेटिव, इसको भी निगेटिव, ठीक है। अगला केस, अब टेम्परेचर रोल अदा करेगा, माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, और अगर टेम्परेचर कम है तो प्लस वाली क्वांटिटी कम होगी, तो डेल एच कैसा हो जाएगा, और निगेटिव वाली क्वांटिटी ज्यादा होगी, तो डेल जी जो आएगा आपका कैसा आएगा, निगेटिव आएगा, और रिएक्शन कैसी होगी, स्पॉन्टेनियस होगी। लॉजिक समझ आया? अगर दोनों को निगेटिव ले लिया, इस केस में मैं ये कह रहा हूं कि अगर आपने टेम्परेचर कैसा ले लिया, लो ले लिया, टेम्परेचर कैसा ले लिया, लो ले लिया, ठीक है, अगर टेम्परेचर लो ले लिया तो ये क्वांटिटी कम आ गई, तो भैया आपका ओवरऑल क्वांटिटी कैसी आएगी, निगेटिव आएगी, और रिएक्शन कैसी होगी, स्पॉन्टेनियस होगी। अब ध्यान दीजिएगा, अब ध्यान दीजिएगा कि अगर आपका डेल एच भी निगेटिव, डेल एस भी निगेटिव, डेल जी, डेल एच भी निगेटिव, डेल एस भी निगेटिव और डेल जी को निगेटिव होना है, तो किस टेम्परेचर पे, किस टेम्परेचर पे, कई बार आपसे पूछ लिया जाएगा किस टेम्परेचर पे डेल जी कैसा होगा, निगेटिव होगा, तो टेम्परेचर मैं बता रहा हूं, यहीं पे आगे कहीं लिखना, वो टेम्परेचर मैं बता रहा हूं। आपके पास डेल जी क्या था, डेल जी क्या था, डेल जी था del H minus T del S, del S minus, del H minus T del S. अब रिएक्शन को अगर स्पॉन्टेनियस होना है, मतलब डेल जी को, डेल जी को जीरो से कम होना पड़ेगा, डेल जी को जीरो से कम होना पड़ेगा, और अगर डेल जी को जीरो से कम होना है मतलब del H minus T del S को, टी डेल एस को जीरो से कम होना पड़ेगा, मतलब मैं बोल सकता हूं डेल एच ये इधर गया तो टी डेल एस किस टेम्परेचर पे, किस टेम्परेचर पे, किस टेम्परेचर पे, ठीक है, तो del H upon del S, आप टेम्परेचर निकाल सकते हैं, ठीक है। इससे आप क्या निकाल सकते हैं, टेम्परेचर निकाल सकते हैं। क्या निकाल सकते हैं, इससे टेम्परेचर निकाल सकते हैं। टेम्परेचर इससे कम होना चाहिए तब, तब आप बोलेंगे रिएक्शन कैसी होगी। टेम्परेचर इससे कम होना चाहिए तब आप क्या बोलेंगे भैया कि रिएक्शन कैसी होगी, स्पॉन्टेनियस होगी। दूसरी चीज, दूसरी चीज, अब अगर मैं कहूं, अब अगर मैं कहूं कि भैया आपने टेम्परेचर बढ़ा दिया, टेम्परेचर बढ़ा दिया, क्या कर दिया आपने, टेम्परेचर बढ़ा दिया। अगर आपने टेम्परेचर बढ़ा दिया तो ये जो निगेटिव वाली क्वांटिटी होगी, पॉजिटिव वाली क्वांटिटी होगी वो बढ़ जाएगी, और अगर पॉजिटिव वाली क्वांटिटी बढ़ गई तो भैया डेल जी आपका अल्टीमेटली कैसा आएगा, पॉजिटिव आएगा, और रिएक्शन कैसी होगी, नॉन स्पॉन्टेनियस होगी। रिएक्शन कैसी होगी, नॉन स्पॉन्टेनियस होगी। गेटिंग माय पॉइंट और not, getting my point और नॉट. सिमिलर सेम कहानी, अगर आपने डेल एच को पॉजिटिव लिया, डेल एच को पॉजिटिव लिया और आपने डेल एस को भी पॉजिटिव ले लिया, ये पॉजिटिव है, ठीक है, और ये भी आपने पॉजिटिव ले लिया, पॉजिटिव और निगेटिव पॉजिटिव कैसा होता है, पॉजिटिव होता है। और अगर आपने टेम्परेचर कैसा लिया, लो लिया, कैसा लिया टेम्परेचर, लो लिया। टेम्परेचर अगर कम है तो ये क्वांटिटी कम, ये क्वांटिटी कम हो गई, ये क्वांटिटी कम हो गई बेटा आपकी, तो डेल एच वाली पॉजिटिव क्वांटिटी बढ़ने की वजह से, बढ़ने की वजह से रिएक्शन कैसी हो जाएगी, नॉन स्पॉन्टेनियस। और वहीं पे अगर मैंने, अगर वहीं पे मैं ये कहूं आपसे कि ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, लेकिन आपका टेम्परेचर हाई है, टेम्परेचर हाई है मतलब ये निगेटिव वाली क्वांटिटी बढ़ने लगी, माइनस प्लस माइनस निगेटिव वाला बढ़ने लगा, मतलब भैया ओवरऑल वैल्यू निगेटिव आएगी और रिएक्शन कैसी हो जाएगी, स्पॉन्टेनियस हो जाएगी। रिएक्शन कैसी हो जाएगी, स्पॉन्टेनियस हो जाएगी। मैं इसे दूसरे टर्म में ऐसा कह सकता हूं कि जब रिएक्शन को स्पॉन्टेनियस होना है मतलब डेल जी को जीरो से कम होना चाहिए, जीरो से कम होना चाहिए, और रिएक्शन जब ये किसकी कहानी है, ये किसकी कहानी है, स्पॉन्टेनिटी की कहानी है, किसकी कहानी है, इसको अलग से लिखना, पहले ये चार्ट बना लो, पहले ये चार्ट बना लो, पहले ये चार्ट बना लो जो थ्योरेटिकल क्वेश्चन करने में हेल्प करेगा, फिर ये चार्ट बना लो। और अगर रिएक्शन नॉन स्पॉन्टेनियस होना है, नॉन स्पॉन्टेनियस होना है, नॉन स्पॉन्टेनियस होना है, तो समझना नॉन स्पॉन्टेनियस होना है मतलब del G is equal to del H minus T del S, del H minus T del S, मतलब सर डेल जी को कितने से ज्यादा होना चाहिए, डेल जी को जीरो से ज्यादा होना चाहिए, जीरो से ज्यादा होना चाहिए, मतलब del H minus T del S को किससे ज्यादा होना चाहिए, जीरो से ज्यादा होना चाहिए। तो del H is equal to T del S, और इस केस में जो टेम्परेचर आएगा आपका टेम्परेचर आएगा del H upon del S, ये लीजिए, ठीक है, क्लियर है। ये दोनों केसेस पे एग्जामिनर कई बार क्वेश्चन पूछता है, इन दोनों केसेस पे एग्जामिनर कई बार क्वेश्चन पूछता है। ये कहानी है अपनी स्पॉन्टेनिटी और नॉन स्पॉन्टेनिटी की, क्लियर है। पहले इसे बनाना, पहले सॉरी पहले इसे बनाना, उसके बाद इसे बना लेना, उसके बाद इसे बना लेना, अगर कभी एग्जामिनर क्वेश्चन पूछे तो, ठीक है। अब समझिएगा मतलब कहानी क्या हुई सर, अगर हमारे पास ये भी एक्सोथर्म, ये एक्सोथर्मिक थी जो स्पॉन्टेनिटी को बता रहा था, ये एंडोथर्मिक थी, तो रिएक्शन हमेशा स्पॉन्टेनियस होगी। लेकिन अगर ये आ, कैसा आ गई एंडोथर्मिक और ये एंट्रोपी घट रही है, तो इस केस में हमेशा कैसी होगी, नॉन स्पॉन्टेनियस होगी। बोलो इस केस में हमेशा नॉन स्पॉन्टेनियस होगी। लेकिन ये भी निगेटिव, ये भी निगेटिव और टेम्परेचर भी कम है, टेम्परेचर भी कम है, तो रिएक्शन स्पॉन्टेनियस। ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव और टेम्परेचर ज्यादा है, टेम्परेचर ज्यादा है, तो रिएक्शन नॉन स्पॉन्टेनियस। देखो यहां पे आपको याद करने का तरीका भी मिल गया। अगर रिएक्शन निगेटिव, ये भी निगेटिव और टेम्परेचर भी कम रख रहे हो तो स्पॉन्टेनियस, ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव और टेम्परेचर भी आप टेम्परेचर अगर आप कम रख रहे हैं, टेम्परेचर कैसा रख रहे हैं, कम रख रहे हैं, तो ओवरऑल वैल्यू कैसी आएगी, पॉजिटिव, तो रिएक्शन कैसी हो जाएगी, नॉन स्पॉन्टेनियस। बोलो क्लियर है। अगर ये भी निगेटिव, ये भी निगेटिव और आपने कैसा लिया, लो टेम्परेचर, ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव और आपने कैसा ले लिया, हाई टेम्परेचर, कैसा ले लिया, हाई टेम्परेचर, कैसा ले लिया, हाई टेम्परेचर, तो रिएक्शन कैसी होगी, स्पॉन्टेनियस। क्लियर है। उतारिए, उतारिए जैसे बस ये छोटी सी कहानी बाकी रह गई थी स्पॉन्टेनिटी के बारे में, एक छोटी सी कहानी बाकी रह गई थी, बढ़ाता हूं कहानी को आगे, देखिएगा। चलिए अब अपनी कहानी है, ये छोटे से क्वे-, कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, कि स्टैंडर्ड फ्री एनर्जी और इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या, स्टैंडर्ड फ्री एनर्जी और इक्विलिब्रियम कांस्टेंट समझना। स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी क्या होती है, डेल जी नॉट, ठीक है, और अगर इक्विलिब्रियम कांस्टेंट से कभी रिलेशन पूछा जाए तो सीधे फॉर्मूला लगा देना minus two point three zero three R T log K, minus two point three zero three R T log K. इसके अलावा अगर सेल रिएक्शन में आपको स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी पूछे तो minus N F E naught cell वाला दो फॉर्मूले यूज कर लेना। इस पे बेस्ड एक, अ, क्वेश्चन वीडियो मैं आपके लेके आया आऊंगा, ठीक है, उससे कहानी क्लियर हो जाएगी। जहां पे एफ क्या है, एफ है आपका, अ, फैराडे कांस्टेंट 96500 और, अ, एन क्या है, number of moles of electron है, एन क्या है, number of moles of electron है, ठीक है। तो ये कहानी थी आपकी इस। चलिए जी, अपना क्वेश्चन नंबर 1 क्या दे रहा है, चूज द करेक्ट आंसर। आपको करेक्ट आंसर चूज करना है, एमसीक्यू क्वेश्चन है। अ थर्मोडायनामिक स्टेट फंक्शन, आपका कोई स्टेट फंक्शन है, चलो कोई भी स्टेट फंक्शन है, मान लीजिए जैसा अपन स्टेट फंक्शन किसको बोलते थे भैया, अपनी इंटरनल एनर्जी, इंटरनल एनर्जी है उसको स्टेट फंक्शन बोलते थे, इंटरनल एनर्जी उसको स्टेट फंक्शन बोलते थे। इसके अलावा हम किसको स्टेट फंक्शन बोलते थे, हम बोलते थे एंथैल्पी को स्टेट फंक्शन बोलते थे, एंथैल्पी को स्टेट फंक्शन बोलते थे। इसके अलावा हम एंट्रोपी को बोलते थे, जितने भी अपने चार पिलर हैं एंट्रोपी को बोलते थे, गिब्स फ्री एनर्जी को बोलते थे, गिब्स फ्री एनर्जी को बोलते थे। ये तो याद रहता ही रहता है, इसलिए मैं इनका एग्जाम्पल दे रहा हूँ, गिब्स फ्री एनर्जी को बोलते थे। और अगर हम इन्हें स्टेट फंक्शन कह रहे थे तो हम कहते थे कि भैया ये कभी भी इनिशियल स्टेट आपकी क्या है, सिस्टम की initial state, initial state and final state पे डिपेंड करती है, फाइनल स्टेट पे डिपेंड करती है। कौन, अपना स्टेट फंक्शन, ठीक है, किस पे डिपेंड करता है, इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करती है, इनको पाथ से कोई मतलब नहीं होता है। Use to determine heat changes, heat changes, अ, को डिटरमाइन करने में इसका thermodynamic state function is a quantity use to determine heat changes नहीं। Whose value is independent of path, ये पाथ पे डिपेंड नहीं करते हैं, ये सिर्फ इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करते हैं, इसीलिए state function whose value is independent of path, answer should be B. Use to determine pressure volume work नहीं, ठीक है, and whose value depends upon temperature only, गलत। तो जो जिनकी वैल्यू इंडिपेंडेंट होती है पाथ से, जो पाथ पे डिपेंड नहीं करते हैं, वो क्या कहलाते हैं, अपने स्टेट फंक्शन कहलाते हैं। तो आंसर क्या होना चाहिए, बी होना चाहिए। आंसर क्या होना चाहिए, बी होना चाहिए। प्लीज नोट डाउन करें इसे।
प्लीज नोट डाउन करें इसे, सिंपल क्वेश्चन है, सिंपल कहानी है, ऐसा कोई भी इसमें चीज गलत नहीं है। बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, for the process to occur, for the process to occur under adiabatic condition, कोई प्रोसेस एडियाबैटिक कंडीशन में हो रही है, द करेक्ट कंडीशन इज। अब ध्यान दीजिए, मैंने आपको बताया था कोई भी प्रोसेस अगर एडियाबैटिक कंडीशन में हो रही है तो उस केस में Q क्या होता है, जीरो। Q या हीट चेंज कैसा होता है, जीरो होता है। जैसे हमने कहा था कि जो थर्मस होता है अपना, वो एडियाबैटिक वॉल्स, उसकी जो वॉल्स होती है, थर्मस आप लोगों ने देखा होगा ना, ऐसा कोई थर्मस होता है, उसकी जो वॉल्स होती हैं वो कैसी होती हैं, एडियाबैटिक वॉल्स होती हैं। मान लीजिए इसकी वॉल अपन बना रहे हैं, इसकी वॉल अपन बना रहे हैं, ये जो वॉल्स होती हैं वो कैसी होती हैं, एडियाबैटिक वॉल्स होती हैं, जो हीट को जाने नहीं देती हैं। इसलिए थर्मस में अगर ठंडा पानी भरो तो ठंडा रहता है, गर्म पानी भरो तो गर्म रहता है। तो भैया एडियाबैटिक कंडीशन में क्यू कितना होता है, जीरो होता है। तो del T zero, del T zero किस कंडीशन में होता है, आइसोथर्मल कंडीशन में डेल टी जीरो होता है। चलो जी, del P zero, pressure change zero, isobaric condition में प्रेशर चेंज जीरो होता है, ठीक है जी। वर्क डन जीरो, तो Q is equal to zero, heat change zero किस में आएगा अपना, हीट चेंज जीरो किस में आएगा, एडियाबैटिक कंडीशन में आएगा। तो आंसर क्या होना चाहिए अपना, थर्ड होना चाहिए। आंसर क्या होना चाहिए, थर्ड होना चाहिए। सिंपल क्वेश्चन है, ना डरना है ना घबराना है, बस बढ़ते चले जाना है और जोश और जुनून बनाए रखना है, ना रुकना है ना थमना है। तो the process to occur under adiabatic condition, the correct condition is Q is equal to zero, Q is equal to zero. Clear है? बढ़ जाए अगले क्वेश्चन की तरफ, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा, the enthalpies of all the element, the enthalpies of all the element in their standard states are। कोई भी एलिमेंट अगर अपने स्टैंडर्ड स्टेट में होता है तो मैंने आपको बताया था स्टैंडर्ड स्टेट में उनकी एंथैल्पी चेंज कैसा होता है, जीरो होता है। तो यूनिटी हो नहीं सकता, आंसर क्या होगा, जीरो होगा। बेटा आप इससे क्या अंदाजा लगा रहे हैं सर, ऐसी कोई चीज नहीं है जो हमने नहीं पढ़ी है, सारे क्वेश्चन करे हुए हैं। तो the enthalpies of all the element in their standard states are zero, ठीक है। नोट डाउन करते हुए चलिए, नोट डाउन करते हुए चलिए, the enthalpies of all the element in their standard states are zero. चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट बात करते हैं अपन, del U of combustion of methane is X. चलिए आपका डेल यू कितना दिया हुआ है, डेल यू कितना दिया हुआ है, minus x kilo joule per mole, ठीक है, जो दिया है मैंने लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं है। The value of del H, अब आपको कंबशन, किसका कंबशन करना है, कंबशन ऑफ मीथेन करना है। क्या करना है, कंबशन ऑफ मीथेन करना है। चलिए जी, कंबशन के दौरान हीट निकलती है तो भैया नेगेटिव साइन आना वाजिब है, कोई उसमें दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन मीथेन का कंबशन होता क्या है, मीथेन, अभी मुझे ऑक्सीजन के नंबर ऑफ मोल नहीं पता, मीथेन गैस होती है, ऑक्सीजन गैस होती है, ठीक है, अभी नहीं पता। जितना भी कार्बन होता है, एक कार्बन है तो एक CO2 बन के निकल जाएगी, एक CO2 बन के निकल जाएगी, चार हाइड्रोजन है ये भी गैस, और अगर चार हाइड्रोजन है तो दो एच टू ओ लिक्विड बन के निकल जाएगा, निकल जाएगा। चलो जी ठीक है, अब इसके लिए अपने को डेल यू, हीट निकल रही है, हीट निकल रही है, डेल यू कितना दिया है, minus x kilo joule per mole दिया हुआ है, किलो जूल पर मोल दिया हुआ है।
सर अब हमें क्या निकालना है, डेल एच निकालना है कि डेल एच कम होगा ज्यादा होगा, डेल एच के बारे में हमको नहीं पता, डेल एच के बारे में हमको नहीं पता, ठीक है। अगर डेल एच के बारे में नहीं पता तो डेल एच और डेल यू में एक रिलेशन बताया था, हे यू ये दिल तुम पे आ गए, ये नहीं, हे यू रिलेशन क्या था, hey U del H is equal to del U plus del N G R T, ये इनके बीच का रिलेशन था। अगर एक पूछा जाए और दूसरा निकालना हो, ये इनके बीच का रिलेशन था। मैंने कहा था कुछ भी भूल जाना, इस चीज को मत भूलना। जैसे तुम बोलते हो ना यार मैं उसे नहीं भूल सकता, अरे उसे मतलब किसी भी चीज को भूल जाओ लेकिन इसे मत भूलना, वो कुछ भी हो सकती है तुम्हारी जिंदगी में। इसके लिए डेल एन जी बताओ कितना आ रहा है, इसके लिए डेल एन जी बताओ कितना आ रहा है। प्रोडक्ट कितने हैं, प्रोडक्ट में गैसियस कितना है, one, number of moles of gaseous product, product minus number of moles of gaseous reactant. Product में के मोल कितने हैं, वन, रिएक्टेंट के मोल कितने हैं, वन। ओ अभी ऑक्सीजन बैलेंस नहीं करा ना, ऑक्सीजन तो बैलेंस ही नहीं किया था। आ, दो ऑक्सीजन इधर, दो ऑक्सीजन इधर, चार मतलब दो इधर आएगा। रिएक्टेंट में कितने हैं, रिएक्टेंट में कितने हैं जल्दी बताइए। रिएक्टेंट में अपने दो और एक तीन, तीन, तो डेल एन जी कितना आ गया आपका, आ गया माइनस टू। आपका del U as it is है, एज इट इज है, और डेल एन जी कितना आ गया माइनस टू आर टी, और ये हो गया डेल एच। मैं डेल यू का साइन नहीं ले रहा, सिर्फ साइन क्या बताता है मुझे, साइन क्या बताता है भैया मुझे, साइन ये बताता है कि कुछ अमाउंट की हीट निकल रही है। अब आप देखिए इन दोनों अगर इक्वेशन को आप, इस इक्वेशन को आप देख पा रहे होंगे तो डेल एच के बराबर डेल यू तब आएगा, तब आएगा जब डेल यू में से माइनस टू आर टी किया जाएगा। मतलब ये बड़ा है, ये बड़ा है तभी तो माइनस करेंगे तो दोनों बराबर हो रहे हैं। मतलब डेल यू बड़ा है किसकी तुलना में, डेल एच की तुलना में, डेल एच की तुलना में। मतलब आंसर क्या होना चाहिए, आंसर क्या होना चाहिए, डेल यू बड़ा है डेल एच की तुलना में, डेल यू बड़ा है डेल एच की तुलना में, तो the value of del H is smaller than del U, smaller than del U. Answer होना चाहिए थर्ड, आंसर होना चाहिए थर्ड, आंसर होना चाहिए आपका थर्ड। सिंपल है लाइफ, बहुत सिंपल है, गोल गोल मत गोल। चलो जी बढ़ जाएं आगे, बढ़ जाएं आगे, अगले क्वेश्चन की बात करें। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, काफी अब लंबा चौड़ा एंथैल्पी पे क्वेश्चन आ गया है। Enthalpy of combustion of methane, जो पढ़ा लिखा है पढ़ते चलो। Combustion of methane, graphite and dihydrogen at 298 kelvin, इतनी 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 रिस्पेक्टिवली दी हुई है। तो आपको पूछ रहा है एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन। पहले जो दिया है करें हैं ऐसे क्वेश्चन अपन ने करे हैं, अपन करते हैं जो गिवन है उसके बारे में बात करें, जो गिवन है उसके बारे में बात करें। गिवन क्या क्या है आपको, गिवन क्या क्या है, enthalpy of combustion of methane. हाँ जी हाँ, तुझे जलाना मुझे आता नहीं, कार्बन को CO2 gas, चार हाइड्रोजन को, भैया ऐसे ही करते हैं enthalpy of combustion, two H two O liquid, two H two O liquid, ये, ये कितना दिया हुआ है, द एंथैल्पी ऑफ कंबशन कितना दिया, माइनस एट नाइनटी, डेल एच कितना दिया है, minus eight ninety, minus eight ninety kilo joule per mole, ठीक है हटाओ, वैल्यू लिख रहा हूं अभी, सब किलो जूल पर मोल में ही दिया है। चलो इसके अलावा ग्रेफाइट, कार्बन ग्रेफाइट, चलो जी बच्चे तुझे जलाते हैं, तुझे जलाते हैं, तू CO2 gas में कन्वर्ट होगा, CO2 gas में कन्वर्ट होगा। तेरे लिए डेल एच कितना दिया हुआ है, तेरे लिए डेल एच कितना दिया है, तेरे लिए डेल एच कितना दिया है मेरा बच्चा, ग्रेफाइट के लिए minus three ninety three, minus three ninety three point five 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 kilo joule per mole, kilo joule per mole, ठीक है, अगर इतना दिया है। उसके बाद बोल रहा है डाई हाइड्रोजन, डाई हाइड्रोजन है, इसको अपन ने जलाया, इसको अपन ने जलाया, जितनी भी हाइड्रोजन है वाटर में कन्वर्ट होगी, वाटर में कन्वर्ट होगी, वाटर में कन्वर्ट होगी। चलो तो भैया हमको यहाँ हाफ ऑक्सीजन लेना पड़ेगा क्योंकि इधर एक ऑक्सीजन, इसके लिए डेल एच कितना दिया है, इसके लिए डेल एच कितना दिया है, minus two eighty five point eight, minus two eighty five point eight दिया हुआ है। चलिए ये अपने पास गिवन है। अब अपना एम क्या है, एम क्या है, टारगेट क्या है जो अपने को अचीव करना है, इसको प्राप्त करते करते एम क्या है, एम पता होना जरूरी है, एम पता होना जरूरी है। एम अपना है कि भैया आप एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन निकालें, जिसका एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन मीथेन का निकालना है, जिसका पूछे उसको राइट हैंड साइड लिखो, उसका एक मोल लो, उसका एक मोल लो। अब उसके मोस्ट स्टेबल स्टेट में जो एलिमेंट है उससे वो बनेगा, कार्बन ग्रेफाइट से बनेगा और two H two, two H two standard state में ये गैस है, इससे बनेगा आपका one mole methane, one mole methane. ये आपका एम है, ये आपका क्या है, एम है। इस एम को आपको प्राप्त करना है, इस एम को आपको प्राप्त करना है। देखना भैया मैं जैसे करा रहा हूं वैसे करते चलना, इस एम को आपको प्राप्त करना है। जो आज चैनल में पहली बार नया आया हुआ है उसका भी स्वागत, अगर वो नया है तो पहले मेरे पुराने कॉन्सेप्ट पढ़ लीजिए, आपको हर एक कॉन्सेप्ट मैंने रटाया हुआ है। चलो अब ये एम है मेरा, मुझे इनसे प्राप्त करना है, मुझे इनसे प्राप्त करना है। मुझे मीथेन किधर साइड चाहिए, राइट हैंड साइड चाहिए, इधर लेफ्ट है, बदल दो, एक मोल है, एक मोल बिल्कुल चाहिए, बदल दो, इस पूरी इक्वेशन को बदल दिया मैंने। अब अपन अचीव करने जा रहे हैं, अब अचीव करने जा रहे हैं अपने टारगेट को। यस, पहले हमने जो दिया था जीवन में, अपने पास जीवन में पहले चीजें दी रहती हैं, रिसोर्सेज हमारे पास होते हैं, फिर हम अपना एम सेट करते हैं और फिर उसे अचीव करने के लिए मेहनत करते हैं। यही तो जिंदगी की कहानी है। चलो जी, अगर ये जिंदगी की कहानी है तो बढ़ाते हैं कहानी को, उल्टा करो रिएक्शन। आपके पास CO2 gas, CO2 gas plus 2H2O liquid, 2H2O liquid किसमें कन्वर्ट हो रहा है, किसमें कन्वर्ट हो रहा है सर, ये कन्वर्ट हो रहा है CH4, CH4 gaseous plus, plus 2O2 gas में, 2O2 gas में। सर इसके लिए एंथैल्पी चेंज कितना है, माइनस एट नाइनटी था, माइनस एट नाइनटी था, अब कितना हो जाएगा सर, कितना हो जाएगा, दूसरे कलर से लिख दो यहाँ पे सर, प्लस एट नाइनटी कितना हो जाएगा सर, प्लस एट नाइनटी, साइन रिएक्शन उल्टी करी तो साइन उल्टा हो गया। चलो अगला, अब एम देखो, एम देखो, हाइड्रोजन हमको चाहिए, हाइड्रोजन हमको चाहिए कितनी, दो चाहिए और यहां दिए एक, लेफ्ट हैंड साइड पे ही चाहिए, लेफ्ट हैंड साइड पे ही दिए, तो यहां मल्टीप्लाई कर दिया मैंने टू से, two H two plus plus two by two, दो से यहां मल्टीप्लाई कर टू बाई टू, तो ये हो गया आपका O two gas, O two gas, ठीक है, किधर कन्वर्ट हो गया, two H two O liquid में कन्वर्ट हो गया, two H two O liquid में कन्वर्ट हो गया, two H two O liquid में कन्वर्ट हो गया। अगर दो से मल्टीप्लाई करा है तो हर जगह दो से मल्टीप्लाई होगा, यहाँ minus two eighty five into two कर दो, minus two eighty five into two कर दो। चलो sir minus two eighty five हमारा था eighty five point eight into two कर दिया सर, ये हो गया, ठीक है। चलो अगली कहानी, अगली कहानी, हमको carbon graphite left hand side चाहिए, हमने लेफ्ट हैंड साइड लिखा एज इट इज लिखा, कार्बन ग्रेफाइट को, कार्बन ग्रेफाइट को एज इट इज लिखा, प्लस ऑक्सीजन को अपन ने एज इट इज लिखा, ऑक्सीजन गैस को एज इट इज लिखा, अपना कन्वर्ट हो रहा है सी ओ टू गैस में, अपन ने एज इट इज लिखा। इसके लिए एंथैल्पी चेंज कितना आ रहा है, minus three ninety three point five, minus three ninety three point five, minus three ninety three point five. क्या अपना टारगेट अचीव हुआ, अब चेक करते हैं, अब चेक करते हैं क्या अपना टारगेट अचीव हुआ, अब चेक करते हैं। ध्यान दीजिएगा, हमें जो चाहिए उसको मत काटना, बाकी सब कट जाएगा। सी ओ टू गैस से सी ओ टू गैस कटा, ठीक है, एक ऑक्सीजन गैस से और एक ऑक्सीजन गैस से, ये दो ऑक्सीजन गैस कटे, सब कटेगा ही कटेगा, फिक्स है, ठीक है। वाटर लिक्विड से वाटर लिक्विड कट गया, बचा हुआ अपना टारगेट है, बचा हुआ अपना टारगेट है। देखो अपना टारगेट आया कार्बन ग्रेफाइट, यस सर अपना एम आ चुका है, ठीक है। Two H two gas, yes sir आ चुका है, two H two gas, yes sir आ चुका है। किसमें कन्वर्ट हो रहा है, वन मोल मीथेन में कन्वर्ट हो रहा है, वन मोल मीथेन में कन्वर्ट हो रहा है। जितनी वैल्यूज है उनको प्लस करके देखते हैं, कैलकुलेटर का यूज करते हैं। चलो कैलकुलेटर का यूज करते हैं भैया अपन, plus eight ninety, eight ninety point three, अब ये क्या है, two eighty five point three eight, two eighty five, oh sorry, two eighty five point eight into two, five seventy one minus five seventy one point six, ठीक है, minus three ninety three point five. चलो जी कैलकुलेट करते हैं कितना आ रहा है, कितना आ रहा है एंथैल्पी चेंज देखते हैं। Eight ninety point three minus five seventy one point six minus three ninety three point five, ये आ रहा minus seventy four point eight kilo joule per mole, kilo joule per mole. This would be your answer, minus seventy four point eight kilo joule per mole, this would be your answer. ये आपका क्या होगा, आंसर होगा। आइए सिंपल क्वेश्चन है, बस वैल्यू ज़्यादा बड़ी बड़ी रहती हैं तो अपने को इन्हें ऐसा टाइम लगाना पड़ता है, लेकिन एक बार बन गया तो अच्छे से बन जाएगी कहानी, एक बार बन गया तो अच्छे से बन जाएगी कहानी, और वो भी मेरी जुबानी, वो भी मेरी जुबानी। बढ़े आगे, बढ़ जाएं आगे बच्चे। लिया स्क्रीनशॉट, ले लिया स्क्रीनशॉट। नई दिशा नई कहानी के बारे में, सर ये दिशा कौन है, कहानी कौन है? अरे नई दिशा मतलब नया क्वेश्चन की बात करेंगे, कुछ भी मत सोचा करो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना। नेक्स्ट है आ रिएक्शन, ए से बी आप गए, A plus B, C plus D plus heat, plus heat, plus heat, मतलब सर रिएक्शन कैसी है? एक्सोथर्मिक है। रिएक्शन कैसी है? एक्सोथर्मिक है, ठीक है, एक्सोथर्मिक है। Is found to have a positive entropy. इसके लिए एंट्रोपी कैसी होती है? पॉजिटिव होती है। एंट्रोपी कैसी होती है? पॉजिटिव होती है, ठीक है। The reaction will be possible at high temperature. अगर रिएक्शन एक्सोथर्मिक है तो आप कोई भी टेम्परेचर ले लो, कोई भी टेम्परेचर ले लो, the reaction will be possible, किसी भी टेम्परेचर पे पॉसिबल होगी, ठीक है। अगर एंट्रोपी पॉजिटिव किसी भी टेम्परेचर पे होगी, possible only at low temperature नहीं, not possible at any temperature, possible at any temperature, किसी भी टेम्परेचर पे ये रिएक्शन पॉसिबल हो सकती है। एक्सोथर्मिक रिएक्शन में अगर एंट्रोपी पॉजिटिव आ रही है तो ये किसी भी टेम्परेचर पे हो सकती है, इसके लिए कोई स्पेसिफिक टेम्परेचर लेना जरूरी नहीं है। आइए बढ़े, अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अपना? A process, in a process 701 joule of heat is absorb, heat absorb हो रही है, हीट एब्जॉर्ब हो रही है, मतलब 701 joule of heat absorb by a system, by a system, किसी सिस्टम ने, मान लीजिए मेरा कोई सिस्टम है, ये कोई मेरा सिस्टम है, वो हीट एब्जॉर्ब कर रहा है। अगर कोई सिस्टम को हीट दी जाती है तो वो अपन कैसी मानते हैं? पॉजिटिव, ठीक है। And 394 joule of work is done by the system, work done on the system, अगर सिस्टम पे वर्क डन होता है ऑन the system तो हम इसे पॉजिटिव लेते हैं, लेकिन work done by the system, by the system work done आता है निगेटिव। मतलब सर मुझे यहाँ वर्क डन कितना लिखना पड़ेगा? माइनस थ्री नाइनटी फोर जूल। बस ये चीज ध्यान रखना, मैंने यहाँ माइनस लिखा, minus three ninety four joule of work is done by the system. ये मत भूलना, लैंग्वेज मत भूलना, done by the system, by the system, by the system, on the system, by the system वाले कॉन्सेप्ट मत भूलना। What is the change in internal energy? Change in internal energy क्या होगा? Del U is equal to Q plus W. अपना फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics, कौन सा लॉ, कौन सा लॉ लगा दिया मैंने? फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics, यही होता है first law of thermodynamics. Change in internal energy is equal to Q plus W. चलिए क्यू कितना दिया हुआ है? 701 दिया हुआ है। वर्क डन कितना हुआ सिस्टम के द्वारा? माइनस थ्री नाइनटी फोर हुआ। तो चलिए इसमें से इसको माइनस करेंगे, ये कितना आ गया?
करके देख लेते हैं। वैसे थ्री चार पाँच छः सात, तीन सौ सात आ रहा होगा, एक बार फिर से देख लेते हैं। Seven zero one minus three ninety four, तीन सौ सात आ रहा है, थ्री जीरो सेवन जूल आ रहा है। आइए, this is del U and this is your answer. Simple है, सिंपल है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, देखिएगा नोट डाउन करा। अरे खिचिक से स्क्रीनशॉट मारना है तुम्हारा, इतना वेट करते रहूंगा तो बहुत ही पीछे रह जाऊंगा। अरे मैं बहुत ही पीछे, और मेरा वीडियो बहुत आगे बढ़ जाएगा, तुमको भी लगेगा टाइम वेस्ट कर दिया हमने सर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the reaction of cyanamide N H four, N H two C N, ठीक है, विथ डाई ऑक्सीजन, अच्छी बात है, dioxygen is carried out in a bomb calorimeter. चलो बॉम्ब कैलोरीमीटर, डेल यू दिया हुआ है आपको, इसके लिए कितना डेल यू कितना दिया है इस रिएक्शन के लिए, हो रही है रिएक्शन आपके सामने रखी है, डेल यू कितना दिया हुआ है minus seven forty two point seven kilo joule per mole, ध्यान देना जी, किलो जूल पर मोल में है, ठीक है। At two ninety eight kelvin, temperature दिया हुआ है टू नाइनटी एट केल्विन, जो लिखा है लिखते चलो, ना डरना है ना घबराना है, बस लिखते चले जाना है। Calculate enthalpy change for the reaction at two ninety eight kelvin, आपको एंथैल्पी चेंज निकालना है। अब सुनो, हे यू, ये दिल तुम पे, ये ऐसी ऐसी गंदी बात नहीं करना, लेकिन हे यू वाला फॉर्मूला जब भी यू दिखे और एच पूछे तो आपको कौन सा फॉर्मूला लगाना है, हमको पता है सर हमको कौन सा फॉर्मूला लगाना है। हे यू, ये दिल तुम पे नहीं रे, हे U del N G R T, ये अपना फॉर्मूला है, भूलना मत। अपन तो ऐसे ही याद कराते हैं भाई, हे U del N G R T. इसके लिए डेल एच कितना दिया हुआ है जल्दी बताइए, अपने को डेल एच निकालना है, कैलकुलेट द एंथैल्पी चेंज, अपने को डेल एच निकालना है। चलो भैया अपने को डेल एच निकालना है। डेल यू कितना दिया हुआ है minus seven forty two point seven, minus seven forty two point seven kilo joule per mole में दिया हुआ है, ठीक है। प्लस डेल एन जी, इसके लिए डेल एन जी कितना आ रहा है खुद ही बताइए, इसके लिए डेल एन जी कितना आ रहा है ऊपर मैं लिखता हूँ। गैसियस प्रोडक्ट कितने हैं, प्रोडक्ट कितने हैं, एक और एक ग्यारह, नहीं रे एक और एक दो होता है, एक और एक ग्यारह मत बोलो, एक और एक दो, वाटर लिक्विड छोड़ो, और three by two, three by two, two minus three by two, ओ ये सॉलिड होगा, N H four C N ये सॉलिड है मेरे बेटा, ये सॉलिड होता है, ठीक है, ठीक है। आपका हुआ दो minus three point two, two minus three point two, चलिए देखते हैं वन बाय टू, चलो ये हो गया अपना डेल एन जी। अब अपने को फॉर्मूला अप्लाई करना है, डेल एन जी आ गया अपना वन बाय टू, ठीक है सर। आर की वैल्यू अब देखना, यहां बच्चा गड्ढे में गिरा और गई भैंस पानी में। आर होता है, ध्यान देना, eight point three one four, eight point three one four joule per kelvin per mole.
और हमारे पास जो डेल यू दिया था वो तो किलो जूल में दिया था, तो सर या तो वैल्यूज हमें किलो जूल में सम करनी पड़ेंगी, एक को किलो जूल में एक को जूल में, ये तो कर नहीं सकते, तो डिवाइड कर दिया आपने थाउजेंड से, तो ये वैल्यू भी हो गई आपकी किस में, किलो जूल पर मोल में, ठीक है, इंटू आर हो गया। अब टी कितना दिया हुआ है, टी कितना दिया है, 298 केल्विन, 298 केल्विन। चलो सर इसको करके देखते हैं, minus seven forty two point seven ये आ गया, प्लस ये कितना आता है, चलो देखते हैं। चलो चलें मितवा, थोड़ा कुछ कैलकुलेशन की बात करें, क्या है अपनी कैलकुलेशन, 8.314 इंटू 298 डिवाइड बाय 2000, ये अरे रे रे 8.314 into 298 is equal to इतना डिवाइड बाय 2000, ये आ गया आपका 1 पॉइंट, कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या, एट पॉइंट थ्री आर हो गया, टी हो गया, ठीक है, डिवाइड बाय 2000, 2000, ये हो गया आपका 1.23, 1.23। तो this would be your, this would be your कितना आ जाएगा, minus seven forty two point seven, minus seven forty two point seven minus one point two three, ये आ गया seven forty one point four seven kilo joule per mole. ये होगा आपका आंसर, ये होगा आपका आंसर। फाइनल आंसर कितना होगा, एंथैल्पी चेंज ये, फाइनल आंसर कितना होगा, एंथैल्पी चेंज ये। चलिए नोट डाउन करिए, अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन नोट डाउन करिए, फिर अपन कहानी को आगे बढ़ाते हैं। चलिए तो इसे अगर नोट डाउन कर लिया तो अपन अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन अपने पास है, देखिएगा, देखिएगा, calculate the number of kilojoule of heat necessary to raise the temperature. Calculate the number of kilojoule of heat, आपको हीट निकालनी है, ठीक है, to raise the temperature of 60 gram of water. Mass of water कितना दिया है आपके पास, 60 gram of mass of aluminium, mass of aluminium कितना दिया है आपको, 60 ग्राम दिया है। इसका टेम्परेचर कहां से कहां बढ़ाना है, 35 डिग्री सेल्सियस। टेम्परेचर T1 कितना है, 35 डिग्री सेल्सियस। टेम्परेचर कहां तक बढ़ाना है, टेम्परेचर 55 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ाना है। और आपको molar heat capacity, molar heat capacity C दी हुई है, कितनी, कितनी दी हुई है, 24 जूल पर मोल पर केल्विन। अब आपकी मोलार हीट कैपेसिटी क्या होती है, एज सुनना जी, बहुत सिंपल है, मैंने क्या बोला, मैंने ऐसा कोई डायमेंशन नहीं है बेटा जो नहीं कराया थ्योरी में। आप देखिएगा, as C molar heat capacity किसके बराबर थी अपना, जो एक मिनट, मोलार हीट कैपेसिटी किसके बराबर थी अपनी, ये किसके बराबर होती थी, heat upon N del T. N del T, N क्या है जहां पे, एन क्या है, where N is number of mole, number of mole. अब हमारे पास नंबर ऑफ मोल नहीं है, तो नंबर ऑफ मोल क्या होता है, given weight upon molecular weight होता है, given weight upon molecular weight होता है, अपॉन मॉलिक्यूलर वेट, एटम है तो atomic weight, given weight upon atomic weight. चलो कितना दिया है गिवन वेट एल्यूमिनियम का, अपने को एन चाहिए ना, गिवन वेट कितना दिया है एल्यूमिनियम का, जल्दी बताइए। गिवन वेट है 60 gram of aluminium, atomic weight कितना होता है एल्यूमिनियम का, 27 होता है, इससे अपना एन आया, चलो 60 बाय 27 करते हैं, करीब 2 पॉइंट समथिंग समथिंग आएगा, 60 डिवाइड बाय 27, ये आ गया 2.22, ये कितना आ गया 2.22, चलो जी 2.22 आ गया। तो अपन ने यहाँ पे सी तो अपने पास ऑलरेडी दिया हुआ था 24, ये क्यू अपने को निकालना था, एन कितना आ गया अपना 2.22 आ गया, into del T, del T, del T क्या होता है, change in temperature, final minus initial temperature, final minus initial, final कितना है अपने पास 55 degree Celsius, 55 degree Celsius minus initial कितना है अपने पास 35 डिग्री सेल्सियस, तो ये कितना हो जाएगा 20 डिग्री सेल्सियस। केल्विन में चेंज इन टेम्परेचर तो सबके लिए सेम होता है, इंटू ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी, तो अपने पास जो हीट आएगी, हीट आएगी वो किस, किस, किसके बराबर आएगी, 24 into two point two two into twenty into twenty. चलो चेक करके देखते हैं, चेक करके देखते हैं, 24 into two point two two into twenty, ये आ गई 1065 जूल, 1065 जूल ये आ गई आपकी जूल में। लेकिन अगर एग्जामिनर किलो जूल में पूछ ले तो क्या हम इसे यही लिख सकते हैं, 1.065 किलो जूल, किलो जूल लिख सकते हैं सर, बिल्कुल लिख सकते हैं सर। NCERT में दोनों आंसर दिए हुए हैं, इसलिए मैंने दोनों टर्म में आंसर आपके सामने रख दिए। आइए, अच्छा क्वेश्चन है, क्या बोला, अगर आपको नीट और जेई निकालना है, आपको स्कूल एग्जाम अच्छे से निकालना है, NCERT के जितनी वैरायटी के क्वेश्चन है, ऑलरेडी मैं ऐसे क्वेश्चन करा चुका हूं, लेकिन वैरायटी कवर करना बहुत ज्यादा जरूरी है, वैरायटी कवर करना बहुत ज्यादा जरूरी है। क्लियर है, क्लियर है बच्चों? चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नोट डाउन करा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, calculate the enthalpy change on freezing of one mole of water. आपके पास वन मोल ऑफ वाटर है, ठीक है, वन मोल ऑफ वाटर है, इसको आप फ्रीज कर रहे हैं, फ्रीज कर रहे हैं, वाटर लिक्विड स्टेट में होगा, सही बात है, वाटर सॉलिड में जाएगा, ये भी अच्छी बात है। अब ऑफ वाटर 10 डिग्री सेल्सियस पे था, पहले कितने पे था बेटा ये ये था 10 डिग्री सेल्सियस पे। अब जब ये फ्रीज हुआ तो बर्फ बना, बर्फ है माइनस दस डिग्री सेल्सियस पे, ठीक है। इस दौरान आपको क्या निकालना है, ये जो रिएक्शन हुई इस दौरान आपको निकालना है कि एंथैल्पी चेंज कितना आ रहा है। तो अब ध्यान देना, डायरेक्ट तो होगा नहीं सिंगल स्टेप में, कौन कौन सी स्टेप इसमें इन्वॉल्व होंगी। सबसे पहले वाटर लिक्विड जो है वो कन्वर्ट होगा वाटर लिक्विड में ही, लेकिन वो होगा जीरो डिग्री सेल्सियस पे। कितने पे होगा? जीरो डिग्री सेल्सियस पे। इसके बाद ये जो वाटर लिक्विड है ये जाएगा वाटर, वाटर सॉलिड में, वाटर सॉलिड में, ठीक है। और ये होगी कहानी कितने पे, ये होगी कहानी अपनी, ये भी होगी जीरो डिग्री सेल्सियस पे, ये भी होगी जीरो डिग्री सेल्सियस पे। उसके बाद ही आपका वाटर सॉलिड कन्वर्ट होगा, वाटर सॉलिड कन्वर्ट होगा किसमें, minus ten degree Celsius water solid या आइस में। ये तीन स्टेप, ये पहली स्टेप है, ये पहली स्टेप है, ये दूसरी स्टेप है, और ये कौन सी स्टेप है, ये तीसरी स्टेप है। अब अपने पास दिया क्या क्या है, आपको दिया है एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन, सीपी दिया है वाटर लिक्विड स्टेट में, सीपी दिया है वाटर का सॉलिड स्टेट में। अब अगर मैं आपसे कहूं, यहां साइड में लिखूं कि भैया अगर आपका जब सॉलिड, मान लीजिए कोई भी सॉलिड है वो लिक्विड में कन्वर्ट होता है, लिक्विड में कन्वर्ट, कोई भी सॉलिड अपना लिक्विड में कन्वर्ट होता है तो उसे हम कहते हैं एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन, उसे हम कहते हैं एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन, सॉलिड का सीधे लिक्विड में कन्वर्ट होना। अब अपने पास यहाँ एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन दिया हुआ है, लेकिन आप देख पा रहे हैं यहाँ वाटर लिक्विड किस में कन्वर्ट हो रहा है, किस में कन्वर्ट हो रहा है, वाटर सॉलिड में कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है, वाटर लिक्विड सॉलिड में कन्वर्ट हो, सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट नहीं हो रहा। अगर enthalpy of fusion, enthalpy of fusion आपके पास 6.03 है, मतलब सॉलिड का लिक्विड में कन्वर्ट होने के लिए, तो लिक्विड का सॉलिड में कन्वर्ट होने के लिए इसे मैं कह सकता हूं माइनस six point zero three, six point zero three, लेकिन ये किसमें है देखना, भूलना मत, किलो जूल पर मोल में, किलो जूल पर मोल में, पर मोल में एट जीरो डिग्री सेल्सियस, दोनों जीरो डिग्री सेल्सियस पे, ठीक है सर। साइन मैंने बदल दिया, अब किलो जूल में है तो इसे जूल में कन्वर्ट करने के लिए minus six point zero three into thousand कर दूं, थाउजेंड कर दूं तो ये कितना आ जाएगा, minus six zero three zero joule per mole आ जाएगा। चलो ये आ गया मेरा six zero three zero joule per mole, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं। अब अगर कोई दिक्कत नहीं तो सर डेल एच वन हमको कैसे पता? अब क्या बोल रहा है, H two O liquid, H two O liquid में कन्वर्ट हो रहा है जीरो डिग्री सेल्सियस पर, आपके पास सीपी दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है आपके पास, सीपी दिया हुआ है, तो डेल एच मैं निकाल सकता हूं इससे एन सीपी डेल टी के बराबर, एन सीपी डेल टी के बराबर, एन कितना दिया है, वन दिया हुआ है, सीपी कितना दिया है, seventy five point, seventy five point three दिया हुआ है, del T, change in temperature, change in temperature T final minus T initial, final कितना है जीरो माइनस इनिशियल कितना है टेन, तो ये कितना आ गया seven T five into three into minus ten, तो ये कितना आ गया सेवन फिफ्टी थ्री, कितना आ गया सेवन फिफ्टी थ्री। कितना इसको मैं लिख सकता हूं, लेकिन ये किस में आएगा, माइनस, माइनस में आएगा, किस में आएगा, माइनस में आएगा, ठीक है सर, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं। ये क्या हो गया आपका जूल पर मोल पर केल्विन, जूल पर मोल पर केल्विन, ठीक है सर। अब बात करें अपन किसका, डेल एच थ्री का, डेल एच थ्री का। अब ये वाटर सॉलिड में कन्वर्ट होगा, सॉलिड में कन्वर्ट होगा तो भैया ये भी अपन निकाल सकते हैं, किससे, सीपी दिया है तो एनसीपी डेल टी से निकाल सकते हैं, एनसीपी डेल टी से निकाल सकते हैं। एन कितना दिया है, वन दिया हुआ है, वन दिया है, सीपी कितना दिया है, थर्टी फाइव, सिक्स पॉइंट एट दिया हुआ है, थर्टी सिक्स पॉइंट एट दिया हुआ है और del T, del T temperature final minus temperature initial, temperature final minus initial, ठीक है सर। 36.8 फाइनल कितना दिया है, फाइनल है अपना, फाइनल है अपना माइनस टेन, इनिशियल कितना है जीरो, तो ये कितना हो गया minus three sixty eight joule per kelvin, three sixty eight ये जूल पर मोल होगा, ठीक है। चलो ये कहानी आ गई, ये कहानी आ गई, जूल पर मोल, जूल पर मोल। अब ये जब अपने पास आ चुका है, अब ये जब अपने पास हीट आ चुकी है, तो हमारा हेस लॉ क्या कहता था, हेस लॉ क्या कहता था, हेस लॉ हमारा कहता था कि अगर कोई रिएक्शन सिंगल स्टेप में हो रही है या मल्टीपल स्टेप में हो रही है तो उस दौरान लगने वाली एंथैल्पी चेंज कैसा होता है, सेम होता है। मान लीजिए मुझे, मैं भोपाल में हूँ, मुझे भोपाल से गोवा जाना है, तो या तो मैं भोपाल से गोवा डायरेक्ट फ्लाइट पकड़ लूँ, या मैं भोपाल से पहले जाऊँ कहाँ पे इंदौर, इंदौर से जाऊँ मुंबई, मुंबई से गोवा मैं जाऊँ, ठीक है। ये तीन स्टेप। तो डायरेक्ट अगर पहली स्टेप से मैं गया भोपाल से गोवा, तो लगने वाला है एंथैल्पी चेंज। गोवा में सबके बहुत मजे होते हैं यार, गोवा वाले बीच पे, समझ रहे हो ना, मजे होते हैं जिंदगी में लोगों के, मजे करना आप लोग भी, ठीक है। लेकिन पहले पढ़ लो, पढ़ लिख लो, बन जाओ हीरो, नहीं तो कहलाओगे जीरो। या तो मैं भोपाल से गोवा डायरेक्ट जाऊं, उस दौरान लगने वाली एंथैल्पी, या मैं भोपाल से इंदौर, इंदौर से मुंबई, मुंबई से गोवा जाऊं, ठीक है, इस दौरान लगने वाली एंथैल्पी दोनों सेम होंगी। मतलब हेस लॉ क्या कहता है कि रिएक्शन अगर सिंगल स्टेप में हो रही है या मल्टीपल स्टेप में हो रही है, मल्टीपल स्टेप में हो रही है तो लगने वाली एंथैल्पी सेम होती है, एंथैल्पी सेम होती है। मतलब minus seven fifty three plus six zero plus plus minus six zero three zero, तो ये भी हो गया माइनस में minus three sixty eight, enthalpy change same होगा। चलो सम कर देते हैं, यही आंसर होगा अपना। करके देखें जरा, माइनस सेवन फिफ्टी थ्री पक्का ना जी, minus seven fifty three yes, minus six zero three zero minus three sixty eight, ये आ गया seven one minus seven one five one kilo, seven one five one joule per mole. This would be your answer. जल्दी आइए। इस तरीके से आप डेल एच निकाल सकते हैं आपके वाटर के वाटर, वाटर लिक्विड के वाटर सॉलिड में कन्वर्ट होने के लिए। इस तरीके से आप डेल एच निकाल सकते हैं। बहुत सिंपल है, लेकिन अगर आप कॉम्प्लिकेटेड करेंगे तो आपसे बनेगा नहीं। मैंने बहुत सिंपलेस्ट तरीके से बताया और एकदम परफेक्ट तरीके से बता दिया। क्लियर है? चलिए जी बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ, बढ़ जाएं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नोट डाउन करा, एक स्क्रीनशॉट मारना है और थोड़ा साइड हो जाता हूं, एक स्क्रीनशॉट बस मारना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, Enthalpy of combustion of carbon to carbon dioxide. आपने एंथैल्पी ऑफ कंबशन मतलब कार्बन को आपने इस जलाया, जलाया वो कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हुआ, कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हुआ, कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हुआ, ठीक है। इस दौरान जो एंथैल्पी चेंज आपको देखने मिल रहा है वो minus three ninety three point five kilo joule per mole देखने मिल रहा है, किलो जूल पर मोल देखने मिल रहा है, ठीक है, पर मोल देखने मिल रहा है। तो पूछ रहा है calculate the heat released upon the formation of 35.2 gram of CO2 from carbon and dioxygen. चलो अगर आप एक मोल के लिए देख रहे हैं, एक मोल, एक मोल के लिए देख रहे हैं तो कितना आ रहा है, इतना आ रहा है। एक मोल में कितने ग्राम होते हैं, एक मोल में कितने होते हैं, कार्बन 12, ऑक्सीजन 16, ऑक्सीजन 16, कितना हुआ 16 16 32 12, 44 ग्राम। 44 ग्राम के लिए एंथैल्पी चेंज कितना है जल्दी बताइए। 44 ग्राम CO2 अगर बन रहा है, 44 ग्राम CO2 के बनने के लिए आपका जो एंथैल्पी है वो एंथैल्पी चेंज कितना आ रहा है, एंथैल्पी चेंज कितना आ रहा है, minus three ninety three point five kilo joule per mole, kilo joule per mole. तो आपके calculate the heat release upon the formation of 35.2 gram के लिए, तो 35.2 ग्राम CO2 के लिए कितना आएगा भैया? यूनिटरी मेथड लगा दी। एक चॉकलेट अगर 10 रुपए में आती है तो आधी चॉकलेट 5 रुपए में आएगी, समझ रहे हो ना, वही वाली यूनिटरी मेथड। तो minus three ninety three point five into दूसरी और तीसरी क्वांटिटी को मल्टीप्लाई करें, thirty five point two, thirty five point two divide by पहली क्वांटिटी से डिवाइड करें तो आंसर कितना आएगा, आंसर कितना आएगा? कैलकुलेटर का यूज कर लेते हैं, नहीं तो भैया कैलकुलेशन करने में ही जिंदगी निकल जाएगी। Three ninety three point five into thirty five, thirty five point two divide by forty four, ये आ गया three one four point eight, minus three one four point eight kilo joule per mole. This would be your answer. जल्दी आइए, अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन, ना डरना है ना घबराना है, बस क्वेश्चन करते चले जाना है। Minus three one four point eight kilo joule per mole. बढ़ जाए अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट है enthalpy of formation of carbon monoxide, carbon dioxide, N2O and N2O4 are blah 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 respectively. Find the enthalpy of reaction for the reaction. आपको एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन निकालना है, ठीक है। तो भैया ये आपके पास कोई रिएक्शन दी हुई है, तो हम एंथैल्पी इस केस में रिएक्शन की कैसे निकालते थे? Summation of enthalpy of formation of product minus summation of enthalpy of formation of reactant, ऐसे ही निकालते थे। यस सर, ऐसे ही निकालते थे। प्रोडक्ट में कौन कौन है? N2O। तो enthalpy of formation of N2O plus 3 times of enthalpy of formation of CO2, ये एक सेगमेंट, माइनस माइनस रिएक्टेंट में कौन है, N2O4 है, तो enthalpy of formation of N2O4 plus 3 times of enthalpy of formation of carbon monoxide. ठीक है सर, अब आपके पास enthalpy of formation of N2O कितना दिया हुआ था, तीसरे नंबर वाला, तीसरे नंबर वाला 81, कितना दिया था 81, यहां आपने लिखा 81 plus enthalpy of formation of CO2 कितना दिया हुआ था, minus three ninety three into three minus, देखते चलना जी, enthalpy of formation of N2O4 कितना दिया है, N2O4 कितना दिया हुआ है, लास्ट वाला 9.7 किलो जूल, 9.7 किलो जूल, चलो यहां मैंने लिख दिया 9.7 plus enthalpy of formation of carbon monoxide कितना दिया हुआ है, माइनस एक सौ दस, तो माइनस एक सौ दस इंटू थ्री, ये आपका हो गया आंसर। ये हो गया 81, 393 इंटू थ्री करते हैं, कितना आ रहा है, 393 into three, one one seven nine, one one seven nine minus nine point seven minus minus क्या हो गया, प्लस प्लस, अ, थ्री थर्टी, थ्री थर्टी। चलो करके देखते हैं, 81 minus one one seven nine minus nine point seven plus three thirty, ये आ गया minus seven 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 point seven kilo joule per mole, kilo joule per mole. आइए, this is question number 12, this is question number 12, enthalpy of reaction, enthalpy of formation of product minus enthalpy of formation of reactant. अच्छा क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, कोई भी इसमें डाउटफुल एग्जिस्टेंस नहीं है इस क्वेश्चन की, सिंपल क्वेश्चन है। लिख लिया, मार लिया स्क्रीनशॉट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। मेरे पास दिया हुआ है, गिवन है N2 plus three H two convert हो रहा है टू एन एच थ्री में, इस दौरान enthalpy of reaction minus ninety two point four kilo joule per mole है। एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन तो पूछ रहा है what is the standard enthalpy of formation of ammonia gas. बेटा मैंने आपको बताया था कि standard enthalpy of formation, standard enthalpy of formation एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन हम हमेशा कितने मोल के लिए देखते हैं? हम हमेशा एक मोल के लिए देखते हैं। कितने के लिए देखते हैं? एक मोल के लिए देखते हैं। अगर दो मोल अमोनिया के लिए, अगर आपको अमोनिया बनानी है, अमोनिया बनानी है तो आप क्या करेंगे, आप क्या करेंगे, आप करेंगे हाफ एन टू, इसे लिखा एक mole product side, half N two gas, जिसे बनाना है उसे राइट हैंड साइड लिख दिया, plus three by two H two gas, जिससे बनाएंगे वो एलिमेंट मोस्ट स्टेबल स्टेट में होने चाहिए। चलो, अगर दो मोल के लिए माइनस नाइनटी टू पॉइंट फोर है तो एक मोल के लिए कितनी होगी? देखो दो मोल के लिए एंथैल्पी चेंज अगर माइनस नाइनटी टू पॉइंट फोर है तो एक मोल के लिए कितना होगा, समझ रहे हैं? तो एक मोल के लिए कितना होगा? अगर दो मोल के लिए कितना है माइनस नाइनटी टू पॉइंट फोर है तो एक मोल के लिए कितना आएगा, एक मोल के लिए कितना आएगा, minus ninety two point four into one divide by two कर दो, minus ninety two point four divide by two कितना आ रहा है answer, ninety two point four divide by two, ये आ गया फोर्टी सिक्स पॉइंट टू। तो answer should be forty six point two kilo joule per mole, kilo joule per mole, ये होगा आपका आंसर, ये होगा आपका enthalpy of formation of ammonia. यही जो रिएक्शन एक मोल जब हम बनाते हैं तो उसे हम कहते हैं एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन। अपने को निकालना था, कितना आ गया minus forty six point two kilo joule per mole, minus forty six point two kilo joule per mole. Clear है? बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ, बढ़ जाएं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है मेरा, calculate the standard enthalpy of formation of CH3OH। आपको enthalpy of formation from the following data, आपके पास डेटा दिया हुआ है, आपको क्या बनाना है, enthalpy of formation of methyl alcohol. आपको मिथाइल अल्कोहल का फॉर्मेशन करना है एक मोल का, ठीक है, जिसका फॉर्मेशन करना है उसको राइट हैंड साइड लिखे, किससे बनेगा, carbon graphite, most stable state of aggregation, plus two H two gas, two H two gas plus half O two gas. मुझे ये रिएक्शन चाहिए, मुझे ये चाहिए, ये मेरा एम है, ये मेरा क्या है, एम है, ये मुझे एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन चाहिए, ये मेरा क्या है, ये मेरा एम है। हंसता हुआ नूरानी चेहरा, काली जुल्फे रंग सुनहरा, तेरी जवानी तौबा तौबा रे दिलरुबा है दिलरुबा। चल रे बेटा, अच्छा तेरे को अपने को निकालना है, चलो थोड़ा टाइम पास बहुत हुआ। अब अपने को कैलकुलेट करना है standard enthalpy of formation of methyl alcohol. अपने पास ये डेटा दिया हुआ है, अब हमें अपने चॉइस को देखते हैं, अपने टारगेट को फुलफिल करते हैं। ऐसा क्वेश्चन एक बार अपन कर चुके हैं। हमें मिथाइल अल्कोहल चाहिए, राइट हैंड साइड, तो इस इक्वेशन को उल्टी करो, उल्टी करो, उल्टी मत कर देना वहां घर में बैठे बैठे। CO2 gas Plus two H two O liquid, two H two O liquid किसमें कन्वर्ट हुआ, किसमें कन्वर्ट हुआ, C H three O H liquid, C H three O H liquid में, plus plus three by two O two gas में, three by two O two gas में कन्वर्ट हुआ। इसके लिए एंथैल्पी चेंज कितना आ रहा है, प्लस माइनस सेवन ट्वेंटी सिक्स था, तो रिएक्शन उल्टी हुई तो plus seven twenty six, plus seven twenty six kilo joule per mole. अब मुझे carbon graphite left hand side ही चाहिए, तो मैंने एक मोल चाहिए, एक मोल है, लिख दे रहा हूं ऐसा कैसा, carbon graphite plus O two gas, O two gas किस में कन्वर्ट हो रहा है, सी ओ टू गैस में, सी ओ टू गैस में। चलो भैया ये कितना दिया, minus three ninety three, minus three ninety three. चलो कोई दिक्कत नहीं। अब मुझे हाइड्रोजन चाहिए किधर, इधर ही साइड चाहिए, लेकिन मुझे दो चाहिए, तो मैंने यहाँ दो से मल्टीप्लाई करा, सारी रिएक्शन में दो से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ। दो एच टू गैस मुझे चाहिए ही चाहिए, सब में दो से मल्टीप्लाई करा, टू बाय टू, तो ये ओ टू गैस हो गया, ओ टू गैस हो गया, मुझे चाहिए ही चाहिए। इसके अलावा, इसके अलावा और कुछ नहीं। ये किस में कन्वर्ट हो रहा है, एच टू ओ लिक्विड में, तो मुझे एच टू ओ लिक्विड चाहिए, टू, यहाँ भी टू से मल्टीप्लाई करा तो यहाँ भी टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा, minus two eighty six into two eighty six into two, आ गई रिएक्शन। जो काम की चीज है उसे रखो, बाकी सबको काटो। बाकी सबको किस किस को काटना है, कौन नहीं चाहिए अपने को, कार्बन सी ओ टू नहीं चाहिए, सी ओ टू को काट दिया, कट गया, सब कटेगा ही कटेगा, अपन ने करा है अच्छे से। अपने को कार्बन ग्रेफाइट चाहिए, अपने को क्या चाहिए, और अपने को क्या चाहिए भैया, अपने को ऑक्सीजन भी चाहिए आधा मोल, और एच टू ओ नहीं चाहिए, दो एच टू ओ से दो एच टू ओ काटे, दो एच टू ओ से दो एच टू ओ काटे। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, दो ऑक्सीजन है, दो ऑक्सीजन है, थ्री बाय टू से कटा तो इधर कितना बचा, हाफ ओ टू बच गया, हाफ ओ टू बच गया। अब अपनी फाइनल रिएक्शन क्या आने वाली है कि भैया कार्बन ग्रेफाइट आ गई, plus two H two gas आ गया, प्लस हाफ ओ टू गैस आ गया, किसमें कन्वर्ट हो रहा है, C H three O H में कन्वर्ट हो रहा है, आ गया। अब अपने पास फाइनल इक्वेशन को सम कर दें, सेवन ट्वेंटी सिक्स आ गया, माइनस थ्री नाइनटी थ्री आ गया, आ गया। अब अपने पास क्या है, two eighty six into two eighty six into two, five seventy two, minus five seventy two आ गया, आ गया मैं। चलो अब करके देखते हैं कितना आ रहा है, seven twenty six minus three ninety three minus five seventy two, ये आ गया minus two thirty nine, minus two thirty nine. ये मेरा केस में होगा आंसर किलो जूल पर मोल में, किलो जूल पर मोल में ये मेरा होगा आंसर। प्लीज इसे नोट डाउन कर लीजिए, calculator standard enthalpy of formation of methyl alcohol, ये आपका आंसर होगा। ये क्या होगा आपका आंसर हो गया। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत बच्चों?
चलिए नोट डाउन करो, फिर आगे बढ़ते हैं, कहानी को आगे बढ़ाते हैं। चलिए जी, ये हो गया अपना क्वेश्चन 14। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, calculate the enthalpy change for the process. आपका CCl4 convert हो रहा है 4C plus 4 क्लोरीन में, एंड कैलकुलेट, पहले तो आपको क्या चेंज करना है इस रिएक्शन के लिए, एंथैल्पी चेंज पता करना है। दूसरा आपको क्या पता करना है, calculate bond energy of CCl bond in CCl4। आपको बॉन्ड एनर्जी या एवरेज बॉन्ड एनर्जी पता करनी है CCl bond की। आपके पास क्या क्या दिया है, क्या क्या दिया है, चलो जो दिया है उसको अपन देखते हैं। गिवन क्या क्या है, गिवन क्या क्या है, गिवन है अपने पास enthalpy of vaporization of CCl4। Enthalpy of vaporization क्या होती है, CCl4 आपका किसमें होगा, लिक्विड में होगा, उसको आपको CCl4 गैस में कन्वर्ट करना है। ये कितना दिया हुआ है आपके पास, 30.5, कितना दिया हुआ है, 30.5, 30.5 किलो जूल पर मोल, ठीक है। Enthalpy of formation of CCl4, CCl4 आपको बनाना है, CCl4 आपको बनाना है, CCl4 आपको बनाना है, ठीक है, CCl4 आपको बनाना है। किससे बनेगा, किससे बनेगा, कार्बन ग्रेफाइट से, कार्बन ग्रेफाइट से plus two C L two, two C L two gas से। चलो जी, ये अपने को कितना दिया है, minus one thirty five point five, minus one thirty five point five, one thirty five point five kilo joule per mole, ठीक है। अब आपके पास दिया है एंथैल्पी ऑफ ए, मतलब है enthalpy of atomization of carbon, मतलब सर आपके पास कार्बन किसमें रहा होगा, सॉलिड में रहा होगा, उसको किसमें कन्वर्ट करना है, कार्बन गैसियस में कन्वर्ट करना है, या कार्बन ग्रेफाइट रहा होगा उसे गैसियस में कन्वर्ट करना है। एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन 715 दिया हुआ है, 715 किलो जूल पर मोल। और where del H enthalpy of atomization, और क्या दिया, enthalpy of atomization of chlorine आपको दिया हुआ है, enthalpy of atomization of chlorine आपको दिया हुआ है, क्लोरीन गैस होगा उसको two C L, two C L में कन्वर्ट करना है, गैसियस आइटम में टू सी एल में कन्वर्ट करना है। ये कितना दिया हुआ है, 242 kilo joule per mole, 242 kilo joule per mole. अब आपके पास एम क्या है, ये आपका एम है, ये आपका एम है, ये आपका क्या है, एम है। इस एम के अकॉर्डिंग, इस एम के अकॉर्डिंग CCl4 आपको क्या चाहिए, गैसियस चाहिए। CCl4 क्या चाहिए आपको, गैसियस चाहिए। मतलब पहली वाली रिएक्शन को उल्टा करना पड़ेगा। पहली वाली रिएक्शन को आपने उल्टा करा, अब अपन अचीव कर रहे हैं, एम को अचीव करने की कोशिश कर रहे हैं, एम को अचीव करने की कोशिश कर रहे हैं। आपने पहली वाली रिएक्शन को उल्टा करा, जब आपने उल्टा करा तो भैया आपका CCl4 गैसियस इधर आ गया और इधर चला गया CCl4 liquid, CCl4 liquid. इस दौरान एंथैल्पी चेंज माइनस थर्टी पॉइंट फाइव हो गया, माइनस थर्टी पॉइंट फाइव हो गया, ठीक है सर। अब दूसरा क्या है, अपने को क्या चाहिए, कार्बन गैसियस उधर चाहिए, कार्बन गैसियस में चाहिए अपने को, ठीक है, कार्बन गैसियस चाहिए अपने को, कार्बन ग्रेफाइट वाले से कोई मतलब नहीं है, कार्बन ग्रेफाइट वाले से अपने को कोई भी मतलब नहीं है। चलो तो भैया अपन ने कार्बन ग्रेफाइट को ऐसे ही रखा। इसके अलावा अपने को क्लोरीन Cl2 से कोई मतलब नहीं है, तो अपन ने क्लोरीन को भी ऐसा का ऐसा ही रख दिया।
अपन ने इसको भी ऐसा का ऐसे ही रख दिया, कार्बन ग्रेफाइट से अपने को कोई मतलब नहीं है, two C L two gas से अपने को कोई मतलब नहीं है, और C C L four liquid अपन ने लिक्विड, लेकिन अगर लिक्विड उधर ले जाऊंगा तो मुझे इस रिएक्शन को उल्टा करते हैं, ज़्यादा सही रहेगा, इस रिएक्शन को उल्टा कर देते हैं। चलिए ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, इस रिएक्शन को उल्टा कर देते हैं तो C C L four liquid, C C L four liquid से ये कट जाएगा, अपना कार्बन ग्रेफाइट हो गया, कार्बन ग्रेफाइट हो गया, plus two C L two gas हो गया, two C L two gas हो गया, ठीक है। उल्टा करा अपन ने तो ये कितना हो गया, plus one thirty five point five, one thirty five point five, ठीक है। चलो अब अपने को कार्बन गैशियस उधर ही चाहिए, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं, कार्बन सॉलिड या मैं इसे बोल सकता हूँ कार्बन ग्रेफाइट के फॉर्म में रहेगा, ग्रेफाइट से गैशियस बना, ठीक है। तो कार्बन ग्रेफाइट किस में कन्वर्ट हो रहा है, कार्बन गैशियस में कन्वर्ट हो रहा है, गैशियस में कन्वर्ट हो रहा है। आ, ये कितना दिया है, 715 एज इट इज लिख दे रहे हैं 715, ठीक है। लेकिन सर हमें और चाहिए, 4 क्लोरीन चाहिए और हमारे पास 2 हैं, तो यहाँ 2 से मल्टीप्लाई करा, two C L two, two C L two gas किस में कन्वर्ट हो रहा है, टू किस में कन्वर्ट हो रहा है, फोर सी एल में कन्वर्ट हो रहा है, और 2 और तो ये हो गया अपना टू फोर्टी टू इंटू टू। ये अपनी कहानी हुई, ये अपनी कहानी हुई, ठीक है। और कोई दिक्कत, और कोई दिक्कत नहीं सर इसमें, और कोई दिक्कत नहीं। अब चलो अपन फाइनल अपन आंसर निकालने की कोशिश करते हैं। अपने को क्या चाहिए था, सी सी एल फोर गैसियस चाहिए था, अपने पास C C L four gaseous आ गया। किसमें कन्वर्ट करना है अपने को, फोर सी, एक कार्बन गैस में, कार्बन गैस में और four C L, four C L में कन्वर्ट करना, ये अपने को करना था, फोर सी एल गैस में कन्वर्ट करना था, ठीक है, कार्बन गैस में और फोर सी एल में कन्वर्ट करना था। इसके अलावा सी सी एल फोर लिक्विड से सी सी एल फोर लिक्विड कर गया, कार्बन ग्रेफाइट से कार्बन, और टू सी एल टू से टू सी एल टू कट गया। चलो इसको सम करके देखते हैं, सम करके देखते हैं। अपने पास है minus thirty point five plus one thirty five point five plus seven hundred fifteen plus four eighty four. चलो देखो कितना आ रहा है, चलो देखो कितना आ रहा है, minus thirty point five plus one thirty five point five plus seven hundred fifteen plus four eighty four, ये आ रहा है थर्टीन हंड्रेड जीरो फोर, ये आ गया थर्टीन हंड्रेड जीरो फोर। तो इस रिएक्शन की जो एंथैल्पी है हमने निकाल दी थर्टीन हंड्रेड जीरो फोर, कितनी निकाल दी, thirteen hundred zero four, thirteen hundred zero four. चलो ये अपना आंसर हो गया thirteen hundred zero four kilo joule per mole, kilo joule per mole, ये अपना पहला आंसर हुआ किलो जूल पर मोल। ये अपना कौन सा आंसर आया, ये पहला आंसर आया। दूसरा क्या पूछ रहा है, दूसरा क्या पूछ रहा है, bond energy of CCl bond. CCl four ऐसा होता है, सी सी एल फोर कुछ ऐसा होता है, ठीक है। अब अपने को अगर बॉन्ड एनर्जी निकालना है, बॉन्ड एनर्जी निकालना है सी सी एल बॉन्ड की बॉन्ड एनर्जी अपने को निकालना है, तो एक सी सी एल फोर में, एक सी सी एल फोर में कितने बॉन्ड है, फोर सी एल बॉन्ड है, फोर सी सी एल बॉन्ड है। तो मैं thirteen hundred zero four divide by four कर दूंगा, डिवाइड बाय फोर कर दूंगा, तो मुझे बॉन्ड एनर्जी मिल जाएगी। बॉन्ड एनर्जी कौन से बॉन्ड की, सी सी एल बॉन्ड की बॉन्ड एनर्जी मिल जाएगी। चलो करके देखते हैं, ठीक है। डिवाइड बाय फोर ये आ गया, अरे one three zero four divide by four, three twenty six, three twenty six Joule kilo joule per mole, kilo joule per mole, ये आपका आंसर आ गया, किलो जूल पर मोल ये आपका आंसर आ गया। प्लीज नोट डाउन करें इसे, ये दूसरा आंसर है, ये आपका कौन सा आंसर है, ये दूसरा आंसर है। जल्दी आइए, इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 15 भी अपन ने खत्म करा। सिंपल क्वेश्चन है, कोई भी इसके पीछे रॉकेट साइंस नहीं है, कोई भी इसमें रॉकेट साइंस नहीं है, सिंपल क्वेश्चन है। जल्दी आइए, स्क्रीनशॉट मार लीजिए, स्क्रीनशॉट पहले ले लीजिए, स्क्रीनशॉट पहले ले लीजिए, फिर बाद में अपन क्वेश्चन देखते हैं। स्क्रीनशॉट अगर ले लिया तो देखें अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाएं, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाएं बच्चों, बढ़ जाएं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, ये क्वेश्चन 15 था, ये 16। फॉर एन आइसोलेटेड सिस्टम, आपका आइसोलेटेड सिस्टम है, इसके लिए अगर इंटरनल एनर्जी जीरो है, इंटरनल एनर्जी जीरो है तो what will be del S. अगर कोई सिस्टम के लिए इंटरनल एनर्जी जीरो है, मतलब सर ना तो आपका there is no heat exchange, तो आपका there is no heat exchange, no heat exchange, no heat exchange, ठीक है, नो हीट एक्सचेंज, तो इसके लिए डेल एस क्या होगा? लेकिन सर कोई हीट एक्सचेंज नहीं होगी, लेकिन अगर रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है तो इसके लिए डेल एस किससे ज़्यादा होगा? हमेशा डेल एस जीरो से ज़्यादा होगा। अगर आइसोलेटेड सिस्टम है इसके लिए डेल यू जीरो है, लेकिन डेल एस कभी जीरो नहीं होगा, डेल एस हमेशा जीरो से ज़्यादा होगा। सिंपल सा क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है। आइए, इसके लिए हमेशा डेल एस जीरो से ज़्यादा होगा। क्लियर है? चेंज इन एंट्रोपी जीरो से ज़्यादा होगा, चेंज इन एंट्रोपी किससे ज़्यादा होगा? जीरो से ज़्यादा होगा फॉर एन आइसोलेटेड सिस्टम। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट बात करते हैं अपन, नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन के बारे में। आपके पास है for a reaction at 298 kelvin 2A plus B convert हो रहा है सी में, डेल एच कितना दिया है आपको, इतना दिया है, डेल एस कितना दिया है, इतना दिया है आपको। What will be the temperature, will the reaction become spontaneous considering del H and del S to be the constant over the temperature range? चलो देखते हैं, अपने पास आ, कोई रिएक्शन है, हो रही है, तो what will be the temperature, will the reaction become spontaneous considering del H and del S to be constant over the temperature range. चलो जी, अपने को डेल एच दिया है, डेल एस दिया है, तो अपन निकालते हैं del G is equal to del H minus T del S. Del G is equal to del H minus T del S. अगर मैंने इसे जीरो माना, डेल जी को जीरो माना मैंने, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, डेल एच किसके बराबर आ जाएगा, टी डेल एस के बराबर आ जाएगा, टी डेल एस के बराबर आ जाएगा। अब मुझे what will be the temperature, temperature पता करना है तो मैं del H by del S कर सकता हूँ, del H by del S कर सकता हूँ, यस सर मैं कर सकता हूँ। डेल एच कितना दिया है मेरे पास, फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड दिया है, अपॉन डेल एस कितना दिया है मेरे पास, जीरो पॉइंट टू दिया है, जीरो पॉइंट टू दिया है, ये मेरा आया टेम्परेचर 400 बाय 0.2, तो 400 बाय 0.2 करीब 2000 आएगा, यहाँ पे जीरो इधर हटाए तो टेम्परेचर आ गया मेरा 2000 केल्विन, 2000 केल्विन।
टेम्परेचर क्या आ गया मेरा, 2000 केल्विन आ गया। तो at what temperature will the reaction become spontaneous, 2000 kelvin temperature पे, considering del H and del S to be the constant over the temperature range. तो आंसर क्या हो गया, टेम्परेचर टू हंड्रेड, uh, 2000 केल्विन, केल्विन, ठीक है, टेम्परेचर 2000 केल्विन या अबव, इस पे रिएक्शन कैसी होगी, स्पॉन्टेनियस होगी। सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। और इस पे, इस टेम्परेचर पे सिस्टम किस पे आ जाएगा, इक्विलिब्रियम पे आ जाएगा। किस में आ जाएगा, इक्विलिब्रियम पे आ जाएगा। इसीलिए अपन ने डेल जी को कितना मान लिया, जीरो मान लिया। इस टेम्परेचर पे, अ, सिस्टम किस पे आ जाएगा, इक्विलिब्रियम पे आ जाएगा। सिंपल क्वेश्चन है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है इसके पीछे। सिंपल क्वेश्चन है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है इसके पीछे। बढ़े आगे बेटा, बढ़ जाएं आगे, अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करें, अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करें। चलिए जी देखते हैं। For a reaction two C L convert हो रहा है सी एल टू में, ठीक है, किसका फॉर्मेशन हो रहा है, बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है, बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है, बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। अगर बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है तो what are the signs of del H and del S. Bond के फॉर्मेशन के दौरान फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा और हीट निकलेगी, तो डेल एच कैसा होगा, डेल एच कैसा होगा, निगेटिव होगा। बॉन्ड का बनना एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है। कैसी रिएक्शन होती है, बॉन्ड का बनना एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है। लेकिन आप इधर देख सकते हैं दो क्लोरीन गैसियस Cl2 gas में कन्वर्ट हो रहे हैं, दो मोल एक मोल में कन्वर्ट हो रहा, बॉन्ड बन रहा है, डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस या डिग्री ऑफ रैंडमनेस कम हो रही है। क्या हो रही है, डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस या डिग्री ऑफ रैंडमनेस कम हो रही है। तो इस केस में जो एंट्रोपी आएगी वो कैसी आएगी, निगेटिव आएगी। कैसी आएगी, निगेटिव आएगी। अगर बॉन्ड टूटते हैं, बॉन्ड टूटते हैं भैया, बॉन्ड टूटते तो डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस और रैंडमनेस बढ़ती, लेकिन बॉन्ड बन रहा है तो डिग्री ऑफ डिसऑर्डरनेस या रैंडमनेस भी क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। तो डेल एस कैसा आएगा, निगेटिव आएगा। डेल एस कैसा आएगा, निगेटिव आएगा। चलिए डेल एस कैसा आएगा, निगेटिव आएगा, ठीक है, नोट डाउन कर लिया। चलो नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। For the reaction two A gaseous B gaseous convert हो रहा है टू डी में, गैसियस में, डेल यू आपको दिया हुआ है, डेल एस आपको दिया है, calculate del G, del G for the reaction and predict whether the reaction में स्पॉन्टेनियस। अगर मुझे डेल जी निकालना है तो मेरा फॉर्मूला होता है del G is equal to del H minus T del S, ठीक है। लेकिन सर मेरे पास अभी ना तो क्या दिया हुआ है, मेरे पास डेल एच दिया ही हुआ नहीं है, डेल एच नहीं दिया हुआ है, डेल एच नहीं दिया है, तो सर हम कौन सा फॉर्मूला लगा सकते हैं, हे यू plus del N G R T, ये मैं फॉर्मूला लगा सकता हूं, ठीक है। चलो अगर ये मैं लगा सकता हूं तो सर डेल एच मेरे पास डेल यू कितना दिया हुआ है, डेल यू कितना दिया minus ten point five kilo joule per mole. Del N G कितना आया सर, दो गैशियस माइनस तीन माइनस वन आ गया सर, टू माइनस थ्री ये कितना आ गया सर, माइनस वन आ गया सर। आर कितना दिया हुआ है सर, आर मेरे पास 8.314 नहीं दिया तो मैं मान लेता हूँ 314 जूल पर केल्विन पर मोल होता है तो ऊपर हजार से डिवाइड कर दिया सर। और अगर मैं टेम्परेचर की बात करूं, किसकी बात करूं, टेम्परेचर की बात करूं, ठीक है, और टेम्परेचर ना दिया हो तो मैं क्या मान लेता हूं, 298 केल्विन मान के सॉल्व कर लेता हूं। चलो अब मेरे पास डेल एच मुझे निकालना है, ये आ गया माइनस टेन पॉइंट फाइव, ठीक है। चलो इसको सॉल्व करते हैं, कितना आ रहा है देखते हैं, कैलकुलेटर का यूज कर लेते हैं अपन। चलिए जी, अपने पास लिखा हुआ है कितना, माइनस वन, ओहो एक minute, one into eight point three one four into two ninety eight two four double seven point five seven two divide by one thousand, ये आ गया two point four seven seven minus two point four seven seven. अब इन दोनों को सम कर दो, सम कर दो, ten point five plus two point four seven seven, ये आ गया twelve point nine seven seven, twelve point nine seven seven, ये आ गया आपका डेल एच। क्या आ गया आपका डेल एच आ गया। अब आपको डेल एच निकल गया, ठीक है। अब आपको निकालना है डेल जी, क्या निकालना है, डेल जी। तो del G is equal to क्या होता है, डेल एच कितना आ गया, minus twelve point nine seven seven minus T two ninety eight, two ninety eight, ठीक है। और एस, एस कितना दिया हुआ है, minus forty four, minus forty four point one, मतलब इधर मैं कर दूं फोर्टी फोर पॉइंट वन। तो देखिए, देखिए कितना आता है ये, two ninety eight into two ninety eight into forty four point one, ये आ गया one three one three one four one minus twelve point nine seven seven plus one three one four one point eight. चलिए, लेकिन यहाँ एक चीज ध्यान देना कि आपने एंट्रोपी जो है आपकी जूल पर केल्विन में दी हुई है, किसमें दी हुई है, जूल पर केल्विन में दी हुई है, और यहाँ पे ये किलो जूल में है। मतलब सर इसको किलो जूल में कन्वर्ट करने के लिए यहाँ हजार से डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। तो अपने पास जो गिब्स फ्री एनर्जी आई, देखिए जी, ये हो गया minus one two point nine seven seven plus ये कितना हो जाएगा, हजार से डिवाइड करा अपन ने तो ये thirteen point one four one eight हो जाएगा, ठीक है। अब अपन कर देते हैं, अब अपन कर देते हैं, कितना आ रहा है thirteen point one four one eight आप लोग, और twelve point nine seven seven, ये आ गया zero point one six, zero point one six four eight. चलो जी, मैंने तो बहुत ज़्यादा डिजिट तक वैल्यू निकाल ली, लेकिन आपको क्या समझ आया, आपको ये समझ आया कि डेल जी कैसा आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है।
डेल जी कैसा आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है। आपने del G naught, del G naught या ये सब हर जगह डेल जी नॉट लगा दो, डेल जी नॉट, ठीक है। आपने देख लिया कैसा आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है। अगर डेल जी नॉट पॉजिटिव आ रहा है तो आपको क्या समझ आता है, आपको क्या समझ आता है कि रिएक्शन कैसी है, नॉन स्पॉन्टेनियस, क्योंकि del G, this reaction, this is non spontaneous, this is non spontaneous, non spont non spontaneous reaction, non spontaneous reaction, because because del G कैसा है, del G is equal to positive. और हमेशा रिएक्शन स्पॉन्टेनियस कब होती है, when del G is negative, when del G is equal to negative, तब रिएक्शन कैसी होती है, स्पॉन्टेनियस होती है। कैसी होती है, स्पॉन्टेनियस होती है। लेकिन ऐसी कंडीशन आई नहीं तो अपना अगर डेल जी पॉजिटिव आया तो रिएक्शन कैसी होगी, नॉन स्पॉन्टेनियस होगी। यहाँ पे ये चीज बहुत अच्छी ध्यान देने लायक है। डेल यू किलो जूल में दिया था, डेल एस जूल में दिया है, इसीलिए मैंने यहाँ हज़ार से डिवाइड करा, या ऊपर भी आप कर सकते हैं, मेरे को नीचे वाली स्टेप में याद आया, मैंने नीचे वाली स्टेप में करा। क्लियर है, ये कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। दूसरी चीज़, यहाँ स्टैंडर्ड कंडीशन की बात हो रही थी, इसलिए मैंने टेम्परेचर 298 केल्विन लिया, ये भी मत भूलना। ये छोटे छोटी चीज़ें हैं, लेकिन ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। वेरी इंपॉर्टेंट मार्क करना for NEET and JEE also, for NEET and JEE also, for NEET and JEE also. तो this is the concept, this is the concept, ठीक है। तो बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन की तरफ। पहले इसका स्क्रीनशॉट मार लीजिए आप लोग, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लिया आप लोगों ने, तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The equilibrium constant of a reaction is 10, के आपको दिया हुआ है 10, ठीक है। What will be the value of del G naught, ठीक है। आपको आर दिया हुआ है 8.314, ठीक है, जूल पर केल्विन पर मोल, और टेम्परेचर दिया है 300 केल्विन, 300 केल्विन, ठीक है। तो हमारे पास डेल जी का फॉर्मूला होता है डेल जी नॉट का minus two point three zero three R T log to the base 10 log K, minus two point three zero three into R दिया है eight point three one four into temperature दिया है 300, और ये आ गया लॉग 10, लॉग 10, लॉग 10 की वैल्यू कितनी होती है, 1 होती है, तो two point three zero three into eight point three one four into three hundred into three hundred, ये आएगा आपका डेल जी, ये आएगा आपका डेल जी। चलो चेक कर लेते हैं डेल जी कितना आ रहा है, कितना आ रहा है। तो भैया आपका two point three zero three into eight point three one four into three hundred, ये आ रहा है five seven double four, five seven minus five seven double four point one four, ये आ गया आपका del G naught, standard del G naught. चलिए आइए जी, जल्दी आइए। सिंपल क्वेश्चन है, इसमें भी कोई रॉकेट साइंस नहीं, इसमें भी कोई रॉकेट साइंस नहीं।
ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। जोश और जुनून बना रहना चाहिए और दो क्वेश्चन बाकी हैं बस। Comment on the thermodynamic stability of NO gas given, ठीक है। चलो आपका ये है N2 gas half O2 gas के साथ मिलके NO gas बन रहा है और डेल एच आर आप प्लस 90 किलो जूल पर मोल, ठीक है। और इधर है NO gas plus half O two two NO two में, और डेल एच कैसा आ रहा है, निगेटिव आ रहा है। डेल एच कैसा आ रहा है, निगेटिव आ रहा है। यहाँ डेल एच पॉजिटिव आ रहा है, मतलब ऊपर वाला कैसा होगा, अनस्टेबल होगा, ऊपर वाला कैसा होगा, अनस्टेबल होगा, और नीचे वाला कैसा होगा, स्टेबल होगा। तो भैया थर्मोडायनामिक स्टेबिलिटी यहाँ पे कैसा था, पॉजिटिव, यहाँ पे कैसा था, निगेटिव, ये कैसा होगा, स्टेबल होगा। तो एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन आपको बताएगी कि हाँ भैया डेल एच आपका कैसा होना चाहिए, अनस्टेबल होना चाहिए, और रिएक्शन कैसी होगी, अनस्टेबल होगी या स्टेबल होगी। प्लीज नोट डाउन करें इसे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है अपने को देखना है और वो लास्ट क्वेश्चन होगा अपना। Calculate the entropy change in surrounding. In surrounding इस वर्ड पे मुझे कुछ ना कुछ नजर आ रहा है, चलो देखते हैं। When one mole of H2O liquid is transformed under standard condition और एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन दिया हुआ है। अगर आपके पास as enthalpy, standard enthalpy of formation, standard है एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन कैसा है, minus two eighty six kilo joule per mole है, मतलब standard enthalpy of formation negative है। इसका क्या मतलब है, इसका मतलब ये है कि heat is evolved during process, during process. अगर हीट निकली है तो वो कहाँ गई होगी, कहाँ गई होगी, मतलब, मतलब plus two eighty six kilo joule per mole of heat, per mole of heat is absorbed in surrounding, absorbed in surrounding. ये कहाँ गई है, अपने सराउंडिंग में गई है। और पूछ यही तो रहा था मेरे लल्ला, मेरे बच्चे, कि यही तो पूछ रहा था, calculate the entropy change in surrounding of heat absorbed in surrounding. तो भैया एंट्रोपी चेंज जब अपने को इसके लिए निकालना है, किसके लिए, सराउंडिंग के लिए, तो क्या होता है, क्या होता है, Q by T. Q कितना दिया हुआ है, Q कितना दिया हुआ है अपने को 286, लेकिन किलो जूल में दिया हुआ है तो 1000 से मल्टीप्लाई करें। टेम्परेचर कुछ नहीं दिया है, स्टैंडर्ड कंडीशन में 298 केल्विन टेम्परेचर ले लेना। अगर ये सारी कहानी हो गई हो तो फिर सिर्फ कैलकुलेशन बाकी रह जाएगी, सिर्फ कैलकुलेशन बाकी रह जाएगी। 286 इंटू 1000 डिवाइड बाय 298, ये आ गया 959, 959, अ, जूल पर केल्विन। ये आ गई आपकी क्या एंट्रोपी, ये क्या आ गई आपकी एंट्रोपी चेंज। क्या आ गया बेटा ये आपका एंट्रोपी चेंज। प्लीज इसे नोट डाउन कर लें, प्लीज इसे नोट डाउन कर लें। इसी के साथ हमने जो अपनी thermodynamics के NCERT एक्सरसाइजेस थे वो भी खत्म कर दिए। जैसे कि वादा किया था हर एक कॉन्सेप्ट बताऊंगा, थ्योरी पूरी, ऐसी कोई थ्योरी यहाँ आपको नहीं मिलेगी जो मैंने कॉन्सेप्ट के तौर पे आपको नहीं बताई हो। ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं मिलेगा जिस टाइप का क्वेश्चन मैंने आपसे ना कराया हो। एंट्रोपी हो जाए, एंथैल्पी हो जाए, इंटरनल एनर्जी हो जाए, गिब्स फ्री एनर्जी हो जाए, सब पे बेस मैंने आप पे क्वेश्चन कराए। और बेटा यहाँ पे मैं एक ही बात कहूँगा, जितने भी हमने क्वेश्चन करे, जितने भी हमने क्वेश्चन करे इस टाइप के ऑलरेडी क्वेश्चन हम कर चुके थे। आप अगर प-, चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले thermodynamics के लेक्चर देख लो। बेस्ट लेक्चर्स हैं आपके, नीट की तैयारी कर रहे हैं आप, जेई की तैयारी कर रहे हैं, आपके बेस बहुत बढ़िया बन जाएंगे। आपको ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं मिलेगा जो आपसे यहाँ ना बने। लेकिन उससे पहले आप सारे वीडियोस एक बार देखो, एक बार में समझ नहीं आते, दो बार दी-, देखिए, आपको कहानी क्लियर हो जाएगी, आपको कहानी क्लियर हो जाएगी। क्लियर है? चलिए तो इस कहानी को यहीं अपन ने विराम दिया। इसी के साथ अपना NCERT एग्जाम्पलर और NCERT एक्सरसाइजेस thermodynamics के खत्म होते हैं। और जैसे कि मैं हमेशा कहता हूं कि Magnet Brains में आपको क्लास केजी से क्लास 12 तक फ्री एजुकेशन प्रोवाइड किया जाता है। डेली बेसिस पे यहाँ के टीचर्स मेहनत कर करके, हार्डवर्क कर करके आप लोगों के लिए इतने सारे वीडियोस ला रहे हैं। लेकिन क्या होता है कि इतने सारे वीडियोस में बच्चों के कमेंट आते हैं, सर हमें वीडियोस नहीं मिल पा रहे। तो इसका एक अल्टरनेटिव ऑप्शन है, अगर आपको प्रॉपरली अरेंज वीडियो नहीं मिल पा रहे, हर वीडियोस आपके पास डले हुए हैं, चाहे आप एमसीक्यू की बात करें, चाहे आप एग्जाम्पलर की बात करें, चाहे आप NCERT एक्सरसाइजेस की बात करें, चाहे आप वन शॉट रिविजन की बात करें, सब मैंने कराया। thermodynamics चैप्टर हो, इससे पुराने चैप्टर हो, क्लास 11 की ऑर्गेनिक शुरू करी, वहां के चैप्टर, हर चीज शुरू करी है मैंने, ठीक है, हर चीज मैंने कराई है, फिर भी नहीं मिल पाते तो आप हमारी कहां जा सकते हैं, वेबसाइट पे जा सकते हैं। वेबसाइट में आप जाएंगे W W W dot magnet brains dot com में, तो आप देख पाएंगे यहां आपको क्लास केजी से क्लास 12 तक के ऐसे बहुत सारे सेक्शंस मिलेंगे। इसके अलावा NCERT एग्जाम्पलर जो कि हम खत्म कर चुके हैं, एक्स्ट्रा लर्निंग एक्टिविटीज जो जिसमें हम शॉर्ट्स के बारे में बात करते हैं, एक्सेप्शन के बारे में बात करते हैं, फैक्ट्स के बारे में बात करते हैं, वो सब आपको मिल जाएगी। आपको कुछ नहीं करना है, आपको क्लास 11 पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लास 11 पे क्लिक करेंगे, मैं और यहाँ जितने भी हमारे सब्जेक्ट टीचर्स हैं वो आपको पढ़ाते हुए दिख जाएंगे। And they are providing a quality content to you in free of cost. Free of cost her teacher आपको क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड कर रहा है। आपको सिंगल क्लिक करना है। आप जैसे ही सिंगल क्लिक करेंगे वॉच now पे, आपको अलग-अलग चैप्टर्स और उनमें अलग-अलग चैप्टर्स और उसमें कितने वीडियोस हैं यहाँ आपको अवेलेबल हो जाएंगे जो कि प्रॉपरली अरेंज्ड हैं। आप किसी भी चैप्टर पे क्लिक करके आप मुझे पढ़ाते हुए देख सकते हैं। इस तरीके से हमने इस thermodynamics चैप्टर को भी खत्म करा।
और आई थिंक आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा आज की आपको कहानी कैसी लगी, जिसे हमने जोश और जुनून के साथ शुरू करा था, उसी जोश और जुनून के साथ इस कहानी को हमने खत्म कर दिया। और अगर आपने कमेंट करके बता दिया है और अगर आप चैनल में नए हैं या अगर आप इससे पहले भी देख रहे हैं, तो जिन लोगों तक इस फ्री एजुकेशन का हमारा जो मोटो है वहां तक पहुंचाना है, उन लोगों तक शेयर करिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक करना ना भूलिएगा। तो इसी कहानी को इसी जोश और जुनून के साथ यहां पे अपन विराम देते हैं। मिलते हैं अगले लेक्चर में नई कहानी, नए जोश और नए जुनून के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।